प्रूफ पोकलेन मशीन भी लाई गई है इनको इस तरह से डिजाइन किया गया है कि इस पर आसू गैस के गोलों का भी असर ना हो इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज शंभू बॉर्डर पर क्या हालात पैदा हो सकते हैं ग्रिह मंत्राले ने भी शंभू बॉर्डर पर हजारों प्रदर्शन कारीयों के जुटने पर चिंता जाहिर की हैं पंजाब हर्याना बॉर्डर पर करीब 14,000 प्रदर्शन कारी जुटे हुए हैं सूत्रों के मुदावी करीब 1200 ट्रैक्टर ट्रॉली, 300 कारें और 10 मीनी बसों के साथ साथ छोटे वाहन बॉर्डर पर खड़े हैं जिस पर ग्रिह मंत्राले ने पंजाब सरकार से एक्शन लेने को कहा है उधर किसान नेता किसी भी हाल में समझोता करते नहीं दिख रहे उन्होंने सरकार से संसत का विशेश सत्र बुलाये जाने की मांग की है जिसमें MSP पर खरीद की गारंटी के कानू लाया जाए वहीं किसानों का कर्ज माफ किया जाए साथी विपक्षन से भी अपना रुख साफ करने को कहा है किसान निताओं का कहना है कि सरकार उनकी मांगों पर गंभीर नहीं है ऐसे में अब आगे जो होगा उसकी जिम्मेदारी सरकार की होगी सरकार की मंद्शा तो केलियर है ना किसी भी कीमत पर आपको दिल्ली नहीं जानेगे 15 से 20 हजार अर्द साइनिक फोर्स हर्याना पूरे में डिप्लाइट किये गया और पूरे गाउं में जैसे घेरा डाला होता पूरे मैं बोला जैसे कश्मीर में जिस तरह से आप हलाद देखते रहें पिछले लंबे समय में वही हलाद पूरे हर्याना के बने हुए उधर प्रदर्शन कारियों को रोकने के लिए हर्याना पूलिस और पैरा मिलिटरी फोर्स भी अलर्ट पर है शम्भू बॉर्डर पर सिमेंट के गाडर, कंटीले तार, विच्छाकर, साथ लेयर बैरिकेडिंग की गई है इसी से पूलिस ने आठ दिन से प्रदर्शन कारियों को रोके रखा है के इस सरकार की तरफ से भी लगातार किसान निताओं को मनाने की कोशिश हो रही है प्रिश्वी मंत्री अर्जुन मुंडा ने एक बार फिर किसानों को बाचीत से मसला हल करने को कहा है सरकार के माध्यम से हमने कोशिश किया कि लगातार बारता को जारी रखते हुए हम आगे बढ़ाएं और कुछ प्रस्ताओं पर बात्चीत हुई और उसमें जो आज समाचार प्राप्त हुआ कि उस समाचार उस प्रस्ताओं से वो सहमत नहीं है किसानों को लेका सियासत भी जारी है कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फेद उनकी सरकार आने पर किसानों को एमेसपी की गरंटी देने की बात कहीं किसानों के तेवर देखते हुए दिल्ली पुलिस भी अलर्ट पर है दिल्ली के हर्याणा से सटे सिंगु टिकरी और यूपी से सटे गाजीपूर बॉर्डर को सीव कर दिया गया है आसे तस्वीरों में आपको सबसे बहले दिखाते हैं कि किस सरहां से जो पैरा मिलिटरी फोर्सेज है पैरा मिलिटरी फोर्सेज की डिप्लॉयमेंट लगातार यहां पर सिंगु बॉर्डर के ओपर बढ़ाई जा रही है तस्वीरों में आप दिखेंगे तो पैरा मिलिटर को देखते हुए हर्याड़ा के साथ जिलो में इंटरनेट पर पाबंदी को आज के लिए बढ़ा दिया गया है जबकि पंजाब के भी साथ जिलो के कुछ हिस्सों में केंद्र सरकार ने 24 फरवरी तक इंटरनेट बंद कर दिया है अब तक होई कोशिश में सरकार किसान किसाने में नाकाम्याब रही है किसान नेता अपनी मांगो पर थोड़ा भी जुकने को तयार नहीं है जबकि सरकार को उमीद है कि बात्चीज से ये मसला हल हो सकता है वहीं सरकार और किसान निताओं में जारी इस खीचतान ने दिल्ली वालों को टेंशन दे रखी है आज ए दिन से पंजाब हर्याना के शंबू बॉर्डर पर धरना दे रही है सरकार और किसान संगचनों के वीच चार दौर की वारता हो चुकी है चौते दौर की वारता के दौरान सरकार ने पांच फस्दों पर MSP का एक प्रस्ताफ भी दिया था लेकिन सुमवार रात किसान से ने उस प्रस्ताफ को नामन्जूर किया और दिली करने का इलान किया फैस्ता की और मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजर और पॉकलेन जैसी मशीनों का इंतिजानी कर लिया है आप दिल्नी वासियों के परिशाण ही बर सकती क्युक्कि किसानों ने एलान किया है कि वह दिल्नी कूच करेंगे और मार्च के लिए देखिए अए मार्च के महीने में किसानों ने बुलडोजर और पोकलेन जैसी मशीनों का इंतजाम भी करा है और बहुत जल्द ये मार्च इन किसानों का निकल सकता है और आज जो जानकारी मिल्पी की समस्या है दिली वासियों की बरसकती है एक और बड़ी खबर भारती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन यूपी में जिला मुख्याने ओपर ट्रक्टर लेकर जाएंगे उत्तर प्रदेश हर्याना में ये प्रदर्शन होगा उत्तराखन में भी बेक्यू जो है उसके प्रदर्शन की जानकारी पंजाब के किसानों के समर्थन में प्रदर्शन की जानकारी सामने आ रही है भार्टी किसान यूनियन का आज प्रदर्शन ये जानकारी जिला मुख्याने ओपर ट्राक्टर लेकर जाया जाएगा उत्तर प्रदेश हर्याना में प्रदर्शन दर्श किया जाएगा अर्याना डीजीपी की चिट्टी के बाद पंजाब के डीजीपी ने राज्यके जो सीनियर पुलिस आफिसर्स हैं उनको चिट्टी लिखी सक्त आदेश देते हुए पंजाब के डीजीपी ने लिखा किसी भी तरह से जेसी भी पॉकलेन समेट तमाम तरह की जो मशीनरी है शम्बू बॉर्डर और खनोरी बॉर्डर तक नहीं पहुचने पाए तुरंट मौके से इन तमाम तरह की मशीन्स को अटाया जाए कि सारण का इन मशीन्स के साथ हम आगे बढ़ेंगे और इस बीच मौके से तुरंट इन मशीन्स को अटाए जाने के आदेश और निर्देश चिठी के माधियम से जारी किये गा ये बड़ी जानकाली हर्याना डीजीपी की चिठी के बाद पंजाब के डीजीपी ने राज़े के सीनियर पुलिस ओफिसर्स को चिठी लिखकर इन मशीन्स की एंट्री पर रोक लगाने के लिए कहा है केंटर मंशी आरजन मुझा ने दिल्ली कूच पर अड़े किसानों से एक बार फिर से बादचीट करने की अपील की उन्हेंने का कि बादचीट के जरिये समधान धूरने की दिशा में आगे बढ़ा जा सकता है पूरी खबर देखिए सरकार की तरव से पांच फसलों पर MSP की गारंटी का जो प्रस्ताव दिया गया उसे किसानों ने धोखा बता कर खारिज कर दिया और आज दिल्ली कूच करने का ऐलान किया सरकार के प्रस्ताओं को खारिज करने के बाद केंद्रूय मंत्री आरजिन मुंडा ने किसानों से शांती बनाये रखने की अपील की साथ ही उन्होंने मुद्दो के समाधान के लिए किसान नेताओं के साथ फिर से चर्चा करने की बात कही वही किसान आंदोलन के महाने कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर हमला किया किसान आए हैं दिल्ली के ओर चल रहे हैं मैं उनको आश्वासन देना चाहता हूँ बीजेपी आपको MSP नहीं देगी कॉंग्रेस पार्टी आपको लीगल MSP दिल्वा देगी यानि किसान आंदोलन को लेकर सियासत भी जारी है जहां केंद्रिय मंत्रे आरजुन मुंडा बाचीत के जरिये मुद्दे को सुलजाने की बात कह रहे हैं वही कॉंग्रेस प्रदर्शन कारियों के साथ खड़ी नजार आ रही है पक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं प्रदर्शन कारियों के शंभू बॉर्टर को घेरने के मामले में पंजाब और हर्याना हाई कोट ने कड़ी आपत्ती जताई है तो इसके लिए इसके बाद इस मोर्ची को पिस्फुली रखा जा सकता है लोगों की जो भामने उसको कट्रोल किया जा सकता है और पूरी देश और दुनिया जान रही है जो अत्याचार पिछले समय में केंद्रिय अर्दसैनिक फोर्सों ने किया है देश कभी भी इस तरह की सरकार को माप नहीं करेगा जिस तरह से हरयाने के गाओं में पैरामिट्री फोर्स लगी हुई है और चपे चपे पे पैरामिट्री फोर्स गस्त कर रही है तो हम कहते हमने कौन सा जुल्म किया इस देश में देश हमारे से बनता हमने भी परदान मंत्री मौड है इस देश के नागरिक होने के नाते आपकी पार्टी को बोटे दी होंगे आपको परदान मंत्री बनाया होगा और इस दिन की हमने कभी अमीद नहीं की थी पिया हमारे उपर अर्द सैनिक फोर्थ चढ़ा कर इस तरह से हम वारे उपर जुल्म करेंगे और हम कहते अगर आपको मांगे मानने में को समस्य आ रही है तो किर्प्या इस देश के सविधान की रक्षा किजिए आप सविधान के मुख्या हैं हमें पीसपुली ढंग से दिल्ली जाने दीजिए और यह हमारा जन्मसिन अधिकार है अब देख पीछे कराईए हमारे नोजवानों को मारा जाएगा देखे ऐसा कुछ भी नहीं है जो कुछ भी डीजी पी हर्याना बोल रहे थे हमने तो कोई भी किसानों के उपर शेलिंग नहीं किया और पूरी दुनिया देख रही है पी शेलिंग कैसे हुए हम अपने जुआउं से किस पूरी अपील करेंगी यहां पर हर मां का एकी की बेटा है आप संयम रखिएगा धैर रखेगा हम सरकार जो भी जुल्म करें हम उसे सहेंगे हमारी और से कोई भी जो रक्षक कर्मी है जावान है उनके अपर कोई परहार नहीं किया जागा वो भी हमारे हैं सर आप 11 मजे कूच कर रहे हैं तो खोड़ सकता कोई शरारती अंसर बीच में घुच सकते जो आपना महौल खराब करें आपने एक टास्क पोर्स बनाई का उसके ध्यान लगी देखिया हमारी टास्क पूरी सरगर्म है लेकिन हमने देखा खनावरी में भी हम पुलिस कर्मी पकड़ा था इधर भी पकड़ा था तो बहुत सारे सरकार के अजन्सियों के आदमी इसमें घुसे हुए हैं हम पूरी तरह कोशिश करेंगे भी उनके दवारा कुछ इस तरह सी बढ़काट ना पैदा की जाए बहुत दुकी बात है पिकेंदर हमारी सुनने ही रहा अगर व जेसीबी हाइड्रोलिक क्रें बुलेट प्रूफ फोकलेंड मशीन ये तस्वीरे बतानी के लिए काफी है कि आज दिल्ली कूच के लिए प्रदर्शन कारियों के इरादे क्या हैं तस्वीरे बता रही है कि इस बार की कोशिश पिछली कोशिश से कितनी अलग और आक्रामक है सरकार से चार दौर की बाची के बावजूद भी हल नहीं निकलने के बाद प्रदर्शन कारी फिर दिल्ली कूच करने जा रहे हैं पंजाब हर्याना के शंभू बॉडर और खनौरी बॉडर से प्रदर्शन कारी आज फिर दिल्ली में घुसने की कोशिश करेंगे बॉडर पर बने अभेद्ध किले को भेदने के लिए प्रदर्शन कारी इस बार पूरी तयारी की साथ आ रहे हैं हर्याना पुलिस की बैरिकेडिंग तोड़ने के लिए जैसी भी और हाइड्रोलिक क्रेन जैसी हैवी मशीनरी लेकर पहुच गया हैं इसके अलावा बुलेट प्रूफ पोकलेन मशीन भी लाई गई है इनको इस तरह से डिजैन किया गया है कि इस पर आसू गैस के गोलों का भी असर ना हो इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज शंभू बॉर्डर पर क्या हालात पैदा हो सकते हैं ग्रिह मंत्राले ने भी शंभू बॉर्डर पर हजारों प्रदर्शन कारीयों के जुटने पर चिंता जाहिर की हैं पंजाब हर्याना बॉर्डर पर करीब 14,000 प्रदर्शन कारी जुटे हुए हैं सूत्रों के मुदावी करीब 1200 ट्रैक्टर ट्रॉली, 300 कारे और 10 मीनी बसों के साथ साथ छोटे वाहन बॉर्डर पर खड़े हैं जिस पर ग्रिह मंत्राले ने पंजाब सरकार से एक्शन लेने को कहा है उधर किसान नेता किसी भी हाल में समझोता करते नहीं दिख रहे हैं उन्होंने सरकार से संसत का विशेश सत्र बुलाये जाने की मांगी है जिसमें MSP पर खरीद की गारंटी के कानू लाया जाए वहीं किसानों का कर्ज माफ किया जाए साथी विपक्ष से भी अपना रुख साफ करने को कहा है किसान निताओ का कहना है कि सरकार उनकी मांगो पर गंभीर नहीं है ऐसे में अब आगे जो होगा उसकी जिम्मेदारी सरकार की होगी सरकार की मंद्शा तो केलियर है ना किसी भी कीमत पर आपको दिल्ली नहीं जानेगे 15 से 20 हजार अर्द साइनिक फोर्स हर्याना पूरे में डिप्लाइट किये गया और पूरे गाउं में जैसे घेरा डाला होता पूरे मैं बोला जैसे कश्मीर में जिस तरह से आप हलाद देखते रहें पिछले लंबे समय में वही हलाद पूरे हर्याना के बने हुए उधर प्रदर्शन कारियों को रोकने के लिए हर्याना पूलिस और पैरा मिलिटरी फोर्स भी अलर्ट पर है शम्भू बॉर्डर पर सिमेंट के गाडर, कंटीले तार, विछाकर, साथ लेयर बैरिकेडिंग की गई है इसी से पूलिस ने आठ दिन से प्रदर्शन कारियों को रोके रखा है केज सरकार की तरफ से भी लगातार किसान निताओ को मनाने की कोशिश हो रही है प्रिश्वी मंत्री अर्जुन मुंडा ने एक बार फिर किसानों को बाचीत से मसला हल करने को कहा है सरकार के माध्यम से हमने कोशिश किया कि लगातार बारता को जारी रखते हुए हम आगे बढ़ाए और कुछ परस्ताओं पर बाचीत हुई और उसमें जो आज समाचार प्राप्त हुआ कि उस समाचार उस प्रस्ताओं से वो सहमत नहीं है पर ये बाचीत ये बारता ये संबाध हमारा जारी रहना चाहिए और सांतेपूर्ण धंग से हमें इसका समाधान ढूणना चाहिए किसानों को लेका सियासत भी जारी है कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फेर उनकी सरकार आने पर किसानों को MSP की गरंटी देने की बाद गही किसानों के तेवर देखते हुए दिल्ली पुलिस भी अलर्ट पर है दिली के हर्याड़ा से सटे, सिंगु टिकरी और यूपी से सटे गाज़ीपूर बॉर्डर को सीव कर दिया गया है तस्वीरों में आपको सबसे बहले तॉम्रुक दिखाते हैं कि किस सरहां से जो पैरामिलिटरी फोर्सेज है पैरामिलिटरी फोर्सेज की डिप्लॉयमेंट लगातार यहां पर सिंगु बॉर्डर के उपर बढ़ाई जा रही है तस्वीरों में अगर आप दिखेंगे तो पैरामिलिटरी फोर्सेज हो कमांडेंट हो या वरिष्टा दिखा दिखा दिये हूँ सबी लगातार सिंगु बॉर्डर पर पहुँच कर मौके का जाइजा भी ले रहे हैं और लगातार मौके पर मौझूद जवानों को ब्रीफिंग भी उनके साथ लगातार कर रहे है वहीं प्रदर्शन को देखते हुए हर्याड़ा के साथ जिलो में इंटरनेट पर पाबंदी को आज के लिए बढ़ा दिया गया है जबकि पंजाब के भी साथ जिलो के कुछ हिस्सों में केंद्य सरकार ने 24 फरवरी तक इंटरनेट बंद कर दिया है अब तक होई कोशिश में सरकार किसान नेताओं को मनाने में नाकाम्याब रही है किसान नेता अपनी मांगो पर थोड़ा भी जुकने को तयार नहीं है जबकि सरकार को उमीद है कि बात्चीज से ये मसला हल हो सकता है वहीं सरकार और किसान निताओं में जारी इस खीचतान ने दिल्ली वालों को टेंशन दे रखी है आज एक बार फिर बर्डर पर टकराओं के आशंगा के बीच ट्रैफिक जाम दिल्ली वालों के लिए बड़ी परिशानी का सबब बन सकता है बियर रिपोर्ट जी मीडिया आज यह दो तस्वीर आपके सामने किसान संगटनों की मार्ट का एलान मसीनों के साथ दिल्ली कूछ की है तयारी तो क्रेन और जीसीओबी के साथ उपक्रेंट मशीन तयार है जाने की अशंवरी वासियों की परिशानी बढ़ सकती क्योंकि कि सारों ने इलान किए है। आज हैं कि और मार्च के लिए देखे दिखें के महीने में किसानों ने बूल्डोजर और पोकलेंड जैसी मशीनों का इंतिजाम भी करा है। और बहुत जल्द ये मारच इन किसानों का निकल सकता है और आज जो जानकारी मिल्बी की समस्या है दिली वासियों की बरसकती है एक और बड़ी खबर भात्ती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन यूपी में जिला मुख्याने ओपर ट्रक्टर लेकर जाएंगे उत्तर प्रदेश हर्याना में ये प्रदर्शन होगा उत्तराखन में भी बेक्यू जो है उसके प्रदर्शन की जानकारी पंजाब के किसानों के समठ्टर में प्रदर्शन की जानकारी सामने आ रही है भात्ती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन ये जानकारी जिला मुख्याने ओपर ट्रक्टर लेकर जाया जाएगा उत्तर प्रदेश, हर्याना में प्रदर्शिन दर्श किया जाएगा हर्याना डीजीपी की चिठी की बाद पंजाब के डीजीपी ने राज्य के जो सीनियर पुलिस ओफिसर्स हैं उनको चिठी लिखी, सक्त आदेश देते हुए पंजाब के डीजीपी ने लिखा किसी भी तरह से जेसी भी पोकलेन समेट तमाम तरह की जो मशीनरी है शंबू बॉर्डर और खनोरी बॉर्डर तक नहीं पहुंचने पाए तुरंट मौके से इन तमाम तरह की मशीन्स को अटाए जाए कि सारण का इन मशीन्स के साथ हम आगे बढ़ेंगे और इस बीच मौके से तुरंट इन मशीन्स को अटाए जाने के आदेश और निर्देश चिठी के माधियम से जारी किये गा ये बड़ी जानकाली हर्याना डीजीपी की चिठी के बाद पंजाब के डीजीपी ने राज़े के सीनियर पुलिस ओफिसर्स को चिठी लिखकर इन मशीन्स की एंट्री पर रोक लगाने के लिए कहा है केंट्रमंच्री आरचन मुझा ने दिल्ली कूच पर अड़े किसानों से एक बार फिर से बातचीत करने की अपील की उन्हेंने का कि बातचीत के जरिये समधान धूरने की दिशा में आगे बढ़ा जा सकता है पूरी खबर देखिए सरकार की तरव से पांच फसलों पर MSP की गारंटी का जो प्रस्ताव दिया गया उसे किसानों ने धोखा बता कर खारिज कर दिया और आज दिल्ली कूच करने का एलान किया सरकार के प्रस्ताव को खारिज करने के बाद केंद्रू ये मंत्री आरजिन मुंडा ने किसानों से शांती बनाये रखने की अपील की साथ ही उन्होंने मुद्दो के समाधान के लिए किसान नेताओं के साथ फिर से चर्चा करने की बाद कही वही किसान आंदोलन के बाहने कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर हमला किया किसान आए हैं दिल्ली के ओर चल रहे हैं मैं उनको आश्वासन देना चाहता हूँ बीजेपी आपको MSP नहीं देगी कॉंग्रेस पार्टी आपको लीगल MSP दिल्वा देगी यानि किसान आंदोलन को लेकर सियासत भी जारी है जहां केंद्रिय मंत्री आरजुन मुंडा बाचीत के जरिये मुद्दे को सुलजाने की बात कह रहे हैं वही कॉंग्रेस प्रदर्शन कारियों के साथ खड़ी नजर आ रही है पक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं प्रदर्शन कारियों के शम्भू बॉर्डर को घेरने के मामले में पंजाब और हर्याना हाई कोट ने कड़ी आपत्ती जताई है तो इसके लिए इसके बाद इस मोर्चे को पिस्फुली रखा जा सकता है लोगों की जो भामने उसको कट्रोल किया जा सकता है और पूरी देश और दुनिया जान रही है जो अत्याचार पिछले समय में केंद्रिय अर्दसैनिक फोर्सों ने किया है देश कभी भी इस तरह की सरकार को माफ नहीं करेगा जिस तरह से हर्याने के गाउं में पेरामिट्री फोर्स लगी हुई है और चपे चपे पेरामिट्री फोर्स गस्त कर रही है तो हम कहते हमने कौन सा जुल्म किया इस देश में देश हमारे से बनता हमने भी पर्दान मंत्री मौड है इस देश के नागरिक होने के नाते आपकी पार्टी को बोटे दी होगे आपको पर्दान मंत्री बनाया होगा और इस दिन की हमने कभी अमीद नहीं की थी पिया हमारे उपर अर्थ सैनिक फोर्थ चढ़ा कर इस तरह से हमारे उपर जुल्म करेंगे और हम कहते अगर आपको मांगे मानने में को समस्या आ रही है तो किर्पया इस देश के सविधान की रक्षा कीजिए अब सविधान के मु सुचते हैं हमारे बारे से सुनने में आया कि हर्यान मचीन आई है कोई अपने बंदों पे एक आफाईयर दच किया और पंजाब सरकार से कहिए पीछे कराई है हमारे नौजवानों को मारा जाएगा देखे ऐसा कुछ भी नहीं है जो कुछ भी डी जी पी हर्याना बोल रहे देखेंगी यहां पर हर मां का एकी की बेटा है आप संयम रखिएगा धैर रखेगा हम सरकार जो भी जुल्म करें हम उसे सहेंगे हमारी और से कोई भी जो रक्षा कर्मी है जावान है उनके ओपर कोई परहार नहीं किया जागा वो भी हमारे हैं हमारी टास्क पूरी सरगर्म है लेकिन हमने देखा खनावरी में भी हम पुलिस कर्मी पकड़ा था इधर भी पकड़ा था तो बहुत सारे सरकार के एजंसियों के आदमी इसमें घुसे हुए हैं हम पूरी तरह कोशिश करेंगे भी उनके दवारा कुछ इस तरह सी बढ़का राट ना पैदा की जाए बहुत दुक्की बात है पिकेंदर हमारी सुनने ही रहा अगर वो सुन लेते तो इसका पीस पूरी हल हो सकता था रात को भी यहां पर हमारे बॉन पर अंदुलन रूट पे नहीं होता यह तस्वीरे बतानी के लिए काफी है कि आज दिल्ली कूच के लिए प्रदर्शन कारियों के इरादे क्या है तस्वीरे बता रही है कि इस बार की कोशिश पिछली कोशिश से कितनी अलग और आकरामक है सरकार से चार दौर की बाची के बावजूद भी हल नहीं निकलने के बाद प्रदर्शन कारी फिर दिल्ली कूच करने जा रहे है पंजाब हर्याना के शंभू बॉडर और खनौरी बॉडर से प्रदर्शन कारी आज फिर दिल्ली में घुसने की कोशिश करेंगे बॉर्डर पर बने अभेद्ध किले को भेदने के लिए प्रदर्शनकारी इस बार पूरी तैयारी के साथ आ रहे हैं हर्याणा पुलिस की बैरिकेडिंग तोडने के लिए जैसी भी और हाइड्रोलिक क्रेन जैसी हैवी मशीन रूई लेकर पहुँच गया है इसके अलावा बुलेट प्रूफ पोकलेन मशीन भी लाई गई है इनको इस तरह से डिजैन किया गया है कि इस पर आसू गैस के गोलों का भी असर ना हो इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज शंभू बॉर्डर पर क्या हालात पैदा हो सकते हैं की मुदावी करीब बारो सो ट्रैक्टर ट्रॉली तीन सो कारें और दस मीनी बसों के साथ साथ छोटे वाहन बॉर्डर पर खड़े हैं जिस पर ग्रिह मंत्राले ने पंजाब सरकार से एक्शन लेने को कहा है उधर किसान नेता किसी भी हाल में समझोता करते नहीं दिख रहें उन्होंने सरकार से संसत का विशेश सत्र बुलाये जाने की मांग की है जिसमें MSP पर खरीत की गारंटी का कानू लाये जाए वहीं किसानों का करज माफ किया जाए साथी विपक्षन से भी अपना रुख साफ करने को कहा है किसान निताओं का कहना है कि सरकार उनकी मांगों पर गंभीर नहीं है ऐसे में अब आगे जो होगा उसकी जिम्यदारी सरकार की होगी सरकार की मंद्शा तो केलियर है न पिक किसी भी कीमत पे आपको दिल्ली नहीं जानेगे 15 से 20 हजार अर्द साइनिक फोर्स हर्याना पूरे में डिप्लाइट किये गया और पूरे गाउं में जैसे घेरा डाला होता पूरे में बोला जैसे कश्मीर में जिस तरह से आप हलात देखते रहें पिछले लंबे समय में वही हलात पूरे हर्याना के बने हुए उधर प्रदर्शन कारियों को रोकने के लिए हर्याना पूलिस और पैरा मिलिटरी फोर्स भी अलर्ट पर है शम्भू बॉर्डर पर सिमेंट के गाडर, कंटीले तार, विछाकर, साथ लेयर बैरिकेडिंग की गई है इसी से पूलिस ने आठ दिन से प्रदर्शन कारियों को रोके रखा है के इस सरकार की तरफ से भी लगातार किसान निताओ को मनाने की कोशिशे हो रही है पृष्णी मंत्री अर्जन मुंडा ने एक बार फेर किसानों को बाचीज से मसला हल करने को कहा है सरकार के माध्यम से हमने कोशिश किया कि लगातार बारता को जारी रखते हुए हम आगे बढ़ाएं और कुछ प्रस्ताओं पर बातचीत हुई और उसमें जो आज समाचार प्राप्थ हुआ कि उस समाचार उस प्रस्ताओं से वो सहमत नहीं है पर यह बातचीत यह बारता यह संबाध हमारा जारी रहना चाहिए और सांतिपूर्ण ढ़ंग से हमें इसका समाधान ढूंडना चाहिए किसानों को लेका सियासत भी जारी है कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फेर उनकी सरकार आने पर किसानों को MSP की गरंटी देने की बात गही किसानों के तेवर देखते हुए दिल्ली पुलिस भी अलर्ट पर है दिल्ली के हर्याड़ा से सटे सिंगु टिक्री और यूपी से सटे गाजीपूर बॉर्डर को सीव कर दिया गया है मौके का जायजा भी ले रहे हैं और लगातार मौके पर मौझूद जवानों को ब्रीफिंग भी उनके साथ लगातार कर रहे हैं वहीं प्रदर्शन को देखते हुए हर्याड़ा के साथ जिलों में इंटरनेट पर पाबंदी को आज के लिए बढ़ा दिया गया है जबकि पंजाब के भी साथ जिलों के कुछ हिस्सों में केंदी सरकार ने 24 फरवरी तक इंटरनेट बंद कर दिया है अब तक होई कोशिश में सरकार किसान निताओं को मनाने में नाकाम्याब रही है किसान निता अपनी मांगो पर थोड़ा भी जुकने को तयार नहीं है जबकि सरकार को उमीद है कि बात्चीज से ये मसला हल हो सकता है वहीं सरकार और किसान निताओं में जारी इस खीशतान ने दिल्ली वालों को टेंशन दे रखी है आज एक बर फिर बर्डर पर टकराओं के आशंका के बीच ट्रैफिक जाम दिल्ली वालों के लिए बड़ी परिशानी का सबब बन सकता है प्योर रिपोर्ट जी मीडिया उसको लेकर किसानों की बात करने बीते कई दिन से पंजाब हर्याना के शंबू बॉर्डर पर धरना दे रही है सरकार और किसान संगटनों के वीच चार दौर की वारता हो चुकी है चौते दौर की वारता के दौरान सरकार ने पांट फस्टों पर MSP का एक पस्ताफ भी दिया था लेकिन सुमवार रात किसान संगटनों ने उस पस्ताफ को नामन्जूर किया और दिल्ली तक मार्च करने का ऐलान किया फैस्ता की और मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजर और पॉक्लेन जैसी मशीनों का इंतिजाम भी कर लिया है दो तस्वीरे आपके सामने किसान संगटनों की मार्च का एलान मशीनों के साथ दिल्ली कूच की है तैयारी तो क्रेन और जैसी भी के साथ पॉक्लेन मशीन तैयार है यानि कि अब दिली वासियों की परिशानी बढ़ सकती क्योंकि किसानों ने एलान किया है कि वो दिली कूच करेंगे और मार्च के लिए देखिए मार्च के महीने में किसानों ने बुल्डोजर और पोकलेन जैसी मशीनों का इंतिजाम भी करा है और बहुत जल्द ये मार्च इन किसानों का निकल सकता है और आज जो जानकारी मिल्बी की समस्या है दिली वासियों की बरसकती है एक और बड़ी खबर भारती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन यूपी में जिला मुख्याने ओपर ट्रक्टर लेकर जाएंगे उत्तर प्रदेश हर्याना में ये प्रदर्शन होगा उत्तराखन में भी BKU जो है उसके प्रदर्शन की जानकारी पंजाब के किसानों के समठ्थर में प्रदर्शन की जानकारी सामने आ रही है भारती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन ये जानकारी जिला मुख्यानेों पर ट्राक्टर लेकर जाया जाएगा उत्तर प्रदेश, हर्याना में प्रदर्शन दर्च किया जाएगा नमस्ते इंडिया निदी और जिवा के साथ बड़ी कब सुबार बजे की मिल रही आज दिल्ली की तरफ कूच करेंगे प्रदर्शन कारी किसान तो एमस्ती की मांग को लेकर किसान पीतर काई दिनों से पंजाब हर्याना के शाम्भू बॉर्डर पर धरना लगाता दे रहे हैं और सरकार और किसान संगचनों के बीच चार दौर की वारता भी हो चुकी है चौते दौर की वारता के दौरान सरकार ने पांच फसलों पर एमस्पी का प्रस्ताव भी रखा था लेकिन ये प्रस्ताव किसानों के द्वारा खारिच कर दिया गया बिल्कों सोमवा रात किसान संगटनों ने उस प्रस्ताफ को नामन्जूर कर दिया और डिली तक मार्च करने का फैसला किया मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजार पॉकलेंट जैसी मशीन्स का इंतजाम भी कर लिया प्रदर्शन कारियों का अज दिल्ली कूच का ऐलान है तैयारी पूरी है खतरनाक तैयारी हम कहें तो बहतर होगा बड़ी स्टंग क्यामेर प्रदर्शन कारी इसमें शामिल रहने वाले हैं मार्च के लिए बड़ी मशीनों का भी इंतजाम किया गया तो अब से तीन घंडे के बाद प्रदर्शन कारी शम्भू बॉर्डर से दिल्ली के लिए कूच करना शुरू कर देंगे दिल्ली कूच के लिए प्रदर्शनकारियों ने बड़ी तयारी की है तो उनको रोकने के लिए दिल्ली से लेकर हर्याला तक पुलिस भी तगड़े इंतजाम किये हुए है बिल्कुल आपको प्रदर्शनकारियों के दिल्ली कूछ पर हम इस वक्त के 10 बड़े अपडेट्स भी बता देते हैं पहला अपडेट ये कि शम्भू बॉर्डर से दिल्ली आएंगे प्रदर्शनकारी सुभा 11 बजे दिल्ली के लिए रवाना होंगे प्रदर्शनकारी तीसा अपडेट शम्भू बॉर्डर पर 14,000 प्रदर्शनकारी 1200 ट्रक्टर के साथ और चौता अपडेट प्रदर्शनकारियों के पास गढधा खोदने की भी मशीन बाकाइदा मौजूद रहने वाली है प्रदर्शनकारियों पर सक्त कर रवाई करे पंजाब ऐसा कहना है गुरेमंत वाले का पंजाब डीजीपी ने मशीनों को तुरंट हटाने को भी कहा है तुवाई गुरुग्राम से 50 किसान हिरासत में भी लिये गए है दिली में बॉर्डर पर सुरक्षा बहुत ही ज्यादा पुक्ता है दिली में भयंकर ट्राफिक जाम की आशंका आज जताई जा रही है दसवा अबडेट आज CBSE बोट का एक्जाइम में ऐसे में परिक्षार्टियों को दिक्तों का सामना करना पड़ सकता है आज और ये चार तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं दिली कूच की तयारी है किसानों की और ये माना जवाराई की JCB और पोकलें मशीनों के साथ पूरे इंतजाम के साथ ये प्रदर्शन कारी आज दिली कूच करेंगे शंबू बॉर्डर पर किले बंदी कर दी गई है हजार प्रदर्शन कारी आप पड़टी और आज फिर से दिली वासियों को एंसियर वासियों को परिशानियों का सामना जाम की समस्या से करना पड़ सकता है तो शंबू बॉर्डर से अमित भारतवाज हमारे साथ है गुद मॉर्णिंग अमित और गाज़िपूर बॉर्डर से आदिती प्रताप सिंग रिपोर्च कर रहे है गुद मॉर्णिंग आदिती पहले शंबू बॉर्डर जाओंगी अमित के पास मैं आपको तस्वीर में दिखा देता हूँ लगातार जो है अभी और पुलिस बल जो है बढ़ा दिया गया है देखे कभी भी यहां जाम नहीं लगता था कि जब फोर्सिस यहां इंटर करती थी या फिर अपनी डूटी वे अगली जगा पर जाती थी तो अभी देखे बहुत जादा जो है सुरक्षा के इंतजामात बढ़ा दिये गए है पूरी चाक्चो बंद कर ली गई है आज बड़ा जो है इम्तेहान है फोर्सिस का मैं आपको बता दू कि 14,000 से जादा लोग जुड सकते हैं वहां पर और सौ की एक टीम बनाई गई है जिसमें की वो आगे जो है लोग दिल्ली के आसपास भी पहुंच चुके है प्रतशनकारी तो लगातार यह इंफर्मेशन आ रही है 19,000 से जादा लोग हो सकते हैं तो यह एक बड़ी चुनोती है बड़ा इम्तेहान है फोर्सिस का भी और यहां पर लगातार फोर्सिस जो है वो भी बढ़ती ज जा रही है जैसे कि number of crowd is swelling every hour सो अभी क्या हो रहा है कि वहां पर सिती का जायजा भी लिया जा रहा है और अभी फोर्सिस सिर्फ यह चाती है कि उनको रोका जाए 14 ऐसे पॉइंट है जो हर्याणा से हर्याणा की तरफ जो है वो बढ़ते हैं पंजाब से पंजाब से 14 ऐसे पॉइंट है जिन पर गुश सकते हैं दातेवाला से लेके खनूरी बॉर्डर और यह शंबू यह काफ पर भी जो है कल चर्चा हुई है देरात और वहां पर भी बड़े अपडेट्स दे रहे हैं अमें तो लगतार आप हमारे साथ बने रहेएगा और नजर बना के रखिएगा आगे आपसे अपडेट्स हम लेंगे गाजी पूर पॉर्डर कर लेते हैं आदत्य हमारे साथ जु हो सकते हैं बिल्कुल देखे गाजीपूर बॉर्डर पे खड़े हैं और यह बिल्कुल सच है कि सुबह 8 बजे से ही जहां पे सामान्य हालात रहते हैं वहां पे जाम जैसी इस्तिती जो है वो बनना शुरू हो चुकी है ट्रैफिक कही ना कहीं परेशान लोग परेशान हैं एंबुलिंस भी हैं आप यहां से देख सकते हैं कैमरा से होगी विनायक से कहूंगा कि इसी जाम के बीच में आपको एक एंबुलिंस की तस्वीर यहां से दिखाई देगी वाकई में सुरक्षा के कड़े इंतजाम इस बॉर्डर पे भी किये गए हैं यहां पर क्रेंस बड कर दिखाई देंगे आप यहां की तस्वीरे देख सकते हैं और बड़ी बात यह है कि यह पूरा जो जाम है यह कहीं ना कहीं यूपी से आने वाले और इधर आगे उत्तरा घंड से आने वाले लोगों का जाम होता है जो सामाने ता 9.09 जो प्राइम आर्स होते हैं उस समय द किसानों की बात करने बीते कई दिन से पंजाब हर्याना के शंबू बॉर्डन पर धरना दे रहे हैं सरकार और किसान संगटनों के वीड चार दौर की वारता हो चुकी है चौते दौर की वारता के दौरान सरकार ने पांट फस्तों पर MSP का एक प्रस्ताफ भी दिया था लेकिन सुमवार रात किसान संगटनों ने उस प्रस्ताफ को नामन्जूर किया और दिल्ली तक मार्च करने का ऐलान किया फैस्ता की और मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजर और पॉकलेन जैसी मशीनों का इंतिजाम भी कर लिया है दो तस्वीरे आपके सामने किसान संगटनों की मार्च का एलान मशीनों के साथ दिल्ली कूच की है तैयारी तो क्रेन और जैसी भी के साथ पॉकलेन मशीन तैयार है यानि कि अब दिली वासियों की परिशानी बर सकती क्योंकि किसानों ने एलान किया है कि वो दिली कूच करेंगे और मार्च के लिए देखिए मार्च के महीने में किसानों ने बुल्डोजर और पोकलेन जैसी मशीनों का इंतिजाम भी करा है और बहुत जल्द ये मार्च इन किसानों का निकल सकता है और आज जो जानकारी मिल्वी की समस्या है दिली वासियों की बरसकती है एक और बड़ी खबर भारती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन यूपी में जिला मुख्याने ओपर ट्रक्टर लेकर जाएंगे उत्तर प्रदेश हर्याना में ये प्रदर्शन होगा उत्तराखन में भी BKU जो है उसके प्रदर्शन की जानकारी पंजाब के किसानों के समच्टर में प्रदर्शन की जानकारी सामने आ रही है भारती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन ये जानकारी जिला मुख्यालेंगों पर ट्रेक्टर लेकर जाया जाएगा उत्तरप्रदेश हर्याना में प्रदर्शिन दर्ज किया जाएगा अर्याना डीजीपी की चुठी के बार पंजाब के डीजीपी ने राज्य के जो सीनियर पुलिस ओफिसर्स हैं उनको चिठी लिखी, सक्त आदेश देते हुए पंजाब के डीजी पी ने लिखा, किसी भी तरह से जेसी भी पोकलेन समेट तमाम तरह की जो मशीनरी है, शंबू बॉर्डर और खनोरी बॉर्डर तक नहीं पहुचने पाए, तुरंट मौके से इन तमाम तरह की मशीन्स को अगे बढ़ेंगे, और इस बीच मौके से तुरंट इन मशीन्स को अटाए जाने के आदेश और निर्देश चिठी के माधियम से जारी कियेगा, ये बड़ी जानकाली हर्याना, डीजी पी की चिठी के बाद, पंजाब के डीजी पी ने राजे के सीनियर पुलिस ओफिसर् इन मशीन्स की एंट्री पर रोक लगाने के लिए कहा है। और आज दिल्ली कूच करने का एलान किया, सरकार के प्रस्ताओं को खारीज करने के बाद केंद्री मंत्री अरजिन मुंडा ने किसानों से शांती बनाये रखने की अपील की, साथ ही उन्होंने मुद्दो के समाधान के लिए किसान नेताओं के साथ फिर से चर्चा करने की यह वारता यह संबाद हमारा जारी रहना चाहिए और सांते पूर्ण धंग से हमें इसका समाधान ढूंडना चाहिए वही किसान आंदोलन के बाहने कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर हमला किया किसान आए हैं दिल्ली के ओर चल रहे हैं मैं उनको आश्वासन देना चाहता हूँ बीजेपी आपको MSP नहीं देगी कॉंग्रेस पार्टी आपको लीगल MSP दिलवा देगी यानि किसान आंदोलन को लेका सियासत भी जारी है जहां केंद्रिय मंत्रे आरजुन मुंडा बाचीत के जरिये मुद्दे को सुलजाने की बात कह रहे हैं वही कॉंग्रेस प्रदर्शन कारियों के साथ खड़ी नजार आ रही है वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं प्रदर्शन कारियों के शम्भू बॉर्डर को घेरने के मामले में पंजाब और हर्याना हाई कोट ने कड़ी आपत्ती जताई है तो इसके लिए इसके बाद इस मोर्चे को पिस्फुली रखा जा सकता है लोगों की जो भामने उसको काट्रोल किया जा सकता है और पूरी देश और दुनिया जान रही है जो अत्याचार पिछले समय में केंद्रिय अर्थ सैनिक फोर्सों ने किया है देश कभी भी इस तरह की सरकार को माफ नहीं करेगा जिस तरह से हर्याने के गाउं में पेरामिट्री फोर्स लगी हुई है और चपे चपे पेरामिट्री फोर्स गस्त कर रही है तो हम कहते हमने कौन सा जुल्म किया इस देश में देश हमारे से बनता हमने भी परदान मंत्री मौड है इस देश के नागरिक होने के नाते आपकी पार्टी को बोटे दी होंगे आपको परदान मंत्री बनाया होगा और इस दिन की हमने कभी अमीद नहीं की थी पिया हमारे उपर अर्द सैनिक फोर्थ चढ़ा कर इस तरह से हम वारे उपर जुल्म करेंगे और हम कहते अगर आपको मांगे मानने में को समस्य आ रही है तो किर्प्या इस देश के सविधान की रक्षा किजिए अब सविधान के मुख्या हैं हमें पीसपुली ढंग से दिल्ली जाने दीजिए और यह हमारा जन्मसिन अधिकार है अब देख पीछे कराईए हमारे नौजवानों को मरा जाएगा देखे ऐसा कुछ भी नहीं है जो कुछ भी डीजी पी हर्याना बोल रहे थे हमने तो कोई भी किसानों के उपर शेलिंग नहीं किया और पूरी दुनिया देख रही है पी शेलिंग कैसे हुई हम अपने जुआउं से किस भी जुल्म करें हम उसे सहेंगे हमारी और से कोई भी जो रक्षक कर्मी है जावान है उपर कोई परहार नहीं किया जागा वो भी हमारे हैं हमारी टास्क पूरी सरगर्म है लेकिन हमने देखा खनावरी में भी हम पुलिस कर्मी पकड़ा था इधर भी पकड़ा था तो बहुत सारे सरकार के एजंसियों के आदमी इसमें घुसे हुए हैं हम पूरी तरह कोशिश करेंगे भी उनके दवारा कुछ इस तरह सी बढ़का हाट ना पैदा की जाए बहुत दुक्की बात है पिकेंदर हमारी सुनने ही रहा अगर वो सुन लेते तो इसका पिस पूरी हल हो सकता था रात को भी यहां पर हमारे बाड़ों पर अंदुलन रोड पे नहीं होता यह तस्वीरे बतानी के लिए काफी है कि आज दिल्ली कूच के लिए प्रदर्शन कारियों के इरादे क्या है तस्वीरे बता रही है कि इस बार की कोशिश पिछली कोशिश से कितनी अलग और आकरामक है सरकार से चार दौर की बाची के बावजूद भी हल नहीं निकलने के बाद प्रदर्शन कारी फिर दिल्ली कूच करने जा रहे है पंजाब हर्याना के शंभू बॉडर और खनौरी बॉडर से प्रदर्शन कारी आज फिर दिल्ली में घुसने की कोशिश करेंगे बॉर्डर पर बने अभेद्ध किले को भेदने के लिए प्रदर्शनकारी इस बार पूरी तैयारी की साथ आ रहे हैं हर्याणा पुलिस की बैरिकेडिंग तोडने के लिए जैसी भी और हाइड्रोलिक क्रेन जैसी हैवी मशीन रूई लेकर पहुँच गया है इसके अलावा बुलेट प्रूफ पोकलेन मशीन भी लाई गई है इनको इस तरह से डिजैन किया गया है कि इस पर आसू गैस के गोलों का भी असर ना हो इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज शंभू बॉडर पर क्या हालाद पैदा हो सकते हैं ग्रिह मंत्राले ने भी शंभू बॉडर पर हजारों प्रदर्शन कारीों के जुटने पर चिनता जाहिर की है पंजाब हरियाना बॉर्डर पर करीब 14,000 प्रदर्शन कारी जुटे हुए हैं सूत्रों की मुदावी करीब 1200 ट्रैक्टर ट्रॉली, 300 कारे और 10 मीनी बसों के साथ साथ छोटे वाहन बॉर्डर पर खड़े हैं जिस पर ग्रिह मंत्राले ने पंजाब सरकार से एक्शन लेने को कहा है उधर किसान नेता किसी भी हाल में समझोता करते नहीं दिख रहे हैं उन्होंने सरकार से संसत का विशेश सत्र बुलाये जाने की मांगी हैं जिसमें MSP पर खरीत की गारंटी का कानू लाये जाए वहीं किसानों का कर्ज माफ किया जाए साथी विपक्षन से भी अपना रुख साफ करने को कहा है किसान निताओं का कहना है कि सरकार उनकी मांगों पर गंभीर नहीं है ऐसे में अब आगे जो होगा उसकी जिम्मेदारी सरकार की होगी सरकार की मंद्शा तो केलियर है न पिक किसी भी कीमत पे आपको दिल्ली नहीं जानेगे 15 से 20 हजार अर्द सैनिक फोर्स हर्याना पूरे में डिप्लाइट किये गया और पूरे गाओं में जैसे घेरा डाला होता पूरे में बोला जैसे कश्मीर में जिस तरह से आप हलात देखते रहें पिछले लंबे समय में वही हलात पूरे हर्याना के बने हुए उधर प्रदर्शन कारियों को रोकने के लिए हर्याना पूलिस और पैरा मिलिटरी फोर्स भी अलर्ट पर है शम्भू बॉर्डर पर सिमेंट के गाडर, कंटीले तार, विछाकर, साथ लेयर बैरिकेडिंग की गई है इसी से पूलिस ने आठ दिन से प्रदर्शन कारियों को रोके रखा है के इस सरकार की तरफ से भी लगातार किसान निताओं को मनाने की कोशिशे हो रही है पृश्वी मंत्री अर्ज्ण मुंडा ने एक बार फिर किसानों को बातचीत से मसला हल करने को कहा है आज समाचार प्राप्त हुआ कि उस समाचार उस प्रस्ताओं से वो सहमत नहीं है पर ये बातचीत ये बारता ये संबाध हमारा जारी रहना चाहिए और सांतेपूर्ण धंग से हमें इसका समाधान ढूढ़ना चाहिए किसानों को लेका सियासत भी जारी है कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फेर उनकी सरकार आने पर किसानों को MSP की गरंटी देने की बात कही किसानों के तेवर देखते हुए दिल्ली पुलिस भी अलर्ट पर है दिली के हर्याणा से सटे, सिंगु टिकरी और यूपी से सटे गाजीपूर बॉर्डर को सीव कर दिया गया है तस्वीरों में आपको सबसे बहले तो अमरुक दिखाते हैं कि किस सरहां से जो पैरामिलिटरी फोर्सेज है पैरामिलिटरी फोर्सेज की डिप्लॉयमेंट लगातार यहां पर सिंगु बॉर्डर के उपर बढ़ाई जा रही है तस्वीरों में अगर आप दिखेंगे तो पैरामिलिटरी फोर्सेज हो कमांडेंट हो या वरिष्टा दिखा दिखा दिए हूँ सबी लगातार सिंगु बॉर्डर पर पहुँच कर मौके का जायजा भी ले रहे हैं और लगातार मौके पर मौझूद जवानों को ब्रीफिंग भी उनके साथ लगातार कर रहे हैं वहीं प्रदर्शन को देखते हुए हर्याड़ा के साथ जिलो में इंटरनेट पर पाबंदी को आज के लिए बढ़ा दिया गया है जबकि पंजाब के भी साथ जिलो के कुछ हिस्सों में केंद्य सरकार ने 24 फरवरी तक इंटरनेट बंद कर दिया है अब तक होई कोशिश में सरकार किसान निताओं को मनाने में नाकाम्याब रही है किसान निता अपनी मांगो पर थोड़ा भी जुकने को तयार नहीं है जबकि सरकार को उमीद है कि बात्चीज से ये मसला हल हो सकता है वहीं सरकार और किसान निताओं में जारी इस खीचतान ने दिल्ली वालों को टेंशन दे रखी है। आज एक बार फिर बर्डर पर टकराओं के आशंका के बीच ट्रैफिक जाम दिल्ली वालों के लिए बड़ी परिशानी का सबब बन सकता है। पर MSP का प्रस्ताव भी रखा था लेकिन ये प्रस्ताव किसानों के द्वारा खारिश कर दिया गया। तो अब से तीन घंडे के बाद प्रदर्ष्णकारी शंभू बर्डर से दिल्ली के लिए कूच करना शुरू कर दिंगे। डिल्ली कूछ के लिए प्रदर्शनकारियों ने बड़ी तयारी की है, तो उनको रोकने के लिए दिल्ली से लेकर हरयाना तक पुलिस भी तगड़े इंतिजाम किये हुए है। बिल्कुल आपको प्रदर्शनकारियों के दिल्ली कूछ पर हम इस वक्त के 10 बड़े अपडेट्स भी बता देते हैं पहला अपडेट ये कि शम्भू बॉर्डर से दिल्ली आएंगे प्रदर्शनकारी सुभा 11 बजे दिल्ली के लिए रवाना होंगे प्रदर्शनकारी तीसा अपडेट शम्भू बॉर्डर पर 14,000 प्रदर्शनकारी 1200 ट्रक्टर के साथ और चौथा अपडेट प्रदर्शनकारियों के पास गढधा खोदने की भी मशीन बाकाइदा मौजूद रहने वाली है प्रदर्शनकारियों पर सक्त कर्रवाई करे पंजाब ऐसा कहना है गुरेमंत वाले का पंजाब डीजेपी ने मशीनों को तुरंट हटाने को भी कहा है तुभाई गुरुग्राम से 50 किसान हिरासत में भी लिये गए हैं और ये चार तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं दिल्ली कूच की तैयारी है किसानों की और ये मानाजवाराई की जेसीबी और पोकलें मशीनों के साथ पूरे इंतजाम के साथ ये प्रदर्शनकारी आज दिल्ली कूच करेंगे शंभू बॉर्डर पर किले बंदी कर दी सुरक्षा के पुखता इंतजाम किये गए हैं तो चौदा हजार प्रदर्शनकारी आप पड़टी और आज फिर से दिल्ली वासियों को एंसीयर वासियों को परिशानियों का सामना जाम की समस्या से करना पड़ सकता है तो शंभू बॉर्डर से अमित भारदवाज हमारे साथ है गुद मॉर्निंग अमित और गाज़िपूर बॉर्डर से आदित प्रताप सिंग रिपोर्च कर रहे है गुद मॉर्निंग आदित पहले शंभू बॉर्डर जाओंगी अमित के पास मैं आपको तस्वीर में दिखा देता हूँ लगातार जो है अभी और पुलिस बल जो है बढ़ा दिया गया है देखे कभी भी यहां जाम नहीं लगता था कि जब forces यहां इंटर करती थी या फिर अपनी duty वे अगली जगा पर जाती थी तो अभी देखे बहुत जादा जो है लाक्चोबंद कर ली गई है आज बड़ा जो है इम्तिहान है forces का मैं आपको बता दू कि 14,000 से जादा लोग जुड़ सकते हैं वहां पर और सौ की एक टीम बनाई गई है सौ युवाओं की एक टीम बनाई गई है जिसमें की वो आगे लीड करेंगे और उनके पास काफी अ पास भी पहुंच चुके है प्रतशन का रही तो लगातार यह इंफर्मेशन आ रही है 19,000 से जादा लोग हो सकते हैं तो यह एक बड़ी चुनाती है बड़ा इम्तिहान है forces का भी और यहां पर लगातार forces जो है वो भी बढ़ती जारी है जैसे कि number of crowd is swelling every hour सो अभी क्या हो रहा है कि वहां पर सिती का जायजा भी लिया जा रहा है information भी ली जा रही है देर रात तक जो है अधिकारियों की बैठक भी चलती रही मैं आपको बता दू कि मौसम भी एक चुनाती बना हुआ है यहां पर क्योंकि visibility बिल्कुल zero हो गई है यहां पर धुन भ सिर्फ जो है वह बढ़ते हैं पंजाब से पंजाब से चौदा ऐसे पॉइंट हैं जिन पर गुछ सकते हैं दातेवाला से लेके खनूरी बॉर्डर और यह शंबू यह काफी सेंस्टिव हैं लेकिन एक तयार कर सकते हैं एक अन्य रास्ता भी मैं आपको बता दू कि 21 लेंगे गाजिपूर पॉर्डर करूख कर लेते हैं आदत्य हमारे साथ जुड़े हुए हैं आदत्य अगर हम आज बात करें दिल्ली एंसीर वासियो की तो आज भी जाम से परिशान होना पढ़ सकता है पिछले दिनों कुछ राहत जरूर दिली एंसीर वासियो को मिली ट्र वहाँ पे जाम जैसी इस्थिती जो है वो बनना शुरू हो चुकी है ट्रैफिक कहीं न कहीं परिशान लोग परिशान हैं एंबुलेंसे भी हैं आप यहां से देख सकते हैं कैमरा से होगी विनायक से कहूंगा कि इसी जाम के बीच में आपको एक एंबुलेंस की तस्वीर यहां से दिखाई देगी वाकई में सुरक्षा के कड़े इंतरजाम इस बॉर्डर पे भी किये गए हैं यहां पर क्रेंस बड़े-बड़े सीमेंटेट पिलर्स इसके अलावा सीमेंटेट बेरिकेड्स और जो यहां पर आयरन बेरिकेड्स हैं उन पर तार बंदी की गई है जिसकी वज़े से कही न कहीं जो फ्लाई ओवर का अधिकांस रास्ता है वो घिरा हुआ है ट्रैफिक स्लो मूविंग है और कुछी समय में यहां पर जैसे हला जो हैं वो यहां पर दिखाई देंगे आप यहां की तस्वीरे देख सकते हैं और बड़ी बात यह है कि यह पू जाले साथ बजे के लगबग यह तस्वीरे यहां पर आपको दिखाई दे रही है और यह देखिए सामने एंबुलिंस जो है उसको भी संगर्स कहीं न कहीं करना पड़ रहा है कि और मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजर और पॉक्लेन जैसी मशीनों का इंतिजाम भी कर लिया है दो तस्वीरे आपके सामने किसान संगटनों की मार्च का एलान मशीनों के साथ दिल्ली कूच की है तैयारी तो क्रेन और जेसीबी के साथ पॉक्रेन मशीन तयार है जयनी कि अब डिली वास्यों की परेशानी बर सकती क्योंकि किसानों ने अलान किया है, फिलए बीकुण कोच करेंगे प्रदर्शन यूपी में जिला मुख्याले ओपर ट्रक्टर लेकर जाएंगे। उत्तर प्रदेश हर्याना में ये प्रदर्शन होगा। उत्तर खन में भी BKU जो है। उसके प्रदर्शन की जानकारी पंजाब के किसानों के समठ्टर में प्रदर्शन की जानकारी सामने आ र ने राज्य के जो सीनियर पुलिस ऑफिसर्स हैं उनको चिठी लिखी सक्त आदेश देते हुए पंजाब के डीजी पी ने लिखा किसी भी तरह से जेसी भी पोकलेन समेट तमाम तरह की जो मशीनरी है शंबू बॉर्डर और खनोरी बॉर्डर तक नहीं पहुंचने पाए तु की चिठी के बाद पंजाब के डीजी पी ने राज्य के सीनियर पुलिस ऑफिसर्स को चिठी लिखकर इन मशीन्स की एंट्री पर रोक लगाने के लिए कहा है केंटर मंचरी अरचन मुंचा ने दिल्ली कूच पर अड़े किसानों से एक बार फिर से बातचीत करने की अपील की उन्हेंने का कि बातचीत के जरिये समधान धूरने की दिशा में आगे बढ़ा जा सकता है पूरी खबर देखिए सरकार की तरव से पांच फसलों पर MSP की गारंटी का जो प्रस्ताव दिया गया उसे किसानों ने धोखा बता कर खारिज कर दिया और आज दिल्ली कूच करने का एलान किया सरकार के प्रस्ताव को खारिज करने के बाद केंद्रू ये मंत्री आरजिन मुंडा ने किसानों से शांती बनाये रखने की अपील की साथ ही उन्होंने मुद्दो के समाधान के लिए किसान नेताओं के साथ फिर से चर्चा करने की बाद कही वही किसान आंदोलन के बाहने कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर हमला किया किसान आए हैं दिल्ली के ओर चल रहे हैं मैं उनको आश्वासन देना चाहता हूँ बीजेपी आपको MSP नहीं देगी कॉंग्रेस पार्टी आपको लीगल MSP दिल्वा देगी यानि किसान आंदोलन को लेकर सियासत भी जारी है जहां केंद्रिय मंत्री आरजुन मुंडा बाचीत के जरिये मुद्दे को सुलजाने की बात कह रहे हैं वही कॉंग्रेस प्रदर्शन कारियों के साथ खड़ी नजर आ रही है पक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं प्रदर्शन कारियों के शम्भू बॉर्डर को घेरने के मामले में पंजाब और हर्याना हाई कोट ने कड़ी आपत्ती जताई है तो इसके लिए इसके बाद इस मोर्चे को पिस्फुली रखा जा सकता है लोगों की जो भामने उसको काट्रोल किया जा सकता है और पूरी देश और दुनिया जान रही है जो अत्याचार पिछले समय में केंद्रिय अर्थ सैनिक फोर्सों ने किया है देश कभी भी इस तरह की सरकार को माफ नहीं करेगा जिस तरह से हर्याने के गाउं में पेरामिट्री फोर्स लगी हुई है और चपे चपे पेरामिट्री फोर्स गस्त कर रही है तो हम कहते हमने कौन सा जुल्म किया इस देश में देश हमारे से बनता हमने भी परदान मंत् कि हमारे उपर अर्द सैनिक फोर्थ चढ़ा कर इस तरह से हमारे उपर जुल्म करेंगे और हम कहते अगर आपको मांगे मानने में को समस्या आ रही है तो किर्पया इस देश के सविधान की रक्षा कीजिए अब सविधान के मुख्या हैं हमें पीसपुली ढंग से दिल्ली जा कार है अब देखना आने वाले समय में प्रधानमंत्री क्या सोचते हैं हमारे बारे से सुनने में आया है कि हर्याना बोल रहे थे हमने तो कोई भी किसानों के उपर शेलिंग नहीं किया और पूरी दुनिया देख रही है पी शेलिंग कैसे हुई हम अपने जुआउं से किसान मजदूर से पूरी अपील करेंगी यहां पर हर मां का एकी की बेटा है आप सैयम रखियेगा धैर रखेगा हम सरकार जो भी जुल्म करे हम उसे सहेंगे हमारी और से कोई भी जो रक्षा कर्मी है जावान है उरके ओपर कोई परहार नहीं किया जा देखिया हमारी टास्क पूरी सरगर्म है लेकिन हमने देखा खनावरी में भी हम पुलिस कर्मी पकड़ा था इधर भी पकड़ा था तो बहुत सारे सरकार के अजंसियों के आदमी इसमें घुसे हुए हैं हम पूरी तरह कोशिश करेंगे भी उनके दवारा कुछ इस तरह सी बढ़काट ना पैदा की जाए बहुत दुक्की बात है पिकेंदर हमारी सुनने ही रहा अगर वो सुन लेते तो इसका पिसपूरी हल हो सकता था कि रात को भी यहां पर हमारे बॉड़ों पर अंदुलन रोड पर नहीं होता है जैसी भी हाइड्रोलिक क्रेंट बुलेट प्रूफ पोकलेंग मशीन यह तस्वीरे बतानी के लिए काफी है कि आज दिल्ली कूच के लिए प्रदर्शनकारियों के इरादे क्या है तस्वीरे बता रही है कि इस बार की कोशिश पिछली कोशिश से कितनी अलग और आकरामक है सरकार से चार दौर की बाची के बावजूद भी हल नहीं निकलने के बाद प्रदर्शनकारी फिर दिल्ली कूच करने जा रहे हैं पंजाब हर्याना के शंभू बॉडर और खनौरी बॉडर से प्रदर्शनकारी आज फिर दिल्ली में घुसने की कोशिश करेंगे बॉडर पर बने अभेद्ध किले को भेदने के लिए प्रदर्शनकारी इस बाद पूरी तैयारी के साथ आ रहे हैं हर्याना पुलिस की बैरिकेडिंग तोडने के लिए जैसी भी और हाइडरोलिक क्रेन जैसी हैवी मशीन रूई लेकर पहुँच गया है इसके अलावा बुलेट प्रूफ पोकलेन मशीन भी लाई गई है इनको इस तरह से डिजैन किया गया है कि इस पर आसू गैस के गोलों का भी असर ना हो इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज शंभू बॉडर पर क्या हालात पैदा हो सकते हैं ग्रिह मंत्राले ने भी शंभू बॉडर पर हजारों प्रदर्शनकारीों के जुटने पर चिंता जाहिर की है पंजाब हरियाना बॉडर पर करीब 14,000 प्रदर्शनकारी जुटे हुए हैं सूत्रों की मुदावी करीब 1200 ट्रैक्टर ट्रॉली, 300 कारे और 10 मीनी बसों के साथ साथ छोटे वाहन बॉडर पर खड़े हैं जिस पर ग्रिह मंत्राले ने पंजाब सरकार से एक्शन लेने को कहा है उधर किसान नेता किसी भी हाल में समझोता करते नहीं दिख रहे हैं उन्होंने सरकार से संसत का विशेश सत्र बुलाये जाने की मांग की है जिसमें MSP पर खरीत की गारंटी का कानू लाये जाए वहीं किसानों का कर्ज माफ किया जाए साथी विपक्षन से भी अपना रुख साफ करने को कहा है किसान निताओं का कहना है कि सरकार उनकी मांगों पर गंभीर नहीं है ऐसे में अब आगे जो होगा उसकी जिम्मेदारी सरकार की होगी सरकार की मंद्शा तो केलियर है न किसी भी कीमत पे आपको दिल्ली नहीं जानेगे 15-20 हजार अर्द साइनिक फोर्स हर्याना पूरे में डिप्लाइट किये गया और पूरे गाउं में जैसे घेरा डाला होता पूरे में बोला जैसे कश्मीर में जिस तरह से आप हलात देखते रहें पिछले लंबे समय में वही हलात पूरे हर्याना के बने हुए उधर प्रदर्शन कारियों को रोकने के लिए हर्याना पूलिस और पैरा मिलिटरी फोर्स भी अलर्ट पर है शम्भू बॉर्डर पर सिमेंट के गाडर, कंटीले तार, विछाकर, साथ लेयर बैरिकेडिंग की गई है इसी से पूलिस ने आठ दिम से प्रदर्शन कारियों को रोके रखा है के दे सरकार की तरफ से भी लगातार किसान निताव को मनाने की कोशिशे हो रही है पृश्य मंत्री अरजून मुंडा ने एक बार फिर किसानों को बाचीश से मसला हल करने को कहा है सरकार के माध्यम से हमने कोशिश किया कि लगातार बारता को जारी रखते हुए हम आगे बढ़ाएं और कुछ प्रस्ताओं पर बातचीत हुई और उसमें जो आज समाचार प्राप्त हुआ कि उस समाचार उस प्रस्ताओं से वो सहमत नहीं है किसानों को लेका सियासत भी जारी है कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फिर उनकी सरकार आने पर किसानों को MSP की गरंटी देने की बात कही किसानों के तेवर देखते हुए दिल्ली पुलिस भी अलर्ट पर है दिल्ली के हर्याड़ा से सटे सिंगु टिकरी और यूपी से सटे गाजीपूर बॉर्डर को सीव कर दिया गया है पर पर बार्ट पर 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 मौके का जायजा भी ले रहे हैं और लगातार मौके पर मौके पर मौझूद जवानों को ब्रीफिंग भी उनके साथ लगातार कर रहे है वहीं प्रदर्शन को देखते हुए हर्याडा के साथ जिलो में इंटरनेट पर पाबंदी को आज के लिए बढ़ा दिया गया है जबकि पंजाब के भी साथ जिलो के कुछ हिस्सों में केंद्र सरकार ने 24 फरवरी तक इंटरनेट बंद कर दिया है अब तक होई कोशिश में सरकार किसान निताओं को मनाने में नाकाम्याब रही है किसान निता अपनी मांगो पर थोड़ा भी जुकने को तैयार नहीं है जबकि सरकार को उमीद है कि बात्चीज से ये मसला हल हो सकता है वहीं सरकार और किसान निताओं में जारी इस खीचतान ने दिल्ली वालों को टेंशन दे रखी है आज एक बार फिर बॉर्डर पर टकराओं के आशंका के बीच ट्रैफिक जाम दिल्ली वालों के लिए बड़ी परिशानी का सबब बन सकता है बियरो रिपोर्ट जी मीडी मार्च करने का फैसला किया मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजार पॉकलें जैसी मशीन्स का इंतिजाम भी कर लिया प्रदर्शन कारियों का अज दिल्ली कूछ का एलान है तैयारी पूरी है खतरनाक तैयारी हम कहें तो बहतर होगा बड़ी स्थनक्या मेर प्रदर्शन कारी इसमें शामिल रहने वाले हैं मार्च के लिए बड़ी मशीनों का भी इंतिजाम किया गया तो अब से तीन घंडे के बाद प्रदर्शन कारी शंभू बॉर्डर से दिल्ली के लिए कूछ करना शुरू कर देंगे दिल्ली कूछ के लिए प्रदर्शन कारी ने बड़ी तैयारी की है तो उनको रोकने के लिए दिल्ली से लेकर हर्याना तक पुलिस भी तगड़े इंतिजाम किये हुए है बिल्कुल आपको प्रदर्शनकारियों के दिल्ली कूछ पर हम इस वक्त के 10 बड़े अपडेट्स भी बता देते हैं पहला अपडेट ये कि शम्भू बॉर्डर से दिल्ली आएंगे प्रदर्शनकारी सुभा 11 बजे दिल्ली के लिए रवाना होंगे प्रदर्शनकारी तीसा अपडेट शम्भू बॉर्डर पर 14,000 प्रदर्शनकारी 1200 ट्रक्टर के साथ और चौता अपडेट प्रदर्शनकारियों के पास गढधा खोदने की भी मशीन बाकाइदा मौजूद रहने वाली है प्रदर्शनकारियों पर सक्त कर्रवाई करे पंजाब ऐसा कहना है गुरेमंत वाले का पंजाब डीजेपी ने मशीनों को तुरंट हटाने को भी कहा है तो वहीं गुरुग्राम से 50 किसान हिरासत में भी लिये गए है दिली में बॉर्डर पर सुरक्षा बहुत ही ज्यादा पुकता है दिली में भयंकर ट्राफिक जाम की आशंका आज जताई जा रही है दसवा अपडेट आज CBSE बोट का एक्जाइम में ऐसे में परिक्षार्टियों को दिक्तों का सामना करना पड़ सकता है आज और ये चार तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं दिली कुछ की तैयारी है किसानों की और ये माना जवाराई की JCB और पोकलें मशीनों के साथ सकता है तो शंबू बॉडर से अमिट भारतवाज हमारे साथ है गुद मॉरिं अमिट और गाजिपूर बॉडर से आदित प्रताप सिंग रिपोर्ट कर रहे है गुद मॉरिंग आदित पहले शंबू बॉडर जाओंगी अमिट के पास धुन्द हुई हुई है मैं आपको तस्वीर में दिखा देता हूँ लगातार जो है अभी और पुलिस बल जो है बढ़ा दिया गया है देखे कभी भी यहां जाम नहीं लगता था कि जब forces यहां इंटर करती थी या फिर अपनी duty वे अगली जगा पर जाती थी तो अभी देख जो कि 14,000 से जादा लोग जुड़ सकते हैं वहाँ पर और 100 की एक टीम बनाई गई है जिसमें की वो आगे लीड करेंगे और उनके पास काफी अत्यादूनिक मशीने भी हैं जिसका इंपूट दिया गया है एक इंपूट मैं आपको और बता देता हूँ कि जो इंटल सोर्स हमारे बता रहे हैं कि 5000 के करीब जो हैं लोग दिल्ली के आसपास भी पहुंच चुके हैं परतशन का रही तो लगातार ये इंफर्मेशन आ रही है 19,000 से जादा लोग हो सकते हैं तो ये एक बड़ी चुनौती है बड़ा इम्तिहान है फोर्सिस का भी और यहाँ पर लगात तक जो है अधिकारियों की बैठक भी चलती रही मैं आपको बता दू कि मौसम भी एक चुनौती बना हुआ है यहाँ पर क्योंकि विसिबिलिटी बिल्कुल जीरो हो गई है यहाँ पर धुन भी काफी जादा है और अभी फोर्सिस सिरफ ये चाहती हैं कि उनको रोका जाए चौदा ऐसे पॉइंट हैं जो हर्याणा से तरफ जो है वो बढ़ते है पनजाब से पनजाब से चौदा ऐसे पॉइंट हैं जिन पे गुश सकते हैं दाते वाला से लेके खनूरी बॉर्डर और यह शंबू यह काफी सेंसिटिव है लेकिन इकत्यार कर सकते हैं एक अन्य र रहे हैं अमित लगतार आप हमारे साथ बने रहेगा और नजर बना के रखिएगा आगे आपसे अपडेट्स हम लेंगे गाजीपूर पॉर्डर करोग कर लेते हैं आदत्य हमारे साथ जुड़े हुए हैं आदत्य अगर हम आज बात करें दिल्ली एंसीर वासियो की तो आज भ बिल्कुल देखें गाजीपूर बॉर्डर पे खड़े हैं और ये बिल्कुल सच है कि सुबह 8 बजे से ही जहां पे सामान्य हालात रहते हैं वहां पे जाम जैसी इस्तिती जो है वो बनना शुरू हो चुकी है ट्रैफिक कहीं न कहीं परेशान लोग परेशान हैं एम्बॉ इसके अलावा सीमेंटेट बेरिकेड्स और जो यहां पे आइरन बेरिकेड्स हैं उन पे तारबंदी की गई है जिसकी वज़े से कहीं न कहीं जो फ्लाइओर का अधिकांस रास्ता है वो घिरा हुआ है ट्रैफिक स्लो मूविंग है और कुछी समय में यहां पे जाम जैसे ह डाला जो है वो यहां पर दिखाई देंगे आप इहां की तस्वीरे देख सकते हैं और बड़ी बात यह है कि यह पूरा जो जाम है यह कहीं न कहीं यूपी से आने वाले और इधर आगे उत्रा घंट से आने वाले लोगों का जाम होता है जो सामाने था नौ साड़े नौ जो प्राइम आर्स होते हैं उस समय दिखाई देता है लेकिन आज तस्वीरे सुबह से ही ऐसी देखने को मिली साड़े साथ बजे के लगबग ये तस्वीरे यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है और ये देखिए सामने एम्बुलिंस जो है उसको भी संगर्स कहीं न कहीं करना पड़ रहा है उसको लेकर किसानों की बात करने बीते कई दिन से पंजाब हर्याणा के शंबू बॉर्डर पर धरना दे रही है सरकार और किसान संगटनों के लिए चार दौर की वारता हो चुकी है चौते दौर की वारता के दौरान सरकार ने पांट फस्तों पर MSP का एक प्रस्ताफ भी दिया था लेकिन सुमवार रात किसान संगटनों ने उस प्रस्ताफ को नामन्जूर किया और दिल्ली तक मार्च करने का एलान किया फैस्ता की और मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजर और पॉक्लें जैसी मशीनों का इंतिजाम भी कर लिया है दो तस्वीर आपके सामने किसान संगटनों के मार्च का एलान मशीनों के साथ दिल्ली कूच की है तैयारी तो क्रेन और जेसी भी के साथ पोक्रेन मशीन तयार है यानि कि अब दिली वासियों की परिशानी बढ़ सकती क्योंकि किसानों ने एलान किया है कि वो दिली कूच करेंगे और मार्च के लिए देखिए मार्च के महीने में किसानों ने बुल्डोजर और पोकलेंज जैसी मशीनों का इंतिजाम भी करा है और बहुत जल्द ये मार्च इन किसानों का निकल सकता है और आज जो जानकारी मिल्वी की समस्या है दिली वासियों की बढ़ सकती है एक और बड़ी खबर भार्ती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन यूपी में जिला मुख्याले ओपर ट्रक्टर लेकर जाएंगे उत्तर प्रदेश हर्याना में ये प्रदर्शन होगा उत्तर प्रदेश हर्याना में प्रदर्शन दर्श किया जाएगा हर्याना डीजीपी की चिट्थी के बाद पंजाब के डीजीपी ने राज्यके जो सीनियर पुलिस आफिसर्स हैं उनको चिट्थी लिखी सक्त आदेश देते हुए पंजाब के डीजीपी ने लिखा किसी भी तरह से जेसी भी पोकलेन समेट तमाम तरह की जो मशीनरी है शंबू बॉर्डर और खरोरी बॉर्डर तक नहीं पहुँचने पाए तुरंट मौके से इन तमाम तरह की मशीन्स को अटाए जाए कि सारण का इन मशीन्स के साथ हम आगे बढ़ेंगे और इस बीच मौके से तुरंट इन मशीन्स को अटाए जाने के आदेश और निर्देश चिठी के माधियम से जारी किये गा ये बड़ी जानकाली हर्याना डीजीपी की चिठी के बाद पंजाब के डीजीपी ने राज़े के सीनियर पुलिस ओफिसर्स को चिठी लिखकर इन मशीन्स की एंट्री पर रोक लगाने के लिए कहा है केंटर मंशी आरजन मुझा ने दिल्ली कूच पर अड़े किसानों से एक बार फिर से बादचीत करने की अपील की उन्हेंने का कि बादचीत के जरिये समधान धूरने की दिशा में आगे बढ़ा जा सकता है पूरी खबर देखिए सरकार की तर्व से पांच फसलों पर MSP की गारंटी का जो प्रस्ताव दिया गया उसे किसानों ने धोखा बता कर खारिज कर दिया और आज दिल्ली कूच करने का एलान किया सरकार के प्रस्ताव को खारिज करने के बाद केंद्रू ये मंत्री आरजिन मुंडा ने किसानों से शांती बनाये रखने की अपील की साथ ही उन्होंने मुद्दो के समाधान के लिए किसान नेताओं के साथ फिर से चर्चा करने की बाद कही वही किसान आंदोलन के बाहने कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर हमला किया किसान आए हैं दिल्ली के ओर चल रहे हैं मैं उनको आश्वासन देना चाहता हूँ बीजेपी आपको MSP नहीं देगी कॉंग्रेस पार्टी आपको लीगल MSP दिल्वा देगी यानि किसान आंदोलन को लेकर सियासत भी जारी है जहां केंद्रिय मंत्री आरजुन मुंडा बाचीत के जरिये मुद्दे को सुलजाने की बात कह रहे हैं वही कॉंग्रेस प्रदर्शन कारियों के साथ खड़ी नजर आ रही है पक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं प्रदर्शन कारियों के शम्भू बॉर्डर को घेरने के मामले में पंजाब और हर्याना हाई कोट ने कड़ी आपत्ती जताई है तो इसके लिए इसके बाद इस मोर्चे को पिस्फुली रखा जा सकता है लोगों की जो भामने उसको काट्रोल किया जा सकता है और पूरी देश और दुनिया जान रही है जो अत्याचार पिछले समय में केंद्रिय अर्थ सैनिक फोर्सों ने किया है देश कभी भी इस तरह की सरकार को माफ नहीं करेगा जिस तरह से हर्याने के गाउं में पेरामिट्री फोर्स लगी हुई है और चपे चपे पेरामिट्री फोर्स गस्त कर रही है तो हम कहते हमने कौन सा जुल्म किया इस देश में देश हमारे से बनता हमने भी परदान मंत्री मौड है इस देश के नागरिक होने के नाथे आपकी पार्टी को बोटे दी होंगे ये आपको परदान मंत्री बनाया होगा और इस दिन की हमने कभी अमीद नहीं की थी पिया हमारे उपर अर्द सैनिक फोर्ट चढ़ा कर इस तरह से हमारे उपर जुल्म करेंगे और हम कहते अगर आपको मांगे मानने में को समस्या आ रही है तो किरप्या इस देश के सविधान की रक्षा किजिए आप सविधान के मुख्या हैं हमें पीसपुली ढंक से दिल्ली जाने दीजिए और यह हमारा जन्मसिन अधिकार है अब देखना आने वाले समय में प्रधान मंत्री क्या सोचते हैं हमारे बारे में सुनने में आया कि हर्यान मचीन आया कोई अपने बंदों पे एक आफाईया दच किया और पंजाब सरकार से कहिए पीछे कराई हमारे नौजवानों को मारा जाएगा देखे ऐसा कुछ भी नहीं है जो कुछ भी डीजी पी हर्याना बोल रहे थे हमने तो कोई भी किसानों के उपर शेलिंग नहीं किया और पूरी दुनिया देख रही है पी शेलिंग कैसे हुए हम अपने जुआउं से किसान मजदूर से पूरी अपील करेंगी यहां पर हर मांका एकी की बेटा है आप सैयम रखियेगा धैर रखियेगा हम सरकार जो भी जुल्म करे हम उसे सहेंगे ह हमारी और से कोई भी जो रक्षक कर्मी है जावान है उपर कोई परहार नहीं किया जागा वो भी हमारे हैं तो हो सकता कोई शरार्ती इंसर बीच में घुश सकते हैं आपने एक टास्क पोस्ट बनाई का उसके ध्यान लगी देखिया हमारी टास्क पूरी सरगर्म है लेकिन ह हमने देखा खनावरी में भी हम पुलिस कर्मी पकड़ा था इधर भी पकड़ा था तो बहुत सारे सरकार के अजंसियों के आदमी इसमें घुसे हुए हैं हम पूरी तरह कोशिश करेंगे भी उनके दवारा कुछ इस तरह सी बढ़काट ना पैदा की जाए बहुत दुकी ब रोड पे नहीं होता है जेसीबी हाइड्रोलिक क्रें बुलेट प्रूफ पोकलेन मशीन ये तस्वीरे बताने के लिए काफी हैं कि आज दिल्ली कूच के लिए प्रदर्शन कारियों के इरादे क्या हैं तस्वीरे बता रही है कि इस बार की कोशिश पिछली कोशिश से कितनी अलग और आकरामक है सरकार से चार दौर की बाची के बावजूद भी हल नहीं निकलने के बाद प्रदर्शन कारी फिर दिल्ली कूच करने जा रहे हैं पंजाब हर्याना के शंभू बॉडर और खनौरी बॉडर से प्रदर्शन कारी आज फिर दिल्ली में घुसने की कोशिश करेंगे बॉडर पर बने अभेद्ध किले को भेदने के लिए प्रदर्शन कारी इस बार पूरी तैयारी के साथ आ रहे हैं हर्याना पुलिस की बैरिकेडिंग तोड़ने के लिए जैसी भी और हाइड्रोलिक क्रेन जैसी हैवी मशीनरी लेकर पहुच गया है इसके अलावा बुलेट प्रूफ पोकलेन मशीन भी लाई गई है इनको इस तरह से डिजैन किया गया है कि इस पर आसू गैस के गोलों का भी असर ना हो इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज शंभू बॉडर पर क्या हालात पैदा हो सकते हैं ग्रिह मंत्राले ने भी शंभू बॉडर पर हजारों प्रदर्शन कारीयों के जुटने पर चिंता जाहिर की हैं पंजाब हर्याना बॉडर पर करीब 14,000 प्रदर्शन कारी जुटे हुए हैं सूत्रों की मुदावी करीब 1200 ट्रैक्टर ट्रॉली, 300 कारे और 10 मीनी बसों के साथ साथ छोटे वाहन बॉडर पर खड़े हैं जिस पर ग्रिह मंत्राले ने पंजाब सरकार से एक्शन लेने को कहा है उधर किसान नेता किसी भी हाल में समझोता करते नहीं दिख रहे उन्होंने सरकार से संसत का विशेश सत्र बुलाये जाने की मांगी है जिसमें MSP पर खरीद की गारंटी का कानू लाया जाए वहीं किसानों का कर्ज माफ किया जाए साथी विपक्षन से भी अपना रुख साफ करने को कहा है किसान निदाओं का कहना है कि सरकार उनकी मांगो पर गंभीर नहीं है ऐसे में अब आगे जो होगा उसकी जिम्मेदारी सरकार की होगी सरकार की मंद्शा तो केलियर है न पिक किसी भी कीमत पे आपको डिली नहीं जानेगे उधर प्रदर्शन कारियों को रोकने के लिए हर्याना पुलिस और पैरा मिलिटरी फोर्स भी अलर्ट पर है शंबू बॉर्डर पर सिमेंट के गाडर, कंटीले तार, विछाकर, साथ लेयर बैरिकेडिंग की गई है इसी से पुलिस ने आठ दिन से प्रदर्शन कारियों को रोके रखा है के लिए सरकार की तरफ से भी लगातार, किसान निताओ को मनाने की कोशिशे हो रही है क्रिश्री मंतरी अर्जिन मुंडा ने एक बार फेर किसानों को बाचीत से मसला हालकरने को कहा है सरकार के माध्यम से हमने कोशिश किया कि लगातार बारता को जारी रखते हुए हम आगे बढ़ाएं और कुछ प्रस्ताओं पर बातचीत हुई और उसमें जो आज समाचार प्राप्त हुआ कि उस समाचार उस प्रस्ताओं से वो सहमत नहीं है कि किसानों को लेका सियासत भी जारी है कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फिर उनकी सरकार आने पर किसानों को की गरंटी देने की बात गही किसानों के तेवर देखते हुए दिल्ली पुलिस भी अलर्ट पर है दिल्ली के हर्याड़ा से सटे सिंगु टिक्री और यूपी से सटे गाजीपूर बॉर्डर को सीव कर दिया गया है तस्वीरों में आपको सबसे बहले दिखाते हैं कि किस सरहां से जो पैरा मिलिटरी फोर्सेज है पैरा मिलिटरी फोर्सेज की डिप्लॉयमेंट लगातार यहां पर सिंगु बॉर्डर के ओपर बढ़ाई जा रही है तस्वीरों में अगर आप दिखेंगे तो पैरा मिलिट सबी लगातार सिंगो बॉर्डर पर पहुँच कर मौके का जायजा भी ले रहे हैं और लगातार मौके पर मौझूद जवानों को ब्रीफिंग भी उनके साथ लगातार कर रहे हैं वहीं प्रदर्शन को देखते हुए हर्याडा के साथ जिलो में इंटरनेट पर पाबंदी को आज के लिए बढ़ा दिया गया है जबकि पंजाब के भी साथ जिलो के कुछ हिस्सों में केंद्र सरकार ने 24 फरवरी तक इंटरनेट बंद कर दिया है अब तक होई कोशिश में सरकार किसान निताओं को मनाने में नाकाम्याब रही है किसान निता अपनी मांगो पर थोड़ा भी जुकने को तैयार नहीं है जबकि सरकार को उमीद है कि बात्चीज से ये मसला हल हो सकता है वहीं सरकार और किसान निताओं में जारी इस खीचतान ने दिल्ली वालों को टेंशन दे रखी है। आज एक बार फिर बर्डर पर टकराओं के आशंका के बीच ट्रैफिक जाम दिल्ली वालों के लिए बड़ी परिशानी का सबब बन सकता है। बियरो रिपोर्ट जी मीडी। का फैसला किया मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजार पॉकलें जैसी मशीन्स का इंतजाम भी कर लिया। प्रदर्शन कारियों का अज दिल्ली कूच का एलान है तैयारी पूरी है खतरनाक तैयारी हम कहें तो बहतर होगा। बड़ी इस तंक क्या मेर प्रदर्शन कारी इसमें शामिल रहने वाले हैं। मार्च के लिए बड़ी मशीनों का भी इंतजाम किया गया। तो अब से तीन घंडे के बाद प्रदर्शन कारी शंभू बॉर्डर से दिल्ली के लिए कूच करना शुरू कर देंगे। बड़ी तैयारी की है तो उनको रोकने के लिए दिल्ली से लेकर हर्याना तक पुलिस भी तगड़े इंतजाम किये हुए है। बिल्कुल आपको प्रदर्शन कारीों के दिल्ली कूच पर हम इस वक्त के 10 बड़े अपडेट भी बता देते हैं। कि शंबू बॉर्डर से दिल्ली आएंगे प्रदर्शन कारी सुभा 11 बजे दिल्ली के लिए रवाना होंगे प्रदर्शन कारी। ज्यादा पुकता है। दिल्ली में भयंकर ट्राफिक जाम की आशंका आज जताई जा रही है। दसवा अपडेट आज CBSE बोट का एक्जाइम में ऐसे में परिक्षार्टियों को दिक्तों का सामना करना पड़ सकता है आज। और ये चार तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं दिल्ली कूच की तैयारी है किसानों की और ये माना जवाराई की JCB और पोकलें मशीनों के साथ पूरे इंतजाम के साथ ये प्रदर्शन कारी आज दिल्ली कूच करेंगे। शम्बू बॉर्डर पर किले बंदी कर दी गई है सुरक्षा के पुखता इंतजाम किये गए हैं तो 14,000 प्रदर्शन कारी आप पड़टी और आज फिर से दिल्ली वासियों को एंसियर वासियों को परिशानियों का सामना जाम की समस्या से करना पड़ सकता है तो शम्बू शम्बू बॉर्डर से अमेट भारदवार हमारे साथ है गुद मॉर्ण अमेट और गाजरपूर बॉर्डर से आदेती प्रताप Shing report कर रहे गुद मॉर्ण आदेती पहले शम्बू बॉर्डर जाओंगी अमेटि आज का नबीट क्या देखी तैयारी पूरी है भारी संक्या सबार बचे की दिखाये भी और बताये भी कि देखें आज मौसम भी काफी खराब है धुन्द हुई है मैं आपको तस्वीर में दिखा देता हूं लगतार जो है अभी और पुलिस बल जो है बढ़ा दिया गया है देखें कभी भी यहां जाम नहीं लगता था कि जब फोर्स इ यहां एंटर करती थी या फिर अपनी ड्यूटी वे अगली जगह पर जाती थी तो अभी देखें बहुत जादा जो है सुरक्षा के इंतजामात बढ़ा दिये गए है पुरी चाक्चावबंद कर ली गई है आज बड़ा जो है इम्तेहान है फोर्स का मैं आपको बता दू क चौदा हजार से जादा लोग जुड़ सकते हैं वहाँ पर और सौ की एक टीम बनाई गई है जिसमें की वो आगे लीड करेंगे और उनके पास काफी अत्यादूनिक मशीने भी हैं जिसका इंपूट दिया गया है एक इंपूट मैं आपको और बता देता हूं कि जो इंटल एक बड़ी चुनौती है बड़ा इम्तेहान है फोर्सिस का भी और यहाँ पर लगातार फोर्सिस जो है वो भी बढ़ती जारी है जैसे कि नंबर ओफ क्राउड इस स्वेलिंग एवरी आवर सो अभी क्या हो रहा है कि वहाँ पर सिती का जायजा भी लिया जा रहा है इंफर बी काफी जादा है और अभी फोर्सिस सिर्फ यह चाहती है कि उनको रोका जाए 14 ऐसे पॉइंट है जो हर्याडा से हर्याडा की तरफ जो है वो बढ़ते हैं पंजाब से पंजाब से 14 ऐसे पॉइंट है जिन पर गुश सकते हैं दातेवाला से लेके खनूरी बॉर्डर और यह शंबू यह काफी सेंस्टिव है लेकिन तयार कर सकते हैं एक अन्य रास्ता भी मैं आपको बता दू कि 21 पॉइंट सिर्फ अंबाला के आसपास है जिनको भी सील करने कोशिश की जा रही है कुछ ऐसे पॉइंट है जो वीक हो सकते हैं उन पर भी जो है कल चर्चा हुई ह देरात और वहां पर भी सील किया जागा आपको एक बड़े अपडेट्स दे रहे हैं अमित लगतार आप हमारे साथ बने रहेएगा और नजर बना के रखिएगा आगे आपसे अपडेट्स हम लेंगे गाजी पॉर पॉर्डर करू कर लेते हैं आदती हमारे साथ जुड़े बिल्कुल देखें गाजीपूर बॉर्डर पे खड़े हैं और ये बिल्कुल सच है कि सुबह आठ बजे से ही जहां पे सामान्य हालात रहते हैं वहां पे जाम जैसी इस्तिती जो है वो बनना शुरू हो चुकी है ट्रैफिक कही न कहीं परेशान लोग परेशान हैं एम्ब पिलर्स इसके अलावा सीमेंटेट बेरिकेड्स और जो यहां पे आइरन बेरिकेड्स हैं उन पे तारबंदी की गई है जिसकी वज़े से कहीं न कहीं जो फ्लाइओवर का अधिकांस रास्ता है वो घिरा हुआ है ट्रैफिक स्लो मूविंग है और कुछी समय में यहां पे जाम जैसे हाला जो है वो यहां पर दिखाई देंगे आप यहां की तस्वीरे देख सकते हैं और बड़ी बात यह है कि यह पूरा जो जाम है यह कहीं न कहीं UP से आने वाले और इधर आगे उतरा घंट से आने वाले लोगों का जाम होता है जो सामानेता नौ साले नौ जो प्राइम आर्स होते हैं उस समय दिखाई देता है लेकिन आज तस्वीरे सुबह से ही ऐसी देखने को मिली साड़े साथ बजे के लगबग यह तस्वीरे यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है और यह देखिए सामने एंबुलेंस जो है उसको भी संगर्स कहीं न कहीं करना प प्रिस्ताफ भी दिया था लेकिन सोमवार रात किसान संगचनों ने उस प्रिस्ताफ को ना मंजूर किया और दिल्ली तक मार्च करने का ऐलान किया फैस्ता की और मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजर और पॉकलें जैसी मशीनों का इंतिजाम भी कर लिया है दो प्रदर्शन यूपी में जिला मुख्याने ओपर ट्रक्टर लेकर जाएंगे उत्तर प्रदेश हर्याना में प्रदर्शन होगा उत्तर प्रदर्शन की जानकारी पंजाब के किसानों के समठ्टर में प्रदर्शन की जानकारी सामने आ रही है भार्टी किसान यूनियन का आज प्रदर्शन ये जानकारी जिला मुख्याने ओपर ट्रक्टर लेकर जाया जाएगा उत्तर प्रदेश, हर्याना में प्रदर्शिन दर्श किया जाएगा हर्याना डीजीपी की चिट्ठी की बाद पंजाब के डीजीपी ने राज्य के जो सीनियर पुलिस ओफिसर्स हैं उनको चिठी लिखी, सक्त आदेश देते हुए पंजाब के डीजीपी ने लिखा किसी भी तरह से जेसी भी पोकलेन समेट तमाम तरह की जो मशीनरी है शम्बू बॉर्डर और खनोरी बॉर्डर तक नहीं पहुंचने पाए तुरंट मौके से इन तमाम तरह की मशीन्स को अटाए जाए किसारन का इन मशीन्स के साथ हम आगे बढ़ेंगे और इस बीच मौके से तुरंट इन मशीन्स को अटाए जाने के आदेश और निर्देश चिठी के मादियम से जारी किये गा ये बड़ी जानकाली हर्याना डीजीपी की चिठी के बाद पंजाब के डीजीपी ने राज़े के सीनियर पुलिस आफिसर्स को चिठी लिखकर इन मशीन्स की एंट्री पर रोक लगाने के लिए कहा है केंटर मंशी आरज़न मुझा ने दिल्ली कूच पर अड़े किसानों से एक बार फिर से बादचीत करने की अपील की उन्हेंने का कि बादचीत के जरिये समधान धूरने की दिशा में आगे बढ़ा जा सकता है पूरी खबर देखिए सरकार की तरव से पांच फसलों पर MSP की गारंटी का जो प्रस्ताव दिया गया उसे किसानों ने धोखा बता कर खारिज कर दिया और आज दिल्ली कूच करने का ऐलान किया सरकार के प्रस्ताव को खारिज करने के बाद केंद्रू ये मंत्री आरजिन मुंडा ने किसानों से शांती बनाये रखने की अपील की साथ ही उन्होंने मुद्दो के समाधान के लिए किसान नेताओं के साथ फिर से चर्चा करने की बाद कही वही किसान आंदोलन के बाहने कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर हमला किया किसान आए हैं दिल्ली के ओर चल रहे हैं मैं उनको आश्वासन देना चाहता हूँ बीजेपी आपको MSP नहीं देगी कॉंग्रेस पार्टी आपको लीगल MSP दिल्वा देगी यानि किसान आंदोलन को लेकर सियासत भी जारी है जहां केंद्रिय मंत्री आरजुन मुंडा बाचीत के जरिये मुद्दे को सुलजाने की बात कह रहे हैं वही कॉंग्रेस प्रदर्शन कारियों के साथ खड़ी नजर आ रही है पक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं प्रदर्शन कारियों के शम्भू बॉर्टर को घेरने के मामले में पंजाब और हर्याना हाई कोट ने कड़ी आपत्ती जताई है तो इसके लिए इसके बाद इस मोर्ची को पिस्फुली रखा जा सकता है लोगों की जो भामने उसको कट्रोल किया जा सकता है और पूरी देश और दुनिया जान रही है जो अत्याचार पिछले समय में केंद्रिय अर्थ सैनिक फोर्सों ने किया है देश कभी भी इस तरह की सरकार को माफ नहीं करेगा जिस तरह से हर्याने के गाउं में पेरामिट्री फोर्स लगी हुई है और चपे चपे पेरामिट्री फोर्स गस्त कर रही है तो हम कहते हमने कौन सा जुल्म किया इस देश में देश हमारे से बनता हमने भी परदान मंत्री मौड है इस देश के नागरिक होने के नाते आपकी पार्टी को बोटे दी होंगे आपको परदान मंत्री बनाया होगा और इस दिन की हमने कभी अमीद नहीं की थी हमारे उपर अर्द सैनिक फोर्थ चढ़ा कर इस तरह से हमारे उपर जुल्म करेंगे और हम कहते अगर आपको मांगे मानने में को समस्या आ रही है तो किर्पया इस देश के सविधान की रक्षा कीजिए अब सविधान के मुख्या है हमें पीसपुली ढंग से दिल्ली जाने दीजिए और यह हमारा जन्मसिन अधिकार है अब देखना आने वाले समय में प्रधानमंत्री क्या सुचते हैं हमारे बारे में अपने बंदों पर पंजाब सरकार से कहिए पीछे कराई हमारे नौजवानों को मारा जाएगा देखे ऐसा कुछ भी नहीं है जो कुछ भी डी किसानों के उपर शेलिंग नहीं किया और पूरी दुनिया देख रही है पी शेलिंग कैसे हुए हम अपने जुआउं से किसान मजदूर से पूरी अपील करेंगी यहां पर हर मांका एकी की बेटा है आप सैयम रखियेगा धैर रखियेगा हम सरकार जो भी जुल्म करे हम उस हो सकता है कोई शरार्ती अंसर बीच में घुच सकते जो आपका महौल खराप लेगा हमारी टास्क पूरी सरगर्म है लेकिन हमने देखा खनावरी में भी हम पुलिस कर्मी पकड़ा था इधर भी पकड़ा था तो बहुत सारे सरकार के अजंसियों के आदमी इसमें घुसे और वो सुल लेते तो इसका पिस पूरी हल हो सकता था अंदूलन रोड पे नहीं होता जेसीबी हाइड्रोलिक क्रेन बुलेट प्रूफ पोकलेन मशीन ये तस्वीरे बताने के लिए काफी है कि आज दिल्ली कूच के लिए प्रदर्शन कारियों के इरादे क्या है तस्वीरे बता रही है कि इस बार की कोशिश पिछली कोशिश से कितनी अलग और आक्रामक है सरकार से चार दौर की बाची के बावजूद भी हल नहीं निकलने के बाद प्रदर्शन कारी फिर दिल्ली कूच करने जा रहे है पंजाब हर्याना के शम्भू बॉडर और खनौरी बॉडर से प्रदर्शन कारी आज फिर दिल्ली में घुसने की कोशिश करेंगे बॉडर पर बने अभेद्ध किले को भेदने के लिए प्रदर्शन कारी इस बार पूरी तयारी के साथ आ रहे है हर्याना पुलिस की बैरिकेडिंग तोड़ने के लिए जैसी भी और हाइडरोलिक क्रेन जैसी हैवी मशीनरी लेकर पहुच गया है इसके अलावा बुलेट प्रूफ पोकलेन मशीन भी लाई गई है इनको इस तरह से डिजैन किया गया है कि इस पर आसू गैस के गोलों का भी असर ना हो इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज शंभू बॉडर पर क्या हालात पैदा हो सकते हैं ग्रिह मंत्राले ने भी शंभू बॉडर पर हजारों प्रदर्शनकारियों के जुटने पर चिंता जाहिर की है पंजाब हर्याना बॉडर पर करीब 14,000 प्रदर्शनकारी जुटे हुए हैं सूत्रों के मुदावी करीब 1200 ट्रैक्टर ट्रॉली, 300 कारे और 10 मीनी बसों के साथ साथ छोटे वाहन बॉडर पर खड़े हैं जिस पर ग्रिह मंत्राले ने पंजाब सरकार से एक्शन लेने को कहा है उधर किसान नेता किसी भी हाल में समझोता करते नहीं दिख रहें उन्होंने सरकार से संसत का विशेश सत्र बुलाये जाने की मांग की है जिसमें MSP पर खरीत की गारंटी का कानू लाया जाए वहीं किसानों का कर्ज माफ किया जाए साथी विपक्षन से भी अपना रुख साफ करने को कहा है किसान निताओं का कहना है कि सरकार उनकी मांगों पर गंभीर नहीं है ऐसे में अब आगे जो होगा उसकी जिम्यदारी सरकार की होगी सरकार की मंद्शा तो केलियर है न पिक किसी भी कीमत पे आपको दिल्ली नहीं जानेगे 15 से 20 हजार अर्द साइनिक फोर्स हर्याना पूरे में डिप्लाइट किये गया और पूरे गाओं में जैसे घेरा डाला होता पूरे में बोला जैसे कश्मीर में जिस तरह से आप हलात देखते रहें पिछले लंबे समय में वही हलात पूरे हर्याना के बने हुए उधर प्रदर्शन कारियों को रोकने के लिए हर्याना पूलिस और पैरा मिलिटरी फोर्स भी अलर्ट पर है शम्भू बॉर्डर पर सिमेंट के गाडर, कंटीले तार, विछाकर, साथ लेयर बैरिकेडिंग की गई है इसी से पूलिस ने आठ दिन से प्रदर्शन कारियों को रोके रखा है के लिए सरकार की तरफ से भी लगातार किसान निताओं को मनाने की कोशिशे हो रही है प्रिश्वी मंत्री अर्जुन मुंडा ने एक बार फिर किसानों को बाचीत से मसला हल करने को कहा है सरकार के माध्यम से हमने कोशिश किया कि लगातार बारता को जारी रखते हुए हम आगे बढ़ाएं और कुछ प्रस्ताओं पर बातचीत हुई और उसमें जो आज समाचार प्राप्त हुआ कि उस समाचार उस प्रस्ताओं से वो सहमत नहीं है पर ये बातचीत ये वारता ये समाध हमारा जारी रहना चाहिए और सांतेपूर्ण ढ़ंग से हमें इसका समाधान ढूंडना चाहिए किसानों को लेका सियासत भी जारी है कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फेर उनकी सरकार आने पर किसानों को एमेसपी की गरेंटी देने की बात गहीं किसानों के तेवर देखते हुए दिल्ली पुलिस भी अलर्ट पर है दिल्ली के हर्याड़ा से सटे सिंगु टिकरी और यूपी से सटे गाजीपूर बॉर्डर को सीव कर दिया गया है अब से तस्वीरों में आपको सबसे बहुत अमरुक दिखाते हैं कि कि सरहां से जो पैरा-मिलिटरी फोर्टस की डिप्लोईमेंट लगातार यहां पर सिंगु बॉर्डर के ओपर बढ़ाई जा रही है हुए हर्याड़ा के साथ जिलों में इंटरनेट पर पाबंदी को आज के लिए बढ़ा दिया गया है जबकि पंजाब के भी साथ जिलों के कुछ हिस्सों में केंद सरकार ने 24 फरवरी तक इंटरनेट बंद कर दिया है अब तक होई कोशिश में सरकार किसान निताओं को मनाने में नाकाम्याब रही है किसान नेता अपनी मांगो पर थोड़ा भी जुकने को तयार नहीं है जबकि सरकार को उमीद है कि बात्चीज से ये मसला हल हो सकता है वहीं सरकार और किसान नेताओं में जारी इस खीशतान ने दिल्ली वालों को टेंशन दे रखी है आज एक बर फ दिल्ली तक मार्च करने का फैसला किया मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजार पॉकलेंट जैसी मशीन्स का इंतजाम भी कर लिया प्रदर्शन कारियों का अज़ दिल्ली कूच का एलान है तैयारी पूरी है खतरनाक तैयारी हम कहें तो बहतर होगा बड़ी संग क्यामेर प्रदर्शन कारी इसमें शामिल रहने वाले हैं मार के लिए दिल्ली से लेकर हर्याना तक पुलिस भी तगड़े इंतजाम किये हुए है बिल्कुल आपको प्रदर्शन कारियों के दिल्ली कूच पर हम इस वक्त के दस बड़े अपडेट भी बता देते हैं पहला अपडेट ये कि शंबू बॉडर से दिल्ली आएंगे प्रद पंचाब ऐसा कहना है गुर्यमंत वाले का पंचाब डीजीपी ने मशीनों को तुरंथ हटाने को भी कहा है तुम्हाई गुरुग्राम से 50 किसान हिरासत में भी लिये गए हैं दिल्ली में बॉडर पर सुरक्षा बहुत ही ज्यादा पुकता है दिल्ली में भयंकर ट्राफि प्राइगी ज्यासीबी और पोकलें मशीनों के साथ पूरे इंतजाम के साथ ये प्रदर्शन कारी आज दिल्ली कूछ करेंगे शंबू बॉडर पर किले बंदी कर दी गई है सुरक्षा के पुखता इंतजाम किये गए है तो 14,000 प्रदर्शन कारी आप पड़टी और आज दिल्ली वासियों को एंसे अरवासियों को परिशानियों का सामना जाम की समस्या से करना पड़ सकता है तो शंबू बॉडर से अमित भारदवाज हमारे साथ है गुद मॉर्णिंग अमित और गाज़ेपूर बॉडर से आदित प्रताप सिंग रिपोर्च कर रहे है गुद म देखे आज मौसम भी काफी खराब है धुंद हुई है मैं आपको तस्वीर में दिखा देता हूँ लगतार जो है अभी और पुलिस बल जो है बढ़ा दिया गया है देखे कभी भी यहां जाम नहीं लगता था कि जब फोर्सेज यहां इंटर करती थी या फिर अपनी मैं आपको बता दू कि 14,000 से जादा लोग जुड सकते हैं वहाँ पर और 100 की एक टीम बनाई गई है जिसमें की वो आगे लीड करेंगे और उनके पास काफी अत्यादूनिक मशीने भी हैं जिसका इंपूर्ट दिया गया है एक इंपूर्ट मैं आपको और बता देता हूँ कि जो इंटल सोर्सिस हमारे बता रहे हैं कि 5000 के करीब जो हैं लोग दिल्ली के आसपास भी पहुंच चुके हैं परतशन का रही तो लगातार ये इंपूर्मेशन आ रही है 19,000 से जादा लोग हो सकते हैं तो ये एक बड़ी चुनौती है बड़ा इमतिहान है फोर्सिस का भ इनफर्मेशन भी ली जा रही है देर रात तक जो है अधिकारियों की बैठक भी चलती रही मैं आपको बता दूं कि मौसम भी एक चुनौती बना हुआ है यहां पर क्योंकि विसिबिलिटी बिल्कुल जीरो हो गई है यहां पर धुन भी काफी जादा है और अभी फोर्सिस सिर्फ यह चाहती है कि उनको रोका जाए 14 ऐसे पॉइंट हैं जो हर्याडा से हर्याडा की तरफ जो है वो बढ़ते हैं पंजाब से पंजाब से 14 ऐसे पॉइंट हैं जिन पर गुश सकते हैं दातेवाला से लेके खनूरी बॉर्डर और यह शंबू यह काफी सेंस्टिव है लेकिन एक तयार कर सकते हैं एक अन्य रास्ता भी मैं आपको बता दू कि 21 पॉइंट सिर्फ अंबाला के आसपास है जिनको भी सील करने कोशिश की जा रही है कुछ ऐसे पॉइंट हैं जो वीक हो सकते हैं उन पर भी जो है कल चर्चा हुई है देर रात और वहां पर भी सील वासियो की तो आज भी जाम से परिशान होना पड़ सकता है पिछले दिनों कुछ राहत जरूर दिली एंसियार वासियो को मिली ट्राफिक से लिकिन आज वही कंडिशन होने वाली है सीबी एसी के बोर्ड परिक्षाई भी है बच्चे भी परिशान होंगे ऑफिस गोइंग लोग परिशान हैं एंबुलिंस भी हैं आप यहां से देख सकते हैं कैमरा से होगी विनायक से कहूंगा कि इसी जाम के बीच में आपको एक एंबुलिंस की तस्वीर यहां से दिखाई देगी वाकई में सुरक्षा के कड़े इंतजाम इस बॉर्डर पे भी किये गए हैं य डैफिक स्लो मूविंग है और कुछी समय में यहां पे जाम जैसे हाला जो हैं वो यहां पर दिखाई देंगे आप यहां की तस्वीरे देख सकते हैं और बड़ी बात यह है कि यह पूरा जो जाम है यह कहीं न कहीं यूपी से आने वाले और इधर आगे उत्तरा घंड से आ उसको भी संगर्स कहीं न कहीं करना पड़ रहा है। अब भी कर लिया है। जो जानकारी मिल्वी की समस्या है दिली वासियों की बरसकती है। एक और बड़ी खबर भात्ती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन यूपी में जिला मुख्यानेों पर ट्रक्टर लेकर जाएंगे। उत्तर प्रदेश हर्याना में ये प्रदर्शन होगा। उत्तराखन में भी BKU जो है। उसके प्रदर्शन की जानकारी पंजाब के किसानों के समठ्टर में प्रदर्शन की जानकारी सामने आ रही है। भार्ती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन ये जानकारी जिला मुख्यानेों पर ट्रक्टर लेकर जाया जाएगा। उत्तर प्रदेश हर्याना में प्रदर्शन दर्च किया जाएगा। अर्याना डीजीपी की चिठी के बाद पंजाब के डीजीपी ने राज्य के जो सीनियर पुलिस आफिसर्स हैं उनको चिठी लिखी सक्त आदेश देते हुए पंजाब के डीजीपी ने लिखा किसी भी तरह से जेसी भी पोकलेन समेट तमाम तरह की जो मशीनरी है शंबू बॉर्डर और खनोरी बॉर्डर तक नहीं पहुचने पाए तुरंत मौके से इन तमाम तरह की मशीन्स को अटाए जाए कि सारणिकार मशीन्स के साथ हम आगे बढ़ेंगे और इस बीच मौके से तुरंट इन मशीन्स को अटाए जाने के आदेश और निर्देश चिठी के माधियम से जारी किये गा ये बड़ी जानकाली हर्याना डीजीपी की चिठी के बाद पंजाब के डीजीपी ने राज़े के सीनियर पुलिस ओफिसर्स को चिठी लिखकर इन मशीन्स की एंट्री पर रोक लगाने के लिए कहा है केंटर मंशी आरजन मुंचा ने दिल्ली कूच पर अड़े किसानों से एक बार फिर से बादचीत करने की अपील की उन्हेंने का कि बादचीत के जरिये समधान धूरने की दिशा में आगे बढ़ा जा सकता है पूरी खबर देखिए सरकार की तरव से पांच फसलों पर MSP की गारंटी का जो प्रस्ताव दिया गया उसे किसानों ने धोखा बता कर खारिज कर दिया और आज दिल्ली कूच करने का एलान किया सरकार के प्रस्ताव को खारिज करने के बाद केंद्रू ये मंत्री अरजिन मुंडा ने किसानों से शांती बनाये रखने की अपील की साथ ही उन्होंने मुद्दो के समाधान के लिए किसान नेताओ के साथ फिर से चर्चा करने की बात कही वही किसान आंदोलन के बाहने कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर हमला किया यानि किसान आंदोलन को लेकर सियासत भी जारी है जहां केंद्रिय मंत्रे अर्जुन मुंडा बाचीत के जरीये मुद्दे को सुलजाने की बात कह रहे हैं वही कॉंग्रेस प्रदर्शन कारियों के साथ खड़ी नजार आ रही है वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं प्रदर्शन कारियों के शम्भू बॉर्डर को घेरने के मामले में पंजाब और हर्याना हाई कोट ने कड़ी आपत्ती जताई है तो इसके लिए इसके बाद इस मोर्चे को पिस्फुली रखा जा सकता है लोगों की जो भामने उसको कट्रोल किया जा सकता है और पूरी देश और दुनिया जान रही है जो अत्याचार पिछले समय में केंद्री अर्दसैनिक फोर्सों ने किया है देश कभी भी इस तरह की सर कहते हमने कौन सा जुल्म किया इस देश में देश हमारे से बनता हमने भी परदान मंत्री मौड है इस देश के नागरिक होने के नाते आपकी पार्टी को बोटे दी होंगे आपको परदान मंत्री बनाया होगा और इस दिन की हमने कभी अमीद नहीं की थी हमारे उपर आपको मांगे मानने में को समस्या आ रही है तो किर्पया इस देश के सविधान की रक्षा कीजिए अब सविधान के मुख्या हैं हमें पीसपुली ढंग से दिल्ली जाने दीजिए और ये हमारा जन्मसिन अधिकार है अब देखना आने वाले समय में प्रधान मत्री क्या सोच देखे ऐसा कुछ भी नहीं है जो कुछ भी डी जी पी हर्याना बोल रहे थे हमने तो कोई भी किसानों के उपर शेलिंग नहीं किया और पूरी दुनिया देख रही है पी शेलिंग कैसे हुई है हम अपने जुआउं से किसान मजदूर से पूरी अपील करेंगी पी यहां प हमारी और से कोई भी जो रक्षक कर्मी है जावान है उरके ओपर कोई परहार नहीं किया जागा वो भी हमारे है तो हो सकता कोई शरार्ती अंसर बीच में घुच सकते जो आपका महौल खराब कर देखे हमारी टास्क पूरी सरगर्म है लेकिन हमने देखा खनावरी में भी हम पर पूलिस कर्मी पकड़ा था इधर भी पकड़ा था तो बहुत सारे सरकार के अजंसियों के आदमी इसमें घुसे हुए हैं हम पूरी तरह कोशिश करेंगे भी उनके दवारा कुछ इस तरह सी बढ़काट ना पैदा की जाए बहुत दुकी बात है पिकेंदर हमारी सुनन अगर वो सुन लेते तो इसका पिस्पूरी हल हो सकता था रात को भी यहां पर हमारे बॉन पर अंदोलन रोड पर नहीं होता यह तस्वीरे बतानी के लिए काफी है कि आज दिल्ली कूच के लिए प्रदर्शन कारियों के इरादे क्या है तस्वीरे बता रही है कि इस बार की कोशिश पिछली कोशिश से कितनी अलग और आकरामक है सरकार से चार दौर की बाची के बावजूद भी हल नहीं निकलने के बाद परदर्शन कारी फिर दिल्ली कूच करने जा रहे हैं पंजाब हर्याना के शम्भू बॉडर और खनौरी बॉडर से प्रदर्शन कारी आज फिर दिल्ली में घुसने की कोशिश करेंगे बॉर्डर पर बने अभेद्ध किले को भेदने के लिए प्रदर्शनकारी इस बार पूरी तैयारी की साथ आ रहे है हर्याणा पुलिस की बैरिकेडिंग तोड़ने के लिए जैसी भी और हाइड्रोलिक क्रेन जैसी हैवी मशीन रूई लेकर पहुँच गया है इसके अलावा बुलिट प्रूफ पोकलेन मशीन भी लाई गई है इनको इस तरह से डिजैन किया गया है कि इस पर आसू गैस के गोलों का भी असर ना हो इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज शंभू बॉडर पर क्या हालात पैदा हो सकते हैं ग्रिह मंत्राले ने भी शंभू बॉडर पर हजारों प्रदर्शन कारीयों के जुटने पर चिंता जाहिर की है पंजाब हरियाना बॉडर पर करीब 14,000 प्रदर्शन कारीयों जुटे हुए हैं सूत्रों की मुदावी करीब 1200 ट्रैक्टर ट्रॉली, 300 कारे और 10 मीनी बसों के साथ साथ छोटे वाहन बॉडर पर खड़े हैं जिस पर ग्रिह मंत्राले ने पंजाब सरकार सरे एक्शन लेने को कहा है उधर किसान नेता किसी भी हाल में समझोता करते नहीं दिख रहे हैं उन्होंने सरकार से संसत का विशेश सत्र बुलाये जाने की मांग की है जिसमें MSP पर खरीत की गारंटी का कानू लाये जाए वहीं किसानों का कर्ज माफ किया जाए साथी विपक्षन से भी अपना रुख साफ करने को कहा है किसान निताओं का कहना है कि सरकार उनकी मांगों पर गंभीर नहीं है ऐसे में अब आगे जो होगा उसकी जिम्मेदारी सरकार की होगी सरकार की मंद्शा तो केलियर है न पिक किसी भी कीमत पे आपको दिल्ली नहीं जानेगे 15 से 20 हजार अर्द सैनिक फोर्स हर्याना पूरे में डिप्लाइट किये गया और पूरे गाओं में जैसे घेरा डाला होता पूरे में बोला जैसे कश्मीर में जिस तरह से आप हलात देखते रहें पिछले लंबे समय में वही हलात पूरे हर्याना के बने हुए उधर प्रदर्शन कारियों को रोकने के लिए हर्याना पूलिस और पैरा मिलिटरी फोर्स भी अलर्ट पर है शम्भू बॉर्डर पर सिमेंट के गाडर, कंटीले तार, विछाकर, साथ लेयर बैरिकेडिंग की गई है इसी से पूलिस ने आठ दिन से प्रदर्शन कारियों को रोके रखा है के इस सरकार की तरफ से भी लगातार किसान निताओं को मनाने की कोशिश हो रही है कृश्वी मंत्री अर्जिन मुंडा ने एक बार फिर किसानों को बाचीत से मसला हल करने को कहा है सरकार के माध्यम से हमने कोशिश किया कि लगातार बारता को जारी रखते हुए हम आगे बढ़ाएं और कुछ प्रस्ताओं पर बाचीत हुई और उसमें जो आज समाचार प्राप्त हुआ कि उस समाचार उस प्रस्ताओं से वो सहमत नहीं है किसानों को लेका सियासत भी जारी है कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फिर उनकी सरकार आने पर किसानों को MSP की गरंटी देने की बात कही किसानों के तेवर देखते हुए दिल्ली पुलिस भी अलर्ट पर है दिली के हर्याड़ से सटे, सिंगु टिकरी और यूपी से सटे गाजीपूर बॉर्डर को सीव कर दिया गया है तस्वीरों में आपको सबसे बहले दिखाते हैं कि किस सरहां से जो पैरामिलिटरी फोर्सेज है पैरामिलिटरी फोर्सेज की डिप्लॉयमेंट लगातार यहां पर सिंगु बॉर्डर के ओपर बढ़ाई जा रही है यहुए हर्याड़ा के साथ जिलो में इंटरनेट पर पाबंदी को आज के लिए बढ़ा दिया गया है जबकि पंजाब के भी साथ जिलो के कुछ हिस्सों में केंद्र सरकार ने 24 फरवरी तक इंटरनेट बंद कर दिया है अब तक होई कोशिश में सरकार किसान निताओं को मना नाकाम्याब रही है किसान नेता अपनी मांगो पर थोड़ा भी जुकने को तयार नहीं है जबकि सरकार को उमीद है कि बात्चीज से ये मसला हल हो सकता है वहीं सरकार और किसान निताओं में जारी इस खीशतान ने दिल्ली वालों को टेंशन दे रखी है आज एक बार फिर बर्डर पर टकराओं के आशंका के बीच ट्रैफिक जाम दिल्ली वालों के लिए बड़ी परिशानी का सबब बन सकता है प्यरो रिपोर्ट जी मीदी पर टकर बड़ी वालों के दोरा खारिफ कर दिया गया बिलको इस सोमवा रात किसान संगठनों ने उस प्रस्ताफ को ना मन्जूर कर दिया और दिल्ली तक मार्च करने का फैसला किया मार्च के लिए बुल्डोजार पॉकलेंट जैसी मशीन्स का अंतिजाम भी कर लिया प् प्रदर्शनकारी शंभू बॉर्डर से दिल्ली के लिए कूच करना शुरू कर देंगे। दिल्ली कूच के लिए प्रदर्शनकारी ने बड़ी तैयारी की है तो उनको रोकने के लिए दिल्ली से लेकर हर्याना तक पुलिस भी तगड़े इंतिजाम किये हुए है। बिल्कुल आपको प्रदर्शनकारियों के दिल्ली कूछ पर हम इस वक्त के 10 बड़े अपडेट्स भी बता देते हैं पहला अपडेट ये कि शम्भू बॉर्डर से दिल्ली आएंगे प्रदर्शनकारी सुभा 11 बजे दिल्ली के लिए रवाना होंगे प्रदर्शनकारी तीसा अपडेट शम्भू बॉर्डर पर 14,000 प्रदर्शनकारी 1200 ट्रक्टर के साथ और चौता अपडेट प्रदर्शनकारियों के पास गढधा खोदने की भी मशीन बाकाइदा मौजूद रहने वाली है प्रदर्शनकारियों पर सक्त कर्रवाई करे पंजाब ऐसा कहना है गुरेमंत वाले का पंजाब डीजीपी ने मशीनों को तुरंट हटाने को भी कहा है तुमाई गुरुग्राम से 50 किसान हिरासत में भी लिये गए है दिली में बॉर्डर पर सुरक्षा बहुत ही ज्यादा पुकता है दिली में भयंकर ट्राफिक जाम की आशंका आज जताई जा रही है दसवा अबडेट आज CBSE बोट का एक्जाइम में ऐसे में परिक्षार्टियों को दिक्तों का सामना करना पड़ सकता है आज और ये चार तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं दिली कूच की तैयारी है किसानों की और ये माना जवाराई की JCB और पोकलें मशीनों के साथ पूरे इंतजाम के साथ ये प्रदर्शन कारी आज दिली कूच करेंगे शंबू बॉर्डर पर किले बंदी कर दी गई है सुरक् हजार प्रदर्शन कारिया पड़टी और आज फिर से दिली वासियों को एंसीयर वासियों को परिशानियों का सामना जाम की समस्या से करना पड़ सकता है तो शंबू बॉर्डर से अमित भारदवाज हमारे साथ है गुद मॉर्निंग अमित और गाज़िपूर बॉर्डर से आदित प्रताप सिंग रिपोर्च कर रहे है गुद मॉर्निंग आदित पहले शंबू बॉर्डर जाओंगी अमित के पास मैं आपको तस्वीर में दिखा देता हूँ लगातार जो है अभी और पुलिस बल बढ़ा दिया गया है देखे कभी भी यहां जाम नहीं लगता था कि जब फोर्सिस यहां इंटर करती थी या फिर अपनी डूटी वे अगली जगा पर जाती थी तो अभी देखे बहुत ज़ादा जो है सुरक्षा के इंतजामात बढ़ा दिये गए है पूरी चाक्चोबन कर ली गई है आज बड़ा इम्तेहान है फोर्सिस का मैं आपको बता दू कि 14,000 से ज़ादा लोग जुड सकत हैं वहाँ पर और सौ की एक टीम बनाई गई है जिसमें की वो आगे लीड करेंगे और उनके पास काफी अत्यादूनिक मशीने भी हैं जिसका इंपूर्ट दिया गया है एक इंपूर्ट मैं आपको और बता देता हूं कि जो इंटल सोर्सिस हमारे बता रहे हैं कि 5000 के करीब जो हैं लोग दिल्ली के आसपास भी पहुंच चुके हैं परतशन कारी तो लगातार ये इंफर्मेशन आ रही है 19000 से जादा लोग हो सकते हैं तो ये एक बड़ी चुनोती है बड़ा इम्तेहान है फोर्सिस का भी और यहां पर लगातार फोर्सिस जो हैं वो भी बढ़ती जारी है जैसे कि number of crowd is swelling every hour अभी क्या हो रहा है कि वहां पर सिती का जायजा भी लिया जा रहा है information भी ली जारी है देर राध तक जो है अधिकारियों की बैठक भी चलती रही मैं आपको बता दूं कि मौसम भी एक चुनोती बना हुआ है यहां पर क्योंकि visibility बिल्कुल जीरो हो गई है यहां पर धुन भी काफी जादा है और अभी forces सिर्फ यह चाहती है कि उनको रोका जाए 14 ऐसे point हैं जो हर्याडा से हर्याडा की तरफ जो है वो बढ़ते हैं पंजाब से पंजाब से 14 ऐसे point हैं जिन पर गुश सकते हैं दातेवाला से लेके खनूरी border और यह शंबू यह काफी sensitive है लेकिन एक तयार कर सकते हैं एक अन्य रास्ता भी मैं आपको बता दू कि 21 point सिर्फ अंबाला के आसपास है जिनको भी seal करने कोशिश की जा रही है कुछ ऐसे points हैं जो week हो सकते हैं उन पर भी जो है कल चर्चा देरात और वहां पर भी आपको एक बड़े अपडेट्स दे रहे हैं अमित लगतार आप हमारे साथ बने रहेएगा और नजर बना के रखिएगा आपसे अपडेट्स हम लेंगे गाजी पूर पॉर्डर कर रूख कर लेते हैं आदत्य हमारे साथ जुड़े हुए हैं आदि बिल्कुल देखें गाजीपूर बॉर्डर पे खड़े हैं और ये बिल्कुल सच है कि सुबह आठ बजे से ही जहां पे सामान्य हालात रहते हैं वहां पे जाम जैसी इस्तिती जो है वो बनना शुरू हो चुकी है ट्रैफिक कही न कहीं परेशान लोग परेशान हैं एम्ब पिलर्स इसके अलावा सीमेंटेट बेरिकेड्स और जो यहां पे आइरन बेरिकेड्स हैं उन पे तारबंदी की गई है जिसकी वज़े से कहीं न कहीं जो फ्लाई ओवर का अधिकांस रास्ता है वो घिरा हुआ है ट्रैफिक स्लो मूविंग है और कुछी समय में यहां पे जाम जैसे हाला जो है वो यहां पर दिखाई देंगे आप यहां की तस्वीरे देख सकते हैं और बड़ी बात यह है कि यह पूरा जो जाम है यह कहीं न कहीं यूपी से आने वाले और इधर आगे उत्तरा घंट से आने वाले लोगों का जाम होता है जो सामानेता नौ आई मार्स होते हैं उस समय दिखाई देता है लेकिन आज तस्वीरे सुबह से ही ऐसी देखने को मिली साड़े साथ बजे के लगबग यह तस्वीरे यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है और यह देखिए सामने एंबुलेंस जो है उसको भी संगर्स कहीं न कहीं करना पड़ कुम्वार रात किसान संगचनों ने उस प्रिस्ताफ को नामन्जूर किया और दिल्ली तक मार्च करने का ऐलान किया फैस्ता की और मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजर और पॉकलेंजैसी मशीनों का अंतिजाम भी कर लिया है दो तस्वीरे आपके सामने किसान दिल्म ने घा वढ़े है तयारी को किसानों ने एलान किया है कि फूरla कोई करेंगे और मार्च के महीने में लेगे मेशीनों केमों इत्वाइब इसकर में बन्स्ञासां का निकल सकता है। यह किसानों सब्सक्राइब एक और बड़ी खबर भार्ती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन यूपी में जिला मुख्याने ओपर ट्रक्टर लेकर जाएंगे उत्तर प्रदेश हर्याना में ये प्रदर्शन होगा उत्तराखन में भी बेक्यू जो है उसके प्रदर्शन की जानकारी प्रदर्शन की जानकारी सामने आ रही है भार्ती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन ये जानकारी जिला मुख्याने ओपर ट्रक्टर लेकर जाया जाएगा उत्तर प्रदेश, हर्याना में प्रदर्शिन दर्श किया जाएगा हर्याना डीजीपी की चिट्ठी की बाद पंजाब के डीजीपी ने राज्य के जो सीनियर पुलिस ओफिसर्स हैं उनको चिठी लिखी, सक्त आदेश देते हुए पंजाब के डीजीपी ने लिखा किसी भी तरह से जेसी भी पोकलेन समेट तमाम तरह की जो मशीनरी है शंबू बॉर्डर और खरोरी बॉर्डर तक नहीं पहुचने पाए तुरंट मौके से इन तमाम तरह की मशीन्स को अटाए जाए कि सारणिकान मशीन्स के साथ हम आगे बढ़ेंगे और इस बीच मौके से तुरंट इन मशीन्स को अटाए जाने के आदेश और निर्देश चिठी के मादियम से जारी किये गा ये बड़ी जानकाली हर्याना डीजीपी की चिठी के बाद पंजाब के डीजीपी ने राज़े के सीनियर पुलिस ओफिसर्स को चिठी लिखकर इन मशीन्स की एंट्री पर रोक लगाने के लिए कहा है केंट्रमंच्री अरचन मुझा ने दिल्ली कूच पर अड़े किसानों से एक बार फिर से बादचीत करने की अपील की उन्हेंने का कि बादचीत के जरिये समधान धूरने की दिशा में आगे बढ़ा जा सकता है पूरी खबर देखिए सरकार की तरव से पांच फसलों पर MSP की गारंटी का जो प्रस्ताव दिया गया उसे किसानों ने धोखा बता कर खारिज कर दिया और आज दिल्ली कूच करने का एलान किया सरकार के प्रस्ताव को खारिज करने के बाद केंद्रू ये मंत्री आरजिन मुंडा ने किसानों से शांती बनाये रखने की अपील की साथ ही उन्होंने मुद्दो के समाधान के लिए किसान नेताओं के साथ फिर से चर्चा करने की बाद कही वही किसान आंदोलन के बाहने कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर हमला किया यानि किसान आंदोलन को लेकर सियासत भी जारी है जहां केंद्री मंत्री अर्जुन मुंडा बाचीत के जरीए मुद्दे को सुलझाने की बात कह रहे हैं वही कॉंग्रेस प्रदर्शन कारियों के साथ खड़ी नजर आ रही है पक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं प्रदर्शन कारियों के शंभू बॉर्डर को घेरने के मामले में पंजाब और हर्याना हाई कोट ने कड़ी आपत्ती जताई है तो इसके लिए इसके बाद इस मोर्चे को पिस्फुली रखा जा सकता है लोगों की जो भामने उसको कट्रोल किया जा सकता है और पूरी देश और दुनिया जान रही है जो अत्याचार पिछले समय में केंद्री अर्दसैनिक फोर्सों ने किया है देश कभी भी इस तरह की सर कहते हमने कौन सा जुल्म किया इस देश में देश हमारे से बनता हमने भी परदान मंत्री मौड है इस देश के नागरिक होने के नाते आपकी पार्टी को बोटे दी होंगे आपको परदान मंत्री बनाया होगा और इस दिन की हमने कभी अमीद नहीं की थी हमारे उपर प्यास देश के सविधान की रक्षा किजिए अब सविधान के मुख्या हैं हमें पीसपुली ढंग से दिल्ली जाने दीजिए और यह हमारा जन्मसिन अधिकार है अब देखना आने वाले समय में प्रधानमंत्री क्या सोचते हैं हमारे बारे से सुनने में आया कि कोई अपने बंदों पर पंजाब सरकार से करा यह हमारे नौजवानों को मारा जाएगा देखे ऐसा कुछ भी नहीं है जो कुछ भी डी जी पी हर्याना बोल रहे थे हमने तो कोई भी किसानों के उपर शेलिंग नहीं किया और पूरी दुनिय देख रही है पी शेलिंग कैसे हुए हम अपने जुआउं से किसान मजदूर से पूरी अपील करेंगी यहां पर हर मां का एकी की बेटा है आप सैयम रखियेगा धैर रखियेगा हम सरकार जो भी जुल्म करे हम उसे सहेंगे हमारी और से कोई भी जो रक्षक करमी है जावान है उनके ओपर कोई परहार नहीं किया जागा वो भी हमारे हैं तो हो सकता कोई शरार्ती अंसर बीट में घुश सकते जो आपका महौल खराप लगी देखिया हमारी टास्क पूरी सरगर्म है लेकिन हमने देखा खनावरी में भी हम पुलिस करमी पकड़ा था इधर भी पकड की जाए बहुत दुखी बात है पिकेंदर हमारी सुनने ही रहा अगर वो सुन लेते तो इसका पिस्पूरी हल हो सकता था रात को भी यहां पर हमारे बॉन पर अंदुलन रूट पे नहीं होता जेसीबी हाइड्रोलिक क्रेन बुलिट प्रूफ पोकलेन मशीन ये तस्वीरे बताने के लिए काफी है कि आज दिल्ली कूच के लिए प्रदर्शन कारियों के इरादे क्या है तस्वीरे बता रही है कि इस बार की कोशिश पिछली कोशिश से कितनी अलग और आक्रामक है सरकार से चार दौर की बाची के बावजूद भी हल नहीं निकलने के बाद प्रदर्शन कारी फिर दिल्ली कूच करने जा रहे है पंजाब हर्याना के शंभू बॉडर और खनौरी बॉडर से प्रदर्शन कारी आज फिर दिल्ली में घुसने की कोशिश करेंगे बॉडर पर बने अभेद्ध किले को भेदने के लिए प्रदर्शन कारी इस बार पूरी तैयारी के साथ आ रहे है हर्याना पुलिस की बेरिकेडिंग तोड़ने के लिए जैसी भी और हाइड्रोलिक क्रेन जैसी हैवी मशीनरी लेकर पहुच गया है इसके अलावा बुलेट प्रूफ पोकलेन मशीन भी लाई गई है इनको इस तरह से डिजैन किया गया है कि इस पर आसू गैस के गोलों का भी असर ना हो इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज शंभू बॉडर पर क्या हालात पैदा हो सकते हैं ग्रिह मंत्राले ने भी शंभू बॉडर पर हजारों प्रदर्शन कारीयों के जुटने पर चिंता जाहिर की हैं पंजाब हर्याना बॉडर पर करीब 14,000 प्रदर्शन कारी जुटे हुए हैं सूत्रों की मुदावी करीब 1200 ट्रैक्टर ट्रॉली, 300 कारे और 10 मीनी बसों के साथ साथ छोटे वाहन बॉडर पर खड़े हैं जिस पर ग्रिह मंत्राले ने पंजाब सरकार से एक्शन लेने को कहा है उधर किसान नेता किसी भी हाल में समझोता करते नहीं दिख रहे हैं उन्होंने सरकार से संसत का विशेश सत्र बुलाये जाने की मांग की है जिसमें MSP पर खरीद की गारंटी के कानू लाये जाए वहीं किसानों का कर्ज माफ किया जाए साथी विपक्षन से भी अपना रुख साफ करने को कहा है किसान निताओं का कहना है कि सरकार उनकी मांगो पर गंभीर नहीं है ऐसे में अब आगे जो होगा उसकी जिम्मेदारी सरकार की होगी सरकार की मन्चा तो केलियर है ना किसी भी कीमत पर आपको दिल्ली नहीं जानेगे 15 से 20 हजार अर्द साइनिक फोर्स हर्याना पूरे में डिप्लाइट किये गया और पूरे गाउं में जैसे घेरा डाला होता पूरे मैं बोला जैसे कश्मीर में जिस तरह से आप हलाद देखते रहें पिछले लंबे समय में वही हलात पूरे हर्याना के बने हुए उधर प्रदर्शन कारियों को रोकने के लिए हर्याना पूलिस और पैरा मिलिटरी फोर्स भी अलर्ट पर है शम्भू बॉर्डर पर सिमेंट के गाडर, कंटीले तार, विच्छाकर, साथ लेयर बैरिकेडिंग की गई है इसी से पूलिस ने आठ दिन से प्रदर्शन कारियों को रोके रखा है किसान निताओं को मनाने की कोशिश हो रही है गुरिश्णी मंतरी अरजुन मुंडा ने एक बार फिर किसानों को बाचीद से मसला हल करने को कहा है और उसमें जो आज समाचार प्राप्त हुआ किसानों को लेका सियासत भी जारी है कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फिर उनकी सरकार आने पर किसानों को MSP की गरंटी देने की बात गही किसानों के तेवर देखते हुए दिल्ली पुलिस भी अलर्ट पर है दिल्ली के हर्याड़ा से सटे सिंगु टिकरी और यूपी से सटे गाजी पूर बॉर्डर को सीव कर दिया गया है आपको सबसे बहुत अमर्ट दिखाते हैं कि किस सरहां से जो पैरामिलिटरी फोर्सेस है पैरामिलिटरी फोर्सेस की डिपलोयमेंट लगातार यहाँ पर सिंगु बॉर्डर के ओपर बढ़ाई जा रही है तस्वीरों में अगर आप दिखेंगे तो परारमेटरी फोर्सेज हो, कमांडेंट हो या वरिष्टा दिखा दिया हूँ, सभी लगातार सिंगो बॉर्डर पर पहुँच कर मौके का जायजा भी ले रहे हैं और लगातार मौके पर मौझूद जवानों को ब्रीफिंग भी उनके साथ लगातार कर रहे हैं वहीं प्रदर्शन को देखते हुए हर्याडा के साथ जिलो में इंटरनेट पर पाबंदी को आज के लिए बढ़ा दिया गया है जबकि पंजाब के भी साथ जिलो के कुछ हिस्सों में केंदि सरकार ने 24 फरवरी तक इंटरनेट बंद कर दिया है अब तक होई कोशिश में सरकार किसान निताओं को मनाने में नाकाम्याब रही है किसान निता अपनी मांगो पर थोड़ा भी जुकने को तयार नहीं है जबकि सरकार को उमीद है कि बात्चीज से ये मसला हल हो सकता है वहीं सरकार और किसान निताओं में जारी इस खीचतान ने दिल्ली वालों को टेंशन दे रखी है आज एक बार फिर बॉर्डर पर टकराओं के आशंका के बीच ट्रैफिक जाम दिल्ली वालों के लिए बड़ी परिशानी का सबब बन सकता है पियरल रिपोर्ट जी मीडी मार्च करने का फैसला किया मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजार पॉकलेंट जैसी मशीन्स का इंतिजाम भी कर लिया प्रदर्शन कारियों का अज दिल्ली कूछ का एलान है तैयारी पूरी है खतरनाक तैयारी हम कहें तो बहतर होगा बड़ी स्थंग क्या मेर प्रदर्शन कारी इसमें शामिल रहने वाले हैं मार्च के लिए बड़ी मशीनों का भी इंतिजाम किया गया तो अब से तीन घंडी के बाद प्रदर्शन कारी शंभू बॉर्डर से दिल्ली के लिए कूछ करना शुरू कर देंगे बिल्कुल आपको प्रदर्शन कारी शंभू बॉर्डर से दिल्ली आएंगे प्रदर्शन कारी सुभा 11 बज़े दिल्ली के लिए रवाना होंगे तीसा अपडेट शंबू बॉर्डर पर 14,000 प्रदर्शनकारी, 1200 ट्रक्टर के साथ और चौता अपडेट प्रदर्शनकारियों के पास गढधा खोदने की भी मशीन बाकाइदा मौजूद रहने वाली है प्रदर्शनकारियों पर सक्त कर्रवाई करें पंजाब ऐसा कहना है गुरेमंत वाले का पंजाब डीजीपी ने मशीनों को तुरंट हटाने को भी कहा है तो वहीं गुरुग्राम से 50 किसान हिरासत में भी लिये गए है दिली में भयंकर ट्राफिक जाम की आशंका आज जताई जा रही है दसवा अपडेट आज CBSE बोट का एक्जाइम में ऐसे में परिक्षार्टियों को दिक्तों का सामना करना पड़ सकता है आज और ये चार तस्वीरे हम आपको दिखा रही है दिली कूच की तैयारी है किसानों की और ये माना जवाराई की JCB और पोकलें मशीनों के साथ पूरे इंतजाम के साथ ये प्रदर्शन कारी आज दिली कूच करेंगे शम्भू बॉडर पर किले बंदी कर दी गई है सुरक्षा के पुखता इंतजाम किये गए है तो 14,000 प्रदर्शन कारी आप पड़टी और आज फिर से दिली वासियों को एंसियर वासियों को परिशानियों का सामना जाम की समस्या से करना पड़ सकता है तो शम्भू बॉडर से अमित भारतवाज हमारे साथ है गुद मॉरिंग अमित और गाज़िपूर बॉडर से आदिती प्रताप सिंग रिपोर्च कर रहे है गुद मॉरिंग आदित पहले शम्भू बॉडर जाओंगी अमित के पास अमित आज का बेट क्या देखिए तैयारी पूरी है भारी संक्या में दिली कूछ की तैयारी है भारी मशीन्स के साथ तस्वीरे क्या है सुबाट बचे की दिखाए भी और बताए भी देखे आज मौसम भी काफी खराब है धुन्द हुई है मैं आपको तस्वीरे में दिखा देता हूँ लगातार जो है अभी और पुलिस बल जो है बढ़ा दिया गया है देखे कभी भी यहां जाम नहीं लगता था कि जब फोर्सिज यहां इंटर करती थी या फिर अपनी ड से जादा लोग जुड़ सकते हैं वहां पर और सौ की एक टीम बनाई गई है जिसमें की वो आगे लीड करेंगे और उनके पास काफी अत्यादूनिक मशीने भी हैं जिसका इंपूट दिया गया है एक इंपूट मैं आपको और बता देता हूँ कि जो इंटल सोर्सिस हमारे बता रहे हैं कि 5000 के करीब जो हैं लोग दिल्ली के आसपास भी पहुंच चुके हैं परतशन का रही तो लगातार ये इंफर्मेशन आ रही है 19000 से जादा लोग हो सकते हैं तो ये एक बड़ी चुनोती है बड़ा इम्तिहान है फोर्सिस का भी और यहां पर लगातार फोर्स जो है वो भी बढ़ती जारी है जैसे कि number of crowd is swelling every hour अभी क्या हो रहा है कि वहां पर सिती का जायजा भी लिया जा रहा है इंफर्मेशन भी ली जा रही है देर रात तक जो है अधिकारियों की बैठक भी चलती रही मैं आपको बता दू कि मौसम भी एक चुनोती बना हुआ है यहाँ पर क्योंकि visibility बिल्कुल zero हो गई है यहाँ पर धुन भी काफी जादा है और अभी forces सिर्फ यह चाती हैं कि उनको रोका जाए 14 ऐसे point हैं जो हर्याडा से हर्याडा की तरफ जो है वो बढ़ते हैं पंजाब से पंजाब से 14 ऐसे point हैं जिन पर गुश सकते हैं दातेवा पास है जिनको भी seal करने कोशिश की जा रही है कुछ ऐसे points हैं जो week हो सकते हैं उन पर भी जो है कल चर्चा हुई है देर रात और वहां पर भी बड़े अपडेश दे रहे हैं अमें त लगतार आप हमरे साथ बने रहेगा और नजर बना के रखिएगा आगे आपसे updates हम लें यह CBSC के बोर्ड परिक्षाई भी है बच्चे भी परिशान होंगे office going भी परिशान आज हो सकते हैं बिल्कुल देखें गाजीपूर बॉर्डर पे खड़े हैं और यह बिल्कुल सच है कि सुबह 8 बजे से ही जहां पे सामान्य हालात रहते हैं वहाँ पे जाम जैसी इस्थिती जो है वो बनना शुरू हो चुकी है ट्रैफिक कहीं न कहीं परिशान लोग परिशान हैं एम्बुलिंस भी हैं आप यहां से देख सकते हैं कैमरा से होगी विनायक से कहूंगा कि इसी जाम के बीच में आपको एक एम्बुलिंस की तस्वीर यहां से दिखाई देगी वाकई में सुरक्षा के कड़े इंतजाम इस बॉर्डर पे भी किये गए हैं यहां पर क्रेंज बड़े-बड़े सीमेंटेट पिलर्स इसके अलावा सीमेंटेट बेरिकेड्स और जो यहां पर आयरन बेरिकेड्स हैं उन पर तार बंदी की गई है जिसकी वज़े से कही न कहीं जो फ्लाई ओवर का अधिकांस रास्ता है वो घिरा हुआ है ट्रैफिक स्लो मूविंग है और कुछी समय में यहां पर जैसे हाला जो है वो यहां पर दिखाई देंगे आप यहां की तस्वीरे देख सकते हैं और बड़ी बात यह है कि यह पू जाड़े साथ बजे के लगबग यह तस्वीरे यहां पर आपको दिखाई दे रही है और यह देखिए सामने एंबुलिंस जो है उसको भी संगर्स कहीं न कहीं करना पड़ रहा है उसको लेकर किसानों की बात करने बीते कई दिन से पंजाब हर्याना के शंबू बॉर्डर पर धरना दे रहे हैं सरकार और किसान संगटनों के लिए चार दौर की वारता हो चुकी है चौते दौर की वारता के दौरान सरकार ने पांट फस्तों पर MSP का एक प्रस्ताफ भी दिया था लेकिन सुमवार रात किसान संगटनों ने उस प्रस्ताफ को नामन्जूर किया दिल्ली तक मार्च करने का ऐलान किया फैस्ता की। और मार्च के लिए किसानों ने बुल्डोजर और पॉकलین जैसी मशीनों का इंति दो तस्वीर आपके सामने किसान संगटनों के मार्च का ऐलान मशीनों के साथ दिल्ली कूश की है तैयारी तो क्रेन और जेसी भी के साथ पोक्रेन मशीन तैयार है यानि की अब दिली वासियों की परिशानी बर सकती क्योंकि किसानों ने एलान किया है कि वो दिली कूच करेंगे और मार्च के लिए देखिए, मार्च के महीने में किसानों ने बुल्डोजर और पोकलेंज जैसी मशीनों का इंतिजाम भी करा है और बहुत जल्द ये मार्च इन किसानों का निकल सकता है और आज जो जानकारी मिल्वी की समस्या है दिली वासियों की बरसकती है एक और बड़ी खबर भार्ती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन यूपी में जिला मुख्याने ओपर ट्रक्टर लेकर जाएंगे उत्तर प्रदेश हर्याना में ये प्रदर्शन होगा उत्तराखन में भी बेक्यू जो है उसके प्रदर्शन की जानकारी पंजाब के किसानों के समठ्टर में प्रदर्शन की जानकारी सामने आ रही है भार्ती किसान यूनियन का आज प्रदर्शन ये जानकारी जिला मुख्याने ओपर ट्रक्टर लेकर जाया जाएगा उत्तर प्रदेश, हर्याना में प्रदर्शिन दर्श किया जाएगा हर्याना डीजीपी की चिठी की बाद पंजाब के डीजीपी ने राज्य के जो सीनियर पुलिस ओफिसर्स हैं उनको चिठी लिखी, सक्त आदेश देते हुए पंजाब के डीजीपी ने लिखा किसी भी तरह से जेसी भी पोकलेन समेट तमाम तरह की जो मशीनरी है शम्बू बॉर्डर और खनोरी बॉर्डर तक नहीं पहुचने पाए तुरंट मौके से इन तमाम तरह की मशीन्स को अटाए जाए कि सारण का इन मशीन्स के साथ हम आगे बढ़ेंगे और इस बीच मौके से तुरंट इन मशीन्स को अटाए जाने के आदेश और निर्देश चिठी के माधियम से जारी किये गा ये बड़ी जानकाली हर्याना डीजीपी की चिठी के बाद पंजाब के डीजीपी ने राज़े के सीनियर पुलिस आफिसर्स को चिठी लिखकर इन मशीन्स की एंट्री पर रोक लगाने के लिए कहा है केंट्रिमंट्री अरजन मुंचा ने दिल्ली कूच पर अड़े किसानों से एक बार फिर से बादचीत करने की अपील की उन्होंने का कि बाचीत के जरिये समधान धूरे की दिशा में आगे बढ़ा जा सकता है पूरी खबर देखिए सरकार की तरव से पांच फसलों पर MSP की गारंटी का जो प्रस्ताव दिया गया उसे किसानों ने धोखा बता कर खारिज कर दिया और आज दिल्ली कूच करने का एलान किया सरकार के प्रस्ताव को खारिज करने के बाद केंद्रू ये मंत्री आरजिन मुंडा ने किसानों से शांती बनाये रखने की अपील की साथ ही उन्होंने मुद्दो के समाधान के लिए किसान नेताओ के साथ फिर से चर्चा करने की बात कही वहीं किसान आंदोलन के बाहने कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने एक बार फिर केंद्रू सरकार पर हमला किया किसान आए हैं दिल्ली के ओर चल रहे हैं मैं उनको आश्वासन देना चाहता हूं बीजेपी आपको MSP नहीं देगी कॉंग्रेस पार्टी आपको लीगल MSP दिलवा देगी यानि किसान आंदोलन को लेकर सियासत भी जारी है जहां केंद्रिय मंत्रे आरजुन मुंडा बाचीत के जरिये मुद्दे को सुलजाने की बात कह रहे हैं वहीं कॉंग्रेस प्रदर्शन कारियों के साथ खड़ी नजार आ रही है पक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं प्रदर्शन कारियों के शम्भू बॉर्डर को घेरने के मामले में पंजाब और हर्याना हाई कोट ने कड़ी आपत्ती जताई है तो इसके लिए इसके बाद इस मोर्चे को पिस्फुली रखा जा सकता है लोगों की जो भामने उसको काट्रोल किया जा सकता है और पूरी देश और दुनिया जान रही है जो अत्याचार पिछले समय में केंद्रिय अर्थ सैनिक फोर्सों ने किया है देश कभी भी इस तरह की सरकार को माफ नहीं करेगा जिस तरह से हर्याने के गाउं में पेरामिट्री फोर्स लगी हुई है और चपे चपे पेरामिट्री फोर्स गस्त कर रही है तो हम कहते हमने कौन सा जुल्म किया इस देश में देश हमारे से बनता हमने भी परदान मंत्री मौड है इस देश के नागरिक होने के नाते आपकी पार्टी को बोटे दी होंगे आपको परदान मंत्री बनाया होगा और इस दिन की हमने कभी अमीद नहीं की थी पिया हमारे उपर अर्द सैनिक फोर्थ चढ़ा कर इस तरह से हम पारे उपर जुल्म करेंगे और हम कहते अगर आपको मांगे मानने में को समस्य आ रही है तो किर्प्या इस देश के सविधान की रक्षा किजिए आप सविधान के मुख्या हैं हमें पीसपुली ढंग से दिल्ली जाने दीजिए और यह हमारा जन्मसिन अधिकार है अब देख पीछे कराईए हमारे दोजवानों को मरा जाएगा देखे ऐसा कुछ भी नहीं है जो कुछ भी डीजी पी हर्याना बोल रहे थे हमने तो कोई भी किसानों के उपर शेलिंग नहीं किया और पूरी दुनिया देख रही है पी शेलिंग कैसे हुई हम अपने जुआउं से किसा मजदूर से पूरी अपील करेंगी यहां पर हर मां का एकी की बेटा है आप संयम रखियेगा धैर रखेगा हम सरकार जो भी जुल्म करें हम उसे सहेंगे हमारी और से कोई भी जो रक्षा कर्मी है जावान है उनके उपर कोई परहार नहीं किया जागा वो भी हमारे हैं सर आप 11 मजए कूच कर रहे हैं तो हो सकता कोई शरारती इंसर बीच में घुच सकते जो आपना महौल ख़रा करें आपने एक टास्क पोर्स बनाई का उसके ध्यान लगी देखिया हमारी टास्क पूरी सरगर्म है लेकिन हमने देखा खनावरी में भी हम पुलिस कर्मी पकड सब्सक्रा की जाए बहुत दुखी बात है पिकेंदर हमारी सुनने ही रहा अगर वह सुन लेते तो इसका पिस पूरी हल हो सकता था रात को भी यहां पर हमारे बहुत हुआ हुआ है अंदुलन रोड पे नहीं होता हुआ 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 है जैसी भी है हाईड्रूलिक क्रेंट बुलिट प्रूफ पोकलिन मशी यह तस्वीरे बतानी के लिए काफी है कि आज दिल्ली कूच के लिए प्रदर्शन कारियों के इरादे क्या हैं तस्वीरे बता रही है कि इस बार की कोशिश पिछली कोशिश से कितनी अलग और आक्रामक है सरकार से चार दोर की बाची के बावजूद भी हल नहीं निकलने के बाद प्रदर्शन कारी फिर दिल्ली कूच करने जा रहे हैं पंजाब हर्याना के शंभू बॉडर और खनौरी बॉडर से प्रदर्शन कारी आज फिर दिल्ली में घुसने की कोशिश करेंगे बॉर्डर पर बने अभेद्ध किले को भेदने के लिए प्रदर्शनकारी इस बार पूरी तैयारी के साथ आ रहे हैं हर्याणा पुलिस की बैरिकेडिंग तोडने के लिए जैसी भी और हाइड्रोलिक क्रेन जैसी हैवी मशीनरी लेकर पहुँच गया है इसके अलावा बुलिट प्रूफ पोकलेन मशीन भी लाई गई है इनको इस तरह से डिजाइन किया गया है कि इस पर आसू गैस के गोलों का भी असर ना हो इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज शंभू बॉडर पर क्या हालात पैदा हो सकते हैं ग्रिह मंत्राले ने भी शंभू बॉडर पर हजारों प्रदर्शन कारीयों के जुटने पर चिंता जाहिर की है पंजाब हर्याना बॉडर पर करीब 14,000 प्रदर्शन कारी जुटे हुए हैं सूत्रों के मुदावी करीब 1200 ट्रैक्टर ट्रॉली, 300 कारे और 10 मीनी बसों के साथ साथ छोटे वाहन बॉडर पर खड़े हैं जिस पर ग्रिह मंत्राले ने पंजाब सरकार से एक्शन लेने को कहा है उधर किसान नेता किसी भी हाल में समझोता करते नहीं दिख रहे हैं उन्होंने सरकार से संसत का विशेश सत्र बुलाये जाने की मांग की है जिसमें MSP पर खरीद की गारंटी के कानू लाये जाए प्रवर्शन कारियों के ऐलान के बाद दिल्ली के आसपास हर सुरक्षा पॉइंट के उपर हर सीमा पॉइंट के उपर सुरक्षा के इंतजाम सक्त किये गए है तीक्री बॉर्डर पर 13 लेयर की सुरक्षा मुकमल की गई है किसानों की मशीनों से भी निपटने की तैयारी की गई है तो देखे किस तरीके से सुरक्षा प्रबंद के इंतजाम किये गए है किस तरीके से व्यवस्था मुस्ताइद की गई है आरेफ की कमपनिया तैनाद की गई है और यही तस्वीर लगभग दिल्ली को अन्य इलाकों से जोडने वाले तमाम बॉर्डर पॉइंट्स की है तीक्री बॉर्डर की अगर बात करें तो यहाँ पर 13 लेयर की सुरक्षा तैयार की गई है आई शील्ड और साथ ही साथ गैस मास्क भी अपने साथ लेकर चल रहे हैं यानि अगर आंसू गैस के गोले छोड़े जाते हैं तो उनके खिलाब भी बचाओ का इंतजाम किया गया है तो एक तरफ दिल्ली में इर्दगेद सुरक्षा का सख्त पहरा किस तरीके से लगाया गया है उसकी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं और साथ ही आपकी स्क्रीन पर दाइं और जो तस्वीर नज़र आ रही है उसके अंदर ये प्रवर्शन कारी अपने नाख पर और अपने आँखों पर मास्क लगाए हुए नज़र आ रहे हैं किस तरीके से इंतजाम किये गए और देखिए इस तरीके से शील्ड लाई जा रही है जेसी भी मशीनें पॉकलेंड मशीनें इस तरीके की मशीनों के साथ प्रवर्शन ये वाकई सवाल खड़ा होता है कि क्या ये मन्शा प्रवर्शन की है या डिस्रप्शन की है और यही सवाल इसलिए खड़ा हो रहा है क्योंकि जिस तरीके की हंगामा खेज तस्वीरें देखने को मिली थी जिस तरीके से प्रवर्शन के नाम पर हंगामा कई जगा देखने को मिला उसको लेकर यह सवाल खड़े किये जा रहा है हाला कि सरकार के साथ बाचीत प्रवेशन कारी किसान नेताओं की नाकाम हो चुकी है चार दौर की बाचीत हो चुकी है सरकार की तरफ से ये भी कहा गया है कि बाचीत के दर्वाजे अभी भी खुले है और देखे किस तरीके के सूर्थे हाल है उसके लिए अब आपको सीधे ग्राउंड जीरो लिए चलते हैं मेरे दो स्योगी मेरे साथ जोड़ गए हैं राजुराज टीक्री बॉर्डर पर रिपोर्ट कर रहे हैं साथ ही अमित भारदवाज का भी रुख करेंगे सबसे पहले में टीक्री बॉर्डर पर मौजूद राजुराज का रुख करना चाहूंगा किसानों का दिली कूच का इलान है वो प्लक्मेन मसीन लेकर दिली की तरफ कूच करना चाहते हैं इसलिए इस लिहाद से दिली पूलिस ने वहाँ पर गई सुरक्षा का जाइजा लिया एक रिपोर्ट तयार की और उसी रिपोर्ट के अधार पर दिल्ली के तमाम जो बॉर्डर से लाके वहाँ पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है बात करूँ टीकरी बॉर्डर के तो टीकरी बॉर्डर पर तेयर लेयर की सिक्यूर्टी तयार की है किसी भी तरीके से किसी भी सूर्थ चाल में दिल्ली पुलिस कैसे निपटना उसकी तयारी कर चुक् decor के सबसे पहले तस्वीरे दिखाना चाओंगा यहाँ पर हम लोग हरोज सुबह के वक्त प्रने लाइब बात करते हैं तस्वीरे दिखाते हैं और जिंडी पुलिस के साथ-साथ केंद्री अग्सनिक बलों की भी तेयनाती की गई राजुराज लेकिन तस्वीरों में यहां तो सुरक्षा इंतजामों की तस्वीर आप दिखा ही रहे लेकिन फिर मेरा वही सवाल कि इसके बीच में इन इंतजामों के बीच में पिस्ता हुआ इन्सान क्योंकि सबसे ज़्यादा परेशानी इस इलाके के स्थानी लोगों को हो रही है जो रोजगार के सिलसिले में जाना चाहते हैं जिनकी दुकाने बंध हैं निश्य तोरपर निश्य तोरपर पढ़ना है और हम जब सुबा आयते ऐसी तस्वीरे भी जीनियूस के माध्यम से अपने दर्शकों तक पहुँचा है कि किस तरीके से चुकी रास्ते को काफी छोटा कर दिया गया और सुबा का वक्त होता है सुबा आठ से नौ के बीच जब मज़़ूर फैक्टरियों में काम करने जाते है और उस वक्त यहाँ पर भारी संख्या में लोग थे उन्हें एकक करके यहां से निकलना परा थे तस्वीरे आप दिखा रहे हैं जिन बातों का आप जिक्र कर रहे हैं आप उच्छे तस्वीरे भी हम दर्शकों को दिखा दे हैं देखिए किस तरीके की तस्वीरे नजर आ रहे हैं अलग अलग बॉर्डर पॉइंट्स के उपर और किस तरीके की तैयारी के साथ ही प्रदर्शन कारी रवाना होने की तैयारी कर रहे हैं तो देखिए पोकलें मशीने आंदोलन में इनका क्या काम है यह सवाल आपके मन म भी होगा साथ ही ट्रैक्टर के साथ क्या दिल्ली में एंट्री की अजाज़त मिल सकती है साथ ही जिस तरीके से आंसू गैस की गोलों का इस्तमाल सरकार की तरफ से खास तर पर जो सुरक्षा एजिंसिया उनकी तरफ से किया गया था पुलिस की तरफ से किया गया था उसके बाद अब आंसू गैस से बचने का इंतिजाम भी प्रदशन कारियों ने कर लिया है साथी पतंगे हैं तो क्या ये ड्रोन का सामना करेंगी, पतंगे क्यों खास तर पर उड़ाई जा रही है साथ ही लोहे की शील्ड भी ये तैयार रख रहे हैं, साथ ही जेसी भी मशीनें, ताकि बैरिकेडिंग को तोड़ा जाए, क्या ये तैयारी है, ये तमाम वो सवाल हैं, जो इन तस्वीरों के साथ खड़े हो रहे हैं, और इसलिए हम आपको ये तस्वीरें भी दिखा रहे हैं एक तरफ ये तयारी की तस incapуєर हम आपको दिखह हैं, तो देखिए, मास्क के साथ किया प्लान है। मास्क के साथ प्लान हे है कि अगर मास्क लगा कर वो आते हैं तो से नाकाम किया जा सकता है। साथ ही इस तरीके से जो शील्ड्स हैं लोहे की बड़े बड़े शील्ड्स जो हैं उनका इस्तमाल किया जाता है ताकि अगर रबर बुलिट्स का भी इस्तमाल किया जाता है सुरक्षा बलों की तरफ से उसे नाकाम किया जा सके साथ ही इस पर face mask है साथ ही इसकी एक बड़ी जो जरूरत कहा जा सकता है एक बड़ी जो चीज है वो ये हो सकती है कि इसमें पहचान मुश्किल हो जाएगी क्योंकि इन चेहरों के उपर mask लगा हुआ है साथ ही पंका जो है वो पिछली बार भी देखने को मिला था चार दिन पहले पांस दिन पहले भी जिस तरीके का प्रदर्शन शंबू बॉडर पर हुआ था वहाँ पर बड़े बड़े पंकों का इस्तमाल किया गया था कि आसमान में वो पतंगे नजर आए लेकिन ये वो तमाम सवाल भी खड़े हो रहे हैं कि आखिर ये प्रदर्शन और प्रदर्शन के नाम पर जो करने की तैयारी हो रही उसके पीछे मंशा क्या है प्रदर्शन से पहले किसान नेताओं का कहना है वो भी आपको सुनवा दे अभी सरकार भी तो हमें सुन रही है हम तो से बोल रहे हैं भाई अभी पस्तिति को काबू कर लो इस तरह के निरने कोई बदेशी लोग थोड़े न है आप बताईए क्या देश की उन्निस धारा हमें अपनी बात करने का अधिकार नहीं देती है जब स्वायम भाजपा प्र राजनाथ जी वहां गए होते थे हमारे धरने में राजनाथ जिक दी और जूनिन के बोल के आते रहें तब ठीक था अब हम कर रहे हम गलत हैं बैट चैनल बैट चैनल कोई बात नहीं होती बात चीट जो होती है वो कल अजिकारी जैसे बात चीट करते रहते हैं अक्सर करते रहते हैं पंजाब गोवर्मेंट के उन्हीं ने बात्चीत करने का प्रयास किया लेकिन उनकी बात्चीत में से कुछे निकल कर नहीं आ रहा था उनका उनके पास कुछे नहीं था हमारा यही था कि कनून बनाने के लिए हमारे प्रधान मंतरी जी बियान दे दे दें तो उसके सिक्री बॉर्डर के उपर किस तरीके से कटीले तार की बार के साथ साथ मल्टी लेयर सिक्योरिटी सुनिश्चित की गई है साथ ही सिंगू बॉर्डर के उपर जहां पिछले किसान आंदोलों के समय एक लंबा धरना देखने को मिला था वहाँ अब सुरक्षावलों की तरफ से पुखता इंतजाम किये गए हैं ताकि अब की बार धरने की वैसी तस्वीरे सामने ना आ पाएं और देखिए सरकार ने क्या दिया किसानों की क्या मांगे ये भी आपको बता देते हैं तो पांच फसलों पर MSP की गैरंटी सरकार देने को तयार है या नि 5 साल के लिए इन 5 फसलों को MSP पर सरकार खरीदेगी ये फसले हैं मक्का, मसूर, अरहर, औरत, औरका पास इसके साथ साथ देखिए MSP rate के उपर private agency company कम से कम फसल ना खरीदें ये किसानों की मांग है, वहीं सरकार का कहना है कि 5 साल का contract होगा नाफेड NCCF से खरीद का परस्ताव दिया गया था देखें, दोनों तरफ से क्या कुछ प्रस्ताव दिये गए, दोनों तरफ से क्या कुछ दलीले रखी जा रही है वो हम आपको बता रहे हैं इस graphics के जरीए सरकार ने क्या दिया, किसान क्या मांग रहे है सरकार ने भरोसा दिया कि कर्ज माफी पर विचार किया जाएगा वहीं संपूर्ड कर्ज माफी के साथ साथ जो MSP का फॉर्मूला है यानि C2 प्लस 50% इसका फॉर्मूला तै हो जो स्वामी नाथन कमिशन की रिपोर्ट ही उसके अंदर C2 प्लस 50% की बात कही गई थी और उसी पर अपनी जिद के उपर फिलहाल किसान प्रदर्शनकारी अड़े हुए है और उनका कहना है कि इससे कम कुछ भी मनजूर नहीं है सरकार के माध्यम से चिंता कर रहे हैं कि इस देश के अन्यदाता किसान के लिए बेहतर से बेहतर कैसे हो सके सबकी अपनी सोच है सबकी अपनी विशे है और उस विशे को रखने के लिए स्वतंत्र है और उस विशे को रखते समय चर्चा के दौरान किसी की नाराजगी होना भी स्वभाविक है पर इसे हम हल के रास्ते पर ले जाने के लिए लगातार ये कोशिश करना चाहिए कि हमारा संबाद बना रहे हमारी बाचित का दौर जारी रहे और इसे हम लक्ष तक पहुँचाने के लिए दोनों तरफ से या ऐसे सभी को सहजोगी बनाते हुए हम आगे बढ़े देखे ऐसा है मैं यही अपील करता हूँ कि फिर हम लोग बैठेंगे फिर चर्चा करेंगे और एक बार में समाधान नहीं होता कई बार बैठना पड़ता है कई बार बैठ करके हम चर्चा करने के लिए तयार है अर्जुन मुंडा को आपने सुना वो शन्ती से जाना चाहते हैं, तो पूस्ष शन्ती के मार्च के अंदर बुलडोजर रो पॉकलेंद मशीनों के क्या जरूरत है, बाचीत एकमातर आसता है, सरकार की तरफ से कहा जा रहा है, वही किसान कहना है, किसान और जवान हमारे ही हैं, हम अपनी ही देश के अंदर विरुत पदरेशन कर रहे हैं अपनी ही सरकार से कर रहे हैं तो देखिए ये पूरा मामला क्या है दलीलें क्या है ये हमने आपको बताया मेरे दो और सही होगी हमारे साथ जुड़गा है कि शांतिपूर्ण मार्च की बात कही जा रही है लेकिन ये पॉकलेन मशीन है ये जेसी भी मशीन है इस तरीके की भारी तैयारी इस तरीके के इंतजामों के साथ तो किसी प्रदर्शन को दिल्ली की तरफ आते इससे पहले तो कभी नहीं देखा गया बिल्कु कभी नहीं देखा गया इससे पहले भी जो हुआ दिल्ली में उससे जो है रिपोर्ट कार्ट खराब हो चुकी है ये क्यों नहीं समझते हैं लोग बार-बार कह रहे हैं कि क्यो लगाएगे बेरिकेटिंग बेरिकेटिंग पहले भी आप यहां से निकल के गए हैं लेकिन आपकी रिपोर्ट कार्ट खराब है आपने जो बहबीत करने की कोशिश की वहाँ पर दिल्ली में लोगों को जो तस्वीर देश और दुनिया में दिखाई बहरत की चावी खराब करने की कोशिश की उससे जो है परिशाद है अपने जो किसान नेताओं से बात की होगी उनके संगठनों से बात की होगी उनकी आखिर क्या दलील है दिल्ली में पहली बार कोई प्रदर्शन नहीं हो रहा आपने बहुत सारे प्रदर्शन दिल्ली में कवर किये होंगे लेकिन इस तरीके की जैसी भी मशीनों के साथ कोई प्रदर्शन यही आता है तो इनका गलत इस्तमाल भी किया जा सकता है दिल्ली की रहाइश के अंदर उसका गलत इस्तमाल हो सकता है तो इसको लेकर किसान नेताओं का क्या कहना है कि इसका मिस्यूज ना हो देखे मैं आपको बता दू कि अभी SKM ने जो कॉल दिया है उन्होंने और भी कई संगठन बुलाए हैं वो कह रहे हैं कि देखे वाइलेंस नहीं होनी चीए कुछ संगठन यहां पर हैं अपनी बात पेड़े हुए लेकिन बाकी संगठन कहेरें वाइलेंस नहीं होनी चीए क्योंकि पिछली बार भुग चुके है और यह मैं आपको बता दू कि बाकी जो किसान नेता है वो ये कह रहे हैं कि हम संगटनों को एकठा जरूर कर रहे हैं हमारा काम है शांतिपूर्ण तरीके से काम जो है अपने समवाद को करना ना कि विवाद को करना जो तस्वीरे पढ़ने आपने भी दिखाई थी उस दिन हम भी लाइफ पे थे जिस तरह की तस्वीरे आई जिस त तमाम संगठनों की है, इनका प्रवर्शन ने शांती पूर्ण बना रहे हैं। देख सकते हैं, यहाँ पर पैरे मिलिटरी फोर्स का पूरा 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 जथा तैनात है, दिल्ली के अंदर दाखिल होने की अनुमती नहीं दी जाएगी। कुछ में वो भी समर्थन देने के लिए पहुचेंगे। उसको ध्यान में रखते हुए दिल्ली के अलग-अलग बॉर्डर सी कुछ ऐसी तस्वीरे सामने देखने को मिल रही है। बिल्कुर एंटे लायट गयर के अंदर पैनात, वहां सुरशा कर्मी साफ नजर आ रहे हैं। आप जो तस्वीरे दिखा रही हैं अनुश्का बने रही है मारे साथ में। अलग-अलग जत्थों के अंदर टुकडों के अंदर पहले ही अंदर दाखिल हो चुके हैं। और उसके बाद जो है वह एक प्रदर्शन को नए लेवल के उपर या किसी दूसरे लेवल पर ले जाने की कोशिश हो सकती है। बिल्कुर प्रणोट जिस तरीके के इंटेल्स आ रहे हैं कहीं न कहीं एक बड़ी संख्या में बताया जा रहा है और लगबग हजार की संख्या में जो हैं वो किसान दिल्ली प्रवेस कर सकते हैं। लेकिन इस समय आपको तस्वीरे दिखाएंगे जो गाजीपूर फ्लाइओवर है क्योंकि नीचे के रास्ते बंद कर दिये गए हैं गाजीपूर फ्लाइओवर है यहां पर लगातार जो सिक्रिटी फोर्स है उनका डिप्लॉयमेंट बढ़ रहा है और दूसरी तरफ जो त ट्रैफिक में फसी हुई थी और उसके बाद उनको प्रिशासन में आसे कैसे जली निकला ने जक्ता है कि आखिर वहां जो सुरक्षा कर्मी तैनात हैं वो एम्बुलेंसे को सेफ लेन क्यों नहीं दे रहे हैं वहां पर और ये एम्बुलेंसे से दी फंस्ती हैं कोई बीमार विक्ती इसके अंदर है जिसकी जान पर बनी हुई है वो अस्पताल पहुँच रहा है अलग-अलग स्टेट से भी लोग पहुँचते हैं नहीं रास्तों का इस्तमाल करके वहां जो सुरक्षा कर्मी तैनात हैं उनकी क्या दलील है बिल्कुल देखिए क्योंकि प्रणव यहां पर आधा जो रास्ता है कैमरे से कहुँगी से कहुँगा जो आधा रास्ता है वो ब्लॉक किया गया है केवल दो गारिया एक साथ निकल सकती है और जो उत्तर प्रदेश और उत्रागंड की ओर से जो इधर वाले हाईवे से एन एंबुलिंस को रॉंग साइट से उपर निकाला गया क्योंकि उसमें कही ना कही प्रेशेंट जो थे वो क्रिटिकल अवस्ता में थे फिलाल आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश पुलिस की जवानों की भरी गाड़ी भी इसी ट्रैफिक में फसी हुई है और ये तस्वीर सुबह से देखनों को मिल नहीं है आज जब चीबिसी बोर्ड का पेपर है ऐसे समय में कई स्कूली वाहन भी फसे दिखाई दिये स्कूल जाते हुए बच्चे जिनको समय लग रहा था पुलिस प्रिशाशन यहां खड़ाता लगातार लोगों को मूव करने के लिए लिए आज तो मैं लोटूगा आपके पास आप बने रही हमारे साथ में लेकिन मैं टीकरी बॉर्डर पर मौझूद राजू राज का भी रुक कर लेता हूँ राजू अगर बात की जाए दिल्ले पुलिस आप अची तरीके से आप लंबे समय से कवर करते हैं दिल्ले पुलिस का क क्या कुछ कहना है आज के इंतजामों को लेकर और जो बाची तगर नाकाम होती है किसानों का मार्चेदी होता है तो दिल्ली के अंदर आम जन जीवन अस्तवेस्त ना हो उसके लिए क्या कुछ इंतजाम किये गए हैं दिल्ले पुलिस की तरफ से तेकि लगातार दिल्ली पुलिस से इसको लेकर लगातार समिख्षा करते हैं लगातार तमाम जो बड़े अधिकारी हैं सीनियर अधिकारी है जिनकी उपर लॉयन और सिचुएशन को सम्भालने की जिमेदारी है वो लगातार इसको लेकर मिटिंग करते हैं और इसलिए दिल दिल्ली को सुरक्षित रखा जाए क्योंकि दिल्ली की सुरक्षा एक बड़ी चुनौती होती है दिल्ली पुलिस के लिए क्योंकि जिस तरीके से पिछली बार किसान यहां पर आये थे और शांती पुर्मक मार्च 26 जुनवरी को करना चाहता है जिसकी इजादत दी गई थी ए सब्सक्राइब को और यह यहां पर है जापन देंगे और जो हमारे MSP गारंटी कानून का जो सवाल है उस पर बात्चीत करेंगे इस्टेट की जो समश्चा होगी वह भी अपने के जापन में लोग देंगे और एक भार सरकार को क्योंकि दुनु जगह की समश्चा है तो वह लिखेंगे डियम के माध्यम से वह हर स्टेट के मुख्य मंत्री को और भारत सरकार का गयापन राश्च्पति को जाएगा कि यह करीब 11-12 बज़े से सुरू होकर यह दो तीन बज़े तक यह प्रोग्राम चलेंगे क्या क्या मुख्य मांगे रहेंगे तो एक बड़ा इ और सबसे बड़ा सवाल है कि MSP पे अगर गारंटी नहीं मिलती तो किसान को नुकसान होगा पूरे देश के किसान को नुकसान होगा उस पर कानून बन जा है जो सरकार को खरीद करनी सरकार खरीद करना प्रवर्शन कारियों के ऐलान के बाद दिल्ली के आसपास हर सुरक्षा पॉइंट के उपर हर सीमा पॉइंट के उपर सुरक्षा के इंतजाम सक्त किये गए हैं तीकरी बॉर्डर पर 13 लेयर की सुरक्षा मुकमल की गई है किसानों की मशीनों से भी निपटने की तैयारी की गई है तो देखे किस तरीके से सुरक्षा प्रबंद के इंतजाम किये गए हैं किस तरीके से व्यवस्था मुस्ताइद की गई है और यही तस्वीर लगभग दिल्ली को अन्य इलाकों से जोडने वाले तमाम बॉर्डर पॉइंट्स की हैं टीक्री बॉर्डर की अगर बात पूच करने की तैयारी कर रहे हैं और बाकाइदा वो आईशील्ड और साथ ही साथ गैस मास्क भी अपने साथ लेकर चल रहे हैं यानि अगर आंसू गैस के गोले छोड़े जाते हैं तो उनके खिलाब भी बचाओ का इंतजाम किया गया है तो एक तरफ दिल्ली में इर्द सुरक्षा का सख्त पहरा किस तरीके से लगाया गया है उसकी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं और साथ ही आपकी स्क्रीन पर दाइंग और जो तस्वीर नजर आ रही है उसके अंदर ये प्रदर्शन कारी अपने नाक पर और अपने आँखों पर मास्क लगाए हुए नजर किये गए और देखिए इस तरीके से शील्ड लाई जा रही हैं जैसी भी मशीनें पॉकलेंड मशीनें इस तरीके की मशीनों के साथ प्रदर्शन ये वाकई सवाल खड़ा होता है कि क्या ये मन्शा प्रदर्शन की है या डिस्रप्शन की है और यही सवाल इसलिए खड़ा की तरफ से ये भी कहा गया है कि बाचीत के दर्वाजे अभी भी खुले है और देखे किस तरीके के सूरते हाल हैं उसके लिए अब आपको सीधे ग्राउंड जीरो लिए चलते हैं मेरे दो सहयोगी मेरे साथ जोड़ गए हैं राजुराज टीक्री वारडर पर रिपोर्ट कर रहे हैं साथ ही अमित भारदवाज का भी रुख करेंगे सबसे पहले में टीक्री वारडर पर मौझूद राजुराज का रुख करना चाहूंगा राजु जरा बताईएगा कि इस समय जो तेरा लेयर की सिक्योरिटी है ऐसा लग रहा है कि दिल्ली के आसपस एक पूरा किला बनाया गया है लेकिन वहाँ इन सुरक्षा इंतिजामों के लिए कितना मुस्तेद कितना भरोसे कितना आश्वस्त दिल्ली पूलिस नजर आ रही है देखे पड़ने दिल्ली पूलिस किसी भी तरह के कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है इसलिए दिल्ली पुलिस की एक टीम शंभू बॉर्डर भी गई थी वहाँ पर सुरक्षा का जाइजा लिया और जिस तरीके से किसानों का दिल्ली कूच का एलान है वो पोकलेन मसीन, हाड्रोलिक मसीने लेकर दिल्ली की तरफ कूच करना चाहते हैं इसलिए इस लिहाद से दि लेयर लेयर की सिक्योटी तैयार किये किसी भी तरीके से किसी भी सूर्थेहाल में दिल्ली पुलिस कैसे निपटना उसकी तैयारी कर चूकिए सबसर पहले तस्वीरे दिखाना चाहूँगा यहाँ पर हम लोग हर रोज सुबह के वक्त पर लाइब बात करते हैं तस्वीरे और ये तस्वीरे देखे, किस तरीसे से सुरक्षा के इंतजाम बढ़ाए गए हैं। सिर्फ दिल्ली पुलिस ही नहीं, आरे एफ, रैपिड अक्षन फोर्स, सियार पिएफ, ससस्र सीमा बल, इनकी जमानों की तैनाती की गई है। ये दिल्ली पुलिस के साथ-साथ केंद्री अक्षन बलों की भी तैनाती की गई राजुराज, लेकिन तस्वीरों में यहां तो सुरक्षा इंतजामों की तस्वीरा आप दिखा ही रहें, लेकिन फिर मेरा वही सवाल कि इसके बीच में, इन इंतजामों के बीच में पिस्ता ह जिरे भी जीनियूस के माध्यम से अपने दर्शकों तक पहुंचा है कि किस तरीके से चुकी रास्ते को काफी छोटा कर दिया गया है असुबा का वक्त होता है सुबा आठ से नौ के बीच जब मज़़ूर फैक्टरियों में काम करने जाते हैं और उस वक्त यहाँ पर भारी संख्या में लोग थे उन्हें एकक करके यहाँ से निकलना पर रहा है बिल्कुर राज़ जो तस्वीरें आप दिखा रहे हैं जिन बातों का आप जिक्र कर रहे हैं आप उच्छे तस्वीरें भी हम दर्शकों को दिखा देते हैं साथ ही जिस तरीके से आंसू गैस की गोलों का इस्तमाल सरकार की तरफ से खास तरफ पर जो सुरक्षा एजिंसिया उनकी तरफ से किया गया था पुलिस की तरफ से किया गया था उसके बाद अब आंसू गैस से बचने का इंतजाम भी प्रदर्शन कारियों ने कर लिया है साथ ही पतंगे हैं तो क्या ये ड्रोन का सामना करेंगी पतंगे क्यों खास तोर पर उड़ाई जा रही हैं साथ ही लोहे की शील्ड भी ये तैयार रख रहे हैं साथ ही जेसी भी मशीने ताकि बैरिकेडिंग को तोड़ा जाए क्या ये तैयारी है ये तमाम वो सवाल हैं जो इन तस्वीरों के साथ खड़े हो रहे हैं और इसीलिए हम आपको ये तस्वीरें भी दिखा रहे हैं कि देखे किस तरीके से ये प्रवर्शन जो है ओम आदमी की परेशानी बढ़ा सकता है इसकी आशंका जताई जा रही है और देखिए आपको ये भी बता देते हैं कि दरसल इन तस्वीरों के साथ साथ किसानों का प्लान क्या है एक तरफ ये तैयारी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं तो देखिए मास्क के साथ क्या प्लान है मास्क के साथ प्लान ये है कि अगर मास्क लगा कर वो आते हैं तो इस्तमाल जो आंसू गैस का होगा उसे नाकाम किया जा सकता है साथ ही इस तरीके से जो शील्ड्स हैं लोहे की बड़े बड़े शील्ड्स जो हैं उनका इस्तमाल किया जाता है ताकि अगर रबर बुलिट्स का भी इस्तमाल किया जाता है सुरक्षा बलों की तरफ से उसे नाकाम किया जा सके साथ ही इस पर face mask है साथ ही इसकी एक बड़ी जो जरूरत कहा जा सकता है एक बड़ी जो चीज है वो ये हो सकती है कि इसमें पहचान मुश्किल हो जाएगी क्योंकि इन चेहरों के उपर mask लगा हुआ है साथ ही पंका जो है वो पिछली बार भी देखने को मिला था चार दिन प पतंगें आखिर क्यों अपने साथ ले जाई जा रही है हाला कि यह हो सकता है कि एक message देने के लिए पतंगें उड़ाई जाएं ताकि आसमान में वो पतंगें नजर आएं लेकिन ये वो तमाम सवाल भी खड़े हो रहे हैं कि आखिर ये प्रदर्शन और प्रदर्शन के ना पूड़े नहीं है आप बताएए क्या देश की 19 धारा हमें अपनी बात करने का अधिकार नहीं देती है जब स्वाइम भाजपा प्रदर्शन नहीं किया इन्होंने ऐसे काम नहीं किये बोल दें यह भी तो करते रहें जब पक्षि में रहे हम करते हैं यह धरना जंतर मंतर चल रहा था जब भूकर ताल चलती थी करफ्षन के खिलाब तो सभी राजनाथ जी वहां गए होते थे हमारे धरने में राजनाथ जीख दी और जूनिन के बोल के आते रहें तब ठीक था अब हम कर रहे हम गलत हैं बैग चैनल बैड़ चैनल कोई बात नहीं होती बात चीत वो होती है वो कल अजिकारी जैसे बात्चीत करते रहते हैं अक्सर करते रहते हैं पंजाब गोवर्मेंट के उन्हीं ने बात्चीत करने का प्रयास किया लेकिन उनकी बात्चीत में से कुछे निकल कर नहीं आ रहा था उनका उनके पास कुछे नहीं था हमारा यही था के कनू तस्वीरे भी आपको दिखा देते हैं क्योंकि इसी तरीके की तस्वीरें अलग-अलग बॉर्डर पॉइंट से देखने को मिल रही तो देखे टीक्री बॉर्डर के उपर किस तरीके से कंटीले तार की बार के साथ साथ मल्टी लेयर सिक्योरिटी सुनिश्चित की गई है किसानों की क्या मांगए ये भी आपको बता देते हैं तो पांच फसलों पर MSP की गारंटी सरकार देने को तयार है यानि पांच साल के लिए इन पांच फसलों को MSP पर सरकार खरीदेगी ये फसले हैं मक्का, मसूर, अरहर, औरद, और कपास इसके साथ साथ देखिए, MSP रेट के उपर प्राइवेट एजनसी कंपनी कम से कम फसल ना खरीदें, ये किसानों की मांग है, वहीं सरकार का कहना है कि 5 साल का का कॉंट्राक्ट होगा, नाफेड, NCCF से खरीद का परस्ताव दिया गया था देखे, दोनों तरफ से क्या कुछ प्रस्ताव दिये गए, दोनों तरफ से क्या कुछ दलीले रखी जा रही है, वो हम आपको बता रहे हैं इस ग्राफिक्स के जरिए, सरकार ने क्या दिया, किसान क्या मांग रहे है, सरकार ने भरोसा दिया कि कर्ज माफी पर विचार किया इसन पared मुंन्वा की देश किसान के लिए बेहतर से बहतर कैसे हो सके सब की एक अपनी सोच सर्किन एक सब्री अपनी इसे हैं और उसलि से को रखने के लिए स्वतंत्र है को और उससे को रखते समय चर्चा के दवरान किसी की नाराजगी होना भी स्वभाबिक है पर इसे हम हल के रास्ते पर ले जाने के लिए लगातार ये कोशिस करना चाहिए कि हमारा संबाद बना रहे हमारी बात्चित का दोर जारी रहे और इसे हम लक्ष तक पहुचाने के लिए दोनों तरफ से या ऐसे सभी को सहजोगी बनाते हुए हम आगे बढ़े देखे ऐसा है मैं यही अपील करता हूँ कि फिर हम लोग बैठेंगे फिर चर्चा करेंगे और एक बार में समाधान नहीं होता कई बार बैठना पड़ता है कई बार बैठ करके हम चर्चा करने के लिए तयार है बहुत है टो शांती से जाना चाहते हैं, तो उस शांती के मार्च के अंदर बुलिडोजर और वकलेंड मशीनों की क्या जरूरत है? बाचीत एक मातर आसता है, सरकार की तरफ से कहा जा रहा है, वहीं किसान कह रहे हैं कि किसान और जवान हमारे ही हैं हम अपने ही देश के अंदर विरुत प्रवरेशन कर रहे हैं अपनी ही सरकार से कर रहे हैं तो देखिए ये पूरा मामला क्या है दलीलें क्या है यह हमने आपको बताया मेरे दो और सयूगी हमारे साथ जुड़गा है अमित भारदवाज शंबू बॉर्डर से लगातार जुड़े हुए हैं साथ या अधित प्रताप सिंगाजी पुर बॉर्डर से और साथ या अनुश्का जो है कालिद दिकुंच से रिपोर्ट कर रही है बिल्कु कभी नहीं देखा गया इससे पहले भी जो हुआ दिल्ली में उससे जो है रिपोर्ट कार्ट खराब हो चुकी है यह क्यों नहीं समझते हैं लोग बार-बार कह रहे हैं कि क्यो लगाएगे बेरिकेटिंग बेरिकेटिंग पहले भी आप यहां से निकल के गए हैं लेकिन आपकी रिपोर्ट कार्ट खराब है आपने जो बहबीत करने की कोशिश की वहां पर दिल्ली में लोगों को जो तस्वीर देश और दुनिया में दिखाए भारत की चावी खराब करने की कोशिश की उससे जो है परिशाद है आपने जब किसान नेताओं से बात की होगी उनके संगठनों से बात की होगी उनकी आखिर क्या दलील है दिल्ली में पहली बार कोई प्रदर्शन नहीं हो रहा आपने बहुत सारे प्रदर्शन दिल्ली में कवर कियोंगे लेकिन इस तरीके कि जैसी भी मशीनों के साथ कोई संगठन बुलाए हैं वो कह रहे हैं कि देखें वॉयलेंस नहीं होनी चीए लगातार कह रहे हैं कुछ संगठन यहां पर हैं जो अपनी बात प्याड़े हुआ लेकिन बाकी संगठन कह रहे हैं वॉयलेंस नहीं होनी चीए क्योंकि पिछली बार भुग चुके हैं और यह मैं को बता दू कि बाकी जो किसार नेता है वो यह कह रहे हैं कि हम संगटनों को एकठा जरूर कर रहे हैं हमारा काम है शांतिपुन तरीके से का जो है अपने समवाद को करना ना कि विवाद को करना जो तस्वीरे पढ़ने आपने भी दिखाई थी उस दिन हम भी लाइफ पे थे जिस तरह की तस्वीरे आई जिस तरह की विवादित तस्वीरे और उनके विवादित जो बयान थे और इसके बाद विवादित हरकते जो थी उससे देखते लगता है कि कुछ लोग इन में घुज गए है जो की मौक oll का फाइदा उठाना चाते है कि इस प्रबर्शन के अंदर पिस्ता हुआ आम इंसान है जो इस समय दफ्तर के लिए जाने के लिए निकला है बच्चों की स्कूल की एक्जाम्स चल रही हैं आप जहां मौजूद हैं वहां किस तरीके की तस्वीरें बिए जवान हैं उनकी भी मौजूद की हाँ पर हैं हर कुछ घंटों पर इनकी ब्रीफिंग की जारी है लगतार बताया जारहे हैं कि अकर इस पूरे रस्ते से कोई भी किसान अंदर आने की कोशिश करता है तो उसको दिल्ली के अंदर दाखिल होने की अनुमती नहीं दी अचेंगे उसको ध्यान में रखते हुए दिल्ली के अलग अलग बॉर्डर सी कुछ ऐसी तस्वीरे सामने देखने को मिल रही है बिल्कुल एक आवच जलने हैं तैनात वहां सुरश्य कर्मी साफ नजर आ रहे हैं आप जो तस्वीरे अनुश्का बने रहे हैं मारे साथ में लेकिन आदित प्रताब का भी रोग कर लेते हैं क्योंकि सवाल और चिंताएं जो हैं वो गाजीपूर बॉर्डर पर भी हैं जो कि उत्तरप्रदेश को जोडती हैं दिल्ली से और आदित जो तस्वीरें आपके आसपास नजर आ रहे हैं साथी सवाल ये भी खड़े हो रहे हैं कहीं न कहीं एक बड़ी संख्या में बताया जा रहा है और लगबग हजार की संख्या में जो हैं वो किसान दिल्ली प्रवेस कर सकते हैं लेकिन इस समय आपको तस्वीरें दिखाएंगे जो गाजीपूर फ्लाइओवर है क्योंकि नीचे के रास्ते बंद कर दिये गए ह गाजीपूर फ्लाइओवर है यहां पर लगातार जो सिकरिटी फोर्सेज है उनका डिप्लाइमेंट बढ़ रहा है और दूसरी तरफ जो तस्वीरें है आम आदनी के परिशानी के जिसका आप जिकर कर रहे थे कि इन सब चीनों के बीट में सबसे अदा पिसने वाला जो सुरक्षा कर्मी तैनाथ हैं वो एंबुलेंसेस को सेफ लेन क्यों नहीं दे रहे हैं वहाँ पर और यह एंबुलेंसेस जेदी फंस्ती हैं कोई बीमार विक्टी इसके अंदर है जिसकी जान पर बनी हुई है वो अस्पताल पहुंच रहा है अलग-अलग स्टेट से भी लो इधर वाले हाइवे से एनेचेट पे ट्रैफिक आ रहा है उसमें 5-6 गाडिया एक साथ आ रही है और इसी ट्रैफिक के बीच में एंबुलेंस को एक सेफ लेन देना कहीं न कहीं सिकर्टी फोर्सेस के लिए भी बहुत मुश्किल हो रहा है कुछ एंबुलेंसेस को अभी फ स्वीरे सुबह से देखनों को मिल रही है आज जब चीबीसी बोर्ड का पेपर है ऐसे समय में कई स्कूली वहन भी फसे दिखाई दिये स्कूल जाते हुए बच्चे जिनको समय लग रहा था पुलिस प्रिशाशन यहां खड़ाता लगातार लोगों को मूव करने के लिए लगातार दिली पुलिस से इसको लेकर लगातार समिक्षा करते हैं लगातार तमाम जो बड़े अधिकारी हैं सीनियर अधिकारी है जिनकी उपर law and order situation को सम्हालने की जिम्यदारी है वो लगातार इसको लेकर मिटिंग करते हैं और इसलिए दिली पुलिस की एक टीम सम्भू बॉडर भी गई और वहां में सुरक्षा का जायजा लिया कि किस तरीके से दिली को सुरक्षित रखा जाए क्योंकि दिली की सुरक लेकर पहुंचे और लाल किले तक पहुंचे और जो तस्वीरे सामने आई पूरे देश ने देखा पूरे संसार ने देखा और जो भारत की छवी खराबी उसे लेकर इस वाद दिली पुलिस किसी तरह का कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है इसलिए जहां तक इंतजामों की बात है कि हर जगे और यह ड्यम के यहां पर है जापन देंगे और जो हमारे MSP गारंटी कानून जो सवाल है उस पर बातचीत करेंगे कि इस्टेट की जो समश्चा होगी वह भी अपने के जापन में लोग देंगे और एक भारत सरकार को क्योंकि दुन जगा की समश्चा है तो आप अपना वह लिखेंगे डियम के माध्यम से वह हर स्टेट के मुख्य मंत्री को और भारत सरकार का जापन राश्पति को क्या क्या मुख्य मंगे रहेंगे तो एक बड़ा इस हुए मस्पी गारंटी कानौन विजली अमेंटमेंट्मेंट बिल है स्वामी नाथन कमेटी की रिपोर्ट है और सबसे बड़ा सवाल है कि मस्पी पर गारंटी नहीं मिलती तो किसान को नुक्सान होगा पूरे देश के किसान को नुक्सान होगा उस पर कानौन बन जाए जो सरकार को खरीद करनी सरकार खरीद करना प्रवर्शन कारियों के ऐलान के बाद दिल्ली के आसपास हर सुरक्षा पॉइंट के उपर हर सीमा पॉइंट के उपर सुरक्षा के इंतजाम सक्त किये गए हैं तीक्री बॉर्डर पर 13 लेयर की सुरक्षा मुकमल की गई है किसानों की मशीनों से भी निपटने की तैयारी की गई है तो देखें किस तरीके से सुरक्षा प्रबंद के इंतजाम किये गए हैं किस तरीके से व्यवस्था मुस्ताइद की गई है और यही तस्वीर लगभग दिल्ली को अन्य इलाकों से जोडने वाले तमाम बॉर्डर पॉइंट्स की है टीक्री बॉर्डर की अगर बात करें तो यहां पर 13 लेयर की सुरक्षा तैयार की गई है ते 13 लेयर का घेरा बनाया गया है और दिल्ली में सुरक्षा का कड़ा पहरा है वहीं दूसी तरफ तस्वीरे ये भी सामने आ रही है कि अब की बार प्रबरेशन कारी मशीनों से लेस होकर दिल्ली की तरफ कूच करने की तैयारी कर रहे हैं और बाकाइदा वो आईशील्ड और साथ ही साथ गैस मास्क भी अपने साथ लेकर चल रहे हैं यानि अगर आंसू गैस के गोले चोड़े जाते हैं तो उनके खिलाब भी बचाओ का इंतजाम किया गया है तो एक तरफ दिल्ली में इर्दगेद सुरक्षा का सखत पहरा किस तरीके से लगाया गया है उसकी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं और साथ ही आपकी स्क्रीन पर दाइं और जो तस्वीर नजर आ रही है उसके अंदर ये प्रदर्शन कारी अपने नाख पर और अपने आँखों पर मास्क लगाय हुए नजर आ रहे हैं किस तरीके से इंतजाम किये गए हैं और देखिए इस तरीके से शील्ड लाई जा रही हैं जेसी भी मशीनें पॉकलेंड मशीनें इस तरीके की मशीनों के साथ प्रदर्शन ये वाकई सवाल खड़ा होता है कि क्या ये मन्शा प्रवर्शन की है या डिस्रप्शन की है और यही सवाल इसलिए खड़ा हो रहा है क्योंकि जिस तरीके की हंगामा खेज तस्वीरें देखने को मिली थी जिस तरीके से प्रवर्शन के नाम पर हंगामा कई जगा देखने को मिला उसको लेकर ये सवाल खड़े किये जा रहा है हाला कि सरकार के साथ बाचीत प्रवर्शन कारी किसान नेताओं की नाकाम हो चुकी है चार दौर की बाचीत हो चुकी है सरकार की तरफ से ये भी कहा गया है कि बाचीत के दर्वाजे अभी भी खुले है और देखे किस तरीके के सूरते हाल हैं उसके लिए अब आपको सीधे ग्राउंड जीरो लिए चलते हैं मेरे दो सहीयोगी मेरे साथ जोड़ गया है राजूराज टीक्री बॉर्डर पर रिपोर्ट कर रहे हैं साथ ही अमित भारदवाज का वी रुख करेंगे सबसे पहले में टीक्री बॉर्डर पर मौझूद राजूराज का रुख करना चाहूंगा राजू जरा बताईएगा कि इस समय जो 13 लेयर की सिक्यारिटी है ऐसा लग रहा है कि दिल्ली के आसपस एक पूरा किला बनाया गया है लेकिन वहाँ इन सुरक्षा इंतजामों के लिए कितना मुस्ताइद, कितना भरोसे, कितना आश्वस्त दिल्ली पूलिस नजर आ रही है देखिए पढ़ना दिल्ली पूलिस किसी भी तरह की कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है इसलिए दिल्ली पूलिस की एक टीम शंभू बूर्डर भी गई थी, वहाँ पर सुरक्षा का जायजा लिया और जिस तरीके से किसानों का दिल्ली कूच का एलान है, वो पोकलेन मसीन, हाड्रोलिक मसीने लेकर दिल्ली की तरफ कूच करना चाहते है इसलिए इस लिहाँ से दिल्ली पूलिस ने वहाँ पर गई सुरक्षा का जायजा लिया, एक रिपोर्ट तयार की और उसी रिपोर्ट के अधार पर दिल्ली के तमाम जो बॉर्डर से लाके वहाँ पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है बात करूँ टीकरी बॉर्डर के तो टीकरी बॉर्डर पर तेयर लेयर की सिक्योर्टी तयार की है किसी भी तरीके से किसी भी सूर्थेहाल में दिल्ली पूलिस कैसे निपटना उसकी तयारी कर चुकिए सबसे पहले तस्वीरे दिखाना चाहूंगा यहाँ पर हम लोग हर रोज सुबह के वक्त पढ़ने हैं लाइब बात करते हैं तस्वीरे दिखाते हैं और यह तस्वीरे देखिये किस तरीसे से सुरक्षा के इंतजाम बढ़ाए गए हैं सिर्फ दिल्ली पुलिस ही नहीं आरे मेरा वही सवाल कि इसके बीच में इन इंतजामों के बीच में पिस्ता हुआ आम इंसान क्योंकि सबसे ज़्यादा परेशानी इस इलाके के स्थानी लोगों को हो रही है जो रोजगार के सिलसिले में जाना चाहते हैं जिनकी दुकाने बंध हैं निश्य तोरपर निश्य तोरपर पढ़ना है और हम जब सुबा आयते ऐसी तस्वीरे भी जीनियूस के माध्यम से अपने दर्शकों को तक पहुँचा है कि किस तरीके से चुकी रास्ते को काफी छोटा कर दिया गया असुबा का वक्त होता है सुबा आठ से नौ के बीच जब मज़ूर फैक्टरियों में काम करने जाते हैं और उस वक्त यहाँ पर भारी संख्या में लोग थे उन्हें एकक करके यहां से निकलना परा है जो तस्वीरें आप दिखा रहे हैं जिन बातों का आप जिक्र कर रहे हैं आप उच्छे तस्वीरें भी हम दर्शकों को दिखा देते हैं देखिए किस तरीके की तस्वीरें नजर आ रहे हैं अलग अलग बॉर्डर पॉइंट्स के उपर और किस तरीके की तैयारी के साथ प्रदर्शन कारी रवाना होने की तैयारी कर रहा है तो देखिए पोकलेन मशीने आंदोलन में इनका क्या काम है ये सवाल आपके मन में भी होगा साथ ही ट्रैक्टर के साथ क्या दिल्ली में एंट्री की अजाज़त मिल सकती है साथ ही जिस तरीके से आंसू गैस की गोलों का इस्तमाल सरकार की तरफ से खास तरफ पर जो सुरक्षा एजिंसिया उनकी तरफ से किया गया था पुलिस की तरफ से किया गया था उसके बाद अब आंसू गैस से बचने का इंतिजाम भी प्रदर्शन कारियों ने कर लिया है साथ ही पतंगे हैं तो क्या ये ड्रोन का सामना करेंगी पतंगे क्यों खास तोर पर उड़ाई जा रही है साथ ही लोहे की शील्ड भी ये तैयार रख रहे है साथ ही JCB मशीने ताकि बेरिकेडिंग को तोड़ा जाए क्या यह तैयारी है यह तमाम वो सवाल हैं जो इन तस्वीरों के साथ खड़े हो रहे हैं और इसलिए हम आपको यह तस्वीरें भी दिखा रहे हैं कि देखिए किस तरीके से यह प्रवर्शन जो है इसकी आशंका जताई जा रही है और देखिए आपको यह भी बता देते हैं कि दरसल इन तस्वीरों के साथ-साथ किसानों का प्लान क्या है एक तरफ यह तैयारी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं तो देखिए मास्क के साथ क्या प्लान है मास्क के साथ प्लान ये है कि अगर मास्क लगा कर वो आते हैं तो इस्तमाल जो आंसू गैस का होगा उसे नाकाम किया जा सकता है साथ ही इस तरीके से जो शील्ड्स है लोहे की बड़े बड़े शील्ड्स जो है उनका इस्तमाल किया जाता है ताकि अगर रबर बुलिट्स का भी इस्तमाल किया जाता है सुरक्षा बलों की तरफ से उसे नाकाम किया जा सके साथ ही इस पर face mask है, साथ ही इसकी एक बड़ी जो जरूरत कहा जा सकता है, बड़ी जो चीज है वो ये हो सकती है कि इसमें पहचान मुश्किल हो जाएगी क्योंकि इन चेहरों के उपर mask लगा हुआ है, साथ ही पंका जो है वो पिछली बार भी देखने को मिला था, चार दिन पांस दिन पहले भी जिस तरीके का प्रदर्शन चंबू बार्डर पर हुआ था, वहाँ पर बड़े-बड़े पंकों का इस्तमाल किया गया था, वाटर हाउस पाइप का इस्तमाल किया गया था, साथ ही ट्रेक्टर लेकर ये रवाना हो रहे हैं, और साथ ही सवाल खड़ा हो रहे हैं, कि आखिर ये प्रदर्शन और प्रदर्शन के नाम पर जो करने की तैयारी हो रही है, उसके पीछे मंशा क्या है, प्रदर्शन से पहले किसान नेताओं का कहना है, वो भी आपको सुनवा देते हैं, अभी सरकार भी तो हमें सुन रही है, हम तो उसे बोल रहे है भाई अभी पस्तिति को काबू कर लो इस तरह के निरने कोई बदेशी लोग थोड़े न है आप बताइए क्या देश की 19 धारा हमें अपनी बात करने का अधिकार नहीं देती है जब स्वाइम भाजपा प्रणमंत्रिय हैं इन्होंने कभी परदर्शन नहीं किया इन्होंने ऐ वाजनाद दिख दी और जुनियन के बोल के आते रहें तब ठीक था अब हम कर रहे हम गलत हैं बैट चेनल बैट चैनल कोई बात नहीं होती बात चीट जो होती है वो कल अजिकारी जैसे बात चीट करते रहते हैं अपसर करते रहते हैं पंजाब गवर्मंट के उन्हीं ने प्रयास किया लेकिन उनकी बात कीट में से कुछे निकल कर नहीं आ रहा था उनके पास कुछे नहीं था हमना वारा यही था कि कनून बनाने के लिए हमारे प्रधान मंतरी जी बियान दे दे दें तो उसके उपर हम विचार कर सकते हैं तो किसान नेताओं ने क्या कुछ कहा वो क्या कुछ दलीले रख रहे हैं वो हमने आपको सनवाय तस्वीरे भी आपको दिखा देते हैं क्योंकि इसी तरीके की तस्वीरे अलग-अलग strike से देखने को मिल रहे हैं ताकि अब की बार धरने की वैसी तस्वीरें सामने ना आ पाएं और देखिए सरकार ने क्या दिया किसानों की क्या मांग ये भी आपको बता देते हैं तो पांच फसलों पर MSP की गारंटी सरकार देने को तयार है या नी पांच साल के लिए इन पांच फसलों को MSP पर सरकार खरी देगी ये फसले हैं मका, मसूर, अरहर, उड़द और कपास इसके साथ साथ देखिए MSP रेट के उपर प्राइवेट एजनसी कंपनी कम से कम फसल ना खरीदें ये किसानों की मांग है, वहीं सरकार का कहना है कि 5 साल का कॉंट्राक्ट होगा नापेड NCCF से खरीद का परस्ताव दिया गया था देखें, दोनों तरफ से क्या कुछ परस्ताव दिये गए, दोनों तरफ से क्या कुछ दलीले रखी जा रही है वह हम आपको बता रहे हैं इस ग्राफिक्स के जरीए, सरकार ने क्या दिया, किसान क्या मांग रहे है सरकार ने भरोसा दिया कि कर्ज माफी पर विचार किया जाएगा वहीं संपूर कर्ज माफी के साथ साथ जो MSP का फॉर्मूला है, यानि C2 प्लस 50% इसका फॉर्मूला तै हो जो स्वामी नाथन कमिशन की रिपोर्ट ही, उसके अंदर C2 प्लस 50% की बात कही गई थी और उसी पर अपनी जिद के उपर फिलहाल किसान प्रदर्शनकारी अड़े हुए हैं और उनका कहना है कि इससे कम कुछ भी मंजूर नहीं है सरकार के माध्यम से चिंता कर रहे हैं कि इस देश के अन्नदाता किसान के लिए बेहतर से बेहतर कैसे हो सके सबकी अपनी सोच है, सबकी अपनी विशय है और उस विशय को रखने के लिए स्वतन्त रहे है और उस विशय को रखते समय चर्चा के दौरान किसी की नाराजगी होना भी स्वभाबिक है पर इसे हम हल के रास्ते पर ले जाने के लिए लगातार ये कोशिश करना चाहिए कि हमारा संबाद बना रहे हमारी बाचित का दौर जारी रहे और इसे हम लक्ष तक पहुँचाने के लिए दोनों तरफ से या ऐसे सभी को सहजोगी बनाते हुए हम आगे बढ़े देखे ऐसा है मैं यही अपील करता हूँ कि फिर हम लोग बैठेंगे फिर चर्चा करेंगे और एक बार में समाधान नहीं होता कई बार बैठना पड़ता है कई बार बैठ करके हम चर्चा करने के लिए तयार है बार बैठना नहीं होता है पुस्षांति के मार्च के अंदर बुल्डोजर और पौकलेंद मशीनों की क्या जरूरत है बाचीत एक मातर रास्ता है सरकार की तरफ से कहा जा रहा है वहीं किसान कहरा है कि किसान और जवान हमारे ही हैं हम अपने ही देश के अंदर विरूत पवरेशन कर रहे हैं अपनी ही सरकार से कर रहे है तो देखिए ये पूरा मामला क्या है दलीलें क्या है ये हमने आपको बताया मेरे दो और सयूगी हमारे साथ जोड़ गए अमित भारदवाज शम्भू बॉर्डर से लगातार जुड़े हुए है साथ या दित प्रताब से गाजी पूर बॉर्डर से और साथ ये अनुष्का जो है कालिद दिकुंच से रिपोर्ट कर रही है उन दोनों के पास भी चलेंगे पहले भी जो हुआ दिल्ली में उससे जो है रिपोर्ट कार्ट खराब हो चुकी है यह क्यों नहीं समझते हैं लोग बार बार कह रहे हैं कि क्यो लगाएगे बेरिकेटिंग पहले भी आप यहां से निकल के गए हैं लेकिन आपकी रिपोर्ट कार्ट खराब है आपने जो बहबीत करने की कोशिश की वहाँ पर दिल्ली में लोगों को जो तस्वीर देश और दुनिया में दिखाई भारत की चावी खराब करने की कोशिश की उससे जो है परिशाद है अपने जब किसाननेताओं से बात कियोगी, उनके संगठनों से बात कियोगी, उनकी आखिर क्या दलील है, डिली में पहली बार कोई प्रदर्शन नहीं हो रहा, आपने बहुत सारे प्रदर्शन डिली में कवर किये होंगे, लेकिन इस तरीके कि जैसी भी मशीनों के साथ कोई प्रदर्शन यह दी आता है तो इनका गलत इस्तमाल भी किया जा सकता है दिली की रिहाइश के अंदर उसका गलत इस्तमाल हो सकता है तो इसको लेकर किसान नेताओं का क्या कहना है कि इसका मिस्यूज ना हो देखे मैं आपको बता दू कि अभी SKM ने जो कॉल दिया है उन्होंने और भी कई संगठन बुलाए हैं वो कह रहे हैं कि देखे वाइलेंस नहीं होनी चीए लगातार कह रहे हैं कुछ संगठन यहां पर हैं जो अपनी बात पेड़े हुए लेकिन बाकी संगठन कह रहे हैं वॉइलेंस नहीं होनी चीए क्यों कि पिछली बार भूक चुके है और यह मैं आपको बता दू कि बाकी जो किसान नेता है वो ये कह रहे हैं कि हम संगठनों को इकठा जूरूर कर रहे हैं विवाद को पर घुष्थ वायए घुष्याइज लोग करने तुम्हारा काम है शान्ती पूर्ण तरीके से काम अपने समवात को करना नाकि विवाद को करना जो तस्वीरे पर यह दिखाई थी उस दिन हम भी लाइफ पे थे जिस तरह की तस्वीर है जिस तरह की विवादित जो बयान थे और उसके बाद विवादित हरकते जो थी उससे देखते हैं लगता है कि कुछ लोग इन में घुज गए हैं जो की मौके का फायदा उठाना चाहते हैं अगर इसे लोग भुसे हैं तो इस पर उन्हें नियंतरित करने की जो जिम्मेदारी है वो इन तमाम संगठनों की है इनका प्रदर्शन ने शांती पूर्ण बना रहे हैं मैं लोटनगा आपके पास में लेकिन अनुष्का का भी रुक कर लेते हैं अनुष्का आप कालिद्यू कुछ पर मौजूद है बात हमेशा ऐसे होती है कि इस प्रदर्शन के अंदर पिस्ता हुआ आम इंसान है जो इस समय दफ्तर के लिए जाने के लिए निकला है बच्च पर तैनात है दिल्ली पूलीस का जो रक्षा बल है वो यहाँ पर तैनात है साथी साथ ट्राफिक पूलीस के जितने भी जवान है उनकी भी मौजूद की यहाँ पर है हर कुछ घंटों पर इनकी ब्रीफिंग की जारी है लगतार बताया जा रहे है कि अकर इस पूरे रस्ते से कोई भी किसान अंदर आने की कोशिश करता है तो उसको दिल्ली के अंदर दाखिल होने की अनुमती नहीं दी जाएगे सब ही लोग आप देख सकते हैं आक इस तरीके से तैयार ख़ड़े हैं जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि लगतार किसान दिल्ली चलो आंदुलन की त आप नजर आ रहे हैं आप जो तस्वीरें दिखा रहे हैं अनुश्का बने रहे हैं मारे साथ में लेकिन आदित प्रताप का भी रोग कर लेते हैं क्योंकि सवाल और चिंताएं जो हैं वो गाजीपूर बॉर्डर पर भी हैं जो कि उत्तरप्रदेश को जोडती हैं दिल्ली से और आदित जो तस्वीरें आपके आसपास नजर आ रहे हैं साथी सवाल ये भी खड़े हो रहे हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि बहुत सरे प्रदर्शन कारी अलग-अलग जत्तों के अंदर टुकडों के अंदर पहले ही अंदर दाखिल हो चुके हैं और उसके बाद जो है वो किसान दिल्ली प्रवेस कर सकते हैं लेकिन इस समय आपको तस्वीरें दिखाएंगे जो गाजीपूर फ्लाइओवर है क्योंकि नीचे के रास्ते बंद कर दिये गए हैं गाजीपूर फ्लाइओवर है यहां पर लगातार जो सिकरिटी फोर्स है उनका डिप्लॉयमेंट देख चुके हैं जो इसी ट्रैफिक में फसी हुई थी और उसके बाद उनको प्रशादन में आसे कैसे जली निकाला होता है कि आखिर वहां जो सुरक्षा कर्मी तैनात हैं वो एंबुलेंसे को सेफ लेन क्यों नहीं दे रहे हैं वहां पर और यह एंबुलेंसे जेदी फंस जो रास्ता है जो आधा रास्ता है वो ब्लॉक किया गया है केवल दो गाडिया एक साथ निकल सकती है और जो उत्तर प्रदेश और उत्रागंड की ओर से जो इधर वाले हाईवे से एनेचेट पे ट्रैफिक आ रहा है उसमें 5-6 गाडिया एक साथ आ रही है और इसी को रॉंग साइट से फ्लाई ओवर के उपर निकाला गया क्योंकि उसमें कही ना कहीं प्रेशेंट जो थे वो क्रिटिकल अवस्ता में थे फिलाल आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश पुलिस की जवानों की भरी गाड़ी भी इसी ट्रैफिक में फसी हुई है और ये तस् सीक्री बॉर्डर पर मौझूद राजू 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 अगर बात की जाए दिल्ले पुलिस आप अच्छी तरीके से आप लंबे समय से कवर करते नहीं दिल्ले पुलिस का क्या कुछ कहना है आज के इंतजामों को लेकर और जो बाची अगर नाकाम होती है किसानों का मार चेदी होता है तो दिल्ली के अंदर आम जन जीवन अस्तवेस्त ना हो उसके लिए क्या कुछ इंतजाम किये गए हैं दिल्ले पुलिस की तरफ से एक बड़ी चुनोती होती है दिल्ली पुलिस के लिए क्योंकि जिस तरीके से पिछली बार किसान यहां पर आये थे और शांती पुर्मक मार 26 जुनवरी को करना चाहता है जिसकी इजादत दी गई थी एक रूट तैक या तो उसके बावजूत किसान ट्रेक्टर लेकर और यह यहां पर है कि जापन देंगे और जो हमारे MSP गारंटी कानून का जो सवाल है उस पर बातचीत करेंगे कि इस्टेट की जो समश्या होगी वह भी अपने के जापन में लोग देंगे और एक भार सरकार को क्योंकि दुन्दू जगह की समश्या है तो आप अपना वो लिखेंगे डियम के माद्द्यम से वो हर स्टेट के मुख्य मंत्री को और भारत सरकार का गयापन राश्पति को जाएगा पिए करीब 11-12 बज़े से सुरू होकर यह 2-3 बज़े तक यह प्रोग्राम चलेंगे क्या क्या मुख्य मांगे रहेंगे तो एक बड़ा इस हुए मस्पी गारंटी कानौन विजली अमेंट्मेंट बिल है स्वामी नाथन कमेटी की रिपोर्ट है और सबसे बड़ा सवाल है कि मस्पी पर गारंटी नहीं मिलती तो किसान को नुकसान होगा पूरे देश के किसान को नुकसान होगा उस पर कानौन बन जा है जो सरकार को खरीद करने हैं सरकार खरीद करने प्रवर्शन कारियों के ऐलान के बाद दिल्ली के आसपास हर सुरक्षा पॉइंट के उपर हर सीमा पॉइंट के उपर सुरक्षा के इंतजाम सक्त किये गए हैं तीक्री बॉडर पर 13 लेयर की सुरक्षा मुकमल की गई है किसानों की मशीनों से भी निपटने की तैयारी की गई है तो देखे किस तरीके से सुरक्षा प्रबंध के इंतजाम किये गए हैं किस तरीके से विवस्था मुस्ताइद की गई हैं RF की कंपनियां तैनाद की गई हैं और यही तस्वीर लगभग दिल्ली को अन्य इलाकों से जोडने वाले तमाम बॉर्डर पॉइंट्स की है टीक्री बॉर्डर की अगर बात करें तो यहां पर 13 लेयर की सुरक्षा तैयार की गई है तो 13 लेयर का घेरा बनाया गया है और दिल और साथ ही साथ गैस मास्क भी अपने साथ लेकर चल रहे हैं यानि अगर आंसू गैस के गोले छोड़े जाते हैं तो उनके खिलाब भी बचाओ का इंतजाम किया गया है तो एक तरफ दिल्ली में इर्दगेद सुरक्षा का सख्त पहरा किस तरीके से लगाया गया है उसकी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं और साथ ही आपकी स्क्रीन पर दाइं और जो तस्वीर नजर आ रही है उसके अंदर ये प्रदर्शन कारी अपने नाख पर और अपने आँखों पर मास्क लगाए हुए नजर आ रहे हैं किस तरीके से इंतजाम किये गया है और देखिए इ यही सवाल इसलिए खड़ा हो रहा है क्योंकि जिस तरीके की हंगामा खेज तस्वीरें देखने को मिली थी जिस तरीके से प्रदर्शन के नाम पर हंगामा कई जगा देखने को मिला उसको लेकर ये सवाल खड़े किये जा रहा है हाला कि सरकार के साथ बाचीत प्रदर्शन सूर्थे हाल हैं उसके लिए बात को सीधे ग्राउंड जीरो लिए चलते हैं मेरे दो सयोगी मेरे साथ जोड़ गए हैं राजुराज टीक्री बॉर्डर पर रिपोर्ट कर रहे हैं साथ ही अमिद भारदवाज का भी रुख करेंगे सबसे पहले में टीक्री बॉर्डर पर मौ इसलिए दिली पुलिस की एक टीम शंभू बॉर्डर भी गई थी वहाँ पर सुरक्षा का जायजा लिया और जिस तरीके से किसानों का दिली कूच का एलान है वो पोकलेन मसीन, हाड्रोलिक मसीने लेकर दिली की तरफ कूच करना चाहते हैं इसलिए इस लिहाद से दिली इसलिए तयार किये किसी भी तरीके से किसी भी सूर्तिहाल में दिली पुलिस कैसे निपटना उसकी तयारी कर चुकिए सबसे पहले तस्वीरे दिखाना चाहूंगा यहाँ पर हम लोग हरोज सुबह के वक्त पढ़ने हैं लाइब बात करते हैं तस्वीरे दिखाते हैं और इसलिए पुलिसी नहीं आरे एफ रैपिट एक्षन फोर्स सीर पीफ ससस्र सीमा बल इनकी जमानों की तैनाती की गई है और लगाता है दिल्ली पुलिस के साथ-साथ केंदी अच्छिनिक बलों की भी तैनाती की गई है राजुराज लेकिन तस्वीरों में यहां तो सुरक् बंद है निश्य तोर पर पर पढ़ना है और हम जब सुबा आयते ऐसी तस्वीरे भी जीनियूस के माधियम से अपने दर्शकों तक पहुंचा है कि किस तरीके से चुकी रास्ते को काफी छोटा कर दिया गया असुबा का वक्त होता है सुबा आठ से नौ के बीच जब है तस्वीरे भी हम धर्शकों को दिखा देते हैं देखिए किस तरीके की तस्वीरे नज़र आ रही हैं अलग अलग बॉ bodily पॉइंट के उपर और किस तरीके की तैयारी के साथ की प्रदर्शन कारी नहुने की तैयारी कर रहे हैं तो देखिए पोकलें मशिने आंदोलन में इनका क्या काम है ये सवाल आपके मन में भी होगा साथ ही ट्रैक्टर के साथ क्या दिल्ली में एंट्री की अजाज़त मिल सकती है साथ ही जिस तरीके से आंसू गैस की गोलों का इस्तमाल सरकार की तरफ से उसके बाद अशू गैस से बचने का इंतजाम भी प्रदरशन कारियों ने कर लिया है साथ ही पतंगे हैं तो क्या ये ड्रोन का सामना करेंगी पतंगे क्यों खास तरफ पर उड़ाई जा रही हैं साथ ही लोहे की शील्ड भी ये तैयार रख रहे हैं साथ ही जेसी भी मशीनें ताकि बेरिकेडिंग को तोड़ा जाए क्या ये तैयारी है ये तमाम वो सवाल हैं जो इन तस्वीरों के साथ खड़े हो रहे हैं और इसी लिए हम आपको ये तस्वीरें भी दिखा रहे हैं कि देखिए किस तरीके से ये प्रवर्शन आम आदमी की परेशानी बढ़ा सकता है इसकी आशंग का जताई जा रही है और देखिए आपको ये भी बता देते हैं कि दरसल इन तस्वीरों के साथ साथ किसानों का प्लान क्या है एक तरफ ये तैयारी की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं तो देखिए मास्क के साथ क्या प्लान है मास्क के साथ प्लान ये है कि अगर मास्क लगा कर वो आते हैं साथ ही इसकी एक बड़ी जो जरूरत कहा जा सकता है एक बड़ी जो चीज है वो यह हो सकती है कि इसमें पहचान मुश्किल हो जाएगी क्योंकि इन चेहरों के उपर मास्क लगा हुआ है साथ ही पंका जो है वो पिछली बार भी देखने को मिला था चार दिन पहले पांस दिन पहले भी जिस तरीके का प्रदर्शन चंबू बॉर्डर पर हुआ था वहाँ पर बड़े बड़े पंकों का इस्तमाल किया गया था वाटर हाउस पाइप का इस्तमाल किया गया था साथ ही ट्रेक्टर लेकर ये रवाना हो रहे हैं और साथ ही सवाल खड़ा हो रहा है कि सिद्धू उसे वाला की तस्वीर के साथ में ये पतंगें आखिर क्यों अपने साथ ले जाई जा रही हैं हाला कि यह हो सकता है कि एक मेसेज देने के लिए पतंगे उड़ाई जाएं ताकि आस्मान में वो पतंगे नजर आएं करने का दिकार नहीं देती है जब स्वाएं भाजपा प्रहन मत्रियों इन्होंने कभी परदर्शन नहीं किया इन्हों और अशने में और जुनिंके ऑदे तब ठीक था अब हम कर रहे हम गलत हैं बैक चैनल बैक चैनल कोई बात नहीं होती बात चीट जो होती है वो कल अजिकारी जैसे बात चीट करते रहते हैं अक्सर करते रहते हैं पंजाब गॉवर्मन्ट के उन्हीं ने बात चीट करने का प्रयास किया लेकिन उनकी बात चीट म नहीं था हम नमाना यही था कि कनून बनाने के लिए हमारे प्रधण मंतरी जी बियान देदें लिए तो उसके ओपर हम विचार कर सकте तो किसान नेताओं ने क्या कुछ कहा वो क्या कुछ दलीले रख रहा हैं वो हमने आपको सनवाय तस्वीरllesoooooo कि इसी तो रक्षावलों की तरफ से पुखता इंतजाम किये गए हैं ताकि अब की बार धरने की वैसी तस्वीरें सामने ना आपाएं और देखिए सरकार ने क्या दिया किसानों की क्या मांगे ये भी आपको बता देते हैं पांच फसलों पर MSP की गारंटी सरकार देने को तयार है यानी पांच साल के लिए इन पांच फसलों को MSP पर सरकार खरी देगी ये फसले हैं मक्का, मसूर, अरहर, औरद और कपास इसके साथ साथ देखिए, MSP रेट के उपर प्राइवेट एजनसी कंपनी कम से कम फसल ना खरीदें, ये किसानों की मांग है, वहीं सरकार का कहना है कि 5 साल का का कॉंट्राक्ट होगा, नापेड NCCF से खरीद का परस्ताव दिया गया था देखें, दोनों तरफ से क्या कुछ प्रस्ताव दिये गए, दोनों तरफ से क्या कुछ दलीले रखी जा रही है, वो हम आपको बता रहे हैं इस ग्राफिक्स के जरीए, सरकार ने क्या दिया, किसान क्या मांग रहे है, सरकार ने भरोसा दिया कि कर्ज माफी पर विचार किय जाएगा वहीं संपूर कर्ज माफी के साथ साथ जो MSP का फॉर्मूला है यानि C2 प्लस 50% इसका फॉर्मूला तै हो जो स्वामी नाथन कमिशन की रिपोर्ट ही उसके अंदर C2 प्लस 50% की बात कही गई थी और उसी पर अपनी जिद के उपर फिलहाल किसान प्रदर्शनकारी अड़े हुए हैं और उनका कहना है कि इससे कम कुछ भी मंजूर नहीं है सबकी अपनी सोच है सबकी अपनी विशय है और उस विशय को रखने के लिए स्वतंत्र है और उस विशे को रखते समय चर्चा के दोरान किसी की नाराजगी होना भी स्वभाविक है पर इसे हम हल के रास्ते पर ले जाने के लिए लगातार ये कोशिश करना चाहिए कि हमारा संबाद बना रहे हमारी बाचित का दौर जारी रहे और इसे हम लक्ष तक पहुचाने के लिए दोनों तरफ से या ऐसे सभी को सहजोगी बनाते हुए हम आगे बढ़े देखे ऐसा है मैं यही अफिल करता हूँ कि फिर हम लोग बैठेंगे फिर चर्चा करेंगे और एक बार में समाधान नहीं होता कई बार बैठना पड़ता है कई बार बैठ करके हम चर्चा करने के लिए तयार है सबके लिए हितकारी है यह सरकार की तरफ से अपील की गई है और साथ ही शान्ती बनाये रखने की अपील भी की गई है लेकिन किसानों का कहना है हमें शान्ती से दिल्ली जाने की इजाज़त दी जाए सवाल ये खड़ा होता है कि अगर वो शान्ती से जाना चाहते हैं उस शांती के मार्च के अंदर बुल्डोजर और पॉकलेंड मशीनों की क्या जरूरत है बाचीत एक मातर दास्ता है सरकार की तरफ से कहा जा रहा है वहीं किसान कह रहा है कि किसान और जवान हमारे ही हैं हम अपने ही देश के अंदर विरूत पवरेशन कर रहे हैं अपनी ही सरकार से कर रहे है तो देखिए ये पूरा मामला क्या है दलीलें क्या है ये हमने आपको बताया मेरे दो और सही होगी हमारे साथ जोड़ गए अमित भारदवाज शम्भू बॉर्डर से लगातार जुड़े हुए है साथ यादित प्रताप सिंगाजी पूर बॉर्डर से और साथ ये अनुष्का जो है कालिद दिकुंच से रिपोर्ट कर रही है उन दोनों के पास भी चलेंगे पहले भी जो हुआ दिल्ली में उससे जो है रिपोर्ट कार्ट खराब हो चुकी है यह क्यों नहीं समझते हैं लोग बार-बार कह रहे हैं कि क्यो लगाएगे बैरिकेटिंग पहले भी आप यहां से निकल के गए हैं लेकिन आपकी रिपोर्ट कार्ट खराब है आपने जो बहबीत करने की कोशिश की वहाँ पर डिली में लोगों को जो तस्वीर देश और दुनिया में दिखाइ बारत की चावी खराप करने की कोशिश की उससे जो है परिशाद है अमने तो सवाल को लेकर आपके जब किसान नेताओं से बात कियोगी उनके संगठनों से बात कियोगी उनकी आखिर क्या दलील है बुलाए हैं वो कह रहे हैं कि देखे गुशली बार भूग चुके है और यह मैं आपको बता दू कि बाकी जो किसार नेता है और उनके विवादित जो बयान थे और उसके बाद विवादित हरकते जो थी उससे देखते हैं लगता है कि कुछ लोग इन में घुज गए है जो की मौके का फाइदा उठाना चाहते हैं पिस्ता हुआ आम इंसान है जो इस समय दफ्तर के लिए जाने के लिए निकला है बच्चों की स्कूल की एक्जाम्स चल रही हैं आप जहां मौझूद हैं वहां किस तरीके की तस्वीरें पिल्कल प्रणे लगातार यहां हम देख रहे हैं दिली के अलगलग बॉडर्स के भी अगर हम बात करते हैं तो काफी जादा चाक शोबन सुरक्षय व्यवस्ता देखने को मिल रही हैं अपने कैमरा सयोगी से कहूंगी जरह आपको दिखाएं यहां की तस्वीरें आप देख सकते हैं यहां पर पैरे मिलिटरी फोर्स का पूरा का पूरा जब्था तैनात है दिली पुलीस का जो जुरक्षय बल है वो यहां पर तैनात है साथी साथ ट्राफिक पुलीस के जितन दिली चलो आंदुलल के तहट कूच करने की तैयारी कर रहे हैं जिस तरीके से यूपी के किसान उन्हें कहा है कि आज दिली कूच में वो भी समर्थन देने के लिए पहुंचेंगे उसको ध्यान बरकते वे दिली के अलग-अलग बॉर्डर सी कुछ ऐसी तस्वीरे सामने द नहीं कि बहुत सारे प्रदर्शन कारी अलग-अलग जत्तों के अंदर टुकडों के अंदर पहले ही अंदर दाखिल हो चुके हैं और उसके बाद जो है वो एक प्रदर्शन को नए लेवल के उपर या किसी दूसरे लेवल पर ले जाने की कोशिश हो सकती है बिल्कुर प्रदो जिस तरीके के इंटेल्स आ रहे हैं कहीं न कहीं एक बड़ी संख्या में बताया जा रहा है और लगबग हजार की संख्या में जो हैं वो किसान दिल्ली प्रवेस कर सकते हैं लेकिन इस समय आपको तस्वीरे दिखाएंगे जो गाजीपुर फ्लाइओव सब चीरों के बीट में सबसे आदा पिसने वाला जो सुबह आफिस जाता है एम्बुलेंस सबसे आदा सुबह से लगबग एक दरजन एम्बुलेंस हम देख चुके हैं जो इसी ट्रैफिक में फसी हुई थी और उसके बाद उनको प्रशादन भी आसे कैसे जली निकाला है मेरे बन में ये सवाल खड़ा होता है कि आखिर वहाँ जो सुरक्षा कर्मी तैनात हैं वो एम्बुलेंस को सेफ लेन क्यों नहीं दे रहे हैं वहाँ पर और ये एम्बुलेंस से जेदी फंसती हैं कोई बीमार विक्ती इसके अंदर है जिसकी जान पर बनी हुई है वो अस् साथ निकल सकती है और जो उत्रप्रदेश और उत्रागंड की ओर से जो इधर वाले हाइवे से ट्रैफिक आ रहा है उसमें 5-6 गाडिया एक साथ आ रही है और इसी ट्रैफिक के बीच में एम्बुलेंस को एक सेफ लेन देना कहीं ना कहीं सिक्रिटी फोर्स के लिए भी ब जरी गाड़ी भी इसी ट्रैफिक में फसी हुई है और ये तस्वीरे सुबह से देखनों को मिल नहीं है आज जब सीबीसी बोर्ड का पेपर है ऐसे समय में कई स्कूली वाहन भी फसे दिखाई दिये स्कूल जाते हुए बच्चे जिनको समय लग रहा था पुलिस प्रिशा जरी बाची दगार नाकाम होती है किसानों का मार्ची दि होता है तो डिली के अंदर आम जन जीवन अस्तवेस्त ना हो उसके लिए क्या कुछ इंतजाम किये गए हैं डिली पुलिस की तरफ से। देकिर कि लगातार डिली पुलिस से इसको लेकर लगातार समिख्चा करते हैं लगातार तमाम जो बड़े अधिकारी हैं सीनियर अधिकारी है जिनकी उपर law and order situation को समालने की जिमेदारी है वो लगातार इसको लेकर meeting करते हैं और इसलिए दिली पुलिस की एक टीम संभू बॉर्डर भी और वहां में सुरक्षा का जाइजा लिया कि किस तरीके से दिली को सुरक्षित रखा जाता क्योंकि दिली की सुरक्षा एक बड़ी चुन Warner की लिए क्यूकि जिस तरीके से पीचली बार किसान यहां पर आयए थे और शांती पुर्मक मार 16-26 को करना चाहता है जिसकी इजादत दी गई थी एक रूट टैकिया था उसके बाब जूत किसांट ट्रेक्टर लेकर पहुंचे और लाल किले तक पहुंचे और जो तस्वीरे सामने आई पूरे देश ने देखा पूरे संसार ने देखा और जो भारत की छवी खराबी उसे लेकर इस बाद दिल्ले पुलिस किसी तरह का कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है इसलिए जहां तक इंतजामों की बात है कि हर और यह डियेम के यहां पर है ग्यापन देंगे और जो हमारे MSP गारंटी कानून का जो सवाल है उस पर बातचीत करेंगे इस्टेट की जो समश्चा होगी वह भी अपने ग्यापन में लोग देंगे और एक भारत सरकार को क्योंकि दुन जगा की समश्चा है तो आप अपना वह लिखेंगे डियेम के माद्यम से वह हर स्टेट के मुख्य मंत्री को और भारत सरकार का ग्यापन राश्च्पति को जाएगा तो यह करीब ग्यारा बारा बज़े से सुरू होकर यह दो तीन बज़े तक यह प्रोग्राम चलेंगे क्या क्या मुख्य मंगे रहेंगे तो एक बड़ा इसु है मस्पी गारंटी कानौन विजली अमेंटमेंट बिल है स्वामी नाथन कमेटी की रिपोर्ट है और सबसे बड़ा सवाल है कि MSP पर गारंटी नहीं मिलती तो किसान को नुकसान होगा पूरे देश के किसान को नुकसान होगा उस पे कानौन बन जाए जो सरकार को खरीद करने ही सरकार खरीद करना प्रवर्शन कारियों के ऐलान के बाद दिल्ली के आसपास हर सुरक्षा पॉइंट के उपर हर सीमा पॉइंट के उपर सुरक्षा के इंतजाम सक्त किये गए हैं तीक्री बॉर्डर पर 13 लेयर की सुरक्षा मुकमल की गई है किसानों की मशीनों से भी निपटने की तैयारी की गई है तो देखें किस तरीके से सुरक्षा प्रबंद के इंतजाम किये गए हैं किस तरीके से व्यवस्था मुस्ताइद की गई है और यही तस्वीर लगभग दिल्ली को अन्य इलाकों से जोडने वाले तमाम बॉर्डर पॉइंट्स की है टीक्री बॉर्डर की अगर बात करें तो यहां पर 13 लेयर की सुरक्षा तैयार की गई है ते 13 लेयर का घेरा बनाया गया है और दिल्ली में सुरक्षा का कड़ा पहरा है वहीं दूसी तरफ तस्वीरे ये भी सामने आ रही हैं कि अब की बार प्रबरेशन कारी मशीनों से लेस होकर दिल्ली की तरफ कूच करने की तैयारी कर रहे हैं और बाकाइदा वो आई शील्ड और साथ ही साथ गैस मास्क भी अपने साथ लेकर चल रहे हैं यानि अगर आंसू गैस के गोले छोड़े जाते हैं तो उनके खिलाब भी बचाओ का इंतजाम किया गया है तो एक तरफ दिल्ली में इर्दगेद सुरक्षा का सख्त पहरा किस तरीके से लगाया गया है उसकी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जेसी भी मशीनें पॉकलेंड मशीनें इस तरीके की मशीरों के साथ प्रवर्शन ये वाकई सवाल खड़ा होता है कि क्या ये मंशा प्रवर्शन की है या डिस्रप्शन की है और यही सवाल इसलिए खड़ा हो रहा है क्योंकि जिस तरीके की हंगामा खेज तस्वीरें देखने को मिली थी जिस तरीके से प्रवर्शन के नाम पर हंगामा कई जगा देखने को मिला उसको लेकर यह सवाल खड़े किये जा रहा है हाला कि सरकार के साथ बाचीत प्रफशन कारी गिसान नेताओं की नाकाम हो चुकी है सरकार की तरफ से ये भी कहा गया है कि बाचीत के दर्वाजे अभी भी खुले है और देखे किस तरीके के सूरते हाल है उसके लिए अब आपको सीधे ग्राउंड जीरो लिए चलते हैं मेरे दो सहीोगी मेरे साथ जोड़ गए हैं राजुराज टीक्री बॉर्डर पर रिपोर्ट कर रहे हैं अमिद भारदवाज का वी रुख करेंगे सबसे पहले में टीक्री बॉर्डर पर मौझूद राजुराज का रुख करना चाहूंगा किसानों का है दिल्ली कूच का अधार पर दिल्ली के तमाम बॉर्डर से लाके वहां पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है बात करूँ टीकरी बॉर्डर कर तो टीकरी बॉर्डर कर तेयर लेयर की सिक्योर्टी तयार कियेगी किसी भी तरीके से किसी भी सूर्थेहाल में दिल्ली पुलिस कैसे निपटना उसकी तयारी कर चुकिए सबसे पहले तस्वीरे दिखाना चाहूँगा यहां पर हम लोग हर रोज सुबह के वक्त पढ़ने हैं लाइब बात करते हैं तस्वीरे दिखाते हैं और यह तस्वीरे देखिये किस तरीसे से सुरक्षा के इंतजाम बढ़ाए गए हैं सिर्फ दिल्ली पुलिस ही नहीं आरे यह तो सुरक्षा इंतजामों की तस्वीरات दिखा ही रहें लेकिन फिर मेरा वही सवाल कि इसके बीच में इन इंतजामों के बीच में पिस्ता हुआ आम इंसान क्योंकि सबसे ज़्यादा परिशानी इस इस इलाके के स्थानी लोगों को हो रही है जो रोजगार के सिलसिले में जाना चाहते हैं जिनकी दुकाने बंध हैं तस्वीरें भी हम दर्शकों को दिखा देते हैं अलग अलग बॉर्डर पॉट्स के ऊपर और नग तो देखिए पोकलेंड मशीने अंदूलन में इनका क्या काम है ये सवाल आपके मन में भी होगा साथ ही ट्रैक्टर के साथ क्या दिल्ली में एंट्री की अजाज़त मिल सकती है साथ ही जिस तरीके से आंसू गैस की गोलों का इस्तमाल सरकार की तरफ से खास तर पर जो सुरक्षा एजिंसी हैं उनकी तरफ से किया गया था पुलिस की तरफ से किया गया था उसके बाद अब आसू गैस से बचने का इंतजाम भी प्रदर्शन कारियों ने कर लिया है साथ ही पतंगे हैं तो क्या ये ड्रोन का सामना करेंगी पतंगे क्यों खास तोर पर उड़ाई जा रही हैं साथ ही लोहे की शील्ड भी ये तैयार रख रहे हैं साथ ही जेसी भी मशीने ताकि बैरिकेडिंग को तोड़ा जाए क्या ये तैयारी है ये तमाम वो सवाल हैं जो इन तस्वीरों के साथ खड़े हो रहे हैं और इसलिए हम आपको ये तस्वीरें भी दिखा रहे हैं कि देखिए किस तरीके से ये प्रदर्शन जो है इसकी आशंका जताई जा रही है और देखिए आपको ये भी बता देते हैं कि दरसल इन तस्वीरों के साथ-साथ किसानों का प्लान क्या है एक तरफ ये तैयारी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं तो देखिए मास्क के साथ क्या प्लान है मاسک के साथ प्लान ये है कि अगर मасک लगाकर वो आते हैं तो इस्तमाल जो आंसुगेस का होगा उसे नाकाम किया जासकता है साथ ही इस तरीके से जो Shields हैं लोहे की बड़े बड़े Shields जो हैं उनका इस्तमाल किया जाता है ताकि अगर Rubber Bullets का भी इस्तमाल किया जाता है सरक्षा बलों की तरफ से उसे नाकाम किया जा सके साथ ही इस पर Face Mask है साथ ही इसकी एक बड़ी जो जरूरत कहा जा सकता है एक बड़ी जो चीज है वो ये हो सकती है कि इसमें पहचान मुश्किल हो जाएगी क्योंकि इन चेहरों के उपर मास्क लगा हुआ है साथ ही पंका जो है वो पिछली बार भी देखने को मिला था चार दिन पहले पांस दिन पहले भी जिस तरीके का प्रदर्शन चंभू बारडर पर हुआ था वहाँ पर बड़े-बड़े पंकों का इस्तमाल किया गया था साथ ही ट्रेक्टर लेकर ये रवाना हो रहे हैं और साथ ही सवाल खड़ा हो रहा है कि सिद्धू उसे वाला की तस्वीर के साथ में ये पतंगें आखिर क्यों अपने साथ ले जाई जा रही है हाला कि ये हो सकता है कि एक मेसेज देने के लिए पतंगें उड़ाई जाएं ताकि आसमान में वो पतंगें नजर आएं लेकिन ये वो तमाम सवाल भी खड़े हो रहे हैं कि आखिर ये प्रवर्शन और प्रवर्शन के नाम पर जो करने की तैयारी हो रही उसके पीछे मंशा क्या है प्रवर्शन से पहले किसान नेताओं का कहना है वो भी आपको सनवा देते हैं अधर पर चल रहा था जब भूकरताल चलती थी क्रफशन के खिलाब तो सभी राजनाथ जी वहां गए होते थे हमारे धरने में राजनाथ जिक दी और जुनिन के बोल के आते रहें तब ठीक था अब हम कर रहे हम गलत हैं बैक चैनल कोई बात नहीं होती बातचीत जो होती है वो कल अजिकारी जैसे बातचीत करते रहते हैं अक्सर करते रहते हैं पंजाब गोवर्मन्ट के उन्हीं ने बातचीत करने का प्रयास किया लेकिन उनकी बातचीत में से कुछे निकल कर नहीं आ रहा था उनके पास कुछ नहीं था हमने हमारा यहीं था कि कनून बनाने के लिए हमारे प्रज़नमंत्री जी बियान दे दे दें तो उसके उपर हम विचार कर सकते हैं तो किसान नेताओन क्या कुछ कहा वो क्या कुछ दलीले रख रहे हैं वो हमने आपको सनवाया तस्वीरे भी आपको दिखा देते हैं क्योंकि इसी तरीके की तस्वीरें अलग-अलग बॉर्डर पॉइंट से देखने को मिल रहे हैं यनि पांच साल के लिए इन पांच मसलों को MSP पर सरकार खरी देगी ये फसले हैं मका, मसूर, अरहर, उड़द और कपास इसके साथ साथ देखिए MSP रेट के उपर प्राइवेट एजनसी कमपनी कम से कम फसल ना खरीदें ये किसानों की मांग है, वहीं सरकार का कहना है कि 5 साल का कॉंट्राक्ट होगा, नाफेड NCCF से खरीद का परस्ताव दिया गया था देखिए, दोनों तरफ से क्या कुछ प्रस्ताव दिये गए, क्या कुछ दलीले रखी जा रही, वह हम आपको बता रहे हैं, इस घ्राफिक्स के जरीए सरकार ने क्या दिया, किसान क्या मांग रहा है, सरकार ने भरोसा दिया कि कर्ज माफी पर विचार किया जाएगा वहीं संपूर्ड कर्ज माफी के साथ सा जो MSP का फॉर्मूला है यानि C2 प्लस 50% इसका फॉर्मूला तै हो जो स्वामी नाथन कमिशन की रिपोर्ट ही उसके अंदर C2 प्लस 50% की बात कही गई थी और उसी पर अपनी जिद के उपर फिलहाल किसान प्रदर्शनकारी अड़े ह हुए हैं और उनका केना है कि इससे कम कुछ भी मजूर नहीं है सब की अपनी सोच है सब की अपनी विशय है और उस विशय को रखने के लिए स्वतंत्र है और उस विशय को रखते समय चर्चा के दोरान किसी की नाराजगी होना भी स्वभाविक है पर इसे हम हल के रास्ते पर ले जाने के लिए लगातार ये कोशिस करना चाहिए कि हमारा संबाद बना रहे हमारी बाचित का दौर जारी रहे और इसे हम लक्ष तक पहुचाने के लिए दोनों तरफ से या ऐसे सभी को सहजोगी बनाते हुए हम आगे बढ़े देखे ऐसा है मैं यही अपिल करता हूँ कि फिर हम लोग बैठेंगे फिर चर्चा करेंगे और एक बार में समाधान नहीं होता कई बार बैठना पड़ता है कई बार बैठ करके हम चर्चा करने के लिए तयार है तो देखे करशी मंतरी अरजुन मुंडा को आपने सुना जो कहे रहे थे कि सरकार समाधान चाहती है भी लेकिन किसानों का कहना है हमें शानती से दिल ली जाने की इजास्त दी जाए सवाल ये खड़ा होता है कि अगर वो शानती से जाना चाहते है तो बूस शांती के मार्च के अंदर बुल्डोजर और पॉकलेच मशीनों की क्या जरूरत है बाचीत एक मातर दासता है सरकार की तरफ से कहा जा रहा है वहीं किसान कहा है किसान और जवान हमारे ही हैं हम अपने ही देश के अंदर विरूद पलरेशन कर रहे हैं अपनी ही सरकार से कर रहा है तो देखिए ये पूरा मामला क्या है दलीले क्या है ये हमने आपको बताया मेरे दो और सयूगी हमारे साथ जुड़ गए अमित भारतवाज शंबू बॉर्डर से लगातार जुड़े हुए है साथ या दित प्रताप से गाजीपुर बॉर्डर से और साथ ये अनुष्का जो है काली दिकुंच से रिपोर्ट कर रही है उन दोनों के पास भी चलेंगे सबसे पहले मैं आमित आपका रुक करना चाहूंगा शंबू बॉर्डर पर अगर बात की जाए सवाल ये खड़ा हो रहा है इन तस्वीनों के साथ जो आप लगातार भेज रहे हैं कि शांतिपूर्ण मार्च की बात कही जा रही है लेकिन ये पौकलेंड मशीन है, ये जेसी भी मशीन है, इस तरीके की भारी तैयारी, इस तरीके के इंतिजामों के साथ तो किसी प्रदर्शन को दिली की तरफ आते इस से पहले तो कभी नहीं देखा गया बिल्कु कभी नहीं देखा गया इससे पहले भी जो हुआ दिल्ली में उससे जो है रिपोर्ट कार्ट खराब हो चुकी है ये क्यों नहीं समझते हैं लोग बार बार कह रहे हैं कि क्यों लगाएगे बेरिकेटिंग बेरिकेटिंग पहले भी आप यहां से निकल के गए हैं ले कि आखर क्या दलिल है दिल्ली में पहली बार कोई प्रदर्शन नहीं और आपने बहुत सारे प्रदर्शन दिल्ली में Lauty indulgar आता है तो इंगा घलत इस्तमाल भी किया जा सकता है दिल्ली की रिहाईश के अंदर इसका गलत इस्तमाल हो सकता है तो इसको लेकर किसान नेताओं का क्या कहना है कि इसका मिस्यूज ना हो देखे मैं आपको बता दू कि अभी SKM ने जो कॉल दिया है उन्होंने और भी कई संगठन बुलाए हैं वो कह रहे हैं कि कि गचली बार भूक चुके है और यह मैं आपको बता दू कि बाकी जो किसान नेता है वो यह कहरे है कि हम संगठनों को बयान थे और उसके बाद विवादित हरकते जो थी उससे देखते हैं लगता है कि कुछ लोग इन में घुज गए हैं जो कि मौके का फाइदा उठाना चाहते हैं अगर इसे लोग बोसे हैं तो इस पर उन्हें नियंतरित करने की जो जिम्मेदारी है वो इन तमाम संगठनों क की है इनका प्रदर्शन ने शांतिपूर्ण बना रहे मैं लोटनगा आपके पास में लेकिन अनुष्का का भी रुक कर लेते हैं अनुष्का आप कालेद्टू कुछ पर मौजूद है बात हमेशा ऐसे होती है कि इस प्रदर्शन के अंदर पिस्ता हुआ आम इंसान है जो इस समय दफ्तर के लिए जाने के लिए निकला है बच्चों की स्कूल की एक्जाम्स चल रहे हैं आप जहां मौजूद हैं वहां किस तरीके की तस्वीरें पिल्कल प्रणे लगातार यहां हम देख रहे हैं दिली के अलग-अलग बॉर्डर्स के भी अगर हम बात करते हैं तो काफी जादा चाक शोबन सुरक्षय व्यवस्ता देखने को मिल रही हैं अपने कैमरा सयोगी से कहूंगी ज़रा आपको दिखाएं यहां की तस्वीरें दाखिल होने की अनुमती नहीं दी जाएगी सभी लोग आप देख सकते हैं आप इस तरीके से तैयार खड़े हैं जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि लगातार किसान दिली चलो आंदुलल के तहट कूच करने की तैयारी कर रहे हैं जिस तरीके से यूपी के किसान हुने कहा ह कि आज दिल्ली कूछ में वो भी समर्थन देने के लिए पोज़ेंगे उसको ध्यान में रखते वे दिल्ली के अलग-अलग बॉर्डर सी कुछ ऐसी तस्वीरे सामने देखने को मिल रही है बिल्कुल एंटी रायट गयर के अंदर तैनात वहां सुरश्य कर्मी साफ नजर आ रहे हैं आप जो तस्वीरे दिखा रहे हैं अनुश्का बने रहे हैं मारे साथ में लेकिन आदित प्रताप का भी रोग कर लेते हैं क्योंकि सवाल और चिंताएं जो हैं वो गाजीपूर पर या किसी दूसरे लेवल पर ले जाने की कोशिश हो सकती है बिल्कुल प्रणोच जिस तरीके के इंटेल्स आ रहे हैं कहीं न कहीं एक बड़ी संख्या में बताया जा रहा है और लगबग हजार की संख्या में जो हैं वो किसान दिल्ली प्रवेस कर सकते हैं लेकिन इस सम आम आदमी की परिशानी की जिसका आप जिकर कर रहे थे कि इन सब चीनों के बीट में सबसे आदा पिसने वाला जो सुबह ऑफिस जाता है एम्बुलेंस सबसे आदा सुबह से लगबग एक दरजन एम्बुलेंस हम देख चुके हैं जो इसी ट्रैफिक में फसी हुई थी औ आलितिया आप जब जब ये तसीरे दिखाते हैं लेरे बन में ये सवाल ख़ड़ा होता है कि आखिर वहाँ जो सुरक्षा कर्मी तैनात हैं वो एम्बुलेंस को सेफ लेन क्यों नहीं दे रहे हैं वहाँ पर और ये एम्बुलेंस से दिफंसती हैं कोई बीमार विक्ती इसक लॉक किया गया है केवल दो गाडिया एक साथ निकल सकती हैं और जो उत्रप्रदेस और उत्रागंड की ओर से जो इधर वाले हाईवे से एनेचेट पे ट्रेफिक आ रहा है उसमें 5-6 गाडिया एक साथ आ रही है और इसी ट्रेफिक के बीच में एम्बुलेंस को एक सेफ प्लेन देना कहीं न कहीं सिक्रिटी फोर्सेस के लिए बहुत मुश्किल हो रहा है कुछ एम्बुलेंस को अभी फिलाल सामने ही तस्वीरे थी जब दो एम्बुलेंस को रॉंग साइट से फ्लाइवर के उपर निकाला गया क्योंकि उसमें कहीं न कहीं प्रेशेंट जो थे वो क्रिटिकल अवस्था में थे फिलाल आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश पुलिस की जवानों की भरी गाड़ी भी इसी ट्रैफिक में फसी हुई है और ये तस्वीरे सुबह से देखनों को मिल नहीं है आज जब सी बीएसी बोर्ड का पेपर है ऐसे समय में कई स्कूल वहन भी फसे दिखाई दिये स्कूल जाते हुए बच्चे जिनको समय लग रहा था पुलिस प्रिशाशन यहां खड़ाता लगातार लोगों को मूव करने के लिए लिकिन मैं टीकरी बॉर्डर पर मौजूद राजुराज का भी रुक कर लेता हूं राजु अगर बात की ज अर्जुन मुंडा ने प्रदर्शन कारियों से बाचीत का एक बार फिर नियोता दिया है पांचवे दौर की बाचीत के लिए आमंत्रित किया है थोड़ी देर पहले अर्जुन मुंडा ने सोशल मीडिया पोस्ट पर लिखा है कि सरकार चौथे दौर के बाद पांचवे द शम्बो बॉडर पर उन्हें रोकने के लिए आंसू गयास के गोलों का इस्तमाल किया गया है वहीं दूसरी तरफ के इंद्रिकरशी मंतरी अर्जुन मुंडा ने सोशल मीडिया पोस्ट के जरीए एक बार फिर किसान प्रवर्शन कारियों को आमतरित किया है कि वो बाचीत के लिए आए और इस खबर पर जानकारी के लिए सीधे रुक करते हैं मेरे सयूगी रवी तरिपाठी हमारे साथ जोड़ गए है उन सब पर बाचीत करने के लिए तयार है लगता तो ऐसा ही है सरकार अपनी तरफ से जिस तरह से उनका स्टेटमेंट आया उनोंने बयान भी दिया है मिडिया को अभी कृश्वी मंतराले में पहुँचे है किरिशी मंत्रे और से पहले उन्होंने बयान दिया है कि हम चाहते हैं कि पांचवे दौर की बातचीत हो और हम सारे मुद्दों पर बातचीत करना चाहते हैं चाहे तो MSP का मुद्दा हो, चाहे FIR का मुद्दा हो, तमाम सारे मुद्दों जिन पर किसान चर्चा करना चाहते हैं, सारे मुद्दों पर बातचित करना चाहते हैं, जो मामला अटक रहा है, MSP को लेकर ही अटक रहा है, क्योंकि इससे पहले भी बातचित हुई है, इससे पह करने के प्लान में नहीं आपने आपको नहीं कर रही बहुत ज़्यादा खुल नहीं रही है उधर से किसान कहते हैं उसके बाद समय होगा उसके बाद बैठ के बाद चीत होगी उसके बाद निकलेगा क्योंकि इसके पहले भी हमने देखा है किसान की जो यह 12-13 सुत्री मांगे हैं वो टेबल पर सरकार के साथ पहले से मौजूद हैं सरकार के वारताकार भी अच्छी तरीके से जानते हैं बाद चीत जब पुलिट से सफसी हुई हैं उसके लिए जिम्मेदार उसके लिए वेवस्था काउन करेगा लगारे किस हद तक माननी पड़ेंगी नियुक्त ने अगिए उसके खिलाफ मकदमा होने की बात तमाम सारी बात इसमें उसको सौट आउट करना पड़ा है खाली एक दिन में इस समस्या के समधान नहीं निकल लगा है जायद तोर पर यह समस्या बहुत पुरानी है बहुत लंबी है और इसके उपर जो फिलहाल जाम लगा है वो जाम न केवल बाचीत की मेज पर लगा हुआ है बलकि दिल्ली की सड पंजाब सरकार के बीच भी बाचीत चल रही है और हाई कोट का रुख भी किया गया है लेकिन आपको ये बता दें कि किस तरीके की तस्वीरें सामने आ रही है अलग-अलग बॉर्डर पॉइंट से गाजीपूर बॉर्डर के उपर तीन घंटे से जाम है साथ ही डी एंडी फ्लाइवे पर डिली की तरफ आने वाले डिली से जाने वाले जो लोग हैं वो परेशान है क्योंकि बॉर्डर पर जाम लगा हुआ है रजौकरी बॉर्डर की बात की जाए तो वहां भी वाहनों की लंबी कतार नजर आ रही है साथ ही गुरुगराम के अंदर भी जाम की त करने की जिम्मेदरी पूलिस की है हाइब कोट की नहीं है तो देखिए इस पूरे मामले को लेकर हाइब का धर्वाजा क्का आया था पंजाब और हर्याना सरकार की तरफ से लेकिन इस मामले में हाई कोट की तरफ से साफ कर दिया गया है कि कानून विवस्ता सुनिश्चित करना पुलिस की जम्मदारी है राज्य प्रशासिन की जम्मदारी है इसे मैं कहा जा सकता है कि एक तरह से गेंद को राज्य सरक आपको बता दें कि पुलिस की तरफ से आंसू गैस का इस्तमाल किया गया है प्रदर्शनकारियों के साथ में हल्की जड़ब भी हुई है आंसू गैस के 16 गोले चोड़े गए हैं शम्भू बार्डर के उपर लगातार बढ़ती हुई भीड और साथ ही इस भीड के साथ पॉकल इन प्रदर्शनकारियों को तितर बितर करने के लिए पुलिस की तरफ से हलका बलप्रयोग किया गया है यानि आसू गैस के गोलों का भी इस्तमाल किया गया है ताकि भीड को तितर बितर किया जा सके लेकिन शम्भू बार्डर से कई किलोमेटर दूर रजोक्री बार्डर क के लिए निकले लोग घंटों से सलकों पर फंसे हुए हैं रजोक्री बॉर्डर की ये तस्वीर आप देखिए किस तरीके की परेशानी से दिल्ली के लोग रूबरू हो रहे हैं साथ ही बात करें अगर गाजीपूर बॉर्डर की तो गाजीपूर बॉर्डर के उपर भी देखने को मिल रहा है और इसी जाम के बीच फंसी हुई एंबॉलेंस की गाड़ियां भी देखने को मिल रही है और गाजीपूर बॉर्डर के बाद अब आपको तस्वीरे देखाते हैं गुरुगराम की भी क्योंकि गुरुगराम और दिल्ली के पीच जो बॉर्डर मौज परिशान हैं लेकिन एक तरफ किसानों का ऐलान है दूसी तरफ पुलिस का इंतजाम है और इसके बीच लोग फंसे हुए हैं और लोग नकेवल गुरुगराम गाजीपूर बॉर्डर रजोक्री बॉर्डर पर फंसे हुए हैं बलकि डी एंडी जो फ्लाइवे है जो की होगी यह हर दिल्ली वाला परेशान है दिल्ली एंसियार के अंदर रेखने वाले जो लोग हैं वो इस चीज से हलकान है परेशान है और ऐसे में एक बड़ी परेशानी जो हो रही है वो मरीजों को हो रही है क्योंकि दिल्ली एंसियार के इलाके के अंदर दिल्ली के अस्प प्राइर्टी पर निकाला जाए प्राथमिक्ता के आदार पर उन्हीं जगध दी जाए यह तस्वीर हैं दिल्ली की सड़कों से और इसी तरीके की तस्वीर हैं अलग-अलग इलाकों से सामने आ रही हैं बैरिकेटिंग लगी हुई है यह जो मल्टी लेन सड़क थी उसे गाजिपूर में अम्बुलेंस जाम में फंसी हुई है और यह जो जाम में फंसी हुई है यह सबसे जादा परेशान इसलिए करती है क्योंकि हाइवे पर गाडियों का लंबा जाम लगा हुआ है और अगर इसमें फंसती है तो मरीज परेशान होते हैं और यह मरीज ऐसे कई मरीज हैं जो की अलग-अलग इलाकों से दिल्ली में इलाज के लिए आते हैं कई बार क्रिटिकल मरीज भी जो है वो ऐसी सिती के अंदर लाए जाते हैं और गाजीपुर जाम की यह तस्वीर आपको दिखा रहे हैं गाजीपुर वो बॉर्डर है जो एनेच 24 के जरिये उत्तर प्रदेश के इलाकों उत्राँचल के इलाकों को जोड़ता है उत्राखंड के इलाकों को जोड़ता है दिल्ली से और यह एम्बुलेंस की फंसी हुई तस्वीर हैं ऐसे में सवाल मन में खड़ा होता है कि अगर एम्बुलेंस इस तरीके से फंसी हुई किसी मरीज की तबिय मिटर लंबे फंसे जाम के अंदर अटकी हुई एम्बॉलिंस को लेकर भी है और अपेक्षा और अमीद है कि सुरक्षा बल जो वहाँ पर तैनात हैं उनको कोशिश करनी चाहिए ट्राफिक पुलिस को भी कोशिश करनी चाहिए कि एम्बॉलिंस को प्रायरिटी पर निकाला ज पॉइंट से वहां पर देखने को मिल रहा है क्योंकि सुरक्षा के बारी इंतजाम किये गए हैं किसान इस जित के ओपर अड़े हुए हैं कि वो हर हाल में दिल्ली की तरफ कूच करेंगे जैसी भी मशीने पोकलें मशीनों के साथ वो परवर्शन के लिए आना चाहते हैं पु पर देखने को मिल रही है और गाडियां सडक पर रेंगती हुई नजर आ रही हैं दिल्ली का दम थूला नजर आ रहा है सडकों पर लगे इस जाम के कारण और इस जाम से जूजने के लिए पीते कई दिनों से दिल्ली के लोग मजबूर हैं और ना केवल इसमें आम लोग फ हां से हुए हैं और ये जाम की तस्वीरें दिल्ली के अलग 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 अलाकों से सामने आ रही हैं दिल्ली के तीन अलाकों की तस्वीरें आब आपको दिखाते हैं किस तरीके से जाम लगा हुआ है आपको दिखाते हैं गाजीपूर बॉर्डर की तस्वीर जहां प्रदर हुए किसान हैं वो लगातार इस बात की मांग कर रहे हैं कि उन्हें हर हाल में आज 11 बजे के वक्त दिल्ली की तरफ कूच करना है और सरकार या तो उनकी बात माने या उन्हें दिल्ली जाने का रास्ता दे लेकिन इसके बीच तस्वीरे हैं वो जाम की जहां दिल्ली में नज तो उसी तरफ दूसी तरफ शंभू बॉर्डर पर कुछ इस तरीके की तस्वीर हैं जथे पर जथे चले आ रहे हैं और इन तमाम लोगों का कहना है कि शंभू बॉर्डर से दिल्ली कूच की कोशिश जरूर की जा रही है प्रवर्शन कारियों पर 16 आंसो गैस के गोले दागे गाएं तो देखिए 11 बजे का वक्त वो किसान संगर्डन और प्रवर्शन कारियों की तरफ से दिया गया था जब वो ऐलान कर चुके हैं कि दिल्ली बॉर्डर के लिए वो अपना कूच करेंगे प्रवर्शन कारियों के पास जेसी भी मशीने भी हैं और प्रवर्शन कारी दिल्ली कूच की अपनी इसमांग के ओपर अड़े हुए हैं शंबू बॉर्डर से दिल्ली कूच की कोशिश की गई है प्रवर्शन कारियों को तितर बितर करने के लिए आंसू गैस के गोलों का भी इस्तमाल किया गया है पोकलैन मशीन जेसी भी मशीन के साथ ये प्रवर् प्रवर्शन कारी जिद के ओपर अड़े हुए हैं कि इन्हें हर हाल में दिल्ली में दाखिल होना है और देखिए दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं एक तरफ प्रवर्शन की जिद के ओपर अड़े हुए ये किसान संगठान और प्रवर्शन कारी नजर आ रहे हैं जि मेरे तीन सहयोगी मेरे साथ जोड़ रहे हैं, आपको सीधे आप Ground Zero लिये चलते हैं, सिंगु बॉर्डर, साथ ही गाजीपूर बॉर्डर और शंभु बॉर्डर, सबसे पहले में शंभु बॉर्डर पर आपको लेके चलता हूँ, मेरे सहयोगी अमिद भारदवाज लगातार पहां से रिपोर्ट कर रहे हैं, हमें जरा बताईएगा कि प्रवेशन कारी जो ग्यारा बजे की अपनी मांग थी, क्या उसके उपर अड़े हुएं, अभी बहां किस तरीके का सूर्टेहाल है, क्या भीड को तितर बितर करने के लिए कोई बलप्रयोग भी हुआ है, जी बि कंपनिया पैरा मिल्ची फोर्चिस की, पचास पुलिस की, लेकिन कल की बैठक के बाद मध्यराती की बैठक की और बढ़ गई हैं फोर्चिस, तो अभी लगातार वो अपनी मांग पैड़े हैं, कि हम दिल्ली जाएंगे किसान और उनके साथ जो आदर मुलकारी हैं, अनोलन बिल्कुल आमें तो आपके जिलिए जो तस्वीरें दर्शकों तक पहुंच रही हैं, उसके अंदर का ये अनाउंसमेंट भी किये जा रहे हैं, वहाँ पर किस तरीके के अनाउंसमेंट किये जा रहे हैं, कि प्रदर्शन कारियों से कहा जा रहा है, कि वो मशीने लेकर आग जो है लोग आगे बढ़ने लगे तो फिर एनाउस्मेंट हुआ कि 50 मीटर रह गया है आप आगे मत बढ़िये लेकिन जब वो आगे बढ़ने लगे तो फिर टीर गैस छोड़ा गया बिल्कुल बार बार चितावी दी जा रहे हैं इन प्रदर्शन कारियों को कि ये किसी तरीके का उग्र प्रदर्शन न करें ना कानून को अपने हाथ में लें मैं आपके पास लोटूगा आमेत लेकिन इस समय आधित प्रताफ सिंका भी रुक कर लेते हैं क्योंकि गाजीपूर बॉर्डर के उपर भी एक बड़ी चिंता ये है आधित्ते कि जिस तरीके से वहाँ वाहनों की लंबी कतार लग चुकी है साड़कों पर जाम लगा हुआ किन्ती कर चुका हूँ 20 से अधिक एम्बुलेंस इस ट्रैफिक जैम में फसी है जो कहीं न कहीं और कहीं न कहीं आपने एक सवाल जो पूछा था यहाँ पे कोई भी ऐसा रास्ता कोई सेफ वे नहीं बनाया गया है जिससे एम्बुलेंसों को निकाला जा सके अभी भी इसी जैम में सामने देख सकते हैं कैमरा सयोगी से कहूंगा कि एक बार तस्वीरे दिखाएं एक और एम्बुलेंस जो है वो इस जैम में फसी हुई है लंबी कतार है यहां से जहां तक आखों की निगाये जा रही है बिल्कुम मैं लाटूंगा आधित प्रताप सिंग आपके पास में लेकिन ये सवाल भी खड़ा होता है कि अगर सुरक्षा के इंतजा मकमल करना पुलिस का जिम्मा है तो वहीं एम्बुलेंस को सेफ लेन देना भी पुलिस और ट्राफिक पुलिस का जिम्मा है कहीं ने कही उसको लेकर चिंताएं हैं लेकिन ये तस्वीरें हैं देखिए आप किस तरीके से शंबु बॉर्डर के उपर भारी बीड बढ़ती हुई नजर आ रही है मैं सिंगु बॉर्डर पर मौझूद मेरे सहीव कि शिवांक विशा का भी रोक कर लेता हूं शिवांक तस्वीरें और चिंताएं दोनों तरफ बढ़ रही हैं और दूसरी तरफ इंतजाम भी पुलिस की तरफ से पुक्ता किये गए हैं सिंगु बॉर्डर पर क्या कुछ तस्वीर जी बिल्कुल पेडर से देखें ये तस्वीरें साफ सामने आप देखें पहली लेर में आपको सुरक्षा दिखाई देगी दूसरी लेर में आपको परिशान लोग दिखाई देंगे जो दो किलो मीटर दूर पैदल चलके रोज अपने घर से दफतर दफतर से घर जाते हैं प्रियॉर्टी पर सुरक्षा के इंतिजामों को रखा गया है तो उसकी वड़ा से चाहे पैरा मिलेटरी हो चाहे पुलिस फोर्स हो शिवांग जो लोग पैदल भी आवा जाही कर रहे हैं क्या इनसे भी किसी तरीके की पहचान या पूछताच की जा रही है कि आईडी कार्ड के चेक किये जा रहे हैं जी ने जी ने बिल्कुल ने यहां पर basically क्योंकि ये सबी लोग यहां पर कामगार मज़़ूर हैं तो किसी भी तरहां की पूछताथ नहीं की जा रही है किसी भी तरहां से उनको रोका नहीं जा रहा है लेकिन ठीक है तो देखिए सरकार की तरब से भरोसा दिया गया था लेकिन किसान संगटन चाहते हैं कि संपूर्ण कर्ज माफी हो और दिल्ली किसान प्रगर्शन के कारण परिशान नजर आ रही है गाजीपुर में एम्बुलेंस जाम में फंसी हुई है और Zee News लगातार ये सवाल पूछ रहा है कि पुलिस अगर सुरक्षा के इंतजाम मुकमल कर रही है तो साथी साथ एक सेफ लेन दी जाने चाहिए ताकि एम्बुलेंस के अंदर इलाज के लिए जा रहे हैं मरीजों को किसी तरीके की परिशानी हो इस समय उसका अबाव देखने को मिल रहा है एम्बुलेंस भी जाम में फंसी हुई है और कहीं ने कहीं एक बड़ी खास्तार पर इन मरीजों को अस्पताल पहुंचाने को लेकर जो उनके परिजन है वो इस समय सबसे ज़्यदा परिशान होंगे तीन घंटे से गाजी पूर बॉर्डर के उपर एक लंबा जाम लगा हुआ है आधित प्रताप सिंग लगातार वहां से रिपोर्ट कर रहे हैं उसको टूलेन कर दिया गया है और जो सारी गाडियां है वो एक संक्रे रास्ते से निकलने को मजबूर इस समय नजर आ रही हैं पुलिस की तरफ से जो सिरक्षा निगरानी है वो बरकरार रखी जा रही है लेकिन बड़ा सवाल ये है कि ऐसे में अगर जरूरी वाहन फंसते हैं तो उनके लिए जम्मेदार कौन होगा और गाजीपूर बॉर्डर के बाद अब आपको रजोक्री बॉर्डर की भी तस्वीर दिखा देते हैं देखिए रजोक्री बॉर्डर पर भी भारी जाम की तस्वीर नजर आ रही है जहां तक आपकी नजर इस स्क्रीन पर जाए हैं वो इस सड़क पर फंसने को मजबूर नजर आ रहे हैं और इसी तरीके की तस्वीर नजर आ रही है और इसलिए आपका चैनल जी नियूज लगातार ये सवाल भी खड़ा कर रहा है कि सुरक्षा के इंतजाम किसानों की जिद के बीच आखिर क्यों पिस्ता हुआ आम इं नगर के इलाके से जोड़ता है ग्रेटर नौड़ा की तरफ जाता है और उस जगा भी इसी तरीके की तस्वीरें देखने को मिल रही है बंपर तू बंपर जाम कई जगा पर देखने को मिल रहा है और बीते कई घंटों से यही सूर्टेहाल देखने को मिल रहा है सुबह का ये वक्त है, कामकाजी लोग अपने दफ्तर जाने के लिए रवाना होते हैं और देखिए, अब आपको ये 6 तस्वीरें दिखाते हैं एक तरफ हमने आपको जान की तस्वीर दिखाई हमने आपको दिखाई किस तरीके के सुरक्षा इंतजान किये जा रहे हैं लेकिन इन प्रवर्शन कारियों की तरफ से क्या कुछ इंतजाम और तैयारियां की गई है उसकी बानगी इन 6 तस्वीरों में देख लिए तो देखिए, पोकलेंड मशीने हैं सवाल खड़ा होता है कि आंदोलन में इन पोकलेंड मशीनों की क्या जरूरत है साथ ही इस बार ट्रेक्टर के साथ कूछ करने पर ये किसान प्रवर्शन कारी अड़े हुए है ऐसे में सवाल है कि क्या दिल्ली में पुलिस किसी भी सूरत में ट्रेक्टर के साथ इस तरीके के प्रवेश और इस तरीके के जथे को इजाज़त दे सकती है अब की बार इन प्रदर्शन कारियों के पास स्पेशल मास्क भी देखने को मिल रहे हैं जो आसू गैस के गोलों से बचाव के साथ-साथ पैचान को छुपाने में भी कारकर हो सकते हैं क्योंकि फेशल रिकर्गनेशन मुम्किन नहीं होता है साथ ही जेसी भी मशीने हैं तो क्या बैरिकेट तोड़ने की तैयारी के साथ प्रदर्शन कारी अदाखिल होना चाहते हैं साथ ही लोहे के शील्ड भी इस्तमाल किये जा रहे हैं और पतंगे भी उड़ाई जा रही हैं पतंगों का भी इस्तमाल किया जा रहा है ये तमाम सवाल है जो इन तस्वीरों के साथ खड़े हो रहे हैं साथ ही प्रदर्शनकारी इस बात की जिस पर अड़े हुए हैं लगातार मेरे सहियोगी अमित भारदवा शंभू बॉर्डर पर रिपोर्ट कर रहे हैं जो बता रहे हैं कि किस तरीके से प्रदर्शनकारीयों को बार-बार चेताम नहीं दी जा रही है लेकिन फिर वही तस्वीर दिल्डी के सड़कों पर लगे जाम की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं तो देखे रजोकरी बॉर्डर के उपर लगे हुए भारी जाम की तस्वीर और साथ ही गाजीपूर बॉर्डर पर जाम के बीच फंसे हुए एम्बुलेंस की तस्वीर आपके मन में भी ये सवाल होगा कि इस जाम के बीच पंसे हुए आम आदमी की तकलीफ को कम करने के लिए क्या कोई कभी कोई इंतजाम करेगा और देखिए दिल्ली कूच पर अड़े हैं किसान लेकिन दिल्ली देश की राजधानी है इसलिए बहुत महत्पूर हो जाती है तो दुनिया में सुर्खियां बटोलने की कोशिश क्या हो रही है ये सवाल भी खड़ा होता है क्या उन्हें दोहराने की कोशिश हो रही है ये सवाल भी खड़ा हो रहा है इस कूच के मार्च के एलान के साथ केंद्री क्रशी मंत्रे अर्जुन मंडा ने प्रबरेशन कारियों से बाचीत का एक बार फिर नियोता दिया है पांचवे दौर की बाचीत के लिए आमंत्रित किया है थोड़ी देर पहले अर्जुन मंडा ने सोशल मीडिया पोस्ट पर लिखा है कि सरकार चौथे दौर के बाद पांचवे दौर में सभी मुद्दों जैसे की MSP की मांग क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन पराली का विशह FIR पर बाचीत करने के लिए तयार है मैं दोबारा किसान नेताओं को चर्चा के लिए आमंत्रित करता हूँ हमें शांती बनाए रखना जरूरी है तो एक बार फिर जहां एक तरफ प्रवर्शन कारी दिल्ली कूच की मांग पर आ रहे हैं शंबो वाडर पर उन्हें रोकने के लिए आंसु गैस के गोलों का इस्तमाल किया गया है वहीं दूसरी तरफ के इंद्रिक रशी मंत्री अरजुन मुंडा ने सोशल मीडिया पोस्ट के जरीए एक बार फिर किसान प्रवर्शन कारीयों को आमंत्रित किया है कि वो बाचीत के लिए आए और इस खबर पर जानकारी के लिए सीधे रुक करते है मेरे सहयूगी रवीत रिपाठी हमारे साथ जोड़ गए है रवी अगर बात के जाए किसानों के साथ जो बाचीत है जो पूरी कवायत चल रही है चार दौर नाकाम रहे हैं पांचवे दौर की बाचीत का नियोता सरकार की तरफ से फिर दिया गया है क्या सरकार अब उन MSP से का जो फसलों का दाएरा है जो क्योंकि 23 का फसलों के पर MSP ये मांग रहे है उन सब पर बाचीत करने के लिए तयार है लगता तो ऐसा ही है सरकार अपनी तरफ से जिस तरह से उनका स्टेटमेंट आया उन्होंन ड będę दिया है मीडिया को अभी कृसी मंतराले में पहुंचे है कृसी मंतरेнок उरसे पहले उन्होंने ब sexually मंतरेको और से पहले उन्होंने बयान दिया है खेल जोente मामला अटक रहा है से मैस्पी को लेगर यह अट्ग रहा क्योंगि इससे पहले भी बात चीत हुई है इससे पहले अंदोलन चला इससे पहले भी सरकारे समाम सारी बाते कहीं प्रदान मंत्री ने कहा कमिटी बनी लेकिन कमिटी के बाद आज की तारिख में के समझाओता इसलिए नहीं हो पा रहा है बातचित इसलिए नहीं बन पा रही है कि कहीं न कहीं सरकार मामले पर अपना मूड ओपन करने के प्लान में नहीं है अपने आपको बैट के बाद चीत होगी, उसके बाद निकलेगा, क्योंकि इसके पहले भी हमने देखा है किसानों की जो 12-13 सुत्री मांगे हैं, वो टेबल पर सरकार के साथ पहले से मौजूद हैं, सरकार के वारताकार भी अच्छी तरीके से जानते हैं, बाद चीत जब टूटी, किन मुद से सपसी हुई हैं, उसके लिए जिम्मेदार उसके लिए वेवस्था काउन करेगा? किस हद तक मानने पड़ेगी, किस हद तक मानने पड़ेगी, सरकार ने अपना एक एक तैय कर रखा होगा, फर्मूला हमने तैईस सपस्लों पर MSP देने की बात की है, तो 23 में मैं क्या फॉर्मूला होगा, कितनай MSP तक की बात करनी है, कानून बनेगा, कानून अगर कोई नह जाम लगा है वो जाम नकिवल बाचीत की मेज पर लगा हुआ है बलकि दिल्ली की सडकों और NCR के अंदर भी भारी जाम की तस्वीर नजर आ रही है यह हम आपको लगातार बता रहे हैं किस तरीके से इस आंदोलन किसानों के कूच और उसके ऐलान के बाद किसान आंदोलन को लेकर हरियाना सरकार पंजाब सरकार के बीच भी बाचीत चल रही है और हाई कोट का रुख भी किया गया है लेकिन आपको ये बता दें कि किस तरीके की तस्वीरें सामने आ रहे हैं अलग-अलग बॉर्डर पॉइंट से गाजीपूर बॉर्डर के उपर तीन घंटे से जाम है साथ ही डी एंडी फ्लाइवे पर दिल्ली की तरफ आने वाले दिल्ली से जाने वाले जो लोग है वो परेशान है क्योंकि बॉर्डर पर जाम लगा हुआ है रजोकरी बॉर्डर की बात की जाए तो वहां भी वाहनों की लंबी कतार नजर आ रही है साथ ही गुरुगराम के अंदर भी जाम की तस्वीरें नजर आ रही है इस पूरे मामले पर हाई कोर्ट ने सुनवाई से इंकार करते हुए कहा है कि राज्य में कानून विवस्ता करने की जम्मेदारी पुलिस की है हाई कोर्ट की नहीं है तो देखिए इस पूरे मामले को लेकर हाई कोट का दर्वाजा खट-कटाया था पंजाब और हर्याणा सरकार की तरफ से लेकिन इस मामले में हाई कोट की तरफ से साफ कर दिया गया है कि कानून विवस्था सुनिशित करना पुलिस की जिम्मेदारी है राज्य प्रशासन की जिम्मेदारी है इसे मैं कहा जा सकता है कि एक तरह से गेंद को राज्य सरकारों के पाले में डालते हुए कोट ने इस मामले से पल्ला जाड लिया है कोड का साथ कहना है कि इस मामले के अंदर कारूं विवस्ता को सुनिशित करना राज सरकारूं की जिम्मेदारी है पुलिस प्रशासन की जिम्मेदारी है और इसलिए उन्हें इस मामले के अंदर आगे पहल करना चाहिए जो भी जिम्मेदारी है ये उन्हें ने बाने चाहिए और साथ ही आपको बता दें कि पुलिस की तरफ से आंसू गैस का इस्तमाल किया गया है प्रदर्शन कारियों के साथ में हलकी जड़ब भी हुई है आंसू गैस के सोला गोले छोड़े गए है शम्भू बॉर्डर के उपर लगातार बढ़ती हु भी भीड और साथ ही इस भीड के साथ पॉकलेंड मशीन जेसी भी मशीने भी मौजूद हैं पूरे इंतजाम और तैयारी के साथ ये प्रदर्शन कारी हंगामा कर रहे हैं और इन प्रदर्शन कारी के हंगामे को तेतर वितर करने के लिए वहाँ पर आंसू गैस के गोलों का भी इस्टमाल किया गया है ताकि भीड को तितर बितर किया जा सके। लेकिन शंबू बौरर से कई किलो मिटर दूर रजोकृ बौर की तस्वीर कुछ से सलकों पर फंसे हुए हैं रजोक्री बॉर्डर की ये तस्वीर आप देखिए किस तरीके की परेशानी से दिल्ली के लोग रूबरू हो रहे हैं साथ ही बात करें अगर गाजीपूर बॉर्डर की तो गाजीपूर बॉर्डर के उपर भी लंबा जाम देखने को मिल रहा है गाजीपूर बॉर्डर यानि वो इलाका वो एनेश 24 नैशनल हाईवे है ये नेश 24 जो की उत्राकर्ण और उत्रप्रदेश के कई शहरों को जोड़ता है दिल्ली से जोड़ता है और वहाँ पर भी इसी तरीके का जाम देखने को मिल रहा है और इसी जाम के बीच फंसी हु गाजीपूर बॉर्डर के बाद अब आपको तस्वीरे दिखाते हैं गुरुग्राम की भी क्योंकि गुरुग्राम और दिल्ली के पीच जो बॉर्डर मौजूद है जो टोल मौजूद है वहाँ पर भी इसी तरीके का लंबा जाम देखने को मिल रहा है इसी तरीके से पर फंसे हुए हैं और लोग नकेवल गुरुग्राम गाजीपूर बॉर्डर रजोकरी बॉर्डर पर फंसे हुए हैं बलकि डी एंडी जो फ्लाइवे है जो की रैपिट एक्सप्रिस वे है यानी तेज रफतार से दिल्ली और नॉड़ा के बीच सफर करने के लिए बनाया हैं वो इस चीज से हलकान है परिशान है और ऐसे में एक बड़ी परिशानी जो हो रही है वो मरीजों को हो रही है क्योंकि डिल्ली एंसियार के इलाके के अंदर दिल्ली के अस्पतालों का रुख करने वाले जो तमाम मरीज हैं वो परिशान हैं क्योंकि इस जाम के कारण ही हुई है और आपका चैनल जी जी नियूज लगातार इन तस्वीरों के साथ ये सवाल भी खड़ा कर रहा है कि अगर पुलिस की तरफ से सुरश्चा के इंतजाम किये गए हैं तो उसमें क्या ये इंतजाम संभव नहीं है कि एम्बुलेंस जो एमर्जनसी वाहन हैं उनको न अलाकों से सामने आ रही है बैरिकेटिंग लगी हुई है यानि जो मल्टी लेन सड़क थी उसे सिंगल यूर्ट टू लेन के अंदर कर दिया गया है और इसके अंदर सबसे जादा परिशानी की तस्वीर होती है वो एम्बुलेंस को देखने को कारण होती है दिल्ली में गा अलाकों से दिल्ली में इलाज के लिए आते हैं कई बार क्रिटिकल मरीज भी जो है वो ऐसी सिटी के अंदर लाए जाते हैं और गाजीपुर जाम की ये तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं गाजीपुर वो बॉर्डर है जो एनेच्ट 24 के जरिए उत्तर प्रदेश के इलाको उत्रांचल के इलाकों को जोड़ता है उत्राखंड के इलाकों को जोड़ता है दिल्ली से और ये एम्बुलेंस की फंसी हुई तस्वीर हैं ऐसे में सवाल मन में खड़ा होता है कि अगर एम्बुलेंस इस तरीके से फंसी हुई किसी मरीज की तबियत दी खराब होती है तो सुरक्षाबल जो वहाँ पर तैनाथ हैं उनको कोशिश करनी चाहिए ट्राफिक पुलिस को भी कोशिश करनी चाहिए कि अम्बुलिंस को प्रायरिटी पर निकाला जा सके तस्वीरें आपको गुरुगराम बॉर्डर की भी दिखाते हैं निकी गुरुगराम जो की हर्याना का शहर है वहाँ से दिल्ली को जोडने वाली सड़कों पर भी इसी तरीके का सूर्टेहाल देखने को मिल रहा है बंपर टू बंपर जाम दिल्ली के कई अलाकों के अंदर खासत और पर जो बॉर्डर पॉइंट से वहाँ पर देखने को मिल रहा है जा रहे हैं उन्हें सबसे जादा परिशानी का सामना करना पड़ रहा है और इसी तरीके से लंबे जाम की तस्वीरें D&D जो की दिल्ली नौइडा देली फ्लाइवे है वहाँ भी देखने को मिल रही है और गाडियां सड़क पर रेंगती हुई नजर आ रही है दिल्ली का दम फूला नजर आ रहा है सड़कों पर लगे इस जाम के कारण और इस जाम से जूजने के लिए पीते कई दिनों से दिल्ली के लोग मजबूर हैं और ना केवल इसमें आम लोग फंसते हैं बलकि जरूरी सामान की जो आपूर्ती है वो भी प्रभावित होती है कामकाजी लोग इस समय सुबह का वक्त है लोग घंटों से जाम के अंदर फंसे हुए हैं और ये जाम की तस्वीरें दिल्ली के अलग-अलग इलाकों से सामने आ रही है दिल्ली के तीन इलाकों की तस्वीरें आब आपको दिखाते हैं किस तरीके से जाम लगा हुआ है आपको दिखाते हैं गाजीपूर बॉर्डर की तस्वीर जहां प्रदर्शन के कारण जो सुरक्षा के इंतजाम है वो पुख्ता किये गए है, बौर्डर को सीमित किया गया है वहां पर आवाजाही को सीमित किया गया है, कंटीली बार लगाई गई है और इसी कारण से लंबा जाम और इस जाम में फंसी हुई एंबुलेंसे भी नजर आ रही है साथ ही जो अड़े हुए किसान हैं वो लगातार इस बात की मांग कर रहे हैं कि उन्हें हर हाल में आज 11 बजे के वक्त दिल्ली की तरफ कूच करना है और सरकार या तो उनकी बात माने या उन्हें दिल्ली जाने का रास्ता दे लेकिन इसके बीच तो तस्वीरे हैं वो जाम की जहां दिल्ली में नजर आ रही हैं तो उसी तरफ दूसी तरफ शंभू बॉर्डर पर कुछ इस तरीके की तस्वीरे हैं रथे पे जथे चले आ रहे हैं और इन तमाम लोगों का कहना है कि शंभू बॉर्डर से दिल्ली कूच की कोशिश जरूर की जा रही है प्रवर्शन कारियों पर 16 आंसो गैस के गोले दागे गए तो देखिए 11 बजे का वक्त वो किसान संगधन और प्रवर्शन कारियों की तर बितर बितर करने के लिए आंसो गैस के गोलों का भी इस्तमाल किया गया है पोकलैन मशीन जे सी भी मशीन के साथ ये प्रवर्शन कारी जा रहे हैं और देखिए दो तस्यीविरिया आपको दिखा रहे हैं एक तरफ प्रवर्शन की जिद के ओपर अड़े हुए ये किसान संगठन और प्रवर्शन कारी नजर आ रहे हैं जिनकी बढ़ती हुई भीड इस समय पर शम्भू बॉर्डर पर मौजूद है तो वहीं दिल्ली एंसियार के इलाके के अंदर किस तरीके से आम लोग जाम से जूजने को मजबूर हैं इस तरीके के जाम की तस्वीरें अलग-अलग बॉर्डर के उपर नजर आ रही हैं तो मेरे तीन सहयोगी मेरे साथ जोड़ रहे हैं आपको सीधे आप ग्राउंड जिरू लिए चलते हैं साथ इगाजीपूर बॉर्डर और शम्भू बॉर्डर सबसे पहले में शम्भू बॉर्डर पर आपको लेके चलता हूँ मेरे सायूगी अमिद भार्दवाज लगातार वहां से रिपोर्ट कर रहे हैं लगातार फोर्स जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं यहां से जित्ती कंपनियां हमने आपको बताई थी आपको यहां दाकिल होने नहीं दिया जाएगा जो भी आपको आपना प्रदर्शन करना है वो अपनी सीमा में रहके करिये आज जैसे ही उन्होंने कहा उसके बाद जो है लोग आगे बढ़ने लगे तो फिर एनाउस्मेंट हुआ कि 50 मीटर रह गया है आप आगे मत बढ़ि अपने हाथ में लें मैं आपके पास लौटूगा आमेत लेकिन इस समय आधित प्रताफ सिंका भी रुक कर लेते हैं क्योंकि गाजीपूर बॉर्डर के उपर भी एक बड़ी चिंता ये है आधित कि जिस तरीके से वहां वाहनों की लंबी कतार लग चुकी है साड़कों पर जाम लगा हुआ है और इस जाम के अंदर कई अम्बूलेंसे फसी हुई है जो उत्राखंड से उत्तर प्रिदिश के अलग-अलग इलाकों से इलाज के लिए आने वाले मरीज हैं वो सबसे ज़्यादा परिशानी का सामना कर रहे है बिल्कुल देखे परणों ये तस्वीरे पिछले तीन घंटे से लगातार ऐसी बनी हुई और तीन घंटे से यही जाम के अग किंती कर चुका हूँ बीस से अधिक एम्बूलेंस इस ट्रैफिक जैम में फसी है जो कही ना कही और कही ना कही आपने एक सवाल जो पूछा था यहाँ पे कोई भी ऐसा रास्ता कोई अभी भी इसी जैम में सामने देख सकते हैं कैमरा सयोगी से कहूंगा कि एक बार तस्वीरे दिखाएं एक और एम्बूलेंस जो है वो इस जैम में फसी हुई है लंबी कतार है यहां से जहां तक आखो की निगाएं जा रही है बिल्कुम मैं लाटूंगा आदित प्रताप सिंगा आपके पास में लेकिन यह सवाल भी खड़ा होता है कि अगर सुरक्षा के इंतजाम मकमल करना पुलिस का जिम्मा है तो वहीं एम्बूलेंस को सेफ लेन देना भी पुलिस और ट्राफिक पुलिस का जिम्मा है कहीं ने क बढ़ रही हैं और दूसरी तरफ इंतजाम भी पुलिस की तरफ से पुक्ता किये गए हैं सिंगो बॉर्डर पर क्या कुछ तस्वीर जी बिल्कुल प्रेडर से देखें ये तस्वीर है साफ सामने आप देखी पहली लेर में आपको सुरक्षा दिखाई देगी दूसरी लेर में आपको परिशान लोग दिखाई देंगे जो दो किलो मीटर दूर पैदल चलके रोज अपने घर से दफतर दफतर से घर जाते है ये तस्वीर है सकरी सी गली होती है जहां से इने पैदल चलके अपने गंतव इस्थान पर जाते हैं तो देखिए इस्तिती यही है यहां पर लगातार सिंगु बार्डर पर भी कि सुरक्षा की इंतिजाम को रखा गया है तो उसकी वड़ा से चाहे पैरा मिलिटरी हो चाहे पुलिस फोर्स हो जो लोग पैदल भी आवा जाही कर रहे हैं क्या इनसे भी किसी तरहकी पहचान बीर पीचताज की जा रहही है कि आइडी कार्ड के चेक किये जा रहे हैं पुलिस अगर सुरक्षा के इंतजाम मुकमल कर रही तो साथी साथ एक सेफ लेन दी जानी चाहिए ताकि एंबुलेंसेज के अंदर इलाज के लिए जा रहे हैं मरीजों को किसी तरीके की परिशानी हो इस समय उसका अबाव देखने को मिल रहा है एंबुलेंसेज भी जाम में फंसी हुई है और कही ने कहीं एक बड़ी चिंता है खास्तार पर इन मरीजों को अस्पताल पहुँचाने को लेकर जो उनके परिजन हैं वो इस समय सबसे ज़दा परिशान होंगे तीन घंटे से गाजीपूर बॉर्डर के उपर एक लंबा जाम लगा हुआ है आधित प्रताब सिंग लगातार वहां से रिपोर्ट कर रहे हैं 20 से जादा एंबुलेंस उसको फंसा हुआ वो अब तक वहां पर गिन चुके हैं और ये कतार ये सिलसला लगातार बरकरार है 20 से जादा एंबुलेंस इस समय जाम में फंसी हुई नजर आ रही है और कई किलोमेटर लंबा जाम लग चुका है ये नैशनल हाईवे 24 है और NH24 के उपर इस समय जाम है क्योंकि बैरिकेटिंग के कारण जो फोर लेन रोड है उसको टू लेन कर दिया गया है और जो सारी गाडियां है वो एक संकरे रास्ते से निकलने को मजबूर इस समय नजर आ रही है पुलिस की तरफ से जो सरक्षा निगरानी है वो बरकरार रखी जा रही है लेकिन बड़ा सवाल ये है कि ऐसे में अगर जरूरी वाहन फंसते हैं तो उनके लिए जम्मेदार कौन होगा और गाजीपूर बॉर्डर के बाद अब आपको रजोक्री बॉर्डर की भी तस्वीर दिखा देते हैं देखिए रजोक्री बॉर्डर पर भी भारी जाम की तस्वीर नजर आ रही है जहां तक आपकी नजर इस स्क्रीन पर जाएगी आपको दूर दूर तक गाड़ियां ही गाड़ियां नजर आ रही हैं इसके अंदर तमाम जो कामकाजी लोग हैं वो फंसे हुए नजर आ रहे हैं इसके अंदर कई जरूरी सामान भी उनको ले जाने वाले वाहन फंसे हुए हैं इसके अलावा जो आम लोग सफर करते हैं वो इस सड़क पर फंसने को मजबूर नज़र आ रहे हैं और इसी तरीके की तस्वीर नज़र आ रही है और इसलिए आपका चनल Zee News लगातार ये सवाल भी खड़ा कर रहा है कि सुरक्षा के इंतिजाम किसानों की जिद के बीच आखिर क्यों पिस्ता हुआ आम इंसान है क्योंकि सड़क के उपर जो सबसे ज़़ा परिशान हो रहा है वो आम इंसान है आम करदाता है आम दिल्ली का निवासी है और दिल्ली के D&D की तस्वीर भी आपको दिखा वेते हैं देखिए ये दिल्ली नौइडा दिल्ली फ्लाइवे है जो की दिल्ली को नौइडा के इलाके से गौतम बुद्धनगर के इलाके से जोडता है ग्रेटर नौइडा की तरफ जाता है और उस जगा भी इसी तरीके क एक तरफ हमने आपको जान की तस्वीर दिखाई, हमने आपको दिखाई किस तरीके के सुरक्षा इंतजाम किये जा रहे हैं, लेकिन इन प्रवर्शन कारियों की तरफ से क्या कुछ इंतजाम और तैयारियां की गई हैं, उसकी बानगी इन शे तस्वीरों में देख लिए, तो मास्क भी देखने को मिल रहे हैं, जो आसू गैस के गोलों से बचाव के साथ-साथ पैचान को छपाने में भी कारकर हो सकते हैं, क्योंकि फेशल रिकर्गनेशन मुम्किन नहीं होता है, साथ ही जेसी भी मशीने हैं, तो क्या बैरिकेट तोड़ने की तैयारी के साथ प्रव प्रशनकारी इस बात की जिस पर अड़े हुए हैं, लगातार मेरे सहियोगी अमित भारद्वा शंभू बॉर्डर पर रिपोर्ट कर रहे हैं, जो बता रहे हैं कि किस तरीके से प्रदर्शनकारीयों को बार-बार चेताम नहीं दी जा रही है, लेकिन फिर वही तस्वीर द तो देखे, रजोकरी बॉर्डर के उपर लगे हुए भारी जाम की तस्वीर और साथ ही गाजीपूर बॉर्डर पर जाम के बीच फंसे हुई एम्बुलेंस की तस्वीर, आपके मन में भी ये सवाल होगा कि इस जाम के बीच फंसे हुए आम आदमी की तकलीफ को कम करने के किया कोई कभी कोई इंतजाम करेगा और देखिये दिल्ली कूच पर अड़े हैं किसान लेकिन दिल्ली देश की राजधानी है इसलिए बहुत महत्पूर हो जाती है दिल्ली देश में जहां पर देश के प्रधान्मति रहते हैं केंदुरी मंत्रि मंदल यहाँ पर बैठता ह क्याबिनेट की बैठके यहाँ पर होती है दिल्ली की पहचान दुनिया की एक बड़े देश के तौर पर है दुनिया की एक प्रमुक शेहर के तौर पर इसकी पहचान है दिल्ली में आंदोलन तो दुनिया में सुर्खियां बटोलने की कोशिश क्या हो रही है ये सवाल भी खड़ा होता है चुनाव से पहले क्या इस आंदोलन के जरीए दबाव बनाने की कोशिश हो रही है और संसत तक आवाज पहुंचाने की कोशिश हो रही है क्योंकि संसत भी दिल्ली में ही है और इसी लिए ये माना जा रहा है कि 26 जनवरी 2021 को जिस तरीके की तस्वीरी देखने को मिली थी क्या उन्हें दोहराने की कोशिश हो रही है ये सवाल भी खड़ा हो रहा है इस कूच के मार्च के एलान के साथ केंद्री क्रशी मंतरी अर्जुन मंडा ने प्रबर्शन कारियों से बाचीत का एक बार फिर नियोता दिया है पांचवे दौर की बाचीत के लिए आमंतरित किया है और थोड़ी देर पहले अर्जुन मुंडा ने सोशल मीडिया पोस्ट पर लिखा है कि सरकार चोथे दौर के बाद पांचवे दौर में सभी मुद्दों जैसे कि MSP की मांग, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन, पराली का विशह, FIR पर बाचीत करने के लिए तयार है मैं दोबारा किसान नेताओं को चर्चा के लिए आमंतरित करता हूँ, हमें शांती बनाए रखना जरूरी है तो एक बार फिर, जहां एक तरफ प्रदर्शनकारी दिल्ली कूच की मांग पर अड़े हैं, शंबो वाडर पर उन्हें रोकने के लिए आंसू गैस के गोलों का अस्तमाल किया गया है वहीं दूसरी तरफ के इंद्री करशी मंतरी अर्जुन मुंडा ने सोशल मीडिया पोस्ट के जरीए एक बार फिर, किसान प्रदर्शनकारीयों को आमंतरित किया है कि वो बाचीत के लिए आए और इस खबर पर जानकारी के लिए सीधे रुक करते हैं मेरे सहयूगी रवीत रिपाठी हमारे साथ जोड़ गए है रवी अगर बात के या है, किसानों के साथ जो बाचीत है, जो पूरी कवायत चल रही है, चार दौर नाकाम रहे है पांचवे दौर की बाचीत का नियोता सरकार की तरफ से फिर दिया गया है, क्या सरकार अब उन MSP से का जो फसलों का दाएरा है जो त्यों की 23 फसलों के पर MSP ये मांग रहे हैं, उन सब पर बाचीत करने के लिए तयार है? अब लगता तो ऐसा ही है, सरकार अपनी तरफ से जिस तरह से उनका स्टेटमेंट आया, उनोंने बयान भी दिया है मीडिया को अभी क्रिश्री मंतर आले में पहुँचे हैं, क्रिश्री मंतरे उर से पहले उनोंने बयान दिया है कि हम चाहते हैं कि पांचवे दौर की बात्चीत हो और हम सारे मुद्दों पर बात्चीत करना चाहते हैं चाहे तो MSP का मुद्दा हो चाहे FIR का मुद्दा हो तमाम सारे मुद्दों जिन पर किसान चर्चा करना चाहते हैं सारे मुद्व पर बाते मामाला रहा है किससे पहले भी बाते हो सरकार में समझता इसलिए नहीं वारे के बाते मामले मैं और आपने मूड आपको नहीं कर रहीource ज़्यदा उसकी कि निकले सब्सक्राइब के लिए कोई समय तैय नहीं हूँ आपको बताना चाहूंगा पड़े अभी मैंने बात की चित की किसी मंत्राले में अभी यह ओफर दिया गया है उधर से क्या किसान कहते हैं उसके बाद समय तैय होगा उसके बाद बैठ के बातचीत होगी उसके बाद निकलेगा बेठ को रवी पड़ी लेकिन चार दोर की बातचीत होगी किसान की ये 12-13 सुत्री मांगे हैं वो टेबल पर सरकार के साथ पहले से मौजूद हैं सरकार के वार्ताकार भी अच्छी तरीके से जानते हैं बातचीत जब टूटी किन मुद्दों पर टूटी वो भी अच्छी तरीके से जानते हैं लेकिन जिस तरीके का घमासान मचा हुआ है आम तोर पर जो सबसे बड़ा समस्या अंदोलनों में होती है कि इसमें पिस्ता हुआ आम इंसाने दिल्ली के आसपास के इलाकों में भयानक जाम इस समय लगा हुआ है सबकों पर एंबुलेस्स फसी हुई है उसके लिए जिम्मेदार उसके लिए वेवस्ता काउन करेगा देखिए बेवस्ता तो इसमें जिम्मार किसान भी है और सरकार भी है ये अलग बात है कि ये सरकार उतनी दवाब में नहीं है कि इस सरकार को लगता नहीं है कि इस वएसे हमारी सरकार नहीं बन पाएगी तिजरी बार बावजूद इसके किसानों की बात आपको माननी पड़ेगी और माननी पड़ेगी किस हद तक माननी पड़ेगी ये सरकार ने अपना एक ulti कर लखा होगा फार्मूला कि अगर हमने 23 फसलों पर MSP देने की बात की है तो 23 फसलों में क्या फार्मूला होगा कितने MSP तक की बात करनी है और क्वशी कि खाली MSP बात कर नहीं है MSP को लेगा law बनाने की बात है कानून बनेगा कानून अगर कोई नहीं मानता है तो उसके खिलाफ मुकदमा होने की बात है तमाम सारी बात इसमें है उसको सॉट आउट करना पड़ागा खाली एक दिन में इस समस्या के समधान नहीं निकल लेगा पर यह समस्या बहुत पुरानी है बहुत लंबी है और इसके उपर जो फिलहाल जाम लगा है वो जाम न केवल बाचीत की मेज पर लगा हुआ है बलकि दिल्ली की सडकों और NCR के अंदर भी भारी जाम की तस्वीरे नजर आ रही है यह हम आपको लगातार बता रहे हैं किस तरीके से इस आंदोलन किसानों के कूच और उसके एलान के बाद किसान आंदोलन को लेकर हरियाणा सरकार पनजाब सरकार के बीच भी बात् Ciit चल रही है और हाई कोट का रुख भी किया गया है लेकिन आपको ये बता दें कि किस तरीके की तस्वीरें सामने आ रहे हैं अलग-अलग बॉर्डर पॉइंट से गाजीपूर बॉर्डर के उपर तीन घंटे से जाम है साथ ही डी एंडी फ्लाइवे पर दिल्ली की तरफ आने वाले दिल्ली से जाने वाले जो लोग हैं वो परेशान हैं क्योंकि बॉर्डर पर जाम लगा हुआ है रजौकरी बॉर्डर की बात की जाए तो वहां भी वाहनों की लंबी कतार नजर आ रही है साथ ही घुरुग्राम के अंदर भी जाम की तस्वेरें नजरारी और किसान अंदुलन के ऊपर हाई कोट्त का पर अरजी क सिर्क का सुनवाई से इंकार ल्हे है हाई कोड की तरफ से कहा गया है किसाना लाख़न कुलेकर हर्याना सरकार पंजाब सरकार ने हाई कोड का रुक किया था इस पूरे मामले पर हाई कोड ने सिर्वाइ से इंकार कर त्यु det gonna? कानून विबस्ता करने की जिथमेदारी पुल हाई कोड की है । तो देखिए इस पूरे मामले को लेकर हाई कोट का दर्वाजा खट-कटाया था पंजाब और हरियाना सरकार की तरफ से लेकिन इस मामले में हाई कोट की तरफ से साफ कर दिया गया है कि कानून विवस्ता सुनिशित करना पुलिस की जिम्मेदारी है, राज्य प्रशासन की ज जम्मेदारी है और इसलिए उन्हें इस मामले के अंदर आगे पहल करना चाहिए जो भी जिम्मेदारी है ये उन्हें ने बाने चाहिए और साथ ही आपको बता दें कि पुलिस की तरफ से आंसू गैस का इस्तमाल किया गया है प्रदर्शनकारियों के साथ में हल्की जड़ब भी हुई है आसू गैस के सोला गोले चोड़े गए हैं शंभू बॉडर के उपर लगातार बढ़ती हुई भीड और साथ ही इस भीड के साथ पॉकलेंड मशीन जैसी भी मशीने भी मौजूद है पूरे इंतजाम और तैयारी के साथ ये प्रदर्शनकारी हंगामा कर रहे है और इन प्रदर्शनकारी के हंगामे को तैतर बितर करने के लिए वहाँ पर आसू गैस के गोलों का इस्तमाल भी किया गया है तो दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं ये कि दिल्ली कूछ पर किस तरीके से प्रदर्शनकारी अड़े हुए हैं इन प्रदर्शनकारी को तै कुछ इस तरीके की नजर आ रही है यानी रजोक्री बॉर्डर के उपर इस तरीके का भयानक जाम देखने को मिल रहा है बंपर टू बंपर गाड़ियां जो हैं सडक पर रेंग रही हैं इस तरीके का ट्राफिक जाम लगा हुआ है और सुबह दफ्तर जाने के लिए निकले ल लंबा जाम देखने को मिल रहा है गाजीपूर बॉर्डर यानी वो इलाका वो एनेश 24 नैशनल हाईवे है ये नेश 24 जो की उत्राखन और उत्तरप्रदेश के कई शहरों को जोडता है दिल्ली से जोडता है और वहाँ पर भी इसी तरीके का जाम देखने को मिल रहा है और गाजीपूर बॉर्डर के बाद अब आपको तस्वीरे दिखाते हैं गुरुग्राम की भी क्योंकि गुरुग्राम और दिल्ली के पीच जो बॉर्डर मौजूद है जो टोल मौजूद है वहाँ पर भी इसी तरीके का लंबा जाम देखने को मिल रहा है इसी तरीके से से हुए हैं और लोग नकेवल गुरुग्राम गाजीपूर बॉर्डर रजोक्री बॉर्डर पर फंसे हुए हैं बलकि डी एंडी जो फ्लाइवे है जो की रैपिट एक्स्प्रिस वे है यानी तेज रफतार से दिल्ली और नॉड़ा के बीच सफर करने के लिए बनाया गया वो इस चीज से हलकान है परिशान है और ऐसे में एक बड़ी परिशानी जो हो रही है वो मरीजों को हो रही है क्योंकि डिल्ली एंसियार के इलाके के अंदर दिल्ली के अस्पतालों का रुख करने वाले जो तमाम मरीज हैं वो परिशान हैं क्योंकि इस जाम के कारण कई ए ही हुई है और आपका चैनल जी जी नियूज लगातार इन तस्वीरों के साथ ये सवाल भी खड़ा कर रहा है कि अगर पुलिस की तरफ से सुरश्चा के इंतजाम किये गए हैं तो उसमें क्या ये इंतजाम संभव नहीं है कि एम्बुलेंस जो एमर्जनसी वाहन हैं उनको न अलाकों से सामने आ रही है बैरिकेटिंग लगी हुई है यानि जो मल्टी लेन सड़क थी उसे सिंगल या टू लेन के अंदर कर दिया गया है उसके अंदर सबसे जादा परेशानी की तस्वीर होती है वह एम्बुलेंस को देखने को कारण होती है दिल्ली में गाजीपुर अबुलेंस जाम में फंसी हुई है और यह जो जाम में फंसी हुई है यह सबसे जादा परेशान इसलिए करती है क्योंकि हाईवे पर गाडियों का लंबा जाम लगा हुआ है और अगर इसमें फंसती है तो मरीज परेशान होते हैं और यह मरीज ऐसे कई मरीज हैं जो की अल अत्राइचल के इलाकों को जोड़ता है दिली से और यह अम्बॉलेंस की फंसी हुई तस्वीर हैं ऐसे में सवाल मन में खड़ा होता है कि अगर अम्बॉलेंस इस तरीके से फंसी हुई किसी मरीज की तबीय दिश भराब होती है तो जिम्मदार कौन होगा क्या इंतजाम किये गए हैं ताकि यह एंबूलेंसेज यहां से निकल सकें प्रायरिटी पे इन्हें निकाला जा सकें सुरक्षा के इंतजाम जरूर किये गए हैं लेकिन सबसे बड़ी चिंता इस लंबे कई किलो मेटर लंबे फंसे जाम के अंदर अटकी हुई इंबूलेंसेज को लेकर भी है और अपेक्षा और अमीद है कि सुरक्षा बल जो वहाँ पर तैनात हैं उनको कोशिश करनी चाहिए ट्राफिक पुलिस को भी कोशिश करनी चाहिए कि इंबूलेंसेज को प्रायरिटी पे निकाला जा सके तस्वीरें आपको गुरुग्राम बॉर्डर की भी दिखाते हैं लेकि गुरुग्राम जो की हरियाना का शहर है वहां से दिल्ली को जोडने वाली सड़कों पर भी इसी तरीके का सूरतेहाल देखने को मिल रहा है बंपर टू बंपर जाम दिल्ली के कई अलाकों के अंदर खासत और पर जो बॉर्डर पॉइंट्स हैं वहां पर देखने को मिल रहा है क्योंकि सुरक्षा के बारी इंतजाम किये गए हैं किसान इस जित के उपर अड़े हुए हैं कि वो हर हाल में दिल्ली की तरफ कूच करेंगे जैसी भी मशीने पोकलेन मशीनों के साथ वो परवर्शन के लिए आना चाहते हैं पुलिस ने भी पुक्ता इंतजाम किये हैं कई जगा पर मल्टी लेयर सिक्यूरिटी लगाई गई है लेकिन जो जरूरी सामान की सप्लाई है आम आदमी के आवाजाही के रास्ते हैं जो आम आदमी खासतर पर स्कूल की बच्चे जो परिक्षा देने के लिए जा रहे हैं उन्हें सबसे ज़ादा परिशानी का सामना करना पड़ रहा है और इसी तरीके से लंबे जाम की तस्वीरें D&D जो की दिल्ली नौइडा देली फ्लाईवे है वहाँ भी देखने को मिल रही है और गाडियां सडक पर रेंगती हुई नजर आ रही है दिल्ली का दम थूला नजर आ रहा है सडकों पर लगे इस जाम के कारण और इस जाम से जूजने के लिए बीते कई दिनों से दिल्ली के लोग मजबूर है और नकेवल इसमें आम लोग फंसते हैं बलकि जरूरी सामान की जो आपूर्ती है वो भी प्रभावित होती है कामकाजी लोग इस समय सुबह का वक्त है लोग घंटों से जाम के अंदर फंसे हुए हैं और ये जाम की तस्वीरें दिल्ली के अलग-अलग इलाकों से सामने आ रही हैं दिल्ली के तीन इलाकों की तस्वीरें आब आपको दिखाते हैं किस तरीके से जाम लगा हुआ है आपको दिखाते हैं गाजीपूर बॉर्डर की तस्वीर जहां प्रदर्शन के कारण जो सुरक्षा के इंतजाम में वो पुखता किये गए है बॉर्डर को सीमित किया गया है वहाँ पर आवाजाही को सीमित किया गया है कंटीली बार लगाई गई है और इसी कारण से लंबा जाम और इस जाम में फंसी हुई इंबुलेंस भी नजर आ रही है साथ ही जो अड़े हुए किसान है वो लगातार इस बात की मांग कर रहे है कि उन्हें हर हाल में आज 11 बजे के वक्त दिल्ली की तरफ कूच करना है और सरकार या तो उनकी बात माने या उन्हें दिल्ली जाने का रास्ता दे लेकिन इसके बीच तो तस्वीरे हैं वो जाम की जहां दिल्ली में नजर आ रही है तो उसी तरफ दूसी तरफ शंभू बॉडर पर कुछ इस तरीके की तस्वीरे हैं जथे पे जथे चले आ रहे हैं और इन तमाम लोगों का कहना है कि शंभू बॉडर से दिल्ली कूच की कोशिश जरूर की जा रही है प्रदर्शन कारियों पर 16 आंसु गैस के गोले दागे गाएं तो देखिए 11 बजे का वक्त वो किसान संगटन और प्रदर्शन कारियों की तरफ से दिया गया था प्रदर्शन कारियों को तितर बितर करने के लिए आंसु गैस के गोलों का भी इस्तमाल किया गया है पोकलैन मशीन, JCB मशीन के साथ ये प्रदर्शन कारी रैस लैस हैं और देखिए दो तस्वीरियां आपको दिखा रहे हैं एक तरफ प्रदर्शन की जिद के ओपर अड़े हुए ये किसान संगटन और प्रदर्शन कारी नजर आ रहे हैं जिनकी बढ़ती हुई भीड इस समय पर शंभू बॉर्डर पर मौजूद है तो वहीं दिल्ली अन्सियार के इलाके के अंदर किस तरीके से आम लोग जाम से जूजने को मजबूर हैं इस तरीके के जाम की तस्वीरें अलग-अलग बॉर्डर के उपर नजर आ रही हैं तो मेरे तीन सहयोगी मेरे साथ जोड़ रहे हैं आपको सीधे आप ग्राउंड जिरू लिए चलते हैं सिंगो बॉर्डर साथी गाजीपूर बॉर्डर और शम्भू बॉर्डर सबसे पहले में शम्भू बॉर्डर पर आपको लेके चलता हूँ जी बिल्कुल देखिए हलका बलपरियोग किया गया है पहले वार्णिंग दी गई थी फिर वो 50 मीटर और उनको कहा गया था कि मत अंदर आईये लेकिन जब वो आये तो फिर बलपरियोग किया गया करीब 16 आसुकैस के गोले जो है वो छोड़े गए हैं लगातार फोर्सिज जो है वो बढ़ती जा रही हैं यहां से जितनी कंपनिया हमने आपको पताई थी 64 कंपनिया पैरे मिल्ची फोर्सिज की 50 पुलिस की लेकिन कल की बैठक के बाद मधिराती की बैठकी और बढ़ गई है फोर्सिज तो अभी लगातार वो अपनी मांग पैड़े हैं कि हम दिल्ली जाएंगे किसान और उनके साथ जो आदनलकारी हैं अनोलन कारियों वह पर किस तरीके का अनौउस्मेंट की जा रहे हैं कि प्रदरश्चन करने उसे कहा जा रहे हैं कि वह मशीने लेकर आगे ना बढ़े हैं hin आपको यहां दाकिल होने नहीं दिया जाएगा जो भी आपको आपना प्रदर्शन करना है वो अपनी सीमा में रहके करिये जैसे ही उन्होंने कहा उसके बाद जो है लोग आगे बढ़ने लगे तो फिर एनाउस्मेंट हुआ कि 50 मीटर रह गया है आप आगे मत बढ़िये लेक कानून को अपने हाथ में लें मैं आपके पास लौटूगा आमेत है लेकिन इस समय अधित प्रताब सिंका भी रुक कर लेते हैं क्योंकि गाजीपूर बॉर्डर के उपर भी एक बड़ी चिंता ये है अधित कि जिस तरीके से वहाँ वाहनों की लंबी कतार लग चुकी है स किंती कर चुका हूं 20 से अधिक एंबुलेंस इस ट्रैफिक जैम में पसी है जो कहीं ना कहीं और कहीं ना कहीं आपने एक सवाल जो पूछा था यहां पे कोई भी ऐसा रास्ता कोई सेफ वे नहीं बनाया गया है जिससे एंबुलेंसों को निकाला जा सके अभी भी इसी जैम में सामने देख सकते हैं कैमरे सेयोगी से कहूंगा कि एक बार तस्वीरे दिखाएं एक और एंबुलेंस जो है वो इस जैम में फसी हुई है लंबी कतार है यहां से जहां तक आखों की निगाये जा रही है बिल्कुँ मैं लोटूँगा आदित प्रताब सिंगा आपके पास में लेकिन ये सवाल भी खड़ा होता है कि अगर सुरक्षा के इंतजा मकमल करना पुलिस का जिम्मा है तो वहीं एंबुलेंस को सेफ लेन देना भी पुलिस और ट्राफिक पुलिस का जिम्मा है कहीं ने क बढ़ रही हैं और दूसरी तरफ इंतजाम भी पुलिस की तरफ से प्वक्ता किये गए हैं सिंग्वी बॉर्डर पर क्या कुछ तस्वीर बिल्कुल पेडल से देखें ये तस्वीर साफ सामने आप देखी पहली लेर में आपको सुरक्षा दिखाई देगी दूसरी लेर में आपको परिशान लोग दिखाई देंगे जो दो किलोमीटर दूर पैदल चलके रोज अपने घर से दफ्तर दफ्तर से घर जाते हैं ये इसी गली होती है जहां से इने पैदल चलके अपने गंतव इस्थान पर जाते तो देखी इस इस्तिती यही है यहां पर लगातार सिंगु बॉडर पर भी कि सुरक्षा की इंतिजाम लगातार किये गये हैं प्रियोर्टी पर सुरक्षा की इंतिजामों को रखा गया है तो जीने जीने बिल्कुल रही यहां पर बेसिकली क्योंकि यह सभीलोग मलंब यहां पर कामगार मज़ूर हैं तो किसी बी तरह की पूच्दाथ नहीं की जारी हैं, किसी बी तरह से उनको रोका नहीं जा रहा है लेकिन rolling आपके पास में साथ ही अमित के पास भी चलेंगे शभ पुलिस अगर सुरक्षा के इंतजाम मुकमल कर रही तो साथी साथ एक सेफ लेन दी जानी चाहिए ताकि एंबुलेंसे के अंदर इलाज के लिए जा रहे है, मरीजों को किसी तरीके की परिशानी हो, इस समय उसका अबाव देखने को मिल रहा है, एंबुलेंसे भी जाम में फ के उपर एक लंबा जाम लगा हुआ है, आधिति प्रताप सिंग लगातार वहां से रिपोर्ट कर रहे हैं, 20 से जादा एंबुलेंसे उसको फंसा हुआ, वो अब तक वहां पर गिन चुके हैं, और ये कतार, ये सिलसला लगातार बरकरार है, 20 से जादा एंबुलेंसे इस सम करे रास्ते से निकलने को मजबूर इस समय नजर आ रहे हैं, पुलिस की तरफ से जो सिरक्षा निगरानी है, वो बरकरार रखी जा रहे हैं, लेकिन बड़ा सवाल ये है, कि ऐसे में अगर जरूरी वाहन फंसते हैं, तो उनके लिए जम्मेदार कौन होगा, और गाजीपू लोग हैं, वो फंसे हुए नजर आ रहे हैं, इसके अंदर कई जरूरी सामान भी उनको ले जाने वाले वाहन फंसे हुए हैं, इसके अलावा जो आम लोग सफर करते हैं, वो सड़क पर फंसने को मजबूर नजर आ रहे हैं, और इसी तरीके की तस्वीर नजर आ रही है, और दिल्ली का निवासी है और दिल्ली के D&D की तस्वीर भी आपको दिखा वेते हैं देखिए ये दिल्ली नॉइडा दिल्ली फ्लाइवे है जो की दिल्ली को नॉइडा के इलाके से गौतम बुद्धनगर के इलाके से जोडता है ग्रेटर नॉइडा की तरफ जाता है और उस ज एक तरफ हमने आपको जानकी तस्वीर दिखाई हमने आपको दिखाई किस तरीके के सुरकषा इंतजान किये जा रहा है लेकिन इन प्रवेर्शन कारीयों की तरफ से क्या कुछ इंतजाम और तयारियां की गई है उसकी बानगी इन शे तस्वीरों में देख जिए तो देखे पोकलेंट मशीने हैं सवाल खड़ा होता है कि आंदोलन में इन पोकलेंट मशीनों की क्या जरूरत है साथ ही इस बार ट्रेक्टर के साथ कूच करने पर ये किसान प्रदर्शन कारी अड़े हुए हैं ऐसे में सवाल है कि क्या दिल्ली में पुलिस किसी भी सूरत में ट्रेक्टर के साथ इस तरीके के प्रवेश और इस तरीके के जट्थे को इजाज़त दे सकती है अब की बार इन प्रदर्शन कारीयों के पास स्पेशल मास्क भी देखने को मिल रहे हैं जो आसू गैस के गोलों से बचाव के साथ-साथ पैचान को छपाने में भी कारकर हो सकते हैं क्योंकि फेशल रिकर्गनेशन मुम्किन नहीं होता है साथ ही जेसी भी मशीने हैं तो क्या बैरिकेट तोडने की तैयारी के साथ प्रदर्शनकारी अधाखिल होना चाहते हैं। साथी लोहे के शील्ड भी इस्तमाल किये जा रहे हैं। और पतंगे भी उडाई जा रही हैं, पतंगों का भी इस्तमाल किया जा रहा है। तमाम सवाल हैं जो इन तस्वीरों के साथ खड़े हो रहे हैं। के लिए क्या इंतजाम किया जा रहा है। तो देखे, रजोकरी बॉर्डर के उपर लगे हुए भारी जाम की तस्वीर और साथ ही गाजीपूर बॉर्डर पर जाम के बीच फंसी हुई एम्बुलेंस की तस्वीर। आपके मन में भी ये सवाल होगा कि इस जाम के बीच पंसे हुए आम आदमी की तकलीफ को कम करने के लिए क्या कोई कभी कोई इंतजाम करेगा। और देखिए दिल्ली कूच पर अड़े हैं किसान लेकिन दिल्ली देश की राजधानी है इसलिए बहुत महत्पूर हो जाती है। और देखिए दिल्ली के इसलिए ये माना जा रहा है कि 26 जनवरी 2021 को जिस तरीके की तस्वीरी देखने को मिली थी क्या उन्हें दोहराने की कोशिश हो रही है ये सवाल भी खड़ा हो रहा है इस कूच के मार्च के एलान के साथ। कि सरकार चौथे दौर के बाद पांचवे दौर में सभी मुद्दों जैसे की MSP की मांग, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन, पराली का विशह, FIR पर बातचीत करने के लिए तैयार है। हमें शांती बनाए रखना जरूरी है। तो एक बार फिर जहां एक तरफ प्रदर्शन कारी दिल्ली कूच की मांग पर अड़े हैं, शंबो बॉडर पर उन्हें रोकने के लिए आंसु गयास के गोलों का अस्तमाल किया गया है। वहीं दूसरी तरफ के इंद्रिकरश्ची मंतरी अर्जुन मुंडा ने सोशल मीडिया पोस्ट के जरीए एक बार फिर किसान प्रदर्शन कारीयों को आमंतरित किया है कि वो बातचीत के लिए आएं। लगता तो ऐसा ही है सरकार अपनी तरफ से उनका स्टेटमेंट आया उन्होंने बयान भी दिया है मीडिया को अभी क्रिशी मंतराले में पहुंचे है कि हम चाहते हैं कि पांचवे दौर की बातचीत हो और हम सारे मुद्दों पर बातचीत करना चाहते हैं चाहे तो सब्सक्राइब बातचीत करने के प्लान में अपने आपको उपन नहीं कर रहे हैं तो कहीं नहीं बीच कर कोई रास्ता निकलेगा आप निकलेगा कि नहीं निकलेगा पांचवे दौर की बातचीत के लिए कोई समय तया नहीं हो आपको उताना चाहूँगों पड़े अभी मैंने बात कि चित की कि法σιमंत्राले में अभी यह ओफर दिया गया है उदर किया किसान कहते हैं उसके बाद समय तया होगा उसके बाद बैठ के बातचीत होगी उसके बाद निकलेगा क्यू़ कि निकले पर वो भी अच्छी तरीके से जानते लेकिन जिस तरीके का घमासान मचा हुआ है आम तोर पर जो सबसे बड़ा समस्या अंदोलनों में होती है कि इसमें पिस्ता हुआ आम इंसाने दिल्ली के आसपास के इलाकों में भयानक जाम इस समय लगा हुआ है सबकों पर एंबुलेस्स फसी हुई है उसके लिए जिम्मेदार उसके लिए वेवस्ता काउन करेगा देखिए बेवस्ता तो इसमें जिम्मार किसान भी है और सरकार भी है सरकार को इसका रास्ता निकालना पड़ेगा और किसानों की बात माननी पड़ेगा कि चुनावी समय है, किसानों ने भी इसलिए इस समय को चुना है, कि चुनाव का समय है, इस समय सरकार पर एक दबाब बनाने का समय होता है, और सरकार आम तोर पर इस समय में दबाब में आती है, बात मान जाती है, अलग बात है, यह सरकार उतनी दबाब में नहीं है, कि इस सर पारी सरकार नहीं बन पाएगी तिजरी बार बावजूद इसके किसानों की बात आपको माननी पड़ेगी और माननी पड़ेगी किस हद तक माननी पड़ेगी है सरकार ने अपना एक तैकर रखा होगा फॉर्मूला कि अगर हमने 23 फ़सलों पर MSP देने की बात की है तो 23 फ़स जाएड तोर पर यह समस्या बहुत पुरानी है बहुत लंबी है और इसके उपर जो फिलहाल जाम लगा है वो जाम नकेवल बाचीत की मेज पर लगा हुआ है बलकि दिल्ली की सड़कों और NCR के अंदर भी भारी जाम की तस्वीरे नजर आ रही हैं यह हम आपको लगातार आ रहे हैं किस तरीके से इस आंदोलन किसानों के कूच और उसके ऐलान के बाद किसान आंदोलन को लेकर हरियाना सरकार पंजाब सरकार के बीच भी बाचीत चल रही है और हाई कोट का रुख भी किया गया है लेकिन आपको यह बता दें कि किस तरीके की तस्वीरे सामने आ हैं अलग-अलग बॉर्डर पॉइंट से गाजीपूर बॉर्डर के उपर तीन घंटे से जाम है साथ ही डी एंडी फ्लाइवे पर डिली की तरफ आने वाले डिली से जाने वाले जो लोग हैं वो परेशान है क्योंकि बॉर्डर पर जाम लगा हुआ है रजोकरी बॉर्डर की बात की जाए तो वहां भी वाहनों की लंबी कतार नजर आ ये साथ ही गुरूग्राम के अंदर भी जाम की तसमीरें नजर आ रही और किसान अंदलोन के उपर हाई कोड़ का पर अरजीत से सुनवाई से इंकार कानून व्यवस्ता करने की जिम Guideермर पलिस की है हाई कोड़ की नहीं है तो देखे इस पूरे मामले को लेकर हाई कोट का दर्वाजा खट-कटाया था पंजाब और हर्याना सरकार की तरफ से लेकिन इस मामले में हाई कोट की तरफ से साफ कर दिया गया है कि कानून विवस्था सुनिश्चित करना पुलिस की जिम्मेदारी है राज्य प्रशासिन की जम्मेदारी है और इसलिए उन्हें इस मामले के अंदर आगे पहल करना चाहिए जो भी जम्मेदारी है ये उन्हें ने बाना चाहिए और साथ ही आपको बता दें कि पुलिस की तरफ से आंसू गैस का इस्तमाल किया गया है प्रदर्शन कारियों के साथ में हलकी घड़ब भी हुई है आंसू गैस के सोला गोले चोड़े गए हैं शंभू बॉडर के उपर लगातार बढ़ती हुई भीड और साथ ही इस भीड के साथ पॉकलेंड मशीन जैसी भी मशीने भी मौजूद हैं पूरे इंतजाम और तैयारी के साथ ये प्रदर्शन कारी हंगामा कर रहे हैं और इन प्रदर्शन कारी के हंगामे को तैतर बितर करने के लिए वहाँ पर आंसू गैस के गोलों का इस्तमाल भी किया गया है तो दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं लेकिन दिल्ली कूछ पर किस तरीके से प्रदर्शन कारी अड़े हुए हैं इन प्रदर्शन कारी को से हलका बलप्रयोग किया गया है यानि आसू गैस के गोलों का भी इस्तमाल किया गया है ताकि भीड को तितर बितर किया जा सके लेकिन शंबू बॉडर से कई किलोमेटर दूर रजोक्री बॉडर की तस्वीर कुछ इस तरीके की नजर आ रही है यानि रजोक्री बॉडर के उ तस्वीर आप देखिए किस तरीके की परेशानी से दिल्ली के लोग रूबरू हो रहे हैं साथ ही बात करें अगर गाजीपूर बॉर्डर की तो गाजीपूर बॉर्डर के उपर भी लंबा जाम देखने को मिल रहा है गाजीपूर बॉर्डर यानि वो इलाका वो एनेश 24 नै पीरे दिखाते हैं गुरुग्राम की भी क्योंकि गुरुग्राम और दिल्ली के पीच जो बॉर्डर मौजूद है जो टोल मौजूद है वहां पर भी इसी तरीके का लंबा जाम देखने को मिल रहा है इसी तरीके से गाडियां सडकों पर रेंग रही हैं घंटों से लोग इस जाम के अंदर फंसे हैं और ऐसे में लोग परेशान हैं लेकिन एक तरफ किसानों का ऐलान है दूसी तरफ पुलिस का इंतजाम है और इसके बीच लोग फंसे हुए हैं और लोग नकेवल गुरुग्राम गाजीपूर बॉर्डर रजोक्री बॉर्डर पर फंसे हुए है बलकि D&D जो फ्लाइवे है जो की Rapid Expressway है यानी तेज रफतार से दिल्ली और नॉड़ा के बीच सफर करने के लिए बनाया गया था वहाँ भी इस समय सडकों पर रेंगते हुए वहाँ नजर आ रहे हैं लंबा जाम D&D पर भी देखने को मिल रहा है और दिल्ली की ये परेशानी कब खत्म होगी ये हर दिल्ली बाला परेशान है दिल्ली NCR के अंदर रेखने वाले जो लोग हैं वो इस चीज़ से हलकान है परेशान है और ऐसे में एक बड़ी परेशानी जो हो रही है वो मरीजों को हो रही है क्योंकि दिल्ली NCR के इलाके के दिल्ली के अस्पतालों का रुख करने वाले जो तमाम मरीज हैं वो परिशान हैं क्योंकि इस जाम के कारण कई एम्बॉलेंसेस फंसी हुई है और आपका चालने जी नियूस लगातार इन तस्वीरों के साथ ये सवाल भी खड़ा कर रहा है कि अगर पुलिस की तरफ से सुरशा के इंतजाम किये गए हैं तो उसमें क्या ये इंतजाम संभब नहीं है कि एम्बॉलेंसेस जो एमर्जनसी वाहन हैं उनको निकलने के लिए कोई रास्ता बनाया जाए किसी तरीके की safe lane बनाई जाए किसी तरीके से उन्हें priority पर निकला जाए प्राथमिक्ता के आदार पर उन्हीं जगह दी जाए ये तस्वीरें हैं दिल्ली की सड़कों से और इसी तरीके की तस्वीरें अलग-अलग इलाकों से सामने आ रही है बैरिकेटिंग लगी हुई है यानि जो मल्टी लेन सड़क थी उसे सिंगल यूर्ट टू लेन के अंदर कर दिया गया है और उसके अंदर सबसे ज़ादा जो खामे आजा सबसे ज़ादा परेशानी की जो तस्वीरे होती है वो एमबुलेंस को देखने को कारण होती है दिल्ली में गाजीपूर में एमबुलेंस जाम में फंसी हुई है और यह जो जाम में फंसी हुई है यह सबसे जादा परेशान इसलिए करती है क्योंकि हाईवे पर गाड़ियों का लंबा जाम लगा हुआ है और एमबुलेंस अग आपको दिखा रहे हैं गाजीपुर वो बॉर्डर है जो NH24 के जरीए उत्तर प्रदेश के इलाकों उत्राँचल के इलाकों को जोड़ता है उत्राखंड के इलाकों को जोड़ता है दिल्ली से और ये एम्बुलेंस की फंसी हुई तस्वीर है ऐसे में सवाल मन में खड़ा होत इस लंबे कई किलो मिटर लंबे फंसे जाम के अंदर अटकी हुई एम्बुलेंस को लेकर भी है और अपेक्षा और उमीद है कि सुरक्षबल जो वहाँ पर तैनाथ हैं उनको कोशिश करनी चाहिए ट्राफिक पुलिस को भी कोशिश करनी चाहिए कि एम्बुलेंस को प्रा चास तरपर जो बॉर्डर पॉइंट्स हैं वहाँ पर देखने को मिल रहा है क्योंकि सुरक्षा के बारी इंतजाम किये गए हैं किसान इस जित के ओपर अड़े हुए हैं कि वो हर हाल में दिल्ली की तरफ कूच करेंगे जैसी भी मशीने पोकलेन मशीनों के साथ वो परवर्शन के लिए आना चाहते हैं पुलिस ने भी पुकता इंतजाम किये हैं कई जगा पर मल्टी लेयर सिक्यूरिटी लगाई गई है लेकिन जो ज़रूरी सामान की सप्लाई है आम आदमी के आवाजाही के रास्ते हैं जो आम आदमी खासतार पर स्कूल की बच्चे जो परिक्षा देने के लिए जा रहे हैं उन्हें सबसे ज़्यादा परिशानी का सामना करना पड़ रहा है और इसी तरीके से लंबे जाम की तस्वीरें D&D जो की दिल्ली नौइडा देली फ्लाइवे है वहाँ भी देखने को मिल रही है और गाडियां सडक पर रेंगती हुई नजर आ रही है सडकों पर लगे इस जाम के कारण और इस जाम से जूजने के लिए बीते कई दिनों से दिल्ली के लोग मजबूर है और ना केवल इसमें आम लोग फंसते हैं बलकि जरूरी सामान की जो आपूर्ती है वो भी प्रभावित होती है कामकाजी लोग इस समय सुबह का वक्त है लोग घंटों से जाम के अंदर फंसे हुए हैं और ये जाम की तस्वीरें दिल्ली के अलग-अलग इलाकों से सामने आ रही हैं दिल्ली के तीन इलाकों की तस्वीरें आब आपको दिखाते हैं किस तरीके से जाम लगा हुआ है आपको दिखाते हैं गाजीपूर बॉर्डर की तस्वीर जहां प्रदर्शन के कारण जो सुरक्षा के इंतजाम है वो पुखता किये गए है बॉर्डर को सीमित किया गया है व आज 11 बजे के वक्त दिल्ली की तरफ कूच करना है और सरकार या तो उनकी बात माने या उन्हें दिल्ली जाने का रास्ता दे लेकिन इसके बीच तस्वीरे हैं वो जाम की जहां दिल्ली में नजर आ रही हैं तो उसी तरफ दूसी तरफ शंभू बॉर्डर पर कुछ इस तरी और प्रवर्शन कारियों की तरफ से दिया गया था जब वो ऐलान कर चुके हैं कि दिल्ली बॉर्डर के लिए वो अपना कूच करेंगे प्रवर्शन कारियों के पास JCB मशीने भी हैं और प्रवर्शन कारी दिल्ली कूच की अपनी इसमांग के ओपर अड़े हुए हैं इसका इस्त bên भी कर रहे हैं साथी भारी शिल्ड भी इस्त इसमाल किये जा रहे हैं पूरी तयारी के साथ यह प्रवर्शन कारी जिद के ओपर अड़े हुए हैं कि इन्ने हर हाल में दिल्ली में दाखेल होना है और देखिए दो तसीव़ियां आपको दिखा रहा हैं एक तर के जाम की तस्वीरें अलग-अलग बॉर्डर दिली कुछ के लिए जो प्रदर्शनकारी है वो लगातार आड़े हैं और रोकने के लिए आपको बता दे पंजाब हर्याना शंभू बॉर्डर पर आसु गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं तो पुलिस की तरफ से यह कारवाई चोड़ गए शंभू बॉर्डर पर प्रदर्शनकारी का हंगामा आज फिर देखने को मिला पुलिस की तरफ से कारवाई करते वे आसु गैस के गोले छोड़ने पड़े प्रदर्शनकारी को वहां से हटाने के लिए कई लेर सुरक्षा वहां पर देखने को मिल रही है बैर चोड़े गए हैं तो दूसरी तरफ ग्रेटर नॉइडा की भी तस्वीर आप देखिए कैसे ट्रैक्टर वहां आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं साथी खनौरी बॉर्डर पर भी सुरक्षा इस वक्त चाक चौबन नजर आ रही है बिलकुल और ये तस्वीरे बया करत है कि किस तरह से हालात बच से बतर होते जा रहे हैं लेकिन इस सब का खामियाजा एक आम आदमी भुगत रहा है जो इन इलाकों से रोजाना अपने काम के लिए निकलता है अपने गंतवे तक पहुंचने की कोशिश करता है पुलिस की तरफ से कारवाई की जा रही है लगात ने कहा है कि वो किसानों से MSP पराली FIR के मुद्धे पर बाचीत को तयार है बिल्कुल और पाच्वे दौर की बाचीत के लिए किसानों को नियोता देते हैं ये कहना है और जुन मुंडा का साथी साथ उन्होंने ये भी कहा है कि बाचीत से ही किसे भी मुद्धे पर समाधा निकल सकता है अर्जुन मुंदा ने प्रदेश्चन कारियों से अपील की शांती बनाये रखने के लिए भी कहा क्या कुछ कहा आई आपको सुनवाते हैं चोथे दौर तक की बादचीत होने के बाद किशान संगठनों के माध्यम से जो प्रतिकरिया आई हम उसे संग्यान में लेते हुए पुना पाँचवे दौर की बैठक और उस बैठक में ऐसे सभी मुद्दे जिन मुद्दे पर हम मिलकर समाधान निकाल सकते हैं बारता के लिए हम तयार हैं चाहे वो MSP का हो, चाहे वो पराली का मुद्दा हो, चाहे FIR का हो, चाहे crop diversification का हो ऐसे सभी मुद्दे पर बाचीत के लिए हम तयार हैं और मैं यही निवेदन करूँगा कि सब को सांती के साथ ऐसे विश्यों पर बाचीत करते हुए समाधान ढूडने की जरूरत है तो क्रिशी मंतरी अरजिन मुद्दा को आपने सुना दिली कूच को लेकर किसानों की तयारी बता रही है कि प्लान कुछ बड़ा है और सीधे मोर्चा लेने के मूड में अब किसान नजर आ रहे हैं तस्वीरे देखिए और इससे अदाजा आप लगाईए कि अगर प्रदर्शन कारी आज फिर से अड़े तो किस तरह की तस्वीरे देखने को मिलेगी पिलकुल एक बार फिर दिल्ली एंसियार की जनता को जाम से जूजना पड़ेगा ये तमाम तस्वीरे आप देखिए किसान अपनी मांगो पर अड़े हैं हालकि क्रिशी मंत्री अरजन मुंड़ा को आपने अपसे कुछ दिर पहले सुना पांचवी दौर की बाचीत के लिए नियोता दिया है क्रिशी मंत्री ने और कहा है कि जो भी आपके मुद्दे हैं वो बाचीत से ही सुलजाए जा सकते हैं उसको लेकर बैठना होगा बाचीत का रास्ता निकालना होगा आज बड़ा गमासान और क्या है प्लान ये आपको हम बता रहे हैं ये देखे आपको प्रदर्शनकारी किसान जो हैं चेहरे पर मास्क लगाए नजर आ रहे हैं क्योंकि आसुग्यास की गोली लगातार अंदोलनकारी किसानों पर छोड़े गए थे वहाँ से भीड को हटाने के लिए और उस कारवाई से कैसे बचा जाए उसको लेकर देखे इस बार किसान तयार नजर आ रहे हैं क्या प्लानिंग के साथ आज दिल्ली कूच के लिए निकले हैं तमाम अंदोलनकारी किसान चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं चेहरा डखा हुआ है चश्मे लगाए हुए ताकि आँखों में नुकसान नहों और पोकलिन मशीन भी अपने साथ लेकर आज निकले हैं किसान साफ तोर पर तो देखिए बाचीत का दौर लगातार चल रहा है कभी दिन में बैठक होती है कभी रात बैठक होती है लेकिन कोई समाधान नहीं निकल पा रहा है पाचवे दौर की बैठक के लिए भी अब नियोता दे दिया है खुद कृशी मंत्री ये कह रहते लेकिन हम खड़े हैं हर्याना पंजाब के दाता सिंवाला बोटर पर जहां पर आज पंजाब के किसानों ने दिल्ली कूच का एलान किया था 11 बजे वो अल्टिमेटम खतम हो गया है और किसान अपनी मांगों पर खड़े हुए है कि वो दिल्ली कूच कर रहेंगे वो आप दूर से देख रहे हैं पंजाब का दासिंवाला बोटर रहा पर एक सरफ धर पहड़े हैं पंजाब के किसान दूसरी तरफ पहड़े है हर्याना पूलीटम के जवान पहरा मिंकेर आद जो पर साटों आज उनके लिए ख लोनों की तरह हैं और यह फोर्स पानात कर दीए, ताग एक न कीशान की भी करे जिल्ली कूछ नाइपर गहाए, परसाशन पूरी करे अखने तेमारे तीन सयोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं, आपको हम तीनों की बाथ लिके चलते, हमारे साथ राहूल हैं, हमारे साथ अबिद भार्धवाज ह और साथ ही हमारे साथ एक और से योगी मारे जूड़ें लेकिन सबसे पहले हम राहूल का रुख करना चाहेंगे राहूल तस्वीरे दिखाईए और दिखाईए किस तरह की तैयारी करके निकले आज किसान किसान नॉलेज पार्क से ले करके और ये सूरजपूर तक जा रहे हैं और भारती किसान दिकायत के दौरा ये बुलाए गया था ये ट्रेक्टर रैली बुलाए गई है मैं कैमरा मेंन से कहुँगा कि पुरे ट्रेक्टर रैली को दिखाएं कि यह लबी ट्रेक्टर रैली अचिक जानी गई है और नॉलेच पार्क से होते हुए सूरजबूर सक जाएं कि प्रफ कर देने का इसमें को अचीज जब देने का और यह पूरी एक रैली जो किसान के तोरा कुछा बाले गाई है यह लगा यह का जाए तो अपनी मांग़ों को लेकर के और इसके बाद यह पाद सुरजबूर तग जाएंगे जरार है आमित आपका रुख करूंगी शम्भू बॉर्डर पर इस वक्त आपकी मौजूद्गी और पिछली बार जो तस्वीरे शम्भू बॉर्डर पर देखने को मिले थी आज वहां हालात कैसे हैं अब भी जस जब हम बाचीत कर रहे हैं तो 26 करीब फिर गोले जो हैं वो छोड़े गए हैं सिंगू बॉर्डर पर बेर इससे पहले एक ख़बर बताई थी कि 5-7 हुआ हैं वो जानबूज कर अंदर आना चाहते हैं हिंसा को भड़काना चाहते हैं उनको पहले समझाया गया बा लगातार जो है इंपूट आ रहा है इंटेलिजेंस का इंपूट लगातार आ रहा है कि कुछ ऐसे शरारती तत्व है कुछ एंटी सोचल एलिमेंट है जो की यहां पर हिंसा भड़काना चाहते हैं उनको एक प्लाटफॉर्म की तरह लग रहा आई ये किसान नेताओं को अधिकारी को पताया तो फिर इन पर कारवाई की जाए अभी लगातार जो है आसुपयास के गोले छोड़े जा रहे हैं और तिती अभी पिर पुलिस की कारवाई से बचने के लिए किसान भी आज पूरी तयारी करकर आए आंदोलन करने के लिए आप सभी हमारे साथ बने र करेंगे बिल्कुल और दिल्ली के अडिशनल सीपी किस तरह से इस पूरे मामले पर और जो मौझूदा हालात है उस पर उनका क्या कुछ कहना आईए आपको सुनवाते हैं दिल्ली के हर बॉर्डर पर सुरक्षा चूख है और इसको ले कर कही न कहीं तमाम अला अधिकारी जो है वो भी लगातार गस कर रहे हैं और सारे बॉर्डर चेक कर रहा है हमारे साथ बात करने के लिए कलशी चरें सर किस तरीके से आज सुरक्षा का यहां पर इंतजाम हुआ है और जो क्योंकि यह सबसे ज़्यादा हैवी ट्रेफिक वाला बॉर्डर है कैसे लोगों को भी सहूलियत रहे इसके लिए काम किया जा देखे हमारा जो यह किसान की जो कॉल है इसमें इनको पीसफुली हैंडल करन जनरली भी ट्रेफिक ज़्यादा रहता है तो कहीं असुविदा ना हो और ट्रेफिक भी जल्दी से चल पाए तो हम ट्रेफिक स्टाफ के साथ मिलके कॉडिनेशन के साथ यह इंशोर कर रहे हैं कि आम जन का भी अच्छे से चलन हो सर कहीं न कहीं एक इंटल रिपोर्ट भी थी कि कुछ के सान सामाने वहनों से भी पहुंश सकते हैं क्या वहनों की तलासी को लेके भी कुछ काम चलती है हमारे साथ वाले स्टेट्स यहाँ पर यूपी में गाजियाबाद और नर्टा पुलिस जो यह इस्टरन देली का जो हमारा बॉर्डर लगता है उनके साथ वहां पर उनके साथ उनकी पुलिस के साथ पूरा राफता है और जैसे भी जब भी कोई इंटल मिलती है तो हम अप आपको सिंगू बॉर्डर लिए चलते हैं हमारे सयोगी शिवांक मिश्रा वहाँ पर मौझूद हैं शिवांक तस्वीरे दिखाईए सिंगू बॉर्डर की क्योंकि पिछली बात जब किसाना अंदोलन हुआ था तो सिंगू बॉर्डर पर ही बहुत बड़ी संख्या में किसान जो डेरा जमाए बैटे थे और लंबे वक्त तक वहाँ पर रुके थे आज वहाँ पर हालात कैसे नजर आ रहे हैं जे बिल्कुल देखे यही वो जगा है जहाँ पर किसान लंबे संख्या में जुटे थे और किसान उन्हें पर हैटकॉर्टर यहीं पर बनाया थे सिंगू बॉर्डर पर इस वक्त संख्यू बॉर्डर की तस्वीर यही है कि लगाता रेपिटेक्शन फोर्स की टीम लगाता सुबा से ही तैनात है यहाँ पर और सुबा से ही मुस्तैदी से सभी लोग खड़े हैं और शंबू बॉर्डर की स्थिखी की लगातार मॉनिटरिंग करें कि अगर किसान संभू बॉर्डर को क्रॉस करते है तो सिंगू बॉर्डर पर उन्हें रोकने के लिए डिली के भीतर यहां पर पूरी तरहाँ से मुस्तैदी से लगे हुए दूसरी एक और दस्वीर आपको दिखाते। जिस तरह से हम लोग सुबा से दिखा रहे हैं कि किसानों ने ट्रैक्टरों को मोडिफाई करा गया तो आप यह देखिए कि उससे बचने के लिए यहां पर यह जो कॉंक्रीट स्लैप्स के बीच में कॉंक्रीट मिक्षर को फिल करा गया ताकि जो उन्होंने मोडिफिकेशन करा है उस मोडिफिकेशन का प्रियोग करके वो सिंगु के भीतर नागुस्पा है और आईए एक बार और तस्वीर आपको दिखाते हैं और यह जो कॉंक्रीट मिक्षर है यह सिर्फ एक बैरिकेट में जितनी भी यहां पर कॉंक्रीट स्लैप्स की लेयर है हर सुखा सुखा कॉंक्रीट मिक्षर यहां पर कल रात से ही भर दिया गया था और इसे पक्का कर दिया गया था ताकि यह बिलकुल अभीद किला बन जाए बिलकुल अभीद दिवार बन जाए जिसको किसान पार ना कर पाई यहां से आप देखेंगी तो उपर से कटीले तारो को लगाया गया है और बेरिकेट्स को आपस में ही रस्यों से बांध दिया गया और यह सिती दोनों तरफ की है चाहे दाइयोर की यह तस्वीर हो और चाहे सडक के बाइयोर की दोनों जगहां पर ऐसा ही पुक्ता इंतजाम करा गया है ताकि अगर किसान शंबू बॉर्डर को क उसरी तरफ वज्रवाहन तैनाथ है और उसके अलावा पूरी रिजर्फोस 5000 के आसपास पुलिस कर्मी सुरक्षा कर्मी वो सभी यहां पर तैनाथ हैं दिल्ली पुलिस के रैपिडक्शन फोर्स के पैरमिलिटरी के और इस तरहां कि आप देखे कि कैसे कटीले तारों की एक उसका पूरा एक्जाम पर यहां पर भी दिख रहा है कि यहां पर भी लगातार मॉनिटरिंग करके विवस्ताओं को लगातार सुरक्षित करा रहा है अगर वहां से निकलते हैं तो यहां पर जल्द से जल्द क्योंकि तीन घंटे के आसपास का समय रहेगा शंबू से आपर मुस्ताइद है कि अगर वो शंबू बॉर्डर क्रोस करते हैं तो इस तरहां से तैयारियां करके उन्हें यहां पाहरियार के सीमा में बल्कुल शिवांग तस्वीरे बया कर रही है कि किस तरह से जो सुरक्षा करनी है सुरक्षा के वहां पर पुक्ता इंतिजामात कैसे भी जो पुलिस उनको रोकने की कोशिश करें तो उससे भी निपटने की तैयारी करके आये हैं दिली कुछ के लिए जो प्रदर्शिंकारी है वो लगातार आड़े हैं और रोकने के लिए आपको बता दे पंजाब हर्याना शंबू बॉर्डर पर आसु गैस के गोले छ बॉर गए शंबू बॉर्डर पर प्रदर्शिंकारी का हंगामा आझ पर देखने को और दो तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं शंबू बॉर्डर पर आसु गैस के गोले छोड़े गए हैं तो तो दूसरी तरफ ग्रेटर नॉइडा की भी तस्वीर आप देखिए कैसे ट्रैक्टर वहां आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं साथी खनौरी बॉर्डर पर भी सुरक्षा इस वक्त चाक चौबन नजर आ रही है बलकु लोगी तस्वीरे बया करती है कि किस तरह से हालात बच से बतर होते जा रहे हैं लेकिन इस सब का खामियाजा एक आम आदमी भुगत रहा है जो इन इलाकों से रोजाना अपने काम के लिए निकलता है अपने गंतवे तक पहुंचने की कोशिश करता है पुलिस की तरफ से कारवाई की जा रही है लगातार प्रिदर्शन कारियों से भी अपील की जा रही है कि आप जो लॉइन ओर्डर के सिती है उसको कम से कम ना बिगड़ने दे और आपको एक और बड़ी खबर बता दें केंद्रे क्रिशी मंत्री ने आंदोलन कारी किसानों को पांचवी दौर की बातचीत का नियोता दिया है अरजुन मुंडा ने कहा है कि वो किसानों से MSP पराली FIAR के मुद्दे पर बातचीत को तयार है पाचवी दौर की बातचीत के लिए किसानों को नियोता देते हैं यह कहना है अरजुन मुंडा का साथी साथ उन्होंने यह भी कहा है कि बातचीत से ही किसे भी मुद्दे पर समाधान निकल सकता है अर्जुन मुंडा ने प्रदेशन कारियों से अपील की शांती बनाये रखने के लिए भी कहा क्या कुछ कहा आईए आपको सुनवाते हैं चोथे दौर तक की बादचीत होने के बाद किशान संगठनों के माध्यम से जो प्रतिकरिया आई हम उसे संग्यान में लेते हुए पुना पाँचवे दौर की बैठक और उस बैठक में ऐसे सभी मुद्दे जिन मुद्दे पर हम मिलकर समाधान निकाल सकते हैं बारता के लिए हम तयार हैं चाहे वो MSP का हो चाहे वो पराली का मुद्दा हो चाहे FIR का हो चाहे crop diversification का हो ऐसे सभी मुद्दे पर बाचीत के लिए हम तयार हैं और मैं यही निवेदन करूँगा कि सबको सांती के साथ ऐसे विश्यों पर बाचीत करते हुए समाधान ढूणने की जरूरत है तो क्रिशी मंत्री अरजिन मुद्दा को आपने सुना दिली कूच को लेकर किसानों की तैयरी बता रही है कि प्लान कुछ बड़ा है और सीधे मोचा लेने के मूड में अब किसान नजर आ रहे हैं तस्वीरे देखिए और इससे अदाजा आप लगाईए कि अगर प्रदेशन कारी आज फिर से अड़े तो किस तरह की तस्वीरे देखने को मिलेगी पिलकुल एक बार फिर दिली एंसियार की जनता को जाम से जूचना पड़ेगा यह तमाम तस्वीरे आप देखिए किसान अपनी मांगो पर अड़े हैं हालकि क्रिशी मंत्री अरजन मुंदा को आपने अपसे कुछ दिर पहले सुना पांचवी दौर की बाचीत के लिए नियोता दिया है क्रिशी मंत्री ने और कहा है कि जो भी आपके मुद्दे हैं वो बाचीत से ही सुलजाए जा सकते हैं उसको लेकर बैठना होगा बाचीत का रास्ता निकालना होगा आज बड़ा गम आसान और क्या है प्लान यह आपको हम बता रहे हैं यह देखें आपको ब्रदर्शन कारी किसान जो हैं चेहरे पर मास्क लगाए नजर आ रहे हैं क्योंकि आसुग्यास की गोले लगातार आंदोलन कारी किसानों पर छोड़े गए थे वहाँ से भीड को हटाने के लिए और उस कारवाई से कैसे बचा जाए उसको लेकर देखें इस बर किसान तयार नजर आ रहे हैं क्या प्लानिंग के साथ आज दिली कूच के लिए निकले हैं तमाम आदोलन कारी किसान चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं चेहरा डखा हुआ है चश्मे लगाए हुए ताकि आँखों में नुकसान नहों और पोकलेन मशीन भी अपने साथ लेकर आज निकले हैं किसान साफ तोर पर तो देखिए बाठीत का दौर लगातार चल रहा है कभी दिन में बैठक होती है कभी देर रात बैठक होती है हम खड़े हैं हर्याना पंजाब के दातर सिंवाला बोटर पर जहां पर आज पंजाब के किसानों ने दिल्ली कूच का एलान किया था हम खतम हो गया है और किसान अपनी मांगों पर खड़े हुए है कि दिल्ली कूच कर रहेंगे वह आप दूर से देख रहे हैं पंजाब का दातर सिंवाला बोटर है जा पर एक तरफ खड़े हैं पंजाब के किसान दूसरी तरफ पड़े हैं हर्याना पुलिस के जवान पहरा था जबार मारे साथ जुड़ेए ऌपको हम रेंडीनों कि छम्त हैं हमेंता अब्ध भार्द हैं और साथ हमारी साथ एक और साथ आ करक फिल्द हैं लेकिन सबसे पहले हम राहुल का रुख कर न चाहेंगे राहू तस्वीरे दिखाई और दिखाईये किस तरह की तयारी करके निकलें आज किसान देखें क्योंकि किसान नॉलेज पार्क से ले करके और ये सूरजपूर तक जा रहे हैं और भार्ती किसान निकायत के द्वारा ये बुलाए गया था ये ट्रेक्टर रैली बुलाए गई है मैं कैमरा मेंन से कहूंगा कि पुरे ट्रेक्टर रैली को दिखाया है कि ये लबबी ट्रेक्टर रैली बाली गई है और नॉलेज पार्क से होते हुए सूरजपूर से जाएं कि द्वार्त की द्वार्त का देने का इस तक नाव को बढ़े कर ये सभी आउज आउज इसले हुए है और ये पूरी एक रैली जो किसानों के द्वारा दूबाली गई है ये लबबा ये का जाए तो अपनी माग़ों को लेकर के और इसके बाद ये सूरजपूर तक जाएंगे वहाँ जाएंगे वहाँ पर धर्णा परदर्शन पर भी बैठेंगे वहाँ पर बैठेंगे और तमाम ये कहा जाए कि इंतजमात के बारे में कहा जाए तो इस वक्त आपकी मौजूद्गी और पिछली बार जो तस्वीरे शंबू बॉर्डर पर देखने को मिले थी आज वहाँ हालात कैसे हैं देखें अब भी जस जब हम बातचीत कर रहे हैं तो 26 करीब फिर गोले जो हैं वो छोड़े गए हैं सिंगू बॉर्डर पर बेर इससे पहले एक ख़बर बताई थी कि 5-7 हुआ है वो जानबूज कर अंदर आना चाहते हैं हिंसा को भड़काना चाहते हैं उनको पहले समझा आया गया बार-बार और यह देखें 27 वा गोला भी जोड़ दिया गया है 27 गोले करके जो है एक ती चार नहीं 27 गोले एक एक करके जोड़े गए इससे पहले 16 गोले चोड़े गए थे क्योंकि चाहते हैं कुछ लोग यहां पर हिंसा बढ़े और लगातार जो है इंपूट आ रहा है इंटेलिजेंस का इंपूट लगातार आ रहा है कि कुछ ऐसे शरारती तत्व है कुछ एंटी सोचल एलिमेंट है जो कि यहां पर हिंसा भढ़काना चाहते हैं उनको एक प्लाटफॉर्म की तरह लग रहा है यह किसान नेताओं को समझना पड़ेगा देखिए और साथ लोग जब खड़े हुए थे तो वहां पर उन्होंने इनको हटाने की कोशिश की गई और फिर जब जवानों ने अपने अधिकारी को पताया तो उन्होंने कहा कि जैसे यह अंदर एंटर करते हैं तो फिर इन पर कारवाई की जाए अभी लगातार जो है आसुपया किस तरह से इस पूरे मामले पर और जो मौझूदा हालात है उस पर उनका क्या कुछ कहना आईए आपको सुनवाते हैं दिली के हर बॉर्डर पर सुरक्षा चूख है और इसको ले कर कहीं न कहीं तमाम अला अधिकारी जो हैं वो भी लगातार गस कर रहे हैं और सारे बॉर्डर चेक कर रहे हमारे साथ बात करने के लिए कल्सी चरहें सर किस तरीके से आज सुरक्षा का यहां पर इंतजाम हुआ है और जो क्योंकि यह सबसे ज़्यादा हैवी ट्रेफिक वाला बॉर्डर है कैसे लोगों को भी सहूलियत रहे हैं इसके लिए काम किया देखे हमारा जो यह किसान की जो कॉल है इसमें इनको पीसफुली हैंडल क करने के लिए पूरा इंतजाम यहां पर है लेकिन इससे भी ज्यादा हमारा फोकस यही है कि पब्लिक इन कन्विनियंस कम से कम हो हम यहां इसलिए यहां पर घुम रहे हैं देख रहे हैं कि अगर इस समय पी कार पे थोड़ा जनरली भी ट्रैफिक ज्यादा रहता है तो कहीं असुविदा ना हो और ट्रैफिक भी जल्दी से चल पाए तो हम ट्रैफिक स्टाफ के साथ मिलके कॉडिनेशन के साथ यह इंशोर कर रहे हैं कि आम जन का भी अच्छे से चलन हो सर कहीं न कहीं एक इंटल रिपोर्ट भी थी कि कुछ के सान सामाने वाहनों से भी पहुंश सकते हैं क्या वाहनों की तलासी को लेके भी कुछ काम चलती है हमारे साथ वाले स्टेट्स यहां पर यूपी में गाजियाबाद और नर्टा पुलिस जो यह इस्टरन देली का जो हमारा बार्टर लगता है उनके साथ वहाँ पर उनकी पुलिस के साथ पूरा राफता है और जैसे भी जब भी कोई इंटल मिलती है तो हम अपने तरीके से लौफुली इस जीज को हैंडल करेंगे और अब आपको सिंगू बॉर्डर लिए चलते हैं आज वहाँ पर हालात कैसे नजर आ रहे हैं जी बिल्कुल देखें यही वो जगा है जहां पर किसान लंबी संक्याम में जुटे थे और किसान उन्हें पर हैटकॉर्टर यहीं पर बनाया थे सिंगू बॉर्डर भी इस वक्त सिंगू बॉर्डर की तस्वीर नहीं है कि लगाता रेपिडेक्शन फोर्स की टीम लगाता सुबा सही तैनात है यहाँ पर और सुबा सही मुस्तहदी से सभी लोग खड़े हैं और शंबू बॉर्डर की सिथीक की लगातार मॉनिटरिंग करें कि अगर किसान संबू बॉर्डर को क्रॉस करते हैं तो सिंगू बॉर्डर पर उन्हें रूखने के लिए दिल्ली के भीतर यहाँ पर पूरी तरहां से मुस्तहदी से लगे हुए दूसरी एक और तस्वीर आपको दिखाते हैं जिस तरह से हम लोग सुबा से दिखा रहे हैं कि किसानों ने ट्रैक्टरों को मॉडिफाई करा गया तो आप यह देखिए कि उससे बचने के लिए यहाँ पर यह जो कॉंक्रीट स्लैप्स के बीच में कॉंक्रीट मिक्षर को गया ताकि जो उन्होंने मॉडिफिकेशन करा है उस मॉडिफिकेशन का प्रियोग करके वो सिंगू के भीतर ना गुस्पा है और आईए एक बार और तस्वीर आपको दिखाते हैं और यह जो कॉंक्रीट मिक्षर है यह सिर्फ एक बैरिकेट में जितनी भी यहाँ पर कॉं पसमें ही रसीयों से बांध दिया गया और यह सिती दोनों तरफ की है चाहे दाइयोर की यह तस्वीर हो और चाहे सडक के बाइयोर की दोनों जगहां पर ऐसा ही पुक्ता इंतजाम करा गया है ताकि अगर किसांद शंबू बॉर्डर को क्रॉस करते हैं और वो दिल्ली की सी दिमा में प्रिवेश ना कर पाए तो यह सिती है समय शंबू बॉर्डर की और दूसरी तरफ वज्रवाहन तैनात है और उसके अलावा पूरी रिजर्फोस 5000 के आसपास पुलिस कर्मी सुरक्षा कर्मी वो सभी यहां पर तैनात हैं दिल्ली पुलिस के रैपिड़क्शन फो रही है तो उसकी उसका पूरा एक्जाम पर यहां पर भी दिख रहा है कि यहां पर भी लगातार मॉनिटरिंग करके विवस्ताओं को लगातार सुरक्षित कर रहा है अगर वहां से निकलते हैं तो यहां पर जल्द से जल्द क्योंकि तीन घंटे के आसपास का समय रहेगा शम्भू बॉर्डर से लेकर सिंगू बॉर्डर तक का जो पूरी दूरी है तो पहले से ही पुलिस आपर मुस्तायद है कि अगर वो शम्भू बॉर्डर क्रोस करते हैं तो इस तरहां से तैयारियां करके उन्हें यहां पाहरियान की सीमा बल्कुल शिवांक तस्वीरे बया पूर रखने के साहथ वहां पर कैसे भी जो पुलिस उनको रोकने की कोशिश करें तो उससे भी निपटने की तैयारी करके आये हैं दिली कुछ के लिए जो प्रदर्शनकारी है वो लगातार अड़े हैं और रोकने के लिए आपको बता दे पंजाब हरियाना शंबू बॉर्डर पर आसु गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं तो पुलिस की तरफ से ये कारवाई की जा रही है शंबू बॉर्डर पर प्रदर्शनका का हंगामा आज भी देखने को मिला पुलिस की तरफ से कारवाई करते वे आसु गैस के गोले छोड़ने पड़े प्रदर्शनकारियों को वहां से हटाने के लिए कई लेर सुरक्षा वहाँ पर देखने को मिल रही है बैरिकेज लगाए गए हैं दिली में प्रविश की इज प्रदर्शनकारियों को नहीं दी जा रही है और इसी को लेकर वहां पर हंगामा बर्पा नजर आ रहा है पुलिस की तरफ से कारवाई और दो तस्वीरे आपको हम दिखा रहे हैं शंभू बॉर्डर पर आसु गैस के गोले छोड़े गए हैं तो दूसरी तरफ ग्रेटर न प्रदर्शनकारियों को पांचवी दोर की बाचीत का नियोता दिया है अरजुन मुंडा ने कहा है कि वो किसानों से MSP पराली FIAR के मुद्धे पर बाचीत को तयार है बिलकुल और पाचवी दोर की बाचीत के लिए किसानों को नियोता देते हैं ये कहना है अरजुन मुंडा का साथी साथ उन्होंने ये भी कहा है कि बाचीत से ही किसी भी मुद्धे पर समाधान निकल सकता है अरजुन मुंडा ने प्रदर्शनकारियों से अपील की शांती बनाए रखने के लिए भी कहा क्या कुछ कहा आई ये आपको संवाते हैं चोथे दोर तक की बाचीत होने के बाद किशान संगठनों के माध्यम से जो प्रतिक्रिया आई हम उसे संग्यान में लेते हुए पुना पांचवे दोर की बैठक और उस बैठक में ऐसे सभी मुद्धे जिन मुद्धे पर हम मिलकर समाधान निकाल सकते हैं बारता के लिए हम तयार है चाहे वो MSP का हो चाहे वो पराली का मुद्धा हो चाहे FIR का हो चाहे क्रॉप डाइवर्शिफिकेशन का हो ऐसे सभी मुद्धे पर बाचीत के लिए हम तयार है और मैं यही निवेदन करूँगा कि सब को सांती के साथ ऐसे विश्वयों पर बाचीत करते हुए समाधान ढूडने की जरूरत है तो क्रिशी मंत्री अरजिन मुद्धा को आपने सुना दिली कूच को लेकर किसानों की तयारी बता रही है कि प्लान कुछ बड़ा है और सीधे मोचा लेने के मूड में अब किसान नजर आ रहे हैं तस्वीरे देखिए और इससे अदाजा आप लगाईए कि अगर प्रदेशन कारी आज फिर से अड़े तो किस तरह की तस्वीरे देखने को मिलेगी पिल्कुल एक बार फिर दिली एंसियार की जनता को जाम से जूजना पड़ेगा यह तमाम तस्वीरे आप देखिए किसान अपनी मांगो पर अड़े हैं हाला कि कृष्णी मंत्री अरजन मुंड़ा को आपने अपसे कुछ दिर पहले सुना भीड को हटाने के लिए और उस कारवाई से कैसे बचा जाए उसको लेकर देखिए इस बार किसान तयार नजर आ रहे हैं क्या प्लानिंग के साथ आज दिली कूछ के लिए निकले हैं तमाम अंदोलनकारी किसान चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं चेहरा डखा हुआ है चश्मे लगाए हुए ताकि आँखों में नुकसान नहों और पोकलिन मशीन भी अपने साथ लेकर आज निकले हैं किसान साफ तर पर तो देखिए बाचीत का दौर लगातार चल रहा है कभी दिन में बैठक होती है कभी देरात बैठक होती है लेकिन कोई समाधान नहीं निकल पा रहा है पाचवे दौर की बैठक के लिए भी अब नियोता दे दिया है खुद कृषी मंतरी ये कह रहे थे लेकिन आप देखिए किस तरह से अलग-अलग तरीके से यहाँ पर प्रदर्शन कारी जो है वो प्रदर्शन करने के लिए तैयार हैं। और जीन्द में भी बॉर्टर पर पंजाब और हर्याना दोनों राज्यों की पुलिस अलर्ट पर हैं। और हमारे तीन सायोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं। और साथ ही हमारे साथ एक और सायोगी हमारे जुड़ गए हैं। लेकिन सबसे पहले हम राहूल का रुख करना चाहेंगे। राहूल तस्वीरे दिखाईए और दिखाईए किस तरह की तैयारी करके निकले आज किसान। किसान नौलेज पार्क से लेकरके और ये सूरजपूर तक जा रहे हैं। और भार्ती किसान निकायत के द्वारा ये बुलाए गया था, ये ट्रेक्टर रैली बुलाए गई है। मैं कैमरामें से कहाँगा कि पूरे ट्रेक्टर रैली को दिखाएं कि ये लबी ट्रेक्टर रैली आज से लाली गई है। और नौलेज पार्क से होते हुए सूरजपूर कर चाहें कि द्वार्ण मांगें। तो अपनी मांगें को अबस्ताइब लिए ट्रेक्टर रैली जो किसाम के द्वारा दिल्गा लेकर के और इसके लाद ये शूरजपूर तक जाएंगे ये तस्वीरे बया करती है कि किस तरह की तैयारी है रहा हुए लेकिन हमारे बाकी भी संवादात हमारे साथ जुड़ गया है देखे अब भी जस जब हम बाचीत कर रहे हैं तो 26 करीब फिर गोले जो है वो छोड़े गए हैं इससे पहले एक खबर बताई थी कि पांच से साथ युवा है वो जानबूज कर अंदर आना चाहते हैं कुछ लोग यहां पर हिंसा बड़े और लगातार जो है इंपूट आ रहा है इंटेलिजेंस का इंपूट लगातार आ रहा है कि कुछ ऐसे शरारती तत्व है कुछ एंटी सोचल एलिमेंट है जो की यहां पर हिंसा बड़काना चाहते हैं उनको एक प्लाटफॉर्म की तरह लग रहा है ये किसान नेताओं को समझना पड़ेगा देखिए अभी आप देखें कि किस तरह से बैज जैसे आपको बता रहा हूं की 27 गोले अभी और 16 सुबह चोड़े गए थे उनको पहले समझाया गया लगातार वहां पर जो है वहां पर एनाउस्मेंट की जारी थी वह लोग 5-7 लोग जो है वहां पर खड़े हुए थे और 7 लोग जब खड़े हुए थे तो वहां पर उन्होंने इनको हटाने की कोशिश की गई और फिर जब जवानों ने अपने अधिकारी को बताया तो उन्होंने कहां कि जैसे यह अंदर एंटर करते हैं तो फिर इन पर कारवाई की जाए अभी लगातार जो है आशुक्यास की गोले चोड़े जा रहे हैं और तिती अभी फिर लिए लिए कि पुलिस की कारव हैं दिली के हर बॉर्डर पर सुरक्षा चूख है और इसको ले कर कहीं न कहीं तमाम अला अधिकारी जो हैं वो भी लगातार गस कर रहे हैं और सारे बॉर्डर चेक कर रहे हमारे साथ बात करने के लिए कलसी चरहें सर किस सरीके से आज सुरक्षा का यहां पर इंतजाम और जो क्योंकि यह सबसे ज़्यादा हैवी ट्रैफिक वाला बॉर्डर है कैसे लोगों को भी सहूलियत रहे इसके लिए कान किया देखे हमारा जो यह किसान की जो कॉल है इसमें इनको पीसफुली हैंडल करने के लिए पूरा इंतजाम यहां पर है लेकिन इससे भी ज़्य यही है कि पब्लिक इन कन्विनियंस कम से कम हो हम यहां इसलिए यहां पर घूम रहे हैं देख रहे हैं कि अगर इस समय पी कार पे थोड़ा जनरली भी ट्रैफिक ज़्यादा रहता है तो कहीं असुविदा ना हो और ट्रैफिक भी जल्दी से चल पाए तो हम ट्रैफिक साथ मिलके कोर्डिनेशन के साथ यह शोर कर रहे हैं कि आम जनका भी अच्छे से चलणों कहीं नہ कहीं पूर्ड लगत उनके साथ वहां पर उनके साथ उनकी पुलिस के साथ पूरा राफता है और जैसे भी जब भी कोई इंटल मिलती है तो हम अपने तरीके से लौफुली इस जीज को हैंडल करेंगे अब आपको सिंगू बॉर्डर लिए जलते हैं हमारे सयोगी शिवांक मिश्रा वहां पर मौझूद हैं शिवांक तस्वीरे दिखाईए सिंगू बॉर्डर की क्योंकि पिछली बार जब किसाना अंदोलन हुआ था तो सिंगू बॉर्डर पर ही बहुत बड़ी संख्या में कि बॉटे थे और किसान उन्हें पर हैड़कोर्टर यहीं पर बनाया था सिंगू बॉर्डर पर इस वक्त सिंगू बॉर्डर की तस्वीर ही है कि लगाता रेपेडेक्शन फोर्स की टीम लगाता सुबा सही तैनात है यहाँ पर और सुबह सही मुस्तहदी से सभी लोग करें और शंबू बॉर्डर की तितीक की लगातार मानेटरिंग करें कि अगर किसान संबू बॉर्डर को खरते हैं तो इन्हें रोखने के लिए दिली के भीतर यहां पर पुरी तरह से मुस्तहदी से लगे हुए दूसरी एक और दस्वीर आपको दिखाते जिस तरह से अभी जिसार से हम लोग सुबा से दिखा रहे हैं कि कैसे किसानों ने ट्रैक्टरों को मॉडिफाई करा गया तो आप यह देखिए कि उससे बचने के लिए यहां पर यह जो कॉंक्रीट स्लैप्स के बीच में कॉंक्रीट मिक्षर को फिल करा गया ताकि जो उन्होंने प्रियोग करके वो सिंगू के भीतर ना गुस्पा है और आए एक बार और तस्वीर आपको दिखाते हैं यह जो कॉंक्रीट मिक्षर है यह सिर्फ एक बैरिकेट में जितनी भी यहां पर कॉंक्रीट स्लैप्स की लेयर है हर जगा सुखा सुखा कॉंक्रीट मिक्षर यहां कल रात से ही भर दिया गया था और इसे पका कर दिया गया था ताकि यह बिलकुल अभीद किला बन जाए बिलकुल अभीद दिवार बन जाए जिसको किसान पार ना कर पाई यहां से आप देखेंगी तो उपर से कटीले तारों को लगाया गया है और बैरिकेट्स को आपस मे ही रसियों से बांध दिया गया और ये सिती दोनों तरफ की है चाहे दाइयोर की ये तस्वीर हो और चाहे सडक के बाइयोर की दोनों जगहाँ पर ऐसा ही पुक्ता इंतजाम करा गया है ताकि अगर किसान शंबू बॉर्डर को क्रॉस करते हैं और वो दिल्ली की सीमा की तरफ बढ़ते हैं तो जितनी भी उन्होंने तयारिया करी उनकी सारी तयारिया शंबू बॉर्डर पर आकर धराशाही हो जाए और वो दिल्ली की सीमा में प्रिवेश ना कर पाए तो ये सिती है समय शंबू बॉर्डर की और दूसरी तरफ वजरवाहन तैनात है और उसके अलाव तकरीबन तकरीबन 20 लेरिंग है ये शंबू बॉर्डर पर तो अब ऐसे में यही देखना होगा कि आखिर शंबू बॉर्डर की सिती कह रहती हो लगातार मॉनिटरिंग की जारी शंबू बॉर्डर पर अगर कुछ भी हल चल हो रही है तो उसकी उसका पूरा एक्जाम पर यहां पर भी दिख रहा है कि यहां पर भी लगातार मॉनिटरिंग करके विवस्ताओं को लगातार सुरक्षित करा रही है अगर वहां से निकलते हैं तो यहां पर जल्द से जल्द क्योंकि तीन घंटे के आसपास का समय रहेगा शंबू बॉर्डर से लेकर सिंगू बॉर् कर्ते हैं तो इस तरह से तयारीा करें उन्हें यहां पहरियान के सीमा में हैं करनी है सुरक्षा के वहाँ पर पुक्ता इंतिजामात करिए गया है इसके बावजूद पिशली बार जो तस्वीरें हमें देखने को मिल रही थी राहुल वो भी बया करती है कि अगर पुलिस ने इंतिजाम बनाया हुआ है अपनी ओर से पूरी कोशिश की है तो जो प्रदर् जाब हरियाना शंबू बॉर्डर पर आसुगैस के गोले छोड़े जा रहे है तो पुलिस की तरफ से ये कारवाई की जा रही है शंबू बॉर्डर पर प्रदर्शनकारियों का हंगामा और उन्हें रोकने के लिए आसुगैस के गोले छोड़े जा रहे है शंबू ने पड़े प्रधरशनकारियों को यहां से हटाने के लिए कई लेयर सुरक्षा वहां पर देखने को मिल रही है बैरिकेज लगाए गए हैं दिलिलatan स्वेर अग्रक हें और गैज़ी ए और हवे सब्सक्राइब को नहीं धी जाzwischen कारियों को नहीं दी जा रही पर भी सुरक्षा इस वक्त चाक चौबन नजर आ रही है बिल्कुल और ये तस्वीरे बया करती है कि किस तरह से हालात अब बच से बतर होते जा रहे हैं लेकिन इस सब का खामियाजा एक आम आदमी भुगत रहा है जो इन इलाकों से रोजाना अपने काम के लिए निकलता है गंतवे तक पहुंचने की कोशिश करता है पुलिस की तरफ से कारवाई की जा रही है लगातार प्रिदर्शन कारियों से भी अपील की जा रही है कि आप जो लॉइन ओर्डर के सिती है उसको कम से कम ना बिगड़ने दे और आपको एक और बड़ी खबर बता दे हैं केंद् अजुन मुंडा का साथी साथ उन्होंने ये भी कहा है कि बादचीत से ही किसी भी मुद्धे पर समाधान निकल सकता है अजुन मुंडा ने प्रिदर्शन कारियों से अपील की शांती बनाये रखने के लिए भी कहा क्या कुछ कहा आईए आपको सुनवाते हैं चोथे दौर तक की बादचीत होने के बाद किशान संगठनों के माध्यम से जो प्रतिक्रिया आई हम उसे संग्यान में लेते हुए पुना पांचवे दौर की बैठक और उस बैठक में ऐसे सभी मुद्धे जिन मुद्धे पर हम मिलकर समाधान निकाल सकते हैं बारता के लिए हम तयार है चाहे वो MSP का हो चाहे वो पराली का मुद्धा हो चाहे FIR का हो चाहे क्रॉप डाइबर्सिफिकेशन का हो ऐसे सभी मुद्धे पर बाचीत के लिए हम तयार है और मैं यही निवेदन करूँगा कि सबको सांती के साथ ऐसे विश्वयों पर बाचीत करते हुए समाधान ढूंडने की जरूरत है तो क्रिशी मंत्री अर्जिन मुद्धा को आपने सुना दिली कूच को लेकर किसानों की तयारी बता रही है कि प्लान कुछ बड़ा है और सीधे मोचा लेने के मूड में अब किसान नजर आ रहे हैं तस्वीरे देखिए और इससे अदाजा आप लगाईए कि अगर प्रदेशन कारी आज फिर से अड़े तो किस तरह की तस्वीरे देखने को मिलेगी पिल्कुल एक बार फिर दिली एंसियार की जनता को जाम से जूचना पड़ेगा यह तमाम तस्वीरे आप देखिए किसान अपनी मांगो पर अड़े हैं हालकि क्रिशी मंत्री अरजन मुंड़ा को आपने अपसे कुछ दिर पहले सुना भीड को हटाने के लिए और उस कारवाई से कैसे बचा जाए उसको लेकर देखिए इस बर किसान तयार नजर आ रहे हैं क्या प्लानिंग के साथ आज दिली कूछ के लिए निकले हैं तमाम अंदोलन कारी किसान चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं चेहरा डखा हुआ है चश्मे लगाए हुए ताकि आँखों में नुकसान नहों और पोकलिन मशीन भी अपने साथ लेकर आज निकले हैं किसान साफ तोर पर तो देखिए बाचीत का दौर लगातार चल रहा है कभी दिन में बैठक होती है कभी देरात बैठक होती है लेकिन कोई समाधान नहीं निकल पा रहा है पाचवे दौर की बैठक के लिए भी अब नियोता दे दिया है खुद कृषी मंत्री ये कह रहते लेकिन आप देखिए किस तरह से अलग-अलग तरीके से यहाँ पर प्रदर्शन कारी जो है वो प्रदर्शन करने के लिए तैयार हैं और जीन्द में भी बौर्टर पर पर पंजाब और हर्याना दोनों राज्यों की पुलिस अलर्ट पर है देखिए जी नियूस की ये रिपोर्ट हम खड़े हैं हर्याना पंजाब के दातर सी वाला बोटर पर जहां पर आज पंजाब के किसानों ने दिल्ली कूच का एलान किया था जारा मज़े वो अल्टीमेटम खतम हो गया है और किसान अपनी मांगों पर खड़े हुए है कि वो दिल्ली कूच का रहेंगा वो आप पर जातरी दम लेंगे उनकी मांगे नहीं मानी गई तो बैरीगेट साथ और यह पूर्स पैनाथ कर दिका कि किसान किसी भी तरह दिल्ली कूच नहीं पर परशाशन पूरी तरह और हमारे तीन सायोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं आपको हम तीनों के बात लेके चलते हमारे साथ राहूल हैं हमारे साथ अब भार्दवाज हैं और साथ ही हमारे साथ एक और सायोगी हमारे जुड़ गें लेकिन सबसे पहले हम राहूल का रुख करना चाहेंगे राहूल गाइड के दोरह बुलाए गया था, ये ट्रैक्टर रैली पुलाए गई है। मैं कैमरा में से कहूंगा की पुरे ट्रैक्टर रैली को दिखाएंगा कि ये लगवी ट्रैक्टर रैली इसाशी जानी गई है। और नॉलेज़ पार्क से होते हुए शूरजबूर सक्याएं के लिए वास का देने का इन सब्सक्राइब को पुरी एक रहनी जो किसामों के द्वारा दिल्का ले गई है ये बहुत लबा ये कहा जए तो और इसके बाद ये सूरजबूर तक जाएंगे वहाँ जाना पर धर्ना परतर्शन पर भी बैठेंगें और तमम ये कहा जाए कि इंतजबात के बारे में कहा जाए तो तो ये तस्वीरे बया करती है कि किस तरह की तयारी है रहो लेकिन हमारे बाकी भी संवादात हमारे साथ जुड़ गया है शिवांक और आमित हमें नजर आ रहे हैं आमित आपका रुक करूंगी शंबू बॉर्डर पर इस वक्त आपकी मौजूदगी और पिछली बार जो तस् पर बताई थी कि 5-7 हुआ है वो जानबूज कर अंदर आना चाहते हैं हिंसा को भड़काना चाहते हैं उनको पहले समझाया गया बार बार और ये देखिए 27 गोले एक एक करके जो है एक देव ती चार नहीं 27 गोले एक एक करके जो है भी छोड़े गए इस से पहले 16 गोले की तरह लग रहा आईए किसान नेताओं को समझना पड़ेगा देखिए अभी आप देखें कि किस तरह से बैजसे आपको बता रहा हूं कि 27 गोले और 16 सुबह चोड़े गए थे उनको पहले समझाया गया लगातार वहां पर जो है वहां पर एनौस्मेंट की जारी थी वह ल कारवाई की जाए अभी लगातार जो है आसुपयास के गोले चोड़े जा रहे हैं और तिती अभी फिर लंबीर होती दिखाए दिखने के लिए कि सान भी आज पूरी तैयारी करकर आएं आंदोलन करने के लिए आप सभी हमारे साथ बने रहे हैं सिशिवांक मिश्रा भी ज सुरक्षा चूख है और इसको ले कर कहीं न कहीं तमाम अला अधिकारी जो हैं वो भी लगातार गर्स कर रहे हैं और सारे बॉर्डर चेक कर रहे हमारे साथ बात करने के लिए कलसी चरहें सर किस सरीके से आज सुरक्षा का यहां पर इंतजाम हुआ है और जो क्योंकि यह सब यह कि पब्लिक इन कन्विनियंस कम से कम हो हम यहां इसलिए यह यहां पर घूम रहे हैं देख रहे हैं कि अगर इस समय पी कार पे थोड़ा जनरली भी ट्रैफिक जादा रहता है तो कहीं असुविदा ना हो और ट्रैफिक भी जल्दी से चल पाए तो हम ट्रैफिक स्टाफ के साथ मिल के कोडिनेशन के साथ यह इंशूर कर रहे हैं कि आम जन का भी अच्छे से चलन हो सर कही न कही एक इंटल रिपोर्ट भी थी कि कुछ के सान सामाने वाहनों से भी पहुँश सकते हैं क्या वाहनों की तलासी गुले की भी कुछ काम चलती है हमारे साथ वाले स्टेट्स यहां पर यूपी में गाजियाबाद और नर्टा पुलिस जो यह इस्टरन देली का जो हमारा बॉर्डर लगता है उनके साथ वहां पर उनके साथ उनकी पुलिस के साथ पूरा राफता है और जैसे भी जब भी कोई इंटल मिलती है तो हम अपने तरीके से लौफली इस जीज को हैंडल करेंगे और आपको सिंगू बॉर्डर लिए जलते हैं हमारे सयोगी शिवांक मिश्रा वहां पर मौजूद हैं शिवांक तस्वीरे दिखाईए सिंगू बॉर्डर की क्योंकि पिछली बार जब किसान आंदोलन हुआ था तो सिंगू इस वक्त सिंगू बॉर्डर की तस्वीर नहीं है कि लगाता रेपिडेक्शन फोर्स की टीम लगाता सुबा से ही तैनात है यहां पर और सुबह से ही मुस्तहदी से सभी लोग खड़े हैं और शंबू बॉर्डर की स्थिखी की लगातार मॉनिटरिंग करें कि अगर किसान स समभू बॉर्डर को क्रोस करते हैं तो सिंगू बॉर्डर और पर उन्हें रोकने का लिए दिल्ली के भीतर यहां पर पूरी तरहां से मुस्तहदी से लगे हुए दूसरी एक और तस्वीर आपको दिखाते जिस तरहां से अभी इम जिस तरहां से हम लोग सुबा से दिखा रहे हैं कि कैसे किसानों ने ट्रैक्टरों को मॉडिफाई करा गया तो आप यह देखिए कि उससे बचने के लिए यहां पाद यह जो कॉंक्रीट स्लैप्स के बीच में कॉंक्रीट मिक्षर को फिल करा गया ताकि जो उन्होंने मॉडिफिकेशन करा है उस मॉडिफिकेशन का प्रियोग करके वो सिंगू के भीतर ना गुस्पा है और आईए एक बार और तस्वीर आपको दिखाते हैं और यह जो किसान पार ना कर पाई यहां से आप देखेंगी तो उपर से कठीले तारों को लगाया गया है और बेरिकेट्स को आपस में ही रस्यों से बांध दिया गया और यह सिती दोनों तरफ की है चाहे दाइयोर की यह तस्वीर हो और चाहे सडक के बाइयोर की दोनों जगहा पर ऐ दिल्ली की सीमा में प्रिवेश ना कर पाई तो यह सिती है समय सिंगो बॉर्डर की और दूसरी तरफ वज्रवाहन तैनात है और उसके अलावा पूरी रिजर्फोस पांच सदार के आसपास पुलिस कर्मी सुरक्षा कर्मी वो सभी यहां पर तैनात हैं दिल्ली पुलिस के यहां पर पहले से ही लाकर डाल दी गई है कि अगर वहां से जलते हैं तो यहां पर जल्से जल्ट क्योंकि तीन घंटे के आसपास का समय रहे गा शम्भू बॉर्डर से लेकर सिंगो बॉर्डर तक का पूरी दूरी है तो पहले से ही पुलिस यहां-पर मुस्ताइद है कि अगर वो शम्भू बॉर्डर क्रॉस करते तो इस तरहां से त पूरी सुरक्षा रखने के साथ साथ वहां पर कैसे भी जो पुलिस उनको रोकने की कोशिश करें तो उससे भी निपटने की तैयारी करके आये हैं। शंबू बॉर्डर पर आज एक भर फिर तनाफ की स्थिती बंती नजर आ रही है। इसकी तरफ से का रवाई और दो तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं शंबू बॉर्डर पर आंसु गैस के गोले छोड़े गए हैं। तो दूसरी तरफ ग्रेटर नॉइडा की भी तस्वीर आप देखिए कैसे ट्रैक्टर वहाँ आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। की खनौरी बॉर्डर पर भी सुरक्षा इस वक्त चाक चौबर नजर आ रही है। की खनौरी ने आंदोलन कारी किसानों को पांचवी दौर की बाचीत का नियोता दिया है। अरजुन मुंडा ने कहा है कि वो किसानों से MSP, पराली, FIR के मुद्धे पर बाचीत को तयार है। बिल्कुल और पाच्वे दौर की बातचीत के लिए किसानों को नियोता देते हैं ये कहना है अरजुन मुंडा का साथी साथ उन्होंने ये भी कहा है कि बातचीत से ही किसी भी मुद्धे पर समाधान निकल सकता है अरजुन मुंडा ने प्रेजर्शन कारियों से अपील की शा तिक्रिया आई हम उसे संग्यान में लेते हुए पुना पांचवे दोर की बैठक और उस बैठक में ऐसे सभी मुद्दे जिन मुद्दे पर हम मिलकर समाधान निकाल सकते हैं बारता के लिए हम तयार हैं चाहे वो MSP का हो, चाहे वो पराली का मुद्दा हो, चाहे FIR का हो, चाहे crop diversification का हो ऐसे सभी मुद्दे पर बाचीत के लिए हम तयार हैं और मैं यही निवेदन करूँगा कि सब को सांती के साथ ऐसे विश्वयों पर बाचीत करते हुए समाधान ढूडने की जरूरत है तो क्रिशी मंत्री अर्जिन मुद्दा को आपने सुना दिली कूच को लेकर किसानों की तयारी बता रही है कि प्लान कुछ बड़ा है और सीधे मोचा लेने के मूड में अब किसान नजर आ रहे हैं तस्वीरे देखिए और इससे अदाजा आप लगाईए कि अगर प्रदेशन कारी आज फिर से अड़े तो किस तरह की तस्वीरे देखने को मिलेगी पिल्कुल एक बार फिर दिली एंसियार की जनता को जाम से जूजना पड़ेगा यह तमाम तस्वीरे आप देखिए किसान अपनी मांगो पर अड़े हैं हाला कि क्रिशी मंत्री अरजन मुंड़ा को आपने अपसे कुछ दिर पहले सुना भीड को हटाने के लिए और उस कारवाई से कैसे बचा जाए उसको लेकर देखिए इस बार किसान तयार नजर आ रहे हैं क्या प्लानिंग के साथ आज दिली कूछ के लिए निकले हैं तमाम अंदोलन कारी किसान चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं चेहरा डखा हुआ है चश्मे लगाए हुए ताकि आँखों में नुकसान नहों और पोकलिन मशीन भी अपने साथ लेकर आज निकले हैं किसान साफ तोर पर तो देखिए बाचीत का दौर लगातार चल रहा है कभी दिन में बैठक होती है कभी देरात बैठक होती है लेकिन कोई समाधान नहीं निकल पा रहा है पाचवे दौर की बैठक के लिए भी अब नियोता दे दिया है खुद कृश मंतरी ये कह रहते लेकिन कि अब दो भी तरह जवाला पर जहां पर आज पंजाब के पिसानों ने डिल्ली कूच का एलान किया था जवाला पर जहां पर जवाला पर जाकर प्रमा पर जो पिसानों ने डिल्ली कूच का एलान कि प्रशाशन पूरी तरह आज पर जाएं सबसे पहले राहूल का रुक करना चाहेंगे राहूल तस्वीरे दिखाएं और दिखाएं किस तरह की तैयारी करके निकलें आज किसान देखें क्योंकि किसान नौलेग पार्क से ले करके और ये सूरजपूर तक जा रहे हैं और भारती किसान ने टिकायत के द्वारा ये बुलाए गया था मैं कैमरा मेंन से कहूंगा कि पुरे ट्रेक्टर रैली को दिखाएं कि ये लबी ट्रेक्टर रैली आज से लिए और नौलेग पार्क से होते हुए किसान ने गुपन की वास का देने का इन सब्सक्राइब करके ये सबी आज सामने हुए है और ये पुरी एक रैली जो किसान के द्वारा दूरा दूका ले गई है ये रहत लगबा ये का जया तो अपनी मांगों को लेकर के और इसके बाद ये सूरजपूर तक जाएं ये वहां पर दर्णा पर दर्शन पर भी बैटेंगे और तमाम ये कहा जाए कि इंतज़ाद के बारे में कहा जाए तो ये तस्वीरे बया करती है कि किस तरह की तयारी है रहो लेकिन हमारे बाकी भी संवादात हमारे साथ जुड़ गया है शिवांक और आमित हमें नजर आ रहे हैं आमित आपका रुक करूंगी शंबू बॉर्डर पर इस वक्त आपकी मौजूदगी और पिछली बार जो पर बताई थी कि 5-7 हुआ है वो जानबूज कर अंदर आना चाहते हैं हिंसा को भड़काना चाहते हैं उनको पहले समझाया गया बार बार और ये देखिए 27 गोले एक एक करके जो है एक दे चार नहीं 27 गोले एक एक करके जो है वीप छोड़े गए इससे पहले 16 गोले है इंपूट आ रहा है इंटेलिजेंस का इंपूट लगातार आ रहा है कि कुछ ऐसे शरारती तत्व है कुछ एंटी सोचल एलिमेंट है जो की यहां पर हिंसा भड़काना चाहते हैं उनको एक प्लाटफॉर्म की तरह लग रहा है ये किसान नेताओं को समझना पड़ेगा देखें अभी आप देखें कि किस तरह से जैसे आपको बता रहा हूं कि 27 गोले अभी और 16 सुबह चोड़े गए थे उनको पहले समझाया गया लगातार वहां पर जो है वहां पर एनौसमेंट की जारी थी वह लोग 5-7 लोग जो है वहां पर खड़े हुए थे और 7 लोग ज पुलिस की कारवाई से बचने के लिए किसान भी आज पूरी तैयारी करकर आएं आंदोलन करने के लिए आप सभी हमारे साथ बने रहे हैं सिशिवांक मिश्रा भी जुड़े हुए सिंगू बॉर्डर से उनका मागे रुक करेंगे बिल्कुल और दिल्ली के एडिशनल सी प रहे हैं और सारे बॉर्डर से बात करने के लिए कलसी चाने सर किस तरीके से आज सुरक्षा का यहां पर इंतजाम हुआ है और जो क्योंकि यह सबसे ज्यादा है वी ट्रेफिक वाला बॉर्डर है कैसे लोगों को भी सहुलियत रहे इसके लिए काम किया देखे हमारा जो यह किसान की जो कॉल है इसमें इनको पीसफुली हैंडल करने के लिए पूरा इंतजाम यहां पर है लेकिन इससे भी ज्यादा हमारा फोकस यही है कि पब्लिक इन कन्विनियंस कम से कम हो हम यहां इसलिए यहां पर घुम रहे हैं देख रहे हैं कि अगर इस समय पी कार पे थोड से चलन हो सर कहीं न कहीं एक इंटल रिपोर्ट भी थी कि कुछ के सान सामाने वाहनों से भी पहुंच सकते हैं क्या वाहनों की तलासी गुले की भी कुछ काम चलते हैं हमारी जो हमारे साथ वाले स्टेट्स यहां पर यूपी में गाजियाबाद और नर्डा पुलिस जो यह तरीके से लौफली इस जीज को हैंडल करेंगे और अब आपको सिंगू बॉर्डर लिए जलते हैं हमारे सयोगी शिवांक मिश्रा वहाँ पर मौजूद हैं शिवांक तस्वीरे दिखाईए सिंगू बॉर्डर की क्योंकि पिछली बार जब किसान आंदोलन हुआ था इस वक्त सिंगू बॉर्डर की तस्वीरे ही है कि लगाता रेपेडेक्शन फोर्स की टीम लगाता सुबा सही तैनात है यहाँ पर और सुबा सही मुस्तैदी से सभी लोग खड़े हैं और शम्भू बार्डर की स्थिथिक की लगातार मॉनेंटरिंग करें कि अगर किसान सम्भू बार्डर को क्रोस करते हैं तो सिंगू बार्डर पर उन्हें रोखने के लिए दिल्ली के भीतर यहाँ पर पूरी तरहां से मुस्तहदी से लगे हूएं दूसरी एक और तस्वीर आपको दिखाते हैं, जिस तरह से हम लोग सुबास से दिखा रहे हैं कि कैसे किसानों ने ट्रैक्टरों को मॉडिफाई करा गया, तो आप यह देखिए कि उससे बचने के लिए यहां पर यह जो concrete slabs हैं, concrete slabs के बीच में concrete mixture को फिल करा गया, ताकि जो सुखा concrete mixture यहां पर कल रात से ही भर दिया गया था, और इसे पक्का कर दिया गया था, ताकि यह बिलकुल अभेद किला बन जाए, बिलकुल अभेद दिवार बन जाए, जिसको किसान पार ना कर पाई, यहां से आप देखेंगी, तो उपर से कठीले तारों को लगाया गया ह और बेरिकेट्स को आपस में ही रस्यों से बांध दिया गया, और यह सिती दोनों तरफ की है, चाहे दाइयोर की यह तस्वीर हो, और चाहे सडक के बाइयोर की, दोनों जगहा पर ऐसा ही पुक्ता इंतजाम करा गया है, ताकि अगर किसान शंबू बॉर्डर को क्रॉस करते हैं और वो दिल्ली की सीमा की तरफ बढ़ते हैं, तो जितनी भी उन्होंने तयारिया करी, उनकी सारी तयारिया शिंगू बॉर्डर पर आकर धराशाही हो जाए, और वो दिल्ली की सीमा में प्रिवेश ना कर पाए, तो यह सिती है समय सिंगू बॉर्डर की, और दूसरी त पूरी लेयर बनाई गई है तक्रीबन 20 लेयरिंग है ये शिंगू बॉर्डर पर तो अब ऐसे में यही देखना होगा कि आखिर शंबू बॉर्डर की स्थिति कह रहती हो लगातार मॉनिटरिंग की जारी शंबू बॉर्डर पर अगर कुछ भी हल चल हो रही है तो उसकी उसक से जल क्योंकि तीन घंटे के आसपास का समय रहेगा शंबू बॉर्डर से लेकर सिंगू बॉर्डर तक का जो पूरी दूरी है तो पहले सही पुलिस यहां पर मुस्ताइद है कि अगर वो शंबू बॉर्डर क्रॉस करते तो इस तरहां से तैयारियां करके उन्हें यहां प पूरी कोशिश की है तो जो प्रदर्शनकारी है वो भी पूरी सुरक्षा अपने सुरक्षा रखने के साथ साथ वहां पर कैसे भी जो पुलिस उनको रोकने की कोशिश करे तो उससे भी निपटने की तैयारी करके आये हैं दिल्ली कुछ के लिए जो प्रदर्शनकारी है व शम्भू बॉर्डर पर आज एक भर फिर तनाफ कि स्थिती बंती नजर आ रही है, पुलिस की तरफ से आसुग्यास के गोले छोड़ गए, शम्भू बॉर्डर पर प्रदर्शनकारीयों का हंगामा आज पिर देखने को मिला, पुलिस के तरफ से कारवाई करते हैं आसुग्य को वहां लए देखने को मिल रही है बैरिकेज लगाए गए है दिली में प्रवेश की इजाज़त प्रदर्शन कारियों को नहीं दी जा रही है और इसी को लेकर वहां पर हंगामा बर्पा नजर आ रहा है पुलिस की तरफ से कारवाई और दो तस्वीर आपको हम दिखा रहे ह साथी खनौरी बॉर्डर पर भी सुरक्षा इस वक्त चाक चौबन नजर आ रही है बिल्कुल और ये तस्वीरे बया करती है कि किस तरह से हालात बच से बतर होते जा रहे हैं लेकिन इस सब का खामियाजा एक आम आदमी भुगत रहा है जो इन इलाकों से रोजाना अपने काम के लिए निकलता है अपने गंतवे तक पहुँचने की कोशिश करता है पुलिस की तरफ से कारवाई की जा रही है कि आप जो लॉइन ओर्डर की सिती है उसको कम से कम ना बिगडने दे और आपको एक और बड़ी खबर बता दें केंद्रे कृशी मंत्री ने आंदोलन कारी किसानों को पांचवी दौर की बाचीत का नियोता दिया है अरजिन मुंडा ने कहा है कि वो किसानों से MSP, पराली, FIR के मुद्धे पर बाचीत को तयार है बिल्कुल और पाच्वे दौर की बाचीत के लिए किसानों को नियोता देते हैं ये कहना है अरजुन मुंडा का साथी साथ उन्होंने ये भी कहा है कि बादचीत से ही किसी भी मुद्धे पर समाधान निकल सकता है अरजुन मुंडा ने प्रजेशन कारियों से अपील की शांती बनाये रखने के लिए भी कहा क्या कुछ कहा आईए आपको सुनवाते हैं चौथे दौर तक की बादचीत होने के बाद किशान संगठनों के माध्यम से जो प्रतिक्रिया आई हम उसे संग्यान में लेते हुए पुना पांचवे दौर की बैठक और उस बैठक में ऐसे सभी मुद्धे जिन मुद्धे पर हम मिलकर समाधान निकाल सकते हैं बारता के लिए हम तयार हैं चाहे वो MSP का हो चाहे वो पराली का मुद्धा हो चाहे FIR का हो चाहे Crop Diversification का हो ऐसे सभी मुद्धे पर बाचीत के लिए हम तयार है और मैं यही निवेदन करूँगा कि सबको सांती के साथ ऐसे विश्वयों पर बाचीत करते हुए समाधान ढूणने की जरूरत है तो क्रिशी मंत्री अर्जिन मुद्धा को आपने सुना दिली कूच को लेकर किसानों की तयारी बता रही है कि प्लान कुछ बड़ा है और सीधे मोचा लेने के मूड में अब किसान नजर आ रहे हैं तस्वीरे देखिए और इससे अदाजा आप लगाईए कि अगर प्रदर्शन कारी आज फिर से अड़े तो किस तरह की तस्वीरे देखने को मिलेगी फिल्कुल एक बार फिर दिली एंसियार की जनता को जाम से जूजना पड़ेगा यह तमाम तस्वीरे आप देखिए किसान अपनी मांगो पर अड़े हैं हालकि क्रिशी मंत्री अरजन मुंड़ा को आपने अपसे कुछ दिर पहले सुना पांचवी दौर की बाचीत के लिए नियोता दिया है क्रिशी मंत्री ने और कहा है कि जो भी आपके मुद्दे हैं वो बाचीत से ही सुलजाए जा सकते हैं उसको लेकर बैठना होगा बाचीत का रास्ता निकालना होगा आग बड़ा गमासान और क्या है प्लान ये आपको हम बता रहे हैं ये देखिया आपको ब्रदर्शन कारी किसान जो हैं चेहरे पर मास्क लगाए नजर आ रहे हैं क्योंकि आसुग्यास की गोले लगातार आंदोलन कारी किसानों पर छोड़े गए थे वहाँ से भीड को हटाने के लिए और उस कारवाई से कैसे बचा जाए उसको लेकर देख कराद निकले हैं किसान साफ तोर पर तो देखिये बाठशीत का दौर लगातार चल रहा है कभी दिन में बैथक होती है कभी देर रात बैथक होती है हम खड़े हैं हर्याना पंजाब के दातर सी वाला बोटर पर जहां पर आज पंजाब के किसानों ने दिल्ली कूच का एलान किया था 11 बज़े वो अल्टीमेटम खतम हो गया है और किसान अपनी मांगों पर खड़े हुए हैं कि वो दिल्ली कूच कर रहेंगे किसान शाबतों पर मांग पढ़ेगे वो दिल्ली कूच कर जाकर ही दम लेंगे उनकी मांगैं नहीं मानी गई तो रहेंजो बैरिगर्स हैं उनके लिए खिलोनों की तरह हैं और यह पूर्स कैनाज कर देगे, ताग किसान किसी भी तरह, जिली कूछ नहीं पर गए परशाशन पूरी तरह और हमारे तीन सायोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं आपको हम तीनों के बास लेके चलते हमारे साथ राहूल हैं हमारे साथ अमित भार्दवाज हैं और साथ ही हमारे साथ एक और सायोगी हमारे जुड़ गए लेकिन सबसे पहले हम राहूल का रुख करना चाहेंगे राहूल तस्वीरे दिखाईए और दिखाईए किस तरह की तैयारी करके निकले आज किसान. तस्वीरे दिखाईए और यह पूरी एक रहनी जो किसान के द्वारा दूपा लेकर और इसके बाद यह सूरजपूर तक जाएंगे वहाँ पर धरना परदर्शन पर भी यह बैठेंगे, तस्वीरे बया करती है कि किस तरह की तैयारी है रहो लेकिन हमारे बाकी भी समवादाता हमारे साथ जुड़ गया है, तो 26 करीब फिर गोले जो हैं वो छोड़े गए हैं, इससे पहले एक खबर बताई थी कि 5 से 7 हुआ है, वो जान बूझ का रंदर आना चाते हैं, हिंसा को भड़काना चाते हैं, उनको पहले समझाया गया बार-बार और ये देखिए, 27 गोले एक एक करके जो हैं, चाहते हैं कुछ लोग यहां पर हिंसा बड़े और लगातार जो है, इन्पूट आ रहा है, कि कुछ ऐसे शरारती तत्वा है, कुछ एंटी सोचल एलिमेंट है, जो कि यहां पर हिंसा भड़काना चाते हैं, उनको एक प्लाटफॉर्म की तरह लग रहा हैं, ये किसान नेता पर अनुसमेंट की जारी थी, वो लोग 5-7 लोग वहां पर खड़े हुए थे, और 7 लोग जब खड़े हुए थे, तो वहां पर उन्होंने इनको हटाने की कोशिश की गई, और फिर जब जवानों ने अपने अधिकारी को पताया, तो उन्होंने ने कहा कि जैसे यह अंदर इंटर करते हैं, तो फिर इन पर कारवाई की जाए, अभी लगातार जो है, आसुपयास की गोले छोड़े जा रहे हैं, और तिती अभी फिर यंभी रोती दिखाए दिलिए, लगातार क्रिश मथी के रहे हैं, पुलिस की कारवाई से बचने के लिए, किसान भी आज पूरी पूरे कर कहीं न कहीं तमाम अला अधिकारी जो हैं, वो भी लगातार गर्स कर रहे हैं, और सारे बॉर्डर चेक कर रहे हमारे साथ बात करने के लिए कल सी चरहें, सर किस सरीके से आज सुरक्षा का यहाँ पर इंतजाम हुआ है, और जो क्योंकि यह सबसे जादा हैवी ट्र कन्विनियंस कम से कम हो, हम यहाँ इसलिए यहाँ पर घूम रहे हैं, देख रहे हैं कि अगर इस समय पी कार पे थोड़ा जनरली भी ट्रैफिक ज़्यादा रहता है, तो कहीं असुविदा ना हो और ट्रैफिक भी जल्दी से चल पाए, तो हम ट्रैफिक स्टाफ के साथ मिल के कॉडिनेशन के साथ यह इंशोर कर रहे हैं कि आम जन का भी अच्छे से चल रहो, जो हमारे साथ वाले स्टेट्स यहां पर यूपी में गाजियाबाद और नर्डा पुलिस जो यह इस्टरन देली का जो हमारा बॉडर लगता है, उनके साथ, वहां पर उनके साथ, उनकी कोई इंटल मिलती है तो हम अपने तरीके से लौफुली इस जीज को हैंडल करेंगे और अब आपको सिंगू बॉर्डर लिए जलते हैं हमारे सयोगी शिवांक मिश्रा वहाँ पर मौझूद हैं जी बिल्कुल देखें यही वो जगा है जहां पर किसान लंबी संख्याम में चुटे थे और किसान उन्हें पर हैटकॉर्टर यहीं पर बनाया था है सिंगू बॉर्डर पर इस वक्त सिंगू बॉर्डर की तस्वीर नहीं है कि लगाता रेपिडेक्शन फोर्स की टीम लगाता सुबा से ही तैनात है यहाँ पर और सुबा से ही मुस्तैदी से सबी लोग खड़े हैं और शम्भू बॉर्डर की स्थिखी की लगातार मॉनिट्रिंग करें कि अगर किस तो आप यह देखिए कि उससे बचने के लिए यहां पर यह जो कॉंक्रीट स्लैप्स के बीच में कॉंक्रीट मिक्षर को फिल करा गया ताकि जो उन्होंने मॉडिफिकेशन करा है उस मॉडिफिकेशन का प्रियोग करके वो सिंगू के भीतर ना गुस्पा है और आईए एक बार और तस्वीर आपको दिखाते हैं और यह जो कॉंक्रीट मिक्षर है यह सिर्फ एक बैरिकेट में जितनी भी यहां पर कॉंक्रीट स्लैप्स की लेयर है ह बैरिकेट को आपस में ही रस्यों से बांध दिया गया और यह सिती दोनों तरफ की है चाहे दाइयोर की यह तस्वीर हो और चाहे सडक के बाइयोर की दोनों जगहा पर ऐसा ही पुक्ता इंतजाम करा गया है ताकि अगर किसान शंबू बॉर्डर को क्रॉस करते हैं और वो दिल्ली की सीमा की तरफ बढ़ते हैं तो जितनी भी उन्होंने तयारिया करी उनकी सारी तयारिया शिंगू बॉर्डर पर आकर धराशाही हो जाए और वो दिल्ली की सीमा में प्रिवेश ना कर पाए तो यह सिती है समय शिंगू बॉर्डर की और दूसरी तरफ वजरवाहन तैनाथ है और उसके अलावा पूरी रिजर्फोर्स पांच हदार के आसपास पुलिस कर्मी, सुरक्षा कर्मी वो सभी यहाँ पर तैनाथ हैं दिल्ली पुलिस के रैपिड़क्शन फोर्स के, पैरा मिलिटरी के CRPF के और इस सरहां कि आप देखें यहाँ पर भी दिख रहा है कि यहाँ पर लगातार मोनिटरिंग करके विवस्ताओं को लगातार सुरक्षित करा हैं आप जैसे आप यह देखिए कि रस्ती यहां पर पहले से ही लाकर डाल दी गई है कि अगर वो वहाँ से निकलते हैं तो यहाँ पर जल्द से जल्द क्योंकि तीन घंटे के आसपास का समय रहेगा शम्भू बॉर्डर से लेकर सिंगू बॉर्डर तक का जो पूरी दूरी है तो पहले से ही पुलिस यहां पर मुस्ताइद है कि अगर वो शम्भू बॉर्डर क्रॉस करते हैं तो इस तरहां से तैयारियां करके उन्हें यहां पहरियारा के सीमा में रहे हैं इसके बावजूद पिशली बार जो तस्वीरें हमें देखने को मिल रही थी राहूल वो भी बया करती है कि अगर पुलिस ने इंतिजाम बनाया हुआ है अपनी ओर से पूरी कोशिश की है तो प्रदर्शन कारी है वो भी पूर पुलिस उनको रोकने की कोशिश करें तो उससे भी निपटने की तैयारी करके आये हैं। दिल्ली कूच के लिए जो प्रदर्शनकारी है वो लगातार आड़े हैं। रोकने के लिए आपको बता दे पंजाब हर्याना शंभू बॉर्डर पर आसु गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं। दिल्ली में प्रवेश की इजाज़त प्रदर्शनकारीं को नहीं दी जा रहे हैं। इस वक्त चाक चौबन नजर आ रही है बिल्कुल और ये तस्वीरे बया करती है कि किस तरह से हाला तब बच से बतर होते जा रहे हैं लेकिन इस सब का खामियाजा एक आम आदमी भुगत रहा है जो इन इलाकों से रोजाना अपने काम के लिए निकलता है अपने गंतवे तक पहुंचने की कोशिश करता है पुलिस की तरफ से कारवाई की जा रही है लगातार प्रदर्शन कारियों से भी अपील की जा रही है कि आप जो लॉइन ओर्डर की सिती है उसको कम से कम न बिगड़ने दे और आपको एक और बड़ी खबर बता दें केंद्रे क्रिशी मंत्री ने आंदोलन कारी किसानों को पांचवी दौर की बाचीत का नियोता दिया है अरजुन मुंडा ने कहा है कि वो किसानों से MSP पराली FIR के मुद्धे पर बाचीत को तयार है विल्कुल और पाच्वी दौर की बाचीत के लिए किसानों को नियोता देते हैं यह कहना है अरजुन मुंडा का साथिसाथ उन्होंने यह भी कहा है कि बाचीत से ही किसे भी मुद्धे पर समाधान निकल सकता है अरजुन मुन्ना ने प्रदेशन कारियों से अपील की शांती बनाये रखने के लिए भी कहा क्या कुछ कहा आईए आपको सुनवाते हैं चोथे दोर तक की बादचीत होने के बाद किशान संगठनों के माध्यम से जो प्रतिकरिया आई हम उसे संग्यान में लेते हुए पुना पाँचवे दोर की बैठक और उस बैठक में ऐसे सभी मुद्दे जिन मुद्दे पर हम मिलकर समाधान निकाल सकते हैं बारता के लिए हम तयार हैं चाहे वो MSP का हो, चाहे वो पराली का मुद्दा हो, चाहे FIR का हो, चाहे crop diversification का हो ऐसे सभी मुद्दे पर बादचीत के लिए हम तयार हैं और मैं यही निवेदन करूंगा कि सब को सांती के साथ ऐसे विश्वयों पर बाचीत करते हुए समाधान ढूडने की जरूरत है तो क्रिशी मंत्री अर्जिन मुद्दा को आपने सुना दिली कूच को लेकर किसानों की तयारी बता रही है कि प्लान कुछ बड़ा है और सीधे मोचा लेने के मूड में अब किसान नजर आ रहे हैं तस्वीरे देखिए और इससे अंदाजा आप लगाईए कि अगर प्रदर्शन कारी आज फिर से अड़े तो किस तरह की तस्वीरे देखने को मिलेगी पिलकुल एक बार फिर दिल्ली एंसियार की जनता को जाम से जूजना पड़ेगा ये तमाम तस्वीरे आप देखिए किसान अपनी मांगो पर अड़े हैं हालकि क्रिशी मंत्री अरजन मुंड़ा को आपने अपसे कुछ दिर पहले सुना पांचवी दौर की बाचीत के लिए नियोता दिया है क्रिशी मंत्री ने और कहा है कि जो भी आपके मुद्दे हैं वो बाचीत से ही सुलजाए जा सकते हैं उसको लेकर बैठना होगा बाचीत का रास्ता निकालना होगा आज बड़ा गमासान और क्या है प्लान ये आपको हम बता रहे हैं ये देखे आपको प्रदर्शन कारी किसान जो हैं चेहरे पर मास्क लगाए नजर आ रहे हैं क्योंकि आसुग्यास की गोली लगातार अंदोलन कारी किसानों पर छोड़े गए थे वहाँ से भीड को हटाने के लिए और उस कारवाई से कैसे बचा जाए उसको लेकर देखे इस बर किसान तयार नजर आ रहे हैं क्या प्लानिंग के साथ आज दिली कूच के लिए निकले हैं तमाम अंदोलन कारी किसान चेहरे पर मास्क लगाए हुए है चेहरा डखा हुआ है चश्मे लगाए हुए ताकि आँखों में नुकसान न हो और पोकलेन मशीन भी अपने साथ लेकर आज निकले हैं किसान साफ तर पर तो देखिए बातचीत का दौर लगातार चल रहा है कभी दिन में बैठक होती है कभी रात बैठक होती है लेकिन कोई समाधान नहीं निकल पा रहा है पाचवे दौर की बैठक के लिए भी अब नियुता दे दिया है खुद कृशी मंतरी ये कह रहे थे लेकिन आप देखिए किस तरह से अलग-अलग तरीके से यहाँ पर प्रदर्शन कारी जो है वो प्रदर्शन करने के लिए तैयार हैं। और जीन्द में भी बॉर्टर पर पंजाब और हर्याना दोनों राज्यों की पुलिस अलर्ट पर हैं। देखिए जीन्यूस की यह रिपोर्ट। तो प्रदर्शन के लिए खिलोनों की तरह हैं। और हमारे तीन सायोगी हमारे साथ जुड़ गये हैं। आपको हम तीनों के बास लेके चलते हमारे साथ राहुल हैं। हमारे साथ अमित भार्दवाज हैं। और साथ हमारे साथ एक और सायोगी हमारे जुड़ गयें। लेकिन सबसे पहले हम राहुल का रुख करना चाहेंगे। राहुल तस्वीरे दिखाईए और दिखाईए किस तरह की तयारी करके निकलें आज किसान। किसान नॉलेज पार्क से ले करके और ये सूरजपूर तक जा रहे हैं। भारती किसान दिकायत के द्वारा ये बुलाया गया था, ये ट्रेक्टर रैली बुलाई गई है। मैं कैमरामें से कौँगा कि फुरे ट्रेक्टर रैली को दिखाया है कि ये लबी ट्रेक्टर रैली बुलाई गई है। और नॉलेज पार्क से होते हुए सूरजपूर तक जाएं किसान देने का। और ये पूरी एक रैली जो किसान के तौरा बुलाई गई है। ये बहुत लंबा ये कहा जाए तो अपनी मांगों को लेकर के और इसके बाद ये सूरजपूर तक जाएंगे वहां पर धरना परदर्शन पर भी बैठेंगे, वहां पर बैठेंगे। और तमाम ये कहा जाए कि इंतजमात के बारे में कहा जाए तो पूल ये तस्वीरे बया करती है कि किस तरह की तैयार यह रहा हूं लेकिन हमारे बाकी भी समवादात हमारे साथ जुड़ गया है। जवांक और आमित हमें नजर आ रहा है। आपका रुक करूंगी शम्भू बॉर्डर पर इस वक्त आपकी मौजूद्गी और पिछली बार जो तस्वीरे शम्भू बॉर्डर पर देखने को मिले थी आज वहां हालात कैसे हैं। देखे अब भी जस जब हम बाचीत कर रहे हैं तो 26 करीब फिर गोले जो हैं वो छोड़े गए हैं। इससे पहले एक ख़बर बताई थी कि 5-7 हुआ हैं वो जानबूज कर अंदर आना चाहते हैं। इसको पहले समझाया गया बार-बार और यह देखिए 27 गोले एक-एक करके जो हैं एक ती चार नहीं 27 गोले एक-एक करके जो भी छोड़े गए इससे पहले 16 गोले चोड़े गए थे लगातार वहां पर आनाूसमेंट की जा रही थी वह लोग 5-7 लोग वहां पर खड़े हुए थे और 7 लोग जब खड़े हुए थे तो वहां पर उन्होंने इनको हटाने की कोशिश की गई और फिर जब जवानों ने अपने अधिकारी को पताया तो उन्होंने कहा कि जैसे पूरी तैयारी करकर आएं आंदोलन करने के लिए आप सबी आमारे साथ बने रहेंगे शिवांक मिश्रा भी जुड़े हुए सिंगू बॉर्डर से उनका वागे रुख करेंगे बिल्कुल और दिल्ली के एडिशनल सी पी किस तरह से इस पूरे मामले पर और जो मौझूदा ह पर उनका क्या कुछ कहना आईए आपको सुनवाते हैं दिल्ली के हर बॉर्डर पर सुरक्षा चूक है और इसको ले कर कही न कहीं तमाम अला अधिकारी जो हैं वो भी लगातार गस कर रहे हैं और सारे बॉर्डर से बात करने के लिए कल्ची चरहें सर किस तरीके से आज सु से भी ट्रैफिक वाला बॉर्डर है कैसे लोगों को भी सहूलियत रहे हैं इसके लिए कान के देखे हमारा जो यह किसान की जो कॉल है इसमें इनको पीसफुली हैंडल करने के लिए पूरा इंतजाम यहां पर है लेकिन इससे भी ज्यादा हमारा फोकस यही है कि पब्लिक इ के साथ मिलके कॉडिनेशन के साथ यह इंशोर कर रहे हैं कि आम जन का भी अचछे से चलन हो मुख जो हमारे साथ वाले स्टेट्स यहां पर यूपी में गाजियाबाद और नोर्डा पुलिस जो यह इस्टर्न देली का जो हमारा बॉर्डर लगता है उनके साथ वहां पर उ तो हम अपने तरीके से लौफुली इस चीज को हैंडल करेंगे और अब आपको सिंगू बॉर्डर लिए चलते हैं हमारे सयूगी शिवांक मिश्रा वहाँ पर मौझूद है शिवांक तस्वीरे दिखाईए सिंगू बॉर्डर की बहुत बड़ी संख्या में किसान थे जो डेरा जमाई बैटे थे और लंबे वक्त तक वहाँ पर रुके थे आज वहाँ पर हालात कैसे नजर आ रहे हैं जे बिल्कुल देखे यही वो जगा है जहां पर किसान लंबे संख्या में जुटे थे और किसान उने फिर हेड कॉटर यही पर बनायत है इस वक्त संभू बॉडर की तस्भीर एक है कि लगाता रेपीडेक्शन फोर्स की टीम लगाता सुबा सही तैनात है यहांप और鐘 सुबा सही मुस्तेधी से सभी लोग खड़े हैं और शंभू बॉडर की स्थिथीक की लगातार मॉनिटरिंग करने कि अगर किसान संभू बॉडर को उन्हें रोकने के लिए दिल्ली के भीतर यहां पर पूरी तरहां से मुस्तेदी से लगे हुए दूसरी एक ओर तस्वीर आपको दिखाते हैं जिस तरहां से हम लोग सुबा स तो आप यह देखिए कि उससे बचने के लिए यहां पर यह जो इन्होंने मौडिफिकेशन करा है उस मौडिफिकेशन का प्रयोग करके वह सिंगू के भीतर ना गुस्पाएं और आईए एक बार और तस्वीर आपको दिखाते हैं यह जो एक बैरिकेट में जितनी भी यहां पर कॉंक्रीट स्लयाप्स की लेयर है हर जगा सूखा-sूखा कॉंक्रीट मिक्षर यहां पर कल रात से ही भर दिया गया था और इसे पक्का कर दिया गया था ताकि यह बिल्कूल अभेध किला बशाँ आहना कर पहल जी इसको किसान पार ना करताई हिए हाँ से आप देखें शंबू बॉर्डर को क्रॉस करते हैं और वो दिल्ली की सीमा की तरफ बढ़ते हैं तो जितनी भी उन्होंने तयारिया करी उनकी सारी तयारिया शिंगू बॉर्डर पर आकर धराशाही हो जाए और वो दिल्ली की सीमा में प्रिवेश ना कर पाए तो ये सिती है समय शिंगू बॉर्डर की और दूसरी तरफ वज्रवाहन तैनाथ है और उसके अलावा पूरी रिजर्फोस, 5000 के आसपास पुलिस कर्मी, सुरक्षा कर्मी, वो सभी यहां पर तैनाथ हैं, दिल्ली पुलिस के, रैपिडक्शन फोर्स के, पैरा मिलिटरी के, और इस तरहां कि आप देखें यहां पर भी दिख रहा है कि यहां पर भी लगातार मॉनिटरिंग करके विवस्ताओं को लगातार सुरक्षित करा रहे हैं, अगर वो वहां से निकलते हैं, तो यहां पर जल्द से जल्द क्योंकि तीन घंटे के आसपास का समय रहेगा, शंबू बॉर्डर से लेकर करनी है, सुरक्षा के वहां पर पुक्ता इंतिजामात करिये गए हैं, इसके बावजूद पिशली बार जो तस्वीरें हमें देखने को मिल रही थी राहुल, वो भी बया करती है कि अगर पुलिस ने इंतिजाम बनाया हुआ है, अपनी ओर से पूरी कोशिश की है, तो जो पूरी सुरक्षा अपने सुरक्षा रखने के साथ साथ वहां पर कैसे भी जो पुलिस नको रोकने की कोशिश करें तो उससे भी निपटने की तैयारी करके आये हैं, दिली कुछ के लिए जो प्रदर्शन कारी है वो लगातार आड़े हैं, और रोकने के लिए आपको बता पर तनाफ की सि्पिवन की नजर आ रही है, पुलिस की तरफ से आंसुग्यास के गोले छोड़ गए, शंबू बॉर्डर पर प्रदर्शन कारीयों का हंगामा आज पीर देखने को मिला, पुलिस की तरफ से कारवाई करते हैं, तविए आसुग्यास के गोले छोडने पड़ हम दिखा रहे हैं शम्भू बॉर्डर पर आंसुगास के गोले छोड़े गए हैं तो दूसरी तरफ ग्रेटर नॉइडा की भी तस्वीर आप देखिए कैसे ट्रेक्टर वहां आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं साथी खनौरी बॉर्डर पर भी सुरक्षा इस वक्त चाक कारवाई की जा रही है लगातार प्रिदर्शन कारियों से भी अपील की जा रही है कि आप जो लॉइन ओर्डर की स्थी है उसको कम से कम ना बिगड़ने दें और आपको एक और बड़ी खबर बता दें केंद्रे कृश्शी मंत्री ने आंदोलन कारी किसानों को पांचवी दौर की बाचीत का नियोता दिया है अरजुन मुंडा ने कहा है कि वो किसानों से MSP पराली FIR के मुद्धे पर बाचीत को तयार है बिलकुल और पाच्वे दौर की बाच्चीत के लिए किसानों को नियोता देते हैं ये कहना है अरजुन मुंडा का साथी साथ उन्होंने ये भी कहा है कि बाच्चीत से ही किसी भी मुद्दे पर समाधान निकल सकता है अर्जुन मुन्दा ने प्रदेशन कारियों से अपील की शांती बनाये रखने के लिए भी कहा क्या कुछ कहा आईए आपको सुनवाते हैं चोथे दौर तक की बादचीत होने के बाद किशान संगठनों के माध्यम से जो प्रतिक्रिया आई हम उसे संग्यान में लेते हुए पुना पाँचवे दौर की बैठक और उस बैठक में ऐसे सभी मुद्दे जिन मुद्दे पर हम मिलकर समाधान निकाल सकते हैं बारता के लिए हम तयार हैं चाहे वो MSP का हो, चाहे वो पराली का मुद्दा हो, चाहे FIR का हो, चाहे crop diversification का हो ऐसे सभी मुद्दे पर बाचीत के लिए हम तयार हैं और मैं यही निवेदन करूँगा कि सब को सांती के साथ ऐसे विश्यों पर बाचीत करते हुए समाधान ढूडने की जरूरत है तो क्रिशी मंत्री अर्जिन मुद्दा को आपने सुना दिली कूच को लेकर किसानों की तयारी बता रही है कि प्लान कुछ बड़ा है और सीधे मोचा लेने के मूड में अब किसान नजर आ रहे हैं तस्वीरे देखिए और इससे अदाजा आप लगाईए कि अगर प्रदेशन कारी आज फिर से अड़े तो किस तरह की तस्वीरे देखने को मिलेगी पिलकुल एक बार फिर दिल्ली एंसियार की जनता को जाम से जूजना पड़ेगा ये तमाम तस्वीरे आप देखिए किसान अपनी मांगो पर अड़े हैं हालकि क्रिशी मंत्री अरजन मुंदा को आपने अपसे कुछ दिर पहले सुना पांचवी दौर की बाचीत के लिए नियोता दिया है क्रिशी मंत्री ने और कहा है कि जो भी आपके मुद्दे हैं वो बाचीत से ही सुलजाए जा सकते हैं उसको लेकर बैठना होगा बाचीत का रास्ता निकालना होगा आज बड़ा गमासान और क्या है प्लान ये आपको हम बता रहे हैं ये देखे आपको प्रदर्शन कारी किसान जो हैं चेहरे पर मास्क लगाए नजर आ रहे हैं वोगी आसुग्यास की गोले लगातार आंदोलनकारी किसानों पर छोड़े गए थे वहां से भीड को हटाने के लिए और उस कारवाई से कैसे बचा जाए उसको लेकर देखे इस बार किसान तयार नजर आ रहे हैं क्या प्लानिंग के साथ आज दिल्ली कूच के लिए निकले हैं तमाम अंदोलनकारी किसान चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं दखा हुआ है चश्मे लगाए हुए ताकि आँकों में नुकसान नहों और पोकले मशीन भी अपने साथ लेकर आज निकले हैं किसान साफ तोर पर तो देखिए बातशीत का दौर लगातार चल रहा है कभी दिन में बैठक होती है कभी देरात बैठक होती है और जीन्द में भी बॉर्टर पर पंजाब और हर्याना दोनों राज्यों की पुलिस अलर्ट पर है देखिए जीन्यूस की ये रिपोर्ट गाडियां खड़ी कर दिया और मैं बता दू कि मीडिया पभी काफी दूरी रखा गया है किसान साफ तो पर मांग पड़ेगी वो दिल्ली कूछ कर जाकर ही दम लेंगे अनकी मांगे नहीं मानी गई तो देखिए जो बैरिगेट साहन के लिए खिलोनों की तरह हैं और ये पूर कोश कर दिख देखिए और पर साही है और साथ ह इक और से योगी हमारे साही पर जूड़ें लेकिन सबसे पहले हम राहूल का रुक करना चाहेंगे राहुल तस्वीरे दिखाईे और दिखाईे किस तरह की तैयारी करके निकले आज किसान किसान है उनसे लिए गुषण की वास का देने का इन सब्सक्राइब करके यह सभी आज किसान है और यह पूरी एक रहनी जो किसान किसानों के द्वारा दिखाले गई है यह बहुत लंबा यह का जया तो अपनी मांगों को लेकर के और इसके बाद यह सूरजबू तक जाएंग दरना परदर्शन पर भी यह बैठेंगे वहां पर बैठेंगे और तमाम यह का जाए कि इंतजामात के बारे में का जाए तो पूल यह तस्वीरे बया करती है कि किस तरह की तयारी है रहा हो लेकिन हमारे बाकी भी संवादात हमारे साथ जुडगे हैं शिवांक और आमित हमें नजर आ रहा है आमित आपका रुक करूंगी शंबू बॉर्डर पर इस वक्त आपकी मौजूद्गी और पिछली बार जो पहले एक खबर बताई थी कि 5-7 हुआ है वो जानबूजकर अंदर आना चाहते हैं हिंसा को भड़काना चाहते हैं उनको पहले समझाया गया बार बार और यह देखिए 27 गोले एक एक करके जो है एक दे चार नहीं 27 गोले एक एक करके जो है वीप छोड़े गए इससे पहले एक प्लाटफॉर्म की तरह लग रहा है यह किसान नेताओं को समझना पड़ेगा देखिए अभी आप देखें कि किस तरह से मैं जैसे आपको बता रहा हूं कि 27 गोले अभी और 16 सुबह चोड़े गए थे उनको पहले समझाया गया लगातार वहां पर जो है वहां पर एनॉ करते हैं तो फिर इन पर कारवाई की जाए अभी लगातार जो है आसुपयास की गोले छोड़े जा रहे हैं और तिती अभी पिर लंभी रोपी किस तरह से इस पूरे मामले पर और जो मौझूदा हालात है उस पर उनका क्या कुछ कहना आईए आपको सुनवाते हैं दिली के हर बॉर्डर पर सुरक्षा चूख है और इसको ले कर कहीं न कहीं तमाम अला अधिकारी जो हैं वो भी लगातार गस कर रहे हैं और सारे बॉर्डर चेक कर रहे हमारे साथ बात करने के लिए कल्ची चरहें सर किस तरीके से आज सुरक्षा का यहां पर इंतजाम हुआ है और जो क्योंकि यह सबसे ज़्यादा हैवी ट्रेफिक वाला बॉर्डर है कैसे लोगों को भी सहूलियत रहे इसके लिए कान किया जा देखे हमारा जो यह किसान की जो कॉल है इसमें इनको पीसफुली हैंडल क करने के लिए पूरा इंतजाम यहां पर है लेकिन इससे भी ज्यादा मारा फोकस यही है कि पब्लिक इन कन्विनियंस कम से कम हो हम यहां इसलिए यह यहां पर घूम रहे हैं देख रहे हैं कि अगर इस समय पी कार पे थोड़ा जनरली भी ट्रैफिक ज्यादा रहता है तो कह नहीं असुविदा ना हो और ट्रैफिक भी जल्दी से चल पाए तो हम ट्रैफिक स्टाफ के साथ मिलके कॉडिनेशन के साथ यह इंशूर कर रहे हैं कि आम जन का भी अच्छे से चलन हो सर कहीं न कहीं एक इंटल रिपोर्ट भी थी कि कुछ के सान सामाने वाहनों से भी पहुंच सकते हैं क्या वाहनों की तलासी को लेके भी कुछ काम चलते हैं हमारे साथ वाले स्टेट्स यहां पर यूपी में गाजियाबाद और नर्टा पुलिस जो यह इस्टरन देली का जो हमारा बॉर्डर लगता है उनके साथ वहाँ पर उनके साथ उनकी पुलिस के साथ पूरा राफता है और जैसे भी जब भी कोई इंटल मिलती है तो हम अपने तरीके से लौफुली इस जीज को हैंडल करेंगे और अब आपको सिंगू बॉर्डर लिए चलते हैं हमारे सयोगी शिवांक मिश्रा वहाँ पर मौझूद हैं शिवांक तस्वीरे दिखाईए सिंगू बॉर्डर की क्योंकि पिछली बात जब किसाना अंदोलन हुआ था तो सिंगू बॉर्डर पर ही बहुत बड़ी संख्य अब किसान थे जो डेरा जमाई बैटे थे और लंबे वक्त तक वहाँ पर रुके थे आज वहाँ पर हालात कैसे नजर आ रहे हैं जे बिल्कुल देखे यही वो जगा है जहां पर किसान लंबे संख्याम में चुटे थे और किसान थे हैटकौटर यहीं पर बनाया थे सिंगू बॉर्डर पर इस वक्त संख्यू बॉर्डर की तस्वीर यही है कि लगाता रेपिट एक्शन फोर्स की टीम लगाता सुबा से ही तैनात है यहाँ पर और सुबा से ही मुस्तहदी से सभी लोग खड़े हैं और शंबू बॉर्डर की सिथीक की लगातार मॉनिटरिंग करें कि अगर किसान संबू बॉर्डर को क्रॉस करते हैं तो सिंगू बॉर्डर पर उन्हें रूखने के लिए दिल्ली के भीतर यहाँ पर पूरी तरहां से मुस्तहदी से लगे हुए दूसरी एक और तस्वीर आपको दिखाते हैं जिस तरह से हम लोग सुबास से दिखा रहे हैं कि कैसे किसानों ने ट्रैक्टरों को मॉडिफाई करा गया तो आप यह देखिए कि उससे बचने के लिए यहाँ पर यह जो कॉंक्रीट स्लैप्स के बीच में कॉंक्रीट हैं हर जगा सुखा सुखा कॉंक्रीट मिक्षर यहाँ पर कल रात से ही भर दिया गया था और इसे पक्का कर दिया गया था ताकि यह बिलकुल अभीद किला बन जाए बिलकुल अभीद दिवार बन जाए जिसको किसान पार ना कर पाई यहाँ से आप देखेंगी तो उपर स वो आपस में ही रसीयों से बांध दिया गया और ये सिती दोनों तरफ की है चाहे दाइयोर की ये तस्वीर हो और चाहे सडक के बाइयोर की दोनों जगहा पर ऐसा ही पुकता इंतजाम करा गया है ताकि अगर किसान शंबू बॉर्डर को क्रॉस करते हैं और वो दिल्ली की सीम अहां तैनात है और उसके अलावा पूरी रिजर्फोस पांच हदार के आसपास पुलिस कर्मी सुरक्षा कर्मी वो सभी यहां पर तैनात हैं दिल्ली पुलिस के रैपिडक्शन फोर्स के पैरमिलिटरी के और इस तरहां कि आप देखे कि कैसे कटीले तारों की पूरी लेयर बनाई गई है तकरीबन तकरीबन 20 लेयरिंग है यह शिंगो बॉर्डर पर तो अब ऐसे में यही देखना होगा कि आखिर शंबू बॉर्डर की सिति कह रहती हो लगातार मॉनिटरिंग की जारी शंबू बॉर्डर पर अगर कुछ भी हल चल हो रही है तो उसकी उसका पूर पूरी दूरी है तो पहले सही पुलिस आप पर मुस्ताइद है कि अगर वों शंबू बॉर्डर क्रोस करते तो इस तरहां से तैयारियां करके उन्हें यहां पाहरियादा करेही जोंग से पूरी कोशिश्य की तो पूरी की पुलिस उनको रोकने की कुशिश करें तो उससे भी निपटने की तैयारी करके आए हैं। पुलिस की तरफ से कारवाई करते हैं। तो दूसरी तरफ ग्रेटर नॉइडा की भी तस्वीर आप देखिए कैसे ट्रैक्टर वहां आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। साथी खनौरी बॉर्डर पर भी सुरक्षा इस वक्त चाक चौबन नजर आ रही है। बिल्कुल और ये तस्वीरे बया करती है कि किस तरह से हालात अब बच से बतर होते जा रहे हैं। लेकिन इस सब का खामियाजा एक आम आदमी भुगत रहा है जो इन इलाकों से रोजाना अपने काम के लिए निकलता है, अपने गंतवे तक पहुंचने की कोशिश करता है, पुलिस की तरफ से कारवाई की जा रही है, लगातार प्रदर्शन कारियों से भी अपील की जा रह है कि वो किसानों से MSP पराली FIR के मुद्धे पर बाचीत को तयार है, बिलकुल और पाच्वे दोर की बाचीत के लिए किसानों को नियोता देते हैं, ये कहना है अरजुन मुंडा का साथी साथ उन्होंने ये भी कहा है कि बाचीत से ही किसी भी मुद्धे पर समाधान निकल सकता है, अरजुन मुंडा ने प्रदेशन कारियों से अपील की शांती बनाये रखने के लिए भी कहा क्या कुछ कहा, आईए आपको सुनवाते हैं चोथे दौर तक की बाचीत होने के बाद, किशान संगठनों के माध्यम से जो प्रतिक्रिया आई, हम उसे संग्यान में लेते हुए पुना, पांचवे दौर की बैठक, और उस बैठक में ऐसे सभी मुद्धे, जिन मुद्धे पर हम मिलकर समाधान निकाल सकते हैं, बारता के लिए हम तयार हैं, चाहे वो MSP का हो, चाहे वो पराली का मुद्धा हो, चाहे FIR का हो, चाहे crop diversification का हो, ऐसे सभी मुद्धे पर बाचीत के लिए हम तयार हैं, और मैं यही निवेदन करूँगा, कि सब को सांती के साथ ऐसे विश्यों पर बाचीत करते हुए समाधान ढूंडने की जरूरत है, तो क्रिशी मंत्री अरजिन मुद्धा को आपने सुना, दिली कूच को लेकर किसानों की तैयरी बता रही है कि प्लान कुछ बड़ा है और सीधे मोचा लेने के मूड में अब किसान नजर आ रहे हैं, तस्वीरे देखिए, और इससे अदाज़ा आप लगाईए कि अगर प् तक आपने अपसे कुछ दिर पहले सुना, पांच भी दौर की बाचीत के लिए नियोता दिया है, क्रिशी मंत्री ने और कहा है कि जो भी आपके मुद्धे हैं वो बाचीत से ही सुलजाए जा सकते हैं, उसको लेकर बैठना होगा, बाचीत का रास्ता निकालना होगा, आज बड़ा गमासान और क्या है प्लान ये आपको हम बता रहे हैं, ये देखिया आपको प्रदर्शनकारी किसान जो हैं चेहरे पर मास्क लगाए नजर आ रहे हैं, क्योंकि आसुग्यास की गोली लगातार आंदोलनकारी किसानों पर छोड़े गए थे, वहां से भीड को हटान प्रदर्शनकारी किसान जो हैं, ताकि आँखों में नुकसान नहों और पोकलेन मशीन भी अपने साथ लेकर आज निकले हैं किसानों साफ दोर पर तो देखिए, बाचीत का दोर लगातार चल रहा है, कभी दिन में बैठक होती है, कभी रात बैठक होती है, लेकिन कोई समाधान नहीं निकल पा रहा है, पाचवे दोर की बैठक के लिए भी अब नियोता दे दिया है, खुद क्रिशी मंतरी ये कह रहते हैं, अलग-अलग तरीके से यहाँ पर प्रदर्शन कारी जो है, वो प्रदर्शन करने के लिए तैयार है, और जीन्द में भी बॉर्टर पर पर पंजाब और हर्याना दोनों राज्यों की पुलिस अलर्ट पर है, देखिए, जी नियूस की ये रिपोर्ट हम खड़े हैं हर्याना पंजाब के दाता सिंवाला बोटर पर जहां पर आज पंजाब के किसानों ने डिल्ली कुछ का एलान किया था, 11 बज़े वो अल्टीम खतम हो गया है, और किसान अपनी मांगों पर खड़े हुए है, जी वो दिल्ली कुछ कर रहेंगा, वो आप दू हमारे तीन साही हुगी हमारे साथ जुड़ गया है, आपको हम तीनों की बास लेके चलते हैं, हमारे साथ राहूल है, हमारे साहत अबिद भाजवाज है, और साथ ही हमारे साही है। मारे जूड़ने लेकिन सबसे पहले हम राहूल का रुख करना चाहेंगे राहूल तस्वीरे दिखाईए और दिखाईए किस तरह की तयारी करके निकलें आज किसान की तरह की मासे इलिए किसान नौलेज पांक से लेकर कर और सूरजपूर तक जा रहे हैं और भार्ती पिकेत के द्वारा ये भुलाया गया था ये ट्रैक्टर्रेली भुलाया गई है मैं कैमरा में नहीं से कौँगा कि इस पुरे ट्रेक्टर रैली को दिखाएं कि यह लगवी ट्रेक्टर रैली अचे आली गई है और नॉलेज पार्क से होते हुए शूरज़ब तर चाहिं कि अधिन मांगे अधिन मांगों को लेकर के और इसके बाद सूरज़बूर तक जाएंगे वहां पर धरना परदर्शन पर भी यह बैठेंगे और तमाम यह कहा जाए कि इंतज़ाद के बारे में कहा जाए तो यह तस्वीरे बया करती है कि किस तरह की तैयार यह रहा हूं लेकिन हमारे बाकी भी समवादात हमारे साथ जुड़ गया है शिवांक और आमित हमें नजर आ रहा है आमित आपका रुक करूंगी शम्भू बॉर्डर पर इस वक्त आपकी मौजूद्गी और पिछली बार जो तस्वीरे शम्भू बॉर्डर पर देखने को मिले थी आज वहां हालात कैसे हैं? लगातार जो है, इंपूट आ रहा है, इंटेलिजेंस का इंपूट लगातार आ रहा है कि कुछ ऐसे शरारती तत्व है, कुछ एंटी सोचल एलिमेंट है, जो कि यहां पर हिंसा भढ़काना चाते हैं, उनको एक प्लाटफॉर्म की तरह लग रहा है ये, किसान नेताओं को वहां पर खड़े हुए थे, और साथ लोग जब खड़े हुए थे, तो वहां पर उन्होंने इनको हटाने की कोशिश की गई, और फिर जब जवानों ने अपने अधिकारी को पताया, तो उनुन कहा कि जैसे ये अंदर एंटर करते हैं, तो फिर इन पर कारवाई की जाए, बिल्कुल और दिल्ली के एडिशनल सीपी किस तरह से इस पूरे मामले पर और जो मौझूदा हालाथ है उस पर उनका क्या कुछ कहना आईए आपको सुनवाते हैं बिल्ली के हर बॉर्डर पर सुरक्षा आचूक है और इसको लेकर कही न कहीं तमाम अला अधिकारी जो हैं वो भी लगातार गसक कर रहे हैं और सारे बॉर्डर से चेक कर रहा हैं मारे साथ बात करने के लिए कल्सी चरहें सर किस तरीके से आज सुरक्षा का यहां पर इंतिजाम हुआ है और जो क्योंकि यह सबसे ज़्यादा है वी ट्रेफिक वाला बॉर्डर है कैसे लोगों को भी सहूलियत रहे इसके लिए काम किया जा है यह किसान की जो कॉल है साथ वाले स्टेट्स यहां पर यूपी में गाजियाबाद और नर्डा पुलिस जो यह इस्टरन देली का जो हमारा बॉर्डर लगता है उनके साथ वहां पर उनके साथ उनकी पुलिस के साथ पूरा राफता है और जैसे भी जब भी कोई इंटल मिलती है तो हम अपने तरीके से लौफुली इस जीज को हेंडल करेंगे और अब आपको सिंगू बॉर्डर लिए चलते हैं हमारे सयोगी शिवांक मिश्रा वहाँ पर मौझूद है शिवांक तस्वीरे दिखाईए सिंगू बॉर्डर की क्योंकि पिछली बार जब किसाना अंदोलन हुआ था तो सिंगू बॉर्डर पर ही बहुत बड़ी संख्या में किसान थे जो डेरा जमाए बैटे थे और लंबे वक्त तक वहाँ पर रुके थे आज वहाँ पर हालात कैसे नजर आ रहे हैं बीतर यहां पर पूरी तरहां से मुस्तेदी से लगे हुएं दूसरी एक और तस्वीर आपको दिखाते हैं जिस तरह से अभी इम जिस तरह से हम लोग सुबास से दिखा रहे हैं कि कैसे किसानों ने ट्रैक्टरों को मॉडिफाई करा गया तो आप यह देखिए कि उससे पर कॉंट्रीट स्लैप्स की लेयर है हर जगाई सुखा सुखा कॉंट्रीड मिक्षर यहां पर कल रात से ही भर दिया गया था और इसे पका कर दिया गया था ताकि यह तो एक तस्वीर हो और चाहे सडक के बाई वर Gothic दोनों जगहाँ पर ऐसा ही पुक्ता इंतजाम करा गया है ताकि अगर किसान शंबू बॉर्डर को क्रॉस करते हैं और वो दिल्ली की सीमा की तरफ बढ़ते हैं तो जितनी भी उन्होंने तयारिया करी उनकी सारी तयारिया शिंगू बॉर्डर पर आकर धराशाही हो जाए और वो दिल्ली की सीमा में प्रिवेश ना कर पाए तो ये सिती है समय सिंगू बॉर्डर की और दूसरी तरफ वजरवाहन तैनात है और उसके अलावा पूरी रिजर्फोस पांच सदार के आसपास पुलिस कर्मी सुरक्षा कर्मी वो सभी यहाँ पर तैनात हैं दिल्ली पुलि मॉनिटरिंग की जारी शम्भू बॉर्डर पर अगर कुछ भी हल चल हो रही है तो उसकी उसका पूरा एक्जाम पर यहाँ पर भी दिख रहा है कि यहाँ पर भी लगातार मॉनिटरिंग करके विवस्ताओं को लगातार सुरक्षित करा रहा है आप जैसे आप यह देखिए बल्कुल शिवांग तस्वीरे बया कर रही है कि किस तरह से जो सुरक्षा करनी है सुरक्षा के वहाँ पर पुक्ता इंतिजामात करिए गया है इसके बावजूद पिशली बार जो तस्वीरे हमें देखने को मिल रही थी राहुल वो भी बया करती है कि अगर पुलिस ने इ पटने की तैयारी करके आये हैं दिल्ली कुछ के लिए जो प्रदर्शनकारी है वो लगातार आड़े हैं और रोकने के लिए आपको बता दे पंजाब हर्याना शंबू बॉर्डर पर आसु गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं तो पुलिस की तरफ से यह कारवाई की जा रह रहे हैं शंबू बॉर्डर पर प्रदर्शनकारी का हंगामा आज फिर देखने को मिला पुलिस की तरफ से कारवाई करते वे आसु गैस के गोले छोड़ने पड़े प्रदर्शनकारी को वहां से हटाने के लिए कई लेर सुरक्षा वहां पर देखने को मिल रही है गए हैं तो दूसरी तरफ ग्रेटर नॉइडा की भी तस्वीर आप देखिए कैसे ट्रैक्टर वहां आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं साथी खनौरी बॉर्डर पर भी सुरक्षा इस वक्त चाक चौबन नजर आ रही है बिल्कुल और ये तस्वीरे बया करती है कि कि इस तरह से हालात अब बच से बतर होते जा रहे हैं लेकिन इस सब का खामियाजा एक आम आदमी भुगत रहा है जो इन इलाकों से रोजाना अपने काम के लिए निकलता है अपने गंतवे तक पहुंचने की कोशिश करता है पुलिस की तरफ से कारवाई की जा रही है लगात इस तरफ से और ने कहा है कि वो किसानों से MSP पराली FIR के मुद्धे पर बाचीत को तयार है बिलकुल और 25 दोर की बाचीत के लिए किसानों को नेयोता देते हैं यह कहना है अरजुन मुंडा का साथी साथ उन्हों ने ये भी कहा है कि बाचीत से ही किसे भी मुद्धे पर सम प्रतिक्रिया आई हम उसे संग्यान में लेते हुए पुना पांचवे दोर की बैठक और उस बैठक में ऐसे सभी मुद्दे, जिन मुद्दे पर हम मिलकर समाधान निकाल सकते हैं, बारता के लिए हम तयार हैं, चाहे वो MSP का हो, चाहे वो पराली का मुद्दा हो, चाहे FIR का हो, चाहे crop diversification का हो, ऐसे सभी मुद्दे पर बाचीत के लिए हम तयार हैं, और मैं यही निवेदन करूँगा, कि सब को सांती के साथ ऐसे विश्वयों पर बाचीत करते हुए समाधान ढूडने की जरूरत है, तो क्रिशी मंत्री अर्जिन मुद्दा को आपने सुना, दिली कूच को लेकर किसानों की तयारी बता रही है कि प्लान कुछ बड़ा है और सीधे मोचा लेने के मूड में अब किसान नजर आ रहे हैं, तस्वीरे देखिए और इससे अदाजा आप लगाईए कि अगर प्रदर्शन कारी आज फिर से अड़े, तो किस तरह की तस्वीरे देखने को मिलेगी? पिलकुल एक बार पिर दिल्ली NCR की जनता को जाम से जूजना पड़ेगा, ये तमाम तस्वीरे आप देखिए, किसान अपनी मांगो पर अड़े हैं, हालकि क्रिशी मंतरी अरजन मुंड़ा को आपने अपसे कुछ दिर पहले सुना, पांचवी दौर की बाचीत के लिए न नजर आ रहे हैं क्योंकि आसुग्यास की गोले लगातार अंदोलनकारी किसानों पर छोड़े गए थे, वहां से भीड को हटाने के लिए और उस कारवाई से कैसे बचा जाए, उसको लेकर देखिए, इस बर किसान तयार नजर आ रहे हैं, क्या प्लानिंग के साथ आज दिल लगातार चल रहा है, कभी दिन में बैठक होती है, कभी देरात बैठक होती है, लेकिन कोई समाधान नहीं निकल पा रहा है, पाचवे दौर की बैठक के लिए भी अब नियुता दे दिया है, खुद कृशी मंत्री ये कह रहे थे, लेकिन आप देखिए किस तरह से, अलग- प्रदशन कारी जो है, वो प्रदशन करने के लिए तैयार है, और जीन्द में भी बॉर्टर पर पर पंजाब और हर्याना, दोनों राज्यों की पुलिस अलर्ट पर है, देखिए जीन्यूस की ये रिपोर्ट पर पुलिस के जवान, पहरा मिल्टरी पोर्ट पूरी तरह तैनात है, जैसे परशाशन की पूरी तरह गाड़ियां खड़ी कर दिया है, और मैं बता दू कि मीडिया पभी खाफी दूरी रखा गया है, प्रिसान साफ्तों पर मांग पड़ेगी, वो दिल्ली कूच कर जाकर पूरी नहीं बता है ज़न की तरह तैनिमने से जनात है, और मैं पर चाहिसा खाए, कि मीडिया पड़ेगी। तैयारी करके निकलें आज किसान किसान है उनसे लिए गुषंट की वास का देने का इसे मांगों को बढ़े करके ये सभी आज किसान है और ये पूरी एक रैली जो किसान किसानों के द्वारा दूका ले गई है ये बहुत लंबा ये का जया तो अपनी मांगों को लेकर के और इसके बाद ये सूरजपूर तक उनसे जाएंगे वहां ये तस्वीरे बया करती है कि किस तरह की तयारी है रहा हो लेकिन हमारे बाकी बीसमवादात हमारे साथ जुड़ गए है शिवांक और आमेत हमें नजर आ रहा रहे है आमेत आपका रुक करूंगी शम्भू बॉर्डर पर इस वक्त आपकी मौजूद और पिछली बार जो तस्वीरे शंभू बॉर्डर पर देखने को मिले थी आज वहाँ हालात कैसे हैं देखें अभी जस जब हम बातचीत कर रहे हैं तो 26 करीब फिर गोले जो हैं वो छोड़े गए हैं सिंगू बॉर्डर पर देखें इससे पहले एक खबर बताई थी कि 5 से 7 युवा हैं वो जान बूज कर अंदर आना चाहते हैं उनको एक प्लाटफॉर्म की तरह लग रहा है ये किसान नेताओं को समझना पड़ेगा देखें अभी आप देखें कि किस तरह से बैं जैसे आपको बता रहा हूं कि 27 गोले अभी और 16 सुबह चोड़े गए थे उनको पहले समझाया गया लगातार वहां पर जो है वहां पर पहले से बचने के लिए किसान भी आज पूरी तैयारी करकर आएं आंदोलन करने के लिए आप सब यहां बने रहे हैं सीशिवांक मिश्रा भी जुड़े हुए सिंगू बौर्डर से उनका मागे रुख करेंगे बिल्कुल और दिली के एडिशनल सीपी किस तरह से इस पूर कर कहीं न कहीं तमाम अला अधिकारी जो हैं वो भी लगातार गस कर रहे हैं और सारे बॉर्डर चेक कर रहे हमारे साथ बात करने के लिए कल्सी चरहें सर किस सरीके से आज सुरक्षा का यहाँ पर इंतजाम हुआ है और जो क्योंकि यह सबसे जादा हैवी ट्रेफिक वाला कि पब्लिक इन कन्विनियंस कम से कम हो हम यहाँ इसलिए यहाँ पर घूम रहे हैं देख रहे हैं कि अगर इस समय पी कार पे थोड़ा जनरली भी ट्रेफिक जादा रहता है तो कहीं असुविदा ना हो और ट्रेफिक भी जल्दी से चल पाए तो हम ट्रेफिक स्टाफ के सा यह इंशूर कर रहे हैं कि आम जन का भी अच्छे से चलन हो तो हमारे साथ वाले स्टेट्स यहां पर यूपी में गाजियाबाद और नर्डा पुलिस जो यह इस्टरन देली का जो हमारा बॉडर लगता है उनके साथ वहाँ पर उनके साथ उनकी पुलिस के साथ पुरा रा आपको सिंगू बॉर्डर लिए जलते हैं हमारे सेयोगी शिवांक मिश्रा वहाँ पर मौझूद हैं शिवांक तस्वीरे दिखाईए सिंगू बॉर्डर की क्योंकि पिछली बार जब किसान अंदोलन हुआ था तो सिंगू बॉर्डर पर ही बहुत बड़ी संख्या में किसान जो डेरा जमाए बैटे थे और लंबे वक्त तक वहाँ पर रुके थे आज वहाँ पर हालात कैसे नजर आ रहे हैं जे बिल्कुल देखें यही वो जगा है जहां पर किसान लंबे संख्या में जुटे थे और किसान उन्हें पर हैटकॉर्टर यहीं पर बनायता है सिंगू बॉर्डर पर इस वक्त सिंगू बॉर्डर की तस्वीर ही है कि लगाता रेपिटेक्शन फोर्स की टीम लगाता सुबा सही तैनाथ है यहाँ पर और सुबा से ही मुस्तहदी से सबी लोग खड़े हैं और शम्भू बॉर्डर की स्तिथीक की लगातार मॉनिटरिंग करें कि अगर किसान सम्भू बॉर्डर को क्रॉस करते हैं तो सिंगू बॉर्डर पर उन्हें रूखने के लिए दिल्ली के भीतर यहां पर पुरी तरह से मुस्तेदी से लगे हुए धूसरी एक और उस modification का प्रियोग करके वो सिंगू के भीतर ना गुस्पा है और आईए एक बार और तस्वीर आपको दिखाते हैं और यह जो concrete mixture है यह सिर्फ एक barricade में जितनी भी यहाँ पर concrete slabs की layer है हर जगा सुखा सुखा concrete mixture यहाँ पर कल रात से ही भर दिया गया था और इसे पक्का कर द दिया गया और यह सिती दोनों तरफ की है चाहे दाइयोर की यह तस्वीर हो और चाहे सडक के बाइयोर की दोनों जगहा पर ऐसा ही पुक्ता इंतजाम करा गया है ताकि अगर किसांद शंबू बॉर्डर को क्रॉस करते हैं और वो दिल्ली की सीमा की तरफ बढ़ते हैं तो जितनी भी उन्होंने तयारिया करी उनकी सारी तयारिया शंबू बॉर्डर पर आकर धराशाही हो जाए और वो दिल्ली की सीमा में प्रिवेश ना कर पाए तो यह सिती है समय शंबू बॉर्डर की और दूसरी तरफ वज्रवाहन तैनात है और उसके अलावा पूरी रिजर पांच हदार के आसपास पुलिस कर्मी सुरक्षा कर्मी वो सभी यहां पर तैनात हैं दिल्ली पुलिस के रैपिडक्शन फोर्स के पैरा मिलिटरी के और इस सरहां कि आप देखे कि कैसे कटीले तारों की एक पूरी लेयर बनाई गई यह तकरीबन तकरीबन 20 लेयरिंग है यह सिंगू बॉर्डर पर तो अब ऐसे में यही देखना होगा कि आखिर शंबू बॉर्डर की सिति कह रहती हो लगातार मॉनिटरिंग की जारी शंबू बॉर्डर पर अगर कुछ भी हल चल हो रही है तो उसकी उसका पूरा एक्जांपर यहां पर भी दिख रहा है कि यहा अगर वहां से निकलते हैं तो यहां पर जलत से जल क्योंकि तीन घंटे के आसपास का समय रहेगा शंबू बॉर्डर से लेकर सिंगू बॉर्डर तक का जो पूरी दूरी है तो पहले से ही पुलिस आप पर मुस्तायद है कि अगर वह शंबू बॉर्डर क्रॉस करते तो इस पिशली बार जो तस्वीरें हमें देखने को मिल रही थी राहुल वो भी बया करती है कि अगर पुलिस ने इंतिजाम बनाया हुआ है अपनी ओर से पूरी कोशिश की है तो जो प्रदर्शन कारी है वो भी पूरी सुरक्षा अपने सुरक्षा रखने के साथ साथ वहां पर क पुलिस की तरफ से यह कारवाई की जा रही है शमबू बॉर्डर पर प्रदर्शन कार्यों का जंकर हंगामा और उन्हें रोकने के लिए आसू गैस की उजड़े घूत तनाफ तर प्र जहते पडिक het लगाए गए हैं दिली में प्रवेश की इजाज़त प्रदशनकारियों को नहीं दी जा रही है और इसी को लेकर वहाँ पर हंगामा बर्पा नजर आ रहा है पुलिस की तरफ से का रवाई और दो तस्वीरे आपको हम दिखा रहे हैं शंभू बॉर्डर पर आंसु गयास के ग इस तरह से हालात अब बच से बतर होते जा रहे हैं लेकिन इस सब का खामियाजा एक आम आदमी भुगत रहा है जो इन इलाकों से रोजाना अपने काम के लिए निकलता है अपने गंतवे तक पहुंचने की कोशिश करता है पुलिस की तरफ से कारवाई की जा रही है लगात विए प्रधाया निकल सकता है अरौदू है हम उसे संग्यान में लेते हुए पुना पाँचवे दोर की बैठक और उस बैठक में ऐसे सभी मुद्दे जिन मुद्दे पर हम मिलकर समाधान निकाल सकते हैं बारता के लिए हम तयार हैं चाहे वो MSP का हो चाहे वो पराली का मुद्दा हो चाहे एफायर का हो चाहे क्रॉप डाइबर्सिफिकेशन का हो ऐसे सभी मुद्दे पर बाचीत के लिए हम तयार हैं और मैं यही निवेदन करूँगा कि सबको सांती के साथ ऐसे विश्वयों पर बाचीत करते हुए समाधान ढूणने की जरूरत है तो क्रिशी मंत्री अर्जिन मुद्दा को आपने सुना दिली कूच को लेकर किसानों की तयारी बता रही है कि प्लान कुछ बड़ा है और सीधे मोचा लेने के मूड में अब किसान नजर आ रहे हैं तस्वीरे देखिए और इससे अदाजा आप लगाईए कि अगर प्रदेशन कारी आज फिर से अड़े तो किस तरह की तस्वीरे देखने को मिलेगी पिलकुल एक बार फिर दिल्ली एंसियार की जनता को जाम से जूजना पड़ेगा ये तमाम तस्वीरे आप देखिए किसान अपनी मांगो पर अड़े हैं हालकि क्रिशी मंतरी अरजन मुंड़ा को आपने अपसे कुछ दिर पहले सुना पांचवी दौर की बाचीत के लिए नियोता दिया है क्रिशी मंतरी ने और कहा है कि जो भी आपके मुद्दे हैं वो बाचीत से ही सुलजाए जा सकते हैं उसको लेकर बैठना होगा बाचीत का रास्ता निकालना होगा आज बड़ा गमासान और क्या है प्लान ये आपको हम बता रहे हैं ये देखे आपको प्रदर्शनकारी किसान जो हैं चेहरे पर मास्क लगाए नजर आ रहे हैं क्योंकि आसुग्यास की गोली लगातार अंदोलनकारी किसानों पर छोड़े गए थे वहाँ से भीड को हटाने के लिए और उस कारवाई से कैसे बचा जाए उसको लेकर देखे इस बर किसान तयार नजर आ रहे हैं क्या प्लानिंग के साथ आज दिली कूच के लिए निकले हैं तमाम अंदोलनकारी किसान चेहरे पर मास्क लगाए हुए है चेहरा डखा हुआ है चश्मे लगाए हुए ताकि आँखों में नुकसान न हो और पोकलें मशीन भी अपने साथ लेकर आज निकले हैं किसान साफ तोर पर तो देखिए बाचीत का दौर लगातार चल रहा है कभी दिन में बैठक होती है कभी देरात बैठक होती है और जीन्द में भी बॉर्टर पर पंजाब और हर्याना दोनों राज्यों की पुलिस अलर्ट पर है देखिए जीन्यूस की ये रिपोर्ट गाडियां खड़ी कर दिया और मैं बता दू कि मीडिया पर अभी खाफी दूरी रखा गया है क्रिसान साफ तो पर मांग पड़ेगी वो दिल्ली कूछ कर जाकर ही दम लेंगे उनकी मांगे नहीं मानी गई तो बैरिगेट्स तो और देखिए उनके लिए खिलोनों की तरह ह और यह फूर्स पैनाज कर दिए ताग कि किसान किसी भी तरह दिल्ली कूछ नहीं पर परशाशन पूरी तरह है और हमारे तीन सायोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं आपको हम तीनों के बास लेकर चलते हमारे साथ राहुल हैं हमारे साथ अबिद भार्दवाज हैं और साथ हमारे साथ एक और से योगी हमारे जुड़ गें लेकिन सबसे पहले हम राहुल का रुख करना चाहेंगे राहुल तस्वीरे दिखाईए और दिखाईए किस तरह की तैयारी करके निकले आज किसान दिखें क्योंकि किसान नौलेज पार्क से लेकर के और ये सूरजपूर तक जा रहे हैं और भारती खिसान दिकायत के द्वारा ये बुलाए गया था ये ट्रैक्टर रैली बुलाए गई है मैं कैमरा मेंन से कौँगा कि फुरे ट्रैक्टर रैली को दिखाएं कि ये लबी ट्रैक्टर रैली आज से लिए और नौलेज पार्क से होते हुए शूरजपूर से क्याएं किसान देने का इन सभी किसान देने का पर दर्णा पर दर्शन पर भी बैठेंगे वहाँ पर बैठेंगे और तमाम ये कहा जाए कि इंतजमात के बारे में कहा जाए तो पुल ये तस्वीरे बया करती है कि किस तरह की तैयार यह राओ लेकिन हमारे बाकी भी संवादाता हमारे साथ जुड़ गया है शिवांक और आमित हमें नजर आ रहे हैं आमित आपका रुक करूंगी शंबू बॉर्डर पर इस वक्त आपकी मौजूदगी और पिछली बार जो तस्वीरे शंबू बॉर्डर पर देखने को मिले थी आज वहाँ हालात कैसे हैं देखे अब भी जस जब हम बाचीत कर रहे हैं तो 26 करीब फिर गोले जो है वो छोड़े गए हैं सिंगू बॉर्डर पर देखे इससे पहले एक खबर बताई थी कि 5-7 युवा है वो जान बूज कर अंदर आना चाहते हैं उनको एक प्लैटफॉर्म की तरह लग रहा है ये किसान नेताओं को समझना पड़ेगा देखे अभी आप देखे कि किस तरह से मैं जैसे आपको बता रहा हूं कि 27 गोले अभी और 16 सुबह चोड़े गए थे उनको पहले समझाया गया लगातार वहाँ पर जो है वहाँ पर एनाउस्मेंट की जारी थी वो लोग